तकदीर के खेल से, तकदीर के खेल से निराश नहीं होते, जिंदगी में कभी उदास नहीं होते, क्योंकि तकदीर तो उनकी भी होती है मेरे साथी, जिनके ये हाथ नहीं होते। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने फेवरेट channel PVR study परिवार में। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही होगी। प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा में आपने 100% क्वेश्चन किए हैं और आपको 25 में से 25 नंबर मिलेंगे। इन्हीं उम्मीदों के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे। जो भी PVR study के छात्र थे उनको पूरी गारंटी के साथ कह सकते हैं कि उन्होंने 25 में 25 नंबर किया है। जितना पढ़ाया था उसमें से एक कहीं बाहर से नहीं आया, सब सिलेबस से आया। और सबसे बड़ी बात तो एकदम आसान आसान आया था, है ना। प्रथम सेमेस्टर में बहुत ही आसान पेपर आया था। जो कैंडिडेट जुड़े हैं उनके नाम हम बोलेंगे लेकिन पांच मिनट बाद। और हाँ, ये आज आपका एक नया बैच शुरू होगा तो बहुत सारी नई उम्मीदें होंगी, है ना। तो इन उम्मीदों को आप लोगों को पूरा करना है, हम सब मिलकर पूरा करेंगे, समझ रहे हैं ना। फसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। आइए स्टार्ट करते हैं आपका सेकंड सेमेस्टर। आज आपका लाइव नंबर फर्स्ट होगा। यहाँ पे हम लिखेंगे चुर्की पर एकदम लाइव नंबर फर्स्ट। बीटीसी लिखना आसान है इसलिए हम बीटीसी लिख दे रहे हैं। इसका पुराना नाम था पूर्व में। आ, जो भी जुड़े हैं मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ। कोई मुंह धुल के आया है, कोई वैसे कीचड़ पिचड़ लगा के आ गया है, कोई तो बहुत मेकअप वेकअप करके आया। मैं देख सबको रहा हूँ लेकिन बोलूंगा सबका नाम, रुके रहो। हम्म तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि सिलेबस क्या है, पैटर्न क्या है। जैसे एक घर बनाना, मकान बनाना है ना, तो उसमें पहले नींव रखनी पड़ती है। तो वैसे आपको पता तो होना चाहिए कि भाई चलना कहाँ है, है ना। जैसे मान लीजिए आपके दो चार दोस्त आ गए, दो चार सखी सहेली आ गए, बोली चल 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 चलते हैं चलते हैं। अब जाना कहाँ तुम्हें पता ही नहीं। अब पता चला किसी की मैयत में जाना है, तुम बढ़िया खूब मेकअप करके नया नया कपड़ा पहन चले गए, वहां देख के तुमको सब सुलग गए, तो गड़बड़ है ना। अगर पता चला कि पार्टी में जाना है बढ़िया वाली और तुम ऐसे चले गए जैसे हो, तब भी गड़बड़ है। तो इसलिए पहले पता होना चाहिए जाना कहाँ है।
है ना। तो वैसे पहले पता हो पढ़ना क्या है, पहले पैटर्न एक बार देख लेते हैं। उसके पहले काफी जो भी कैंडिडेट जुड़े हैं उनको एक बार थोड़ा मोटिवेट कर देते हैं। जैसे कि आ, नेहा जी जुड़ी हुई हैं, दीप शिखा जी का कमेंट आ रहा, अंकित कुमार, आ, मिस्टर हस्सू का कमेंट आ रहा, श्वेता कुमारी का आ रहा है, अर्चिता सिंह, शालिनी उपाध्याय और रुचि साख्या, जी के एकेडमी, कुमारी स्वाति, रणबीर कुमार, बॉबी देवन और कन्हैया, मनीष, विशेष यादव, अक्कू, मिली और भी बहुत से कैंडिडेट, सबके कमेंट हमें दिख रहे हैं। क्लास को पूरा एंड तक देखना, छोड़ के मत जाना। सबसे पहले हम सिलेबस डिस्कस करेंगे। सिलेबस क्या है, पाठ्यक्रम। देखिए सिलेबस, ये पेन थोड़ा गंदी चल रही होगी लेकिन आप समझिए, सुनिएगा, ठीक है। तो साथियों, जैसा कि मैंने अभी चैनल पे एक पोल किया था कि प्रथम सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर में गणित का इतिहास नाम का कोई अध्याय है या नहीं है, जिसमें से सिर्फ 22 परसेंट छियालीस परसेंट लोगों ने कहा था कि है। तो अगर पहला अध्याय आपका गणित का इतिहास है तो आप लोग उसे पढ़ लीजिएगा, उसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। फिलहाल हम गणित का इतिहास वाला अध्याय यहाँ पर अभी नहीं पढ़ाने वाले हैं। हाँ, बाकी हम आगे बढ़ेंगे। जो हमें पहला चैप्टर लग रहा है वो है एलसीएम एचसीएफ। क्या है? एलसीएम एचसीएफ। आप में से अधिकांश कैंडिडेट को पता होगा कि एलसीएम एचसीएफ क्या होता है, मालूम है कि नहीं? तो पहला अध्याय आपका है एलसीएम एचसीएफ। ये बहुत ही आसान है, आप लोग इसको प्रथम सेमेस्टर में भी पढ़े हो, फर्स्ट सेमेस्टर में भी पढ़े हो। एलसीएम एचसीएफ वेरी इजी है, है ना। अच्छा, आप लोग जल्दी से ये बताओ कि मैं सिलेबस के बारे में बात करूं या ना करूं। अगर आप चाहते हैं कि मैं पाठ्यक्रम डिस्क्राइब करूं तो आप बोलिए यस, और अगर चाहते हैं कि नहीं मैं सिर्फ पढ़ाना शुरू कर दूं, पाठ्यक्रम के बारे में कोई चर्चा ना करूं, तो आप लिख के कमेंट करिए नो। जल्दी से ये सजेशन दीजिए, क्योंकि मुझे लग रहा है कुछ लोगों को अच्छा लगे, कुछ लोगों को ना लगे। जल्दी से यस या नो फटाफट बोलिए। हाँ, तो पहला अध्याय एलसीएम एचसीएफ है। दूसरा है तीन, सॉरी हाँ, व्यंजकों में प्रयुक्त जोड़ घटाना गुणा भाग के संकेतों का तथा कोष्ठकों का सरलीकरण। यानी एक प्रकार से अगर हम बात करें तो दूसरे अध्याय में आपको बोर्ड मास का रूल पढ़ना है, ठीक है, बोर्ड मास रूल पढ़ना है, बस यही है लगभग, ठीक है। क्लास का समय रात के 10 बजे से होगा, दस बजकर पैंतालीस मिनट तक। अगर आप लोग अच्छी खासी संख्या में जुड़ेंगे, छात्रों को जोड़ेंगे तब। अगर बच्चे बहुत कम हो जाएंगे तो क्लास छोटी हो जाएगी, अगर बच्चे 100 के ऊपर जाएंगे तो क्लास बढ़ेगी, ठीक है।
तो दो चैप्टर आप हो गए, समझ लिए दोनों आपने। सेकेंड चैप्टर में आपको जोड़ घटाना गुणा भाग बहुत छोटी छोटी चीजें भी पढ़ाई जाएंगी। तो आप ये समझ लीजिए, अगर आपने ये जोड़ घटाना गुणा भाग शब्दों अंकों में प्रथम सेमेस्टर में नहीं पढ़ा है तो सेकेंड सेमेस्टर में भी पढ़ने का आपके पास मौका है। तो मैं सिलेबस डिस्क्राइब कर दे रहा हूं, ठीक है। अगले चैप्टर में आप पढ़ेंगे संख्या के बारे में, जैसे प्राकृतिक संख्या यानी नेचुरल नंबर, पूर्ण संख्या यानी होल नंबर। एक प्रकार से अगर हम बात करें तो आप रियल नंबर की पूरी फैमिली पढ़ेंगे, उनके लड़का बच्चा नाती पोता, हाँ, पोती पोतिन सबके बारे में पूरा डिटेल। जैसे इंसानों में फैमिली होती है ना, वैसे संख्याओं में फैमिली है। रियल नंबर है, उनके दो लड़के बच्चे हैं, आ, आ, क्या बोलते हैं उन्हें, परमीय परमीय जिन्हें इंग्लिश में बोलते हैं रेशनल और इरेशनल नंबर। फिर इरेशनल नंबर की तो कोई फैमिली है ही नहीं है, वैसे रह गए साधु है। रेशनल नंबर की फैमिली है जिनमें आप पढ़ेंगे प्राकृतिक, पूर्ण, सम, विषम, भाज्य, अभाज्य, ये सब पढ़ेंगे, ठीक है। कुछ बुझा उझा रहा है थोड़ा बहुत कि नहीं? हम्म, तो ये आप पढ़ेंगे किसमें, आपका हमारे अकॉर्डिंग चैप्टर नंबर तीसरे में, ठीक है। हाँ, और चौथे चैप्टर में आप क्या पढ़ेंगे? हे भैया, इसमें जो मैंने ये पूर्ण संख्या संख्या इसी में बता दिया ना, इसमें आप पूर्ण संख्या के बारे में पूरा पूरा पढ़ेंगे। कुल मिला के ये चैप्टर फैलाए हैं बस, बाकी ये सब पढ़ सकते थे एक में, समझ रहे हो ना। तो इसमें पढ़ेंगे पूर्ण संख्या के बारे में, होल नंबर की पूरी फैमिली, जोड़ घटाना गुणा और भाग, जिसे बोलते हैं वितरण नियम, बंटन नियम और साहचर्य नियम, आपने सुना होगा। हाँ, तो ये सारे नियम प्रॉपर्टी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे चौथे वाले में। अगले चैप्टर की अगर हम बात करें तो ये भी कुल मिला के इसी फैमिली का ही पार्ट है। पूर्णांक और परिमेय संख्याओं के बारे में पढ़ेंगे, प्रतिलोम तथा तत्समक पढ़ेंगे, योगात्मक और गुणात्मक प्रतिलोम पढ़ेंगे। कुल मिलाकर के ये भी, ये जो आपका ये चैप्टर है ये भी इसी का पार्ट है, ठीक है। तो कुल मिला के इसमें सब में संख्या के बारे में ही पूरा डिटेल पढ़ना है, संख्या की जितनी फैमिली होती है उसी के बारे में पढ़ना है। अब आपका एक नया चैप्टर आता है छठा, जिसमें बहुत कुछ नया है, ठीक है। इसमें मैं ऐसे लिख देता हूं, आप समझ लीजिए, बस इसको लिखना नहीं है किसी को। योगात्मक और गुणात्मक प्रतिलोम, ये मैं पूरा पाठ का नाम नहीं लिख रहा हूं, कोई इसको लिखेगा नहीं।
PVR Study के Telegram channel पे सारा पाठ्यक्रम भेज दिया जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई होगी। आप सभी PVR study Telegram channel जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि व्हाट्सएप पे हम नहीं भेज पाते कुछ, व्हाट्सएप हैंग करता है, क्योंकि हमारे यहाँ चार लाख बच्चे होने वाले हैं, व्हाट्सएप में हमारे लाखों बच्चे हैं, तो व्हाट्सएप हैंग करता है, काम नहीं करता। टेलीग्राम में आप ज्वाइन करो। अगला चैप्टर है समीकरण, ये सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे मजेदार है। समीकरण तथा सर्वसमिका। सर्वसमिका समझ रहे हो? निब्बा निब्बी अभी एक दिन कोई बोल रहा था कमेंट में, तो ये वही है। हम्म, समीकरण और सर्वसमिका, पता नहीं ये गलत वर्ड है सही है, मुझे वो नहीं पता है। तो इसमें आप लोग पढ़ेंगे जैसे रैखिक समीकरण, द्विघात समीकरण, आ, इनके हल करने के प्रतिलो कई विधियां होती हैं, जैसे गुणा विलोपन विधि, प्रतिस्थापन विधि। तो ये सारी विधियां इसमें आप सीखेंगे समीकरण वाले पार्ट में। आपने इनकी शक्ल कभी देखा होगा, ऐसे रहते हैं x का square plus two x plus three equal zero, तो इनके गुणनखंड कीजिए वगैरह वगैरह। ठीक है, जिनको क्लास से संबंधित कोई इंक्वायरी है, नीचे नंबर चल रहे हैं, उन पे संपर्क करिएगा, निवेदन है। यहाँ पे बातचीत करेंगे पूरा बात पाठ्यक्रम डिस्क्राइब करने के बाद। अगर आप अगले आधे घंटे हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो हम आपका सारा कमेंट देखेंगे, थोड़ा रुके रहिए। अगला आपका जो अध्याय होगा वो होगा एक चर राशि में समीकरण। एक चर राशि में समीकरण, यहाँ पर थोड़ा सा हम आपको बताना चाहेंगे, वैसे तो अभी हम आपको पढ़ा नहीं रहे हैं, लेकिन सुन लीजिए। ये तो आप समीकरण सर्वसमिका पढ़ोगे, इसमें एक से अधिक चर राशियां भी रहेंगी, लेकिन जो आपका अगला चैप्टर होगा एक चर राशि में समीकरण। आप में से कितने लोग ये चर राशि समझते हैं? कितने लोग समझते हैं चर राशि क्या होती है? पहले हम लोग जब गुरुजी शुरू में पढ़ाते थे ना, चर मतलब जैसे गाय भैंस चारा चरती है ना, उसको जानते थे, मजा भी लेते थे, लेकिन बाद में जब मार वार पड़ने लगी, दो चार लाख पड़ा तो समझ में आया ये दूसरा कुछ है, जिन्हें इंग्लिश में वेरिएबल बोलते हैं। तो जो X Y A B C आप सुने हो, कुल मिला के ए से लेकर के जेड तक के बीच के जितने भी लेटर होते हैं, ये क्या होती है, चर राशियां होती, वेरिएबल होते हैं। समझ रहे हो? तो ये चैप्टर में आप ऐसे इक्वेशन पढ़ोगे जिसमें सिर्फ एक चर राशि होगी। ठीक है, जैसे इसमें देखो मैंने लिखा ये एक चर राशि वाला ही है, और सर्वसमिका समीकरण में आप ऐसे भी पढ़ सकते हो, ऐसे भी मिल सकता है x square plus two y plus three, लेकिन इसमें जितने इक्वेशन मिलेंगे या तो यक्स पे रहेंगे या वाई पे रहेंगे या जेड पे रहेंगे या ए बी पे रहेंगे, किसी एक ही राशि में रहेंगे।
अगले में आप लोग इन्हीं का समरी पढ़ेंगे दोनों चैप्टर का, मतलब व्यंजकों का गुणनफल तथा सर्वसमिकाएं। कुल मिलाकर के अगर मैं आपको मोटा मोटा एक लाइन में बताऊं तो आठवां वाले चैप्टर में आप लोग ये सब पढ़ेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला सूत्र, ए माइनस बी का होल क्यूब वाला सूत्र वगैरह वगैरह, ये सब डीटीएल में पढ़ेंगे। क्लास छोड़ के नहीं जाना, अगर पढ़ना है सेकेंड सेमेस्टर में 25 में 25 लाना है, आज यहीं कह दे रहा हूं, रिकॉर्ड करके रख लो, नोट करके रख लो। अगर आपने सेकेंड सेमेस्टर का पूरा क्लास देख लिया, आपको मैथ में कुछ भी नहीं आता है, पूरे के पूरे 25 नंबर मिलेंगे मैथ में, हमारी गारंटी है। लेकिन हाँ, हम कोई वो झाड़ फूंक वाला काम नहीं करेंगे कि पढ़ो नहीं आ जाएगा। क्लास में आना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, नोट्स बनाना पड़ेगा। मात्र 45 मिनट 40 मिनट आपको रोज देना है बस, जब तक परीक्षा ना होगी, रोज। ये नहीं कि आज बड़ा गर्मी है छोड़ो, आज मूड नहीं है छोड़ो, आज तो बड़ा ठंडी लग रही है, माइंड सही नहीं है, तो ये सब होगा तो फिर नहीं। आपको पढ़ना हर हाल में है, कुछ भी हो, कैसी भी परिस्थिति हो, पढ़ना है। अगर बारिश भी हो रही है तो खोपड़ी पे बोरा रख के बैठ जाओ आंगन में जाके, लेकिन पढ़ो जरूर, समझ रहे हो, तब पूरा नंबर मिलेगा। अगला 9 नंबर चैप्टर में क्या पढ़ना है, थोड़ा रुक रुक के इसलिए बोल रहा हूं जिससे आपको कुछ समझ में आए। अगले में आप पढ़ेंगे क्षेत्रफल, आयतन, धारिता, यानी घर द्वार, खेत, प्रॉपर्टी के बारे में सब कुछ पढ़ेंगे। जैसे अगर आपके जगह जमीन है, घर है, द्वार है, द्वार मतलब जानते हो कि नहीं, तो कहते हैं ना कितना एरिया में है। जैसे कहते हैं हमारे लोग का एरिया बड़ा खराब है, ऐसा आपने सुना होगा। आ, कोई ये नहीं कहता हम लोग का क्षेत्र बड़ा खराब है, ऐसा लोग कम ही बोलते हैं, एरिया ज्यादा बोलते हैं, मतलब इंग्लिश वर्ड। तो इसमें आप 9 नंबर चैप्टर में यही सब पढ़ोगे, आयत, वर्ग, इनके क्षेत्रफल, परिमाप, क्षेत्रफल, परिमाप, आयतन वगैरह वगैरह, जो भी फिगर वगैरह होते हैं इसमें, ये सब चीजें आप पढ़ेंगे डिटेल में इस चैप्टर में। इनके पड़ोसी, भाई अभी पड़ोसन है तो पड़ोसन के बगल पड़ोसी तो रहेंगे ही, इन्हीं से रिलेटेड ये भी हैं। इसमें क्या पढ़ोगे, इसमें आप ट्रायंगल, त्रिभुज वाला इनकी अलग फैमिली है, इनके पटीदार हैं ये, इनके बारे में पूरा डिटेल पढ़ेंगे आप, त्रिभुज से संबंधित। मैं आपको एक मोटा मोटा स्ट्रक्चर दिखा रहा हूं कि सेकेंड सेमेस्टर में पढ़ना क्या है। पहली बात तो अपने दिल मन आत्मा को ये समझा दीजिए कि आपको आज से गणित से एक नई वाली मोहब्बत करनी है, समझ रहे हो ना। वो मेला बाबू ने थाना थाया वाली नहीं, ये दूसरी वाली।
समझ रहे हो ना? तो अगर आपने ये कर लिया ना तो पूरे के पूरे ट्वेंटी फाइव नंबर मिलेंगे। और अगर नहीं यकीन ना तो फर्स्ट सेमेस्टर में जो PVR Study से जुड़ा था उनसे पूछिए, उन्होंने पूरे के पूरे नंबर पाए हैं। अगला ग्यारह नंबर चैप्टर में आप पढ़ेंगे बारंबारता बंटन और आंकड़ों का आयत चित्र द्वारा निरूपण। ये थोड़ा सा चैप्टर कठिन होगा लेकिन मुश्किल नहीं होगा। आ, इसमें आपको ऐसे आंकड़े दिए जाएंगे, उनका सारणी बनाना होगा। जैसे किसी कक्षा में पचास बच्चे थे, पचास में से फलनवा गणित में इतना नंबर पाया था, इंग्लिश में उतना पाया था, वो उससे ज्यादा पाया, कम पाया, कौन किस में फेल हुआ, पास हुआ, इसका ग्राफ बनाओ। समझ रहे हो ना? तो ये आप पढ़ेंगे। आ, या एक प्रकार से मैं यहाँ शॉर्टकट में लिख दूं बारंबारता, समझ रहे हो ना आप लोग? बंटम बारंबारता इसमें पढ़ेंगे। और बस खत्म है कहानी। सर्वांग समता तथा समरूपता आप पढ़ेंगे, जानते हो कौन से चैप्टर में? बारह नंबर में सर्वांग समता और समरूपता। अ, मैं इसको कम शब्दों में दिखा भी देना चाहता हूं। प्रीति त्रिपाठी जी बोल रही हैं आज पूरी आत्मा से मैथ में लग जाना है। नहीं नहीं, दिल और दिमाग दोनों अलग अलग चीजें होती हैं। दिल को कहीं भी जाने दीजिए लेकिन दिमाग को इसमें लगाइएगा। देखिए ये क्या है, समरूप है। ए भाई समरूप है ना ये? अच्छा आ, ये थोड़ा कम बैठ रहा है, ये क्या है, समरूप है। अब रूप का मतलब ये नहीं कि लाल है काला है, गोरा है काला, उससे नहीं मतलब है। ये समरूप है, इनकी बनावट एक जैसी है, लेकिन ये छोटा ये बड़ा है। जैसे कोई दो इंसान है तो समरूप होते हैं, है ना, लेकिन दोनों लड़का या लड़की होना चाहिए। मतलब लड़का हो तो लड़का हो, लड़की हो तो लड़की हो, नहीं तो बहुत सारी चीजों में अंतर दिखाई देने लगता है ना। तो एक जैसी बनावट होनी चाहिए, क्या समरूप है। लेकिन ये सर्वांगसम नहीं है, सर्वांगसम नहीं है, सर्व अंगसम, लेकिन ये चचा इनके सर्वांगसम है। समझ में आया ना? कितना अच्छा एग्जाम्पल है ना, समरूप और सर्वांगसम, यही मतलब है एक लाइन में। बाकी तो आप डिटेल में क्लास में पढ़ेंगे, जो लोग कोशिश किए होंगे वो समझ गए होंगे। हाँ ये भी सर्वांगसम कह सकते हैं इनको। ये थोड़ा सा इसकी बनावट हल्का अलग है। सबसे ज्यादा बेहतर एग्जाम्पल ये होगा समरूप का। इसकी टोपी एक जैसी बनी है, उसकी थोड़ा लंबी ज्यादा थी। अनामिका वर्मा, मधु, आ, ओम चौधरी।
नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, अभी क्लास में जब पढ़ाएंगे तो सब समझ में आएगा, अभी तो पढ़ाया नहीं जा रहा है। तो इसमें आप लोग पढ़ेंगे समरूप और सर्वांगसम, इनको हम इंग्लिश में भी बताएंगे, ठीक है। इन सारे वर्डों की इंग्लिश भी बताएंगे, हिंदी भी बताएंगे। बस आप लोग डेली क्लास में आइए, रेगुलर आइए, ये नहीं कि दो दिन आए तीन दिन मजा नहीं आ रही, बड़ा बोरिंग लग रहा है, चलो हटाओ। यहाँ तो ऐसे करते हैं, इतने खतरनाक खतरनाक फोन आते हैं जब परीक्षा होने लगती है, गुरुजी पेपरा दिला दीजिए कहीं से, आप जितना कहेंगे उतना दे देंगे। मन तो करता है ना इनको हम क्या कहें, पूरा टाइम तो पढ़ेंगे नहीं अभी, अभी नहीं, अभी मस्त है। हाँ, अभी पार्क में चले जाओ प्रयागराज में, कहीं अच्छी जगह चले जाओ। शाम के टाइम अगर आप इलाहाबाद प्रयागराज से हैं तो गंगा जी के किनारे कछार में चले जाओ, तो देखो वहीं पे क्लास चलती है, सब मस्त रहेंगे। अभी जब पेपर आ जाएगा तो सब बंद, संन्यास ले लेंगे फिर, समझ रहे हो ना। तो अभी से पढ़िए, रोज पढ़िए, थोड़ा थोड़ा पढ़िए। काफी अनुभव के साथ मैं बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं ऐसे देख लिया हूँ, मैं भी देखा हूँ जाके। चलो, त्रिभुज के संदर्भ में सर्वांगसमता की शर्तें, ये भी इसी का पार्ट है, तेरह नंबर, यहीं पे खत्म हो रहा है। अब इतना ही था पाठ्यक्रम, ठीक है। तो ये था आपका पाठ्यक्रम जो पढ़ना था। बीस मिनट में मैंने डिस्क्राइब कर दिया। अब इसको मैं लिप पोत के मिटाऊं। हाँ, एलसीएम एचसीएफ है। पढ़ाई बोरिंग ही है सर अगर इंटरेस्ट नहीं होता है। अच्छा, if your profession is not interesting you may be, ना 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 उल्टा होएगा। अरे इंग्लिश आती नहीं है, रटी रटाई कहीं देखा था, सुन लीजिए ध्यान से, काम की बात है। If your work is not interesting you may be in wrong profession. Tim Cook के अंकल जी ने कहा था इसे कि अगर आपका काम इंटरेस्टिंग नहीं है तो आप गलत ढर्रे पे जा रहे हैं। अगर आपका मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है तो आप गलत ढर्रे पे जा रहे हैं, आप पढ़ाई लिखाई छोड़ दीजिए, आपके लिए नहीं बनी है। लेकिन हाँ, अगर लाइफ में कुछ करना है तो फिर करिए। क्लास में आगे चलते हैं, एक छोटा सा एग्जाम्पल हम आपको समझाएंगे, आपको काफी मोटिवेट करेगा, उसके बाद पढ़ाएंगे। हो सकता है आज की क्लास में पढ़ाई कम हो, लेकिन हम आपको पढ़ाई के लिए तैयार जरूर करेंगे। समझ रहे हैं ना? ध्यान से सुन लीजिएगा, बस आधा मिनट में आप बहुत कुछ सीख जाओगे, ठीक है। सुन लीजिए, पढ़े लिखे और ना पढ़े लिखे का क्या फायदा होता है, अंतर क्या है, सुनिए।
आपको पता है कोरोना आया था, अभी हाल ही में सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। जो लोग कम पढ़े लिखे थे, जो लोग नहीं पढ़े लिखे थे या दैनिक जीवन रोजमर्रा का काम करते थे, सोचिए उनकी क्या हालत हो गई। जैसे ऑटो चलाने वाले हो गए, रिक्शा चलाने वाले हो गए, या दैनिक जो भी कमाने खाने वाले थे। लेकिन जो पढ़े लिखे लोग थे, जिनका ऑनलाइन बिजनेस था, अब एक एग्जाम्पल छोटा सा मैं बता दूं कि आप लोग पढ़ते हैं किसी भी संस्थान कोचिंग इंस्टीट्यूट में, जिन लोगों का ऑनलाइन पहले से चल रहा था उनका दो से चार गुना बढ़ गया। समझ रहे हो? कुछ फर्क नहीं पड़ा ना, कुछ नहीं पड़ा। लेकिन उन लोग का क्या हुआ, गड़बड़ हो गया ना। जो लोग भी दिमाग वाला काम करते थे वो घर ही से करते थे, सब लोग वर्क फ्रॉम होम हो गए। बताइए हुआ ना, वर्क फ्रॉम होम कौन किया? जो लोग पढ़े लिखे थे ना। अब बताइए ऑटो चलाने वाला वर्क फ्रॉम होम कैसे करेगा? वो रिमोट पे थोड़ी चलाएगा कि हाँ रोड पे चली जाएगी, नहीं ना। तो इसलिए, और हाँ एक छोटा सा और एग्जांपल मैं बताऊंगा, पढ़ाऊंगा बाद में, अभी क्लास चलेगी, बहुत बेहतरीन चलेगी। छोटा सा एक एग्जांपल ये समझ लीजिए। ये एक मिनट, एक मिनट, कहाँ गई ये पेन है ना, देख रहे हो ये पेन है, इसके दो भाग हैं, बहुत ध्यान से समझना मैं क्या बताने वाला हूँ। इसके दो भाग है ना, एक इसकी टोपी है, एक ये पेन है। ये बताइए इसमें वर्क कौन करता है? अगर देखा जाए तो ये 95% पार्ट ये है, 5% ये है, है ना ये, हाँ ये है ना। वर्क ये करता है, स्याही इसी की खत्म होती है, रगड़ा ये जाता है, घसा ये जाता है, समझ रहे हो ना। लेकिन नाम किसका होता है? इसका होता है। क्यों? क्योंकि जब कोई जेब में लगाता है तो कौन दिखता है ऊपर? ये टोपी दिखती है ना, नीचे चला जाता है ना वो। यही है जो दिमाग से काम करता है वो ऊपर दिखता है, काम कम करता है। लेकिन जो शरीर से काम करता है, रगड़ा वही जाता है, लेकिन उसका नाम कम होता है। तो इसलिए दिमाग से काम करना है तो पढ़ना लिखना होगा, चीजों को सीखना होगा। कुछ भी चीज सीखो, ये नहीं जरूरी कि किताबें पढ़ो। जो लोग बीटेक में गणित लगा लगा के जाते हैं, डीएलएड बीटीसी में जो आप लोग गणित पढ़ रहे हो, जो कक्षा पांच तक बच्चों को पढ़ाओगे तो उसमें ये सब थोड़ी पढ़ाना, समीकरण वमीकरण, कक्षा दो तीन वालों को काका काका गिनाना है। लेकिन दिमाग जो है ना बढ़ाया जाता है, समझ रहे हो ना। बिल्कुल पांच परसेंट वाला उस पर क्या करता है, हुक्म दिखाता है। इसलिए पढ़ना लिखना जरूरी है, जिनका मन नहीं लगता है। चलिए फिलहाल टॉपिक पे चलते हैं। तो ये चैप्टर है, इसमें पहला एलसीएम एचसीएफ। क्या है? एलसीएम एचसीएफ। आप लोग चलिए स्टार्ट करिए फिर। एक्चुअली ब्लैक वाली इंक खत्म हो गई है तो ये ढेर सारा मैं बटोर के रखा हूँ, टाइम नहीं वेस्ट करना है। चलिए टॉपिक पे चलते हैं।
एलसीएम एचसीएफ पढ़ाया तो कई बार हूँ, लेकिन बिल्कुल जीरो से पढ़ाना है। सुनिए, चल रहा है? हाँ, इसका फुल फॉर्म होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, एलसीएम, ठीक है, कॉमन मल्टीपल। क्या आप लोग कॉमन की हिंदी जानते हो? कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जिनको लोग इंग्लिश में ही बोलते हैं, इंग्लिश में ही जानते हैं, हिंदी नहीं जानते। हिंदी बड़ी खतरनाक होती है। यहाँ यूपी बिहार वाले तो इंग्लिश में गाली भी देते हैं, लेकिन उसकी हिंदी नहीं जानते हैं, है ना। सुनिए, ये क्या है? लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अच्छा, सीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? Highest common factor. इन दोनों में ढेर सारा अंतर है, अभी मैं बताऊंगा पूरा। इसको हिंदी में बोलते हैं लघुत्तम समापवर्त। समापवर्त, ध्यान रहे, लास्ट वाले शब्द में अंतर होता है। सुनिए, नहीं नहीं, सामान्य नहीं बोलते हैं हिंदी में, ना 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 बाबा ना ना, ये गलत है। कॉमन का मतलब सामान्य नहीं होता है। नहीं, वो सुने हो बोलचाल की भाषा में ना कि कॉमन है ये तो भैया आजकल के जमाने में फैशन कॉमन चीज है। नहीं, वो नहीं। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, इसे बोलते हैं महत्तम समापवर्तक। तो ये तो सिंपल सी चीज है। आ, इसकी एक खतरनाक हिंदी होती है उभयनिष्ठ। हिंदी शुद्ध भाषा में जो लिखते हैं क्या बोलते हैं? उभयनिष्ठ, ठीक है। तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिन्हें हम इंग्लिश में ही जानते हैं, इंग्लिश में ही पढ़ते हैं, इंग्लिश में ही जीते हैं, हिंदी उनकी नहीं जानते हैं। जैसे आपने सुना होगा कमर्शियल, कहते हैं हमारा ये वाहन कमर्शियल है, हमारे यहाँ बिजली जो बिल है ना वो कमर्शियल आती है। कमर्शियल का मतलब जानते हो हिंदी क्या होता है? नहीं जानते हो। तो कुछ ऐसे वर्ड हैं जिन्हें आप इंग्लिश में ही पढ़ते हैं, इंग्लिश में ही सुनते हैं, इंग्लिश में ही सोते जागते हैं। कमर्शियल को बोलते हैं व्यावसायिक, लेकिन कोई व्यावसायिक बोलता नहीं है, है ना, समझ रहे हो ना, व्यावसायिक कोई बोलता नहीं है। तो फिलहाल कुछ चीजें हम इंग्लिश में ही जानेंगे, इंग्लिश में ही समझेंगे, जिनका यूज इंग्लिश में ही होता है उनकी हिंदी नहीं जानेंगे। और कुछ चीजें, ए भाई ये बंद हो जाएगा, एक मिनट चार्ज में लगा देने दो, काफी देर से ये डिस्टर्ब है। बस तसल्ली मिली, चलो आइए अब हम बात करते हैं एलसीएम एचसीएफ की। एक छोटा सा एग्जांपल आप लोग बताओ, क्योंकि मुझे पढ़ाना बिल्कुल जीरो लेवल से है। जैसे मैंने दो नंबर ले लिया, फोर और एट, फोर और एट, इनका एलसीएम बताइए, एलसीएम बताइए फोर और एट का।
ये चलेगा। हाँ, फोर और एट, इनका एलसीएम फोर और एट दिख रहा है, थोड़ा ब्लर दिख रहा होगा क्योंकि ये स्याही थोड़ा कम चलती है ना। सुनिए, औद्योगिक वो उद्योग धंधा से संबंधित वो एक अलग चीज है। सुनिए इधर साइड में देखिए, एलसीएम क्या होता है, जैसे मैंने फोर और एट लिखा ना, तो इनका एलसीएम एट होगा बिना किसी नियम के। यानी वो संख्या, वो बड़ी से बड़ी संख्या जिससे, समझना ध्यान से समझना, वो बड़ी से बड़ी संख्या जिसमें हम इन दोनों का भाग करें बारी बारी तो पूरा पूरा कट जाए, जीरो शेषफल आए, वो एलसीएम होती है। समझ रहे हो? यानी अगर हम एलसीएम आठ मान रहे हैं तो आठ में अगर हम चार से भाग करें, इस चार से, तब भी ये कट जाए, जीरो शेषफल आए। अगर हम इस आठ से भाग करें तो ये भी कट जाए और जीरो शेषफल आए। समझ रहे हो? ये क्या है? एलसीएम है। मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल, वो छोटे से छोटा नंबर जो इन दोनों को कंप्लीटली सेटिस्फाइड करे, मतलब शेषफल जीरो आ जाए, वो एलसीएम कहलाता है। मैं कोई रूल नहीं बताया मैथ में, कोई नियम नहीं बताया मैं, है ना? समझ रहे हो कि नहीं? देखो एक चीज और समझो, डीटीएल में जो चीज समझना है ना एकदम उसमें घुस जाना है, एकदम पोस्टमार्टम कर देना है, समझ रहे हो? चीर फाड़ के पढ़ना भले कम है लेकिन जितना पढ़ना है उतना बेहतरीन पढ़ना है, फिर उसमें से कभी भूले ना जिंदगी में। देखो इधर, जैसे मैंने फोर और एट लिखा इधर ना, एलसीएम की ही चर्चा करेंगे। ए भाई चला, ये मिटेगा भी नहीं जल्दी से। देखो समझो, आप कहोगे ये आठे का लिखे, आप आठ ही का लिखे। फोर और एट के बारे में अगर हम डिस्क्राइब करें तो ये आठ, सोलह, हाँ, ये बत्तीस, चौसठ, ये सभी नंबर इस आ, दोनों से डिवाइड है कि नहीं? बोलो, ये सभी नंबर डिवाइड है कि नहीं? यस या नो? जितने नंबर लिखे, आठ भी, सोलह भी, बत्तीस भी, चौसठ भी, चार और आठ दोनों से कंप्लीटली डिवाइड है ना, है ना डिवाइड? लेकिन चूंकि एलसीएम के नाम में ही छिपा है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, वो छोटे से छोटा गुणज आपको लेना है, यानी छोटकौआ कोई लेना है, ये सब बड़कऊ है, इनसे ये सब शर्माते हैं, पर्दे करते हैं, समझ रहे हो?
छोटे वाले यही हैं। तो हैं तो ये सब उसी कैटेगरी के, भाई भाई ही है सब ये, लेकिन सबसे छोटे वाले, समझ रहे हो ना, यही है देवर जी और ये सब जेठ जी हैं, समझ गए कि नहीं? अब तो इनके ये सब मल्टीपल हैं, कॉमन मल्टीपल हैं दोनों के, लेकिन वो लीस्ट कॉमन मल्टीपल नहीं है, छोटे से छोटा। कुछ लोग के खोपड़ी में दिमाग गूंज रहा होगा कि ये गुरुजी ये आठ से काहे शुरू करा, चार काहे नहीं लिखा है, ये गलत है। क्यों? क्योंकि चार जो है चार से तो कट जाएगा लेकिन आठ से नहीं कटेगा, दोनों से कटना चाहिए। अब समझ में आया? आप लोगों ने आज तक सिर्फ एलसीएम में यही जाना था बस ना, इसके आगे नहीं जाना था हाँ इसका यही होता है, ये होता है, लेकिन वो छोटे से छोटा नहीं है, सबसे छोटा जो है उसी को पकड़ते हैं, समझ गए ना? तो चलिए अब आप समझ गए। अभी मैथ के रूल में हम नहीं गए हैं, अभी हमने आपको कोई नियम नहीं बताया है, अभी हमने आपको अंधियारे में तीर चलाना बताया है, और अगर तीर सही जगह पे लगी तो ठीक है, नहीं तो मैथ का नियम पढ़ना पड़ेगा। अभी सुनिए, चलिए आगे। अब आठ और सोलह का एलसीएम बताइए, आठ और सोलह का एलसीएम बताइए कितना आएगा? एट एंड सिक्सटीन का एलसीएम बताइए। रुक जा भाई एक मिनट। अनामिका वर्मा जी कमेंट आपका आ रहा है, ठीक है। ये भाई चलता सही से नहीं, बड़ा फीका चल रहा है, इससे दिख नहीं रहा होगा ना आप लोग को। चल तो इधर आ जा। देखिए यहाँ पर हम कुछ आपको सिखाने वाले हैं, कुछ आपको सिखाने वाले हैं, कुछ आपको सिखाने वाले हैं, इसलिए ऐसा लिख रहे हैं, तो घबराना नहीं। हम्म आ, ठीक है, ओके। इसमें आप सबको आंसर पता होगा कि भाई भूतनी कहाँ से आ गई, भगाओ इसको, भगाओ भगाओ जल्दी भगाओ। ये कमेंट में आ गई ना, ले आओ लोबान ओबान सुलगाओ, रात का टाइम हो रहा है ना, आप सब आएंगे। देखिए इन दोनों नंबर में एक समानता है। अगर इस तरह के दो नंबर हो या तीन नंबर हो जो एक दूसरे के टेबल में कॉमन हो, समझ रहे हो, तो उनका एलसीएम सदैव बड़ी संख्या होती है। उसमें कुछ नहीं करते हैं, कोई वजह ही नहीं करना, इसमें वैसे आंसर लिख दो। ये आपको याद करके रखना है कि जिन नंबर का एलसीएम निकालना है अगर वो टेबल में कॉमन है, यानी जैसे देखो ये आठ के टेबल में ना आठ आठ दूना सोलह सोलह के टेबल में बत्तीस आता है, बत्तीस में छियानवे आता है आता है ना, एक दूसरे के टेबल में है ना ये सब। तो अगर इस तरह से टेबल वाले हैं, सीरीज वाइज हैं, तो उनमें जो सबसे बड़ी संख्या वही एलसीएम होगी। ये आपको याद करके रखना, सिंपल, ठीक है। शर्मा जी पढ़ाई करिए, काम अच्छा करिए, नाम होगा। हाँ चलिए ठीक है। क्वेश्चन नंबर पांच सुनिए, अब आप सभी समझ गए तो फिर इसका आंसर बता दो। इसका कुछ नहीं करना इसमें, अगर टेबल है सीरीज से बन रहा है, लेकिन अब आप कुछ लोग का टेबल और नहीं आवत है, वो मुसीबत है। कौन कौन सी मुसीबत दूर करें इसमें। हम्म <laughs> ऐसे ऐसे नाम आ जाते हैं, इनका नाम भूतनी है और कह रहे हैं डरना नहीं बच्चों, मैं आ गई हूँ। नाम ही सुन के आप लोग का, कुछ लोग का तो गड़बड़ हो गया होगा। इसका आंसर कितना होगा? 96, इसका 32, इसका 16, है ना। तो चलिए नियम पे चलते हैं, लेकिन हाँ नियम उयम बाद में जानना, पहले कुछ चीज जरूरी है, ये सब जो जान रहे हो ना, जरूरी है ना कि नहीं? अब टॉपिक एलसीएम एचसीएफ चल रहा है, वो सब तो सभी पढ़ाते हैं, कुछ अलग पढ़ा है ना आपको स्टार्टिंग में। सुनिए, ये एलसीएम की एक खासियत थी, अभी एक और खासियत है। वो खासियत क्या, सुनिए, जैसे तीन पाँच दो, इनका एलसीएम बताओ, इनका एलसीएम क्या होगा? अरे कोशिश तो कर लीजिए, गलत सही कम से कम। हम्म भूतनी की डर से ही ट्राई कर लीजिए साथ में, भाई डराते रहो इन लोग को। सुनिए आ, एक और, जैसे मैंने लिखा, ए भाई चल जा यार, तू हट जा, ये भी ब्लू कलर में है। जैसे मैंने लिखा सेवन नाइन और फाइव, इनका एलसीएम। अनुपम मौर्य, ओम चौधरी, सोनाली वर्मा, शिवानी दुबे, शिल्पा ऑफिस ओ टी सी। अच्छा देखिए, ये नंबर ऐसे हैं जिनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। अब ये एक्टर फैक्टर जानते होगे तब तो ठीक है, नहीं जानते हो तभी बताएंगे। तो अगर ऐसे कोई नंबर है, आवाज बहुत चैला फार निकल रही है का? मुझे ऐसा लग रहा है काफी तेज जा रही है आवाज। हाँ? आवाज थोड़ा फटी फटी सी आ रही क्या?
आप लोग को बोलना चाहिए ना, मुझे लग रहा है यहाँ पे काफी ओवर है, यानी वॉइस जो है हमारी बहुत तेज है। ठीक है, मैं इसको थोड़ा नॉर्मल कर देता हूँ। सुनो, इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। ऐसी संख्याओं का एलसीएम सदैव उनका गुणनफल होता है, सदैव उनका गुणनफल होता है। तीन पचे पंद्रह दूना तीस, सही जा रहा है कि नहीं? यानी तीस वो संख्या है जो इनका एलसीएम होगी। अगर इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है कोई भी, तो उनका एलसीएम क्या है? उनका गुणनफल होता है। आपको कुछ नहीं करना, इसमें कुछ करना ही नहीं, सबको गुणा कर लो बस। लेकिन ए अंकल एंड आंटियों, साथियों सुनिए, गुस्सा नहीं होइएगा, सॉरी, मतलब पता नहीं मैं कुछ और समझाने वाला था, दिमाग में क्या आ गया, सुनो। लेकिन अगर आप लोगों को परीक्षा में आया तो ऐसा नहीं करना है, परीक्षा में ऐसा नहीं करना है, नहीं तो पेपर में नंबर नहीं मिलेगा, आपको डिटेल में ही करना पड़ेगा। अब देखो अंकल जी की तो भाई कोई दिक्कत नहीं होती, कह तो ठीक है चलता है, लेकिन आंटी बोलती है तो खतरनाक है, अब तो गड़बड़। सुनो इधर, इसमें भी ऐसा है ना, इसमें भी कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, तो इसमें भी इनका गुणनफल ही क्या होगा, आंसर होगा। नौ पचे पैंतालीस, सात से गुणा कर दोगे सात पचे पैंतीस, और सात चौक अट्ठाईस, तीन अट्ठाईस दो तीस एक इकतीस, सही है ना? सात पचे पैंतीस, सात चौक अट्ठाईस, दो तीस एक इकतीस, तीन सौ पंद्रह इसका आंसर आएगा। प्रीति त्रिपाठी जी बहुत अच्छे, ठीक है। अनामिका, मौज मस्ती, हाँ भूतनी जी सब ठीक ठाक है, बस आपकी कृपा है। समझ में आया? अब चलिए नियम पे चलते हैं। दो चीज मैंने आपको बताया, हाँ एक चीज और, एक चीज और, एक चीज और, ये तो एलसीएम की बात थी ना, ये एलसीएम की बात थी। इस तरह की जो संख्याएं हैं इनका एचसीएफ हमेशा वन होता है। अगर उनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो उनका एचसीएफ हमेशा वन होता है, इसको भी याद रखना। ये ऐसी चीजें हैं जो आपके लिए हमेशा काम आने वाली हैं, ठीक है। अगर कोई ऐसे नंबर दिए हैं जिनमें क्या, जिनमें जिनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, उभयनिष्ठ कोई गुणनखंड नहीं है, तो उनका एचसीएफ हमेशा वन होता है। अल्फा गामा नहीं समझ में आया? आएगा, थोड़ा सा बुद्धि का ना प्रयोग करना सीखिए, थोड़ा देर हमारे साथ बने रहिए, अभी सब आएगा। देखिए भूत प्रेत सब पढ़ रहे हैं यहाँ पे, फिर आपको काहे नहीं आएगा? आप तो इंसानी आत्मा में हो ना अभी।
चलिए सुनिए, तो शर्मा जी, राकेश शर्मा, मिस्टर शर्मा जी बोलूंगा तो आप जान जाना कि हाँ मेरा नाम है। तो ये बताओ, दो तीन पाँच सात का एलसीएम और एचसीएफ दोनों बताओ कितना आएगा? जवाब दीजिए कितना आएगा, फटाफट बताइए। आ, आज बड़ा इंपॉर्टेंट क्लास हुआ एक प्रकार से, है ना? सीखा आपने बहुत कुछ है बेहतरीन तरीके से सीखा है ना? चलो एलसीएम और एचसीएफ क्या होगा बताओ। काजल शुक्ला आंसर दीजिए, नाम नहीं पहले आंसर। देखिए इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। अच्छा एक बात ईमानदारी से बताना, बिल्कुल दिल पे हाथ रख के, हाँ, कि इसमें से कितने लोग को फैक्टर नहीं आता है, गुणनखंडा नहीं आता कितने लोगों को भैया? सही से ईमानदारी से बोलना, अगर आता है तो एच लिखना, ना आता है तो एन लिखना, हम समझ जाएंगे। हाँ, अब एच का मतलब कुछ भी आता है, हम्म, गुणनखंड मीन्स फैक्टर। अगर आपको फैक्टर नहीं आता है तो फिर आपको ये थोड़ा थोड़ा कम समझ में आ रहा होगा। मैं सब बता दूंगा, लेकिन क्लास में रेगुलर आओगे तब, रेगुलर आओगे सब बता दूंगा, ठीक है। इनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं, इनका गुणा कर लोगे वही एलसीएम होगा, ठीक है। तो दो तिहाई छह पंचे तीस, सात का गुणा करोगे दो सौ दस, यानी दो सौ दस क्या आएगा, एलसीएम आएगा, एचसीएफ वन आएगा क्योंकि कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। स्पाइरल विंग, पहली पहली बार बलिए दिल गया हार बलिए तो कहाँ से होगा? सुने हो कि नहीं ये मैंने क्या बोला? कभी कभी ना सामने से गुजर रहे वाहनों में बड़ा मस्त गाना बजता रहता भाई, जो कभी हम लोग बचपन में सुना करते थे। आपको एक बात बताएं छोटी सी, मिस्टर Unacademy पर PVR Study की पैंसठ क्लास पड़ी, आप जाके देखो। Unacademy में दो हज़ार उन्नीस में ही छोड़ चुके हैं हम, समझ रहे हो ना? वही करना होता तब तक हम नौकरी ना कर लिए होते। आगे बढ़े, ये हो गया, आप क्लियर हो गया ना? बाकी एलसीएम एचसीएफ वाला वहां से हम शुरू कर रहे हैं। कुछ कैंडिडेट जुड़े हैं, उनके नाम हम बोलेंगे, लेकिन थोड़ा सा सब्र रखें, वो थोड़ा सा टाइम लगेगा, उन्हें थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। हम्म।
आइए बात करते हैं पहले। आ, ये आप लोग याद रखिएगा कि आपका ये लाइव नंबर सेकंड है, आज दूसरी क्लास है। कल की क्लास में इंट्रोडक्शन दिया गया था, काफ़ी कुछ आप उसे देख लीजिएगा। तो साथियों आज जो टॉपिक होंगे इसमें एलसीएम एचसीएफ वाले चैप्टर तो पढ़ने हैं, लेकिन उसके पहले आपको ये पढ़ना है अभाज्य संख्या और भाज्य संख्या, क्योंकि एलसीएम एचसीएफ से पहले ये जरूरी है, जिसे प्राइम नंबर और कंपोजिट नंबर बोलते हैं। Prime number and composite number, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा और मुझे कमेंट करके ये बताइए कि क्या मेरी आवाज़ सही आ रही है? आवाज़ में तो कोई दिक्कत नहीं है ना? हम्म, तुम सब अच्छा चल रहा है ना? बढ़िया है सब? चलो तो ठीक है। इसमें से कितने लोग भाज्य अभाज्य संख्या जानते हैं? क्या आप लोगों को पता है प्राइम एंड कंपोजिट नंबर क्या होता है कि नहीं पता है? अच्छा, मैं नंबर दे रहा हूं, आप लोग ये बताओ, 48 ये भाज्य संख्या है कि अभाज्य है? और 91 ये भाज्य है कि अभाज्य है? अगर आप कहते हो भाज्य है तो आप सी लिख के कमेंट करिए पहले इसके लिए, 48 के लिए, ठीक है। अगर अभाज्य है तो आप पी लिख के कमेंट करिए। देखते हैं कितने लोग सी बोलते हैं, कितने लोग पी बोलते हैं। इसके लिए हम एक कोड डिफाइंड करेंगे, अभी हम पूरा डिटेल बताएंगे, लेकिन थोड़ा एक बार आप ट्राई कर लीजिए। अगर ये नंबर भाज्य है तो आप इसके लिए सी वन लिखोगे, और अगर ये अभाज्य है तो इसके लिए डी वन लिखोगे। ये कोड है इसके लिए, ये तो इसका सिंबल था, ठीक है। तो इसका सबसे पहला जो जवाब दिया है वो है भाई बहुत अच्छे गौतम पटेल, बहुत अच्छे गौतम जी, विष्णु गुप्ता, सुजीत विक्टर, दिनेश, राकेश वर्मा, गोल्डी, ठीक है, अंकिता राय, चौहान मिक्सिंग, प्रभा दीपक, बिमलेश, प्रियंका ठाकुर, आकाश पांडे। बहुत से कैंडिडेट जुड़े हैं, सैकड़ों कैंडिडेट हैं, सभी जवाब दे रहे हैं, ठीक है। बेवफा आशिक, ये नाम है इनका, जुड़े हैं ये भी, घबराइएगा नहीं। चलिए, तो सही है। ये दोनों संख्याएं क्या हैं? ये दोनों भाज्य संख्याएं हैं। ये तो फेमस है कि भाज्य है, दिखने में भी लग रही, शकल सूरत से भी। ये थोड़ी गुमसुम सी है 91, इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे 91 हो गया, 93 हो गया, 99 हो गया, 95 हो गया, ये उन्हीं बेवफा आशिक के जैसे हैं, जैसे जुड़े हैं ना कमेंट में, देखने में सीधे साधे भोले भाले हैं, लेकिन अंदर से बड़े खतरनाक है, मासूमियत सिर्फ ऊपर से है। तो वैसे ये नंबर देखने में लगते हैं कि अभाज्य हैं, लेकिन ये सभी भाज्य हैं। आइए बात करते हैं डिटेल में, पहले भाज्य अभाज्य होता क्या है। शिवानी राय, नौ बजे वाली क्लास चलेगी, अभी बंद चल रही है, उसका एक नया बैच आएगा, कुछ दिन वेट करिए, बताएंगे। नौ बजे वाली क्लास आएगी, थोड़ा सा वेट करिए। जिनको कुछ भी इंक्वायरी है नंबर पे संपर्क करें, यहाँ बात ना करें। चलिए समझिए साथियों, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताओ कितने लोग फैक्टर जानते हैं, कितने लोग नहीं जानते हैं। फैक्टर जानते हो, गुणनखंड। जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं, टाइम नहीं है ज़्यादा। देखिए पहले तो आपको फैक्टर आना चाहिए। फैक्टर का मतलब क्या होता है पहले समझ लो छोटा सा, उसके बाद इनके बारे में बात करेंगे। जिन्हें बोलते हैं गुणनखंड, ठीक है, इन्हें इंग्लिश में फैक्टर बोलते हैं। आ, इन्हें और भी कुछ कहते हैं, अपवर्तक भी कहते हैं, ये आपको आना चाहिए। साथियों ये वो संख्या होती है जो इनको कंप्लीटली डिवाइड कर सके। जैसे इधर समझो, अगर मैंने एक नंबर ले लिया बारह, समझना, तो ये वन से भी कंप्लीटली डिवाइड है, टू से भी है, थ्री से भी है। कुछ लोग कहेंगे इसका क्या मतलब है, है है बोल रहे हो, इसका क्या मतलब है? हाँ सुनो, ट्वेल्व में अगर हम टू से भाग करेंगे, यहाँ समझिए, तो ये टू सिक्स जा ट्वेल्व, कट जाता, जीरो शेषफल आता है ना, समझ रहे हो, यानी जीरो आया। समझो भाई, उसको सब छोड़ो ऊपर, अगर हम तीन में तीन से भाग करें भैया तो तीन चौक बारह, जीरो आया ना। कुल मिला के अगर शेषफल जीरो आ रहा है, रिमाइंडर शून्य आ रहा है, तो इसका मतलब वो कंप्लीटली डिवाइड है माना जाता है, ठीक है। उसको पूरी तरह से क्या कर रहा है, वो सेटिस्फाइड कर रहा है, ठीक। उसी तरह से ये फोर से भी कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, सिक्स से भी हो जाएगा, ट्वेल्व से भी हो जाएगा। आप मुझे बताओ गिन के कुल कितने फैक्टर हैं ट्वेल्व के जो आपको दिख रहे हैं, कुल कितने फैक्टर हैं? Shalini Upadhyay, Fiza Khan, good evening, Aman Kumar, बताइए कितने हैं? दिख रहा है ना? तीन तीन छः एक सात, इनके कितने हैं? सात। कितने हैं? सेवन गुणनखंड है, फैक्टर है ना। वहीं अगर इनके पड़ोसी को ले लीजिए थर्टीन को, तो ये बड़े ईमानदार हैं, हाँ, ये पतिव्रता और पत्नी व्रता वाले नियम पे चलते हैं, समझ रहे हो? ये मॉडर्न जमाने वाले हैं जिनके ढेर सारे यार दोस्त, समझ गए आप लोग ना। चलो इधर देखो, पहले मतलब की बात डिटेल में बाद में बताएंगे, पहले थोड़ा थोड़ा इसका अगर कंप्लीटली फैक्टर देखें तो वन है और थर्टीन है, यानी हम तुम, बस तीसरा नहीं। इसमें हम तुम तो है ही, बाकी और भी सब गुपसुप वाले भी हैं, समझ रहे हो।
आ, क्लास में कोई अगर समस्या आ रही तो बताइए। अब मतलब समझिए, वो संख्या वो संख्या जिसका फैक्टर वन हो और वो संख्या खुद हो स्वयं, ठीक, बाकी और कोई ना हो। जैसे इसमें देखो, इसका फैक्टर वन है और थर्टीन खुद है, बाकी और कोई दूसरा फैक्टर नहीं है, तो ये संख्या क्या कहलाती है? ये कंपोजिट नंबर या सॉरी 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 अभाज्य संख्या या प्राइम नंबर कहलाती है। क्या कहलाती है? अभाज्य संख्या या प्राइम नंबर कहलाती है। इसके अपोजिट जो अगला होता है वो क्या होता है? वो संख्या जो खुद से भी डिवाइड हो, हाँ, वन से भी डिवाइड हो, इसके अलावा किसी और भी एक संख्या से डिवाइड हो, मतलब कोई थर्ड पार्टी एक और भी होना चाहिए, कुछ भी हो, मिनिमम एक रहना चाहिए, बाकी अधिकतम चाहे जितना हो जाए। समझ रहे हो? वो क्या है? वो भाज्य संख्या कहलाती है, मतलब कंपोजिट नंबर। जितने समझ गए फटाफट इस सेशन को लाइक करके यस बोलें, जल्दी करें। बताइए समझ गए? सेशन को लाइक जरूर करिए, अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आप भी कमेंट कर पाएं। नहीं हो सकता है कि आप कमेंट ना कर पा रहे हो। अब देखिए, एक मैं और देता हूं। अच्छा, एक तो मैं दूंगा बाद में, पहले इधर सुनो। जिनको कुछ भी कहना है, कोई इंक्वायरी है, नंबर चल रहे हैं नीचे बाबू, उन पे संपर्क करिए, ठीक है। यहाँ पे बातचीत करेंगे तो गड़बड़, तो गड़बड़ काहे करें। सुनो, ये नंबर है ना, thirty five fifty one fifty nine sixty three. इसमें कोई एक संख्या है जो भाज्य नहीं है, बोलिए कौन सी है? प्रियांशी पाल, दीपेंद्र यादव, मोहम्मद जुबेर, प्रभा दीपक, अरुण, ओम चौधरी, धनंजय कुमार। हाँ बताइए, जवाब दीजिए। इसमें कौन सी एक संख्या है जो भाज्य नहीं है? फटाफट बताइए, जल्दी करिए। और हाँ एक चीज और, इसको बताने के बाद आप सभी दो दो अभाज्य संख्या बताओगे, जल्दी करो। इसको बताने के बाद दो दो अभाज्य संख्या बताओगे। चलो फटाफट जल्दी से। आज पता नहीं क्यों डेस्कटॉप में कमेंट नहीं दिख रहा है, आ, पता नहीं इसकी क्या मुसीबत आ गई। कमेंट मोड आज हट गया है।
बताइए, फटाफट जवाब दीजिए। ठीक है, ओके ओके, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, very good very good very good. Sipra Dwivedi, बहुत अच्छे सिप्रा जी, सही है आपका। आ, गजाला गजाला, ठीक है। अब विशाखा सिंह, बहुत अच्छे। प्रियंका ठाकुर, अंकिता राय, जी के एकेडमी, रुचि साख्या, गोल्डी पाल, वीना गिरी, ठीक है, लगभग लोगों का ठीक है। राकेश जी गलत है आपका, गलत है, बिल्कुल गलत है। ये कह रहे हैं कि दोनों प्राइम नंबर हैं, ये दोनों प्राइम नंबर हैं। ये चचा सुनो पहले भैया, मैंने कहा था ना दुनिया में भी कुछ ऐसे इंसान होते हैं देखने में बहुत मासूम से लगते हैं, भोले भाले लगते हैं, एकदम वफा कूट कूट के भरी होती है उनके अंदर ईमानदारी, ऐसा लगता है हम लोग को, होते नहीं है। कुछ दिन बाद जब मालूम चलता है तो कहते हैं दैया दैया धोखा होएगा, गड़बड़ होएगा, समझ रहे हो? तो ये वैसे नंबर हैं, ये आपको देखने में लग रहे हैं जबकि वैसे है नहीं है। देखिए ये अभाज्य नहीं है, क्यों पता है आपको? सुनिए, ये वन से भी कंप्लीटली डिवाइड है, ये तीन से भी कंप्लीटली डिवाइड है। क्यों? सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन होता है ना, ये सत्रह से भी कंप्लीटली डिवाइड है, ये फिफ्टी वन से भी कंप्लीटली डिवाइड है। तो आप कैसे कह सकते हो, कैसे कह सकते हो कि ये अभाज्य संख्या है? मैंने कहा था ना कि सिर्फ वो संख्या और उसका जो है एक वन, यानी नंबर जो है वन, उसके अलावा कोई दूसरा फैक्टर ना हो, समझ रहे हो ना? तो ये हो सकता फिफ्टी नाइन हमारी समझ से, फिफ्टी नाइन हो सकता है बस, बाकी ये सभी अभाज्य संख्याएं नहीं हैं। ध्रुव कुमार पढ़ लीजिए, समझ गए? अब एक अगला जवाब दीजिए। आप लोग मुझे ये बताओ जल्दी से फटाफट, हम इसको खत्म करें, टॉपिक आगे बढ़े, नहीं तो ऐसे दिन भर नहीं चलेगा। अब पचास से लेकर के सत्तर के बीच में कौन कौन सी अभाज्य संख्या है? पचास से सत्तर के बीच में कितने प्राइम नंबर हैं, फटाफट बोल दीजिए, आगे बढ़े फिर। सीबी शर्मा, हाँ कमेंट आपका आ रहा है। पचास से सत्तर के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? अरुण, गौतम पटेल, हाँ विषम संख्या हो, देखिए वो विषम संख्या अलग चीज है। देखो यार यहाँ पे सम विषम की बात ही नहीं हो रही है, सम विषम की बात नहीं हो रही है, सम विषम अलग चीज है, भाज्य अभाज्य अलग चीज है। कुछ लोग सम विषम की तुलना भाज्य अभाज्य से कर लेते हैं तो वो उसी में गड़बड़ा जाते हैं।
आइए सुनिए, ठीक है। <clears throat> गौतम पटेल ने सबसे पहले बताया है, आ, और गौतम जी 57 देखो तीन से कट जाएगा, तीन एक कम तीन, तीन नौ सत्ताईस, उन्नीस तीन सत्तावन होता है, आपका गलत है। <clears throat> देखो अभाज्य संख्या में जैसे मान लो उन्नीस, वन और नाइनटीन, भाज्य में मान लो अट्ठारह, जैसे वन थ्री सिक्स एटीन, हम्म इसमें मान लो उनतीस। भाई ये एकदम मैंने कहा ना हम तुम इसमें बस तीसरा नहीं, इसमें सिर्फ वो संख्या और वन, बाकी और कोई इसका फैक्टर नहीं हो सकता है। लेकिन इसमें सब सब अलाउ इसमें, इसमें मतलब मैक्सिमम हो सकते हैं, ठीक है, समझ रहे हो, मैक्सिमम इसमें हो सकते हैं, जैसे वन से भी, टू से भी, फोर से भी, फाइव से भी, सिक्स सेवन एट नाइन टेन से भी, हाँ ट्वेंटी, समझ रहे हो कि नहीं? तो वो संख्या जिसके जो गुणनखंड है वो सिर्फ वो संख्या हो और वन हो, बाकी और कोई ना हो, वो अभाज्य होती है। बाकी जिनमें उस संख्या और वन को छोड़कर और भी ढेर सारी संख्याएं हो वो भाज्य होती है, कंपोजिट होती है। बस इसको खत्म करिए, आगे बढ़ते हैं, बहुत हो गया अब, ओवर। इसके बाद पढ़ना है भाज्यता नियम। समापवर्तक पहले पढ़ लीजिए, हेडिंग डालिए, समापवर्तक, common multiple, common multiple, common multiple. देखिए अभी हम आपको एलसीएम नहीं बता रहे हैं, एलसीएम पढ़ाना है लेकिन अभी उसके लिए रास्ता तो बनाने दीजिए। कॉमन मल्टीपल हेडिंग डालिए, समापवर्तक, समापवर्त, वर्तक नहीं, यही ना। एक चीज ध्यान रखिए, ये क्लास आप रात के 10 बजे से 10:40 तक देखें, क्योंकि दिन में ये क्लास यूट्यूब पे नहीं मिलेगी, सब हटा दी जाएगी, याद रखना। इसलिए रात में लाइव जरूर आएं। समापवर्त क्या होता है? वो संख्या अथवा व्यंजक, वो संख्या अथवा व्यंजक जो दो या दो से अधिक संख्याओं अथवा व्यंजकों में प्रत्येक द्वारा पूर्णतः विभाजित हो, वो क्या कहलाता है? दी हुई संख्या अथवा व्यंजक का समापवर्त कहलाता है, कॉमन मल्टीपल जिसे बोलते हैं। कोई बताएगा एनीवन? हम्म, देखिए सुनिए, जैसे मान लीजिए कि मैंने लिखा है यहाँ पर फोर और एट, ये दो संख्या है ना, तो यहाँ मैंने एट लिख दिया, सिक्सटीन लिख दिया, बत्तीस लिख दिया, चालीस लिख दिया। ये जितने भी नंबर यहाँ पर हैं, जितने भी, यहाँ समझिए, ये सभी क्या है इनके? कॉमन फैक्टर है, सभी समापवर्त हैं। यानी फोर और एट दोनों से कंप्लीटली कट जाएगी सारी संख्याएँ, बोलिए यस या नो? क्या आपको लगता है कि फोर और एट से ये दोनों, ये सभी संख्याएँ अलग अलग कंप्लीटली डिवाइड होंगी? भाई कुछ तो बोलो यार, हाँ नहीं होंगी ना, सिंपल सा है भाई। फोर से भाग करोगे एट में ये भी कंप्लीटली डिवाइड होगा, एट से एट में डिवाइड करोगे ये भी कंप्लीटली डिवाइड होगा, मतलब पूर्णतः विभाजित तो हो जाएगा। अगर आप सिक्सटीन में करोगे, सोलह में चार से तब भी कट जाएगा, आठ से करोगे तब भी कट जाएगा, चार से चौबीस में करोगे कट जाएगा, आठ से करोगे कट जाएगा, सब कट जाएगा। यानी ये सभी नंबर क्या है, समापवर्त हैं। क्या है ये? समापवर्त हैं, जिन्हें बोलते हैं कॉमन मल्टीपल है। क्या है ये? कॉमन मल्टीपल है। कमेंट जरूर करिए, कमेंट जरूर करिए, मुंह में दही जमा के मत बैठिए, नहीं मुंह में दही डाल लीजिए, मुंह बंद कर लीजिए, सिल लीजिए, ठीक है, लेकिन हाथ चलाते रहिए। समझ रहे हैं ना? कहते हैं ना, नहीं बोल रहे मुंह में दही जमाए हो तो जमाए रखो, दही जमाओ चाहे मक्खन जमा लो, लेकिन हाथ में कुछ मत करो, हाथ खाली रखो। चलिए ठीक है, अब इसी में लगे हाथ एलसीएम भी कर सकते हो। ये क्या है? कॉमन मल्टीपल ना, इसी में यल, ये सीएम है, क्या है ये? सीएम, इसमें से यल काट दिया गया है। हम्म, ये क्या ओनली सीएम है, कॉमन मल्टीपल है, अरे चीफ मिनिस्टर नहीं। इसी में यल मिला लो तो ये हो गया एलसीएम, और एलसीएम बोलेंगे तो लीस्ट कॉमन मल्टीपल, सबसे छोटे से छोटा गुणज, ठीक है। हाँ, मल्टीपल इसको क्या बोलते हैं? समापवर्त भी बोलते हैं, इसको गुणज भी बोलते हैं। इनका और नाम याद रखना, गुणज। तो अगर हम बोलें कि इसका एलसीएम क्या होगा फोर और एट का, तो लीस्ट कॉमन मल्टीपल, लीस्ट मतलब सबसे छोटा, लघुत्तम समापवर्त, सबसे छोटा कौन है इसमें बोलो? अरे भाई साहब जहां से शुरू हुआ ये, हाँ जहां से शुरू हुआ है, लोएस्ट नहीं लीस्ट, ओके, तो ये है ना एट आंसर हो गया बस, जहां से स्टार्टिंग है बस वही। मैक्सिमम नहीं होता, हाईएस्ट कॉमन मल्टीपल नहीं होता कभी। आप कभी इसको एच सी एम नहीं सुनोगे, एच सी एम नहीं होगा, एच सी एफ होगा लेकिन एच सी एम नहीं होगा, ठीक है।
समझ गए ना? पूजा गुप्ता समझ में आ रहा है? सॉरी, पूनम गुप्ता, प्रियंका ठाकुर, सुशील सिंह, राकेश कुमार, शिप्रा द्विवेदी, प्रीति क्रिएशन, आप लोगों की फैक्ट्री आ गई है क्या? हम्म, सब लोग सेकंड सेमेस्टर में आ गए हो ना? चलो, तो आप लोग समझ गए, समापवर्त समझ गए। अभी हम लघुत्तम समापवर्त नहीं पढ़ाएंगे, पहले हम पढ़ाएंगे भाजकता नियम। लिखो divisibility rule, rule of divisibility, विभाज्यता नियम। हेडिंग डालिए। अच्छा ईमानदारी से बताइए, दिल पे हाथ रख के, अपनी उनकी कसम खा के कि कितने लोग कॉपी किताब लिए हो। झूठ नहीं बोलना, नहीं वो भी देख रहे होंगे, गड़बड़ हो जाएगा आज ही। कॉपी लिए हो कि नहीं? कॉपी पेन लिए हो ना? अगर लिए हो तो दिखाना नहीं है जिसको बोल रहे हैं, लिखना शुरू कर दीजिए। जो जो टाइटल बोल रहा हूं उसे लिखे रहिए, लिखिए। आ, अगला मैंने कहा भाजकता नियम। मैं दोनों लैंग्वेज में बोल रहा हूं जितना मुझे आता है, English Hindi. Rule of divisibility, rule of divisibility लिख लीजिए। इंग्लिश भी लिखें, दिख तो रहा है ना? इंग्लिश तो मुझे ज़्यादा आती नहीं, लेकिन फिर भी उतना तो आती ही। डिविजिबिलिटी, रुक जाओ भाई स्पेलिंग देखने दो। हाँ सही है, चलो। रूल ऑफ डिविजिबिलिटी जो भी है ठीक है, चलो। ये क्या होता है, पहला हेडिंग डालिए, दो का विभाज्यता नियम। दो का विभाज्यता नियम। आज ये पहली क्लास है, ठीक है, टेंशन मत लीजिए, पहली क्लास, रोज आइए बस क्लास में, आज पहली क्लास है। कल सिलेबस बताए थे बस, पढ़ाए नहीं थे। आ, लिखो यहाँ पे डिविजिबिलिटी रूल ऑफ टू या फिर डिविजिबिलिटी रूल बाई टू, ऐसे कुछ होता ना। सुनिए <clears throat> आप मुझे बताइए, आ, कोई संख्या दो से पूरी तरह से विभाजित है कैसे जानेंगे? कोई तरीका है? बहुत सिंपल सा है। अब तक बचपन से हम लोग पढ़ते आए हैं पुराने जमाना में, जब हम लोग साइकिल से चलते थे, मतलब दुनिया साइकिल पे थी, तब क्या था कि वो संख्या जो दो से कंप्लीटली डिवाइड हो जाए वो क्या कहलाती है? ना यार गड़बड़ हो रहा है, सम संख्या वाला हो तो अलग चीज जा रहा है। क्या पढ़ा रहे हैं? दो का विभाज्यता नियम। हाँ वो सम संख्या अलग बात हो गई, छोड़िए जाने दीजिए। <clears throat> दो का विभाज्यता नियम में आपको ये देखना है कि वो संख्या जिसका लास्ट डिजिट, लास्ट डिजिट यानी अंतिम अंक, लिख लीजिए लिखना चाहें, वो संख्या जिसका लास्ट डिजिट अंतिम अंक जीरो दो चार छः आठ आए, वो दो से पूर्णतः विभाजित होगी।
ठीक है, वो संख्या जिसका अंतिम अंक जीरो दो चार छः आठ आए वो दो से पूर्णतः विभाजित होगी। सभी एक एक एग्जाम्पल बताओ जल्दी से फटाफट। जिनको नहीं आएगा नो लिख के कमेंट करना कि नो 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 मुझे नहीं आ रहा है। राकेश शर्मा, ठीक है शर्मा जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। जल्दी से जवाब दीजिए। ये था दो का विभाज्यता नियम। जैसे उदाहरण लिख लीजिए, जैसे one four six eight zero nine eight five one one eight three five one seven four nine eight one seven nine two, ये सभी क्या हैं? दो से पूर्णतः विभाजित हैं, चाहे आप भाग दे करके देख लीजिए। ठीक है, निधि यादव, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ तो हो गया। अगला हेडिंग डालिए, डिविजिबिलिटी रूल बाई थ्री, तीन का विभाज्यता नियम, तीन का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाई थ्री। वो संख्या जिसके अंकों का योग, सम ऑफ द नंबर, हम्म, तीन से विभाजित होगा, वो संख्या भी तीन से कंप्लीटली डिवाइड होगी। जैसे कोई एग्जांपल बताइए, पहले समझ लीजिए। तो वो संख्या जिनके अंकों का योगफल तीन से कंप्लीटली डिवाइड होगा, वो संख्या भी तीन से कंप्लीटली डिवाइड होगी। जैसे उदाहरण के लिए देखिए, उदाहरण लिखिए फटाफट। जैसे मान लीजिए चार, देखिए समझिए, इनके एक एक अंक को आपको जोड़ना है। Four plus five plus one plus two, four five nine ten twelve. ये जो ट्वेल्व आ रहा है ना, क्या ये थ्री से कंप्लीटली डिवाइड है? बोलिए हाँ या नहीं। क्या ये ट्वेल्व थ्री से कंप्लीटली डिवाइड है? हाँ। तीन से भाग करोगे तो बारह कट जाएगा पूरा पूरा, तीन चौक बारह कट जाएगा ना। तो हम कह सकते हैं कि ये ट्वेल्व से कम, ट्वेल्व जो है वो थ्री से कंप्लीटली डिवाइड है। हम्म, अगर ये है ऐसी कंडीशन तो हम कह सकते हैं कि ये नंबर भी तीन से पूरी तरह से विभाज्य है। मोटिवेशनल स्पीच सुशील, अनुपम, आंचल त्यागी, बात नहीं करिए, बात नहीं करिए, नहीं तो फिर यहाँ गड़बड़ भी हो जाएगा। आज वैसे भी सब कुछ गड़बड़े हो रहा है सुबेरे से, कुछ अच्छा नहीं हो रहा है, बस आप लोग से बोल नहीं रहे हैं, बाकी बहुत कुछ दबा के बैठे हैं। चलो एक मिनट, इनको कहीं रखने दो, ठीक है। सुनिए और एग्जाम्पल देखिए, लिखिए जैसे इकतीस जीरो पाँच। आप ये बताओ क्या ये तीन से कंप्लीटली डिवाइड है? अगर है तो बोलिए यस या नो, फटाफट। सेवेंटी टू फिफ्टी वन, क्या ये तीन से कंप्लीटली डिवाइड है? बबीता, ठीक है, बिमल कुमार, अंजू सिंह, कुछ तो ऐसे खतरनाक नाम है जिनको बोलने के लिए मुंह की एक्सरसाइज करके आनी पड़ेगी, ऐसे वैसे ऐसे वैसे करके, और मैं इसीलिए बोल नहीं रहा हूँ उन लोग का नाम। तो वो लोग कृपया अपना नाम आसान भाषा में रख के आए जिससे मैं बोल सकूं, समझ रहे हैं ना? हाँ, ये सभी नंबर जितना मैंने लिखा था वो तीन से कंप्लीटली डिवाइड हैं। अब तीन में कुछ भूल जाता है, इसमें कुछ हम अभ्यास कराएंगे। आ, यदि दी गई सभी संख्याएं जो यहाँ पे लिखूंगा, आपको मान के चलना है कि वो तीन से कंप्लीटली डिवाइड है, ठीक है, ये आपको मान के चलना है। तो आ, इसमें यक्स का छोटे से छोटा मान क्या होगा? अगर ये पूरी संख्या तीन से डिवाइड है तो यक्स का स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या होगा? जवाब दीजिए, कोशिश करिए, बताइए। मैं बताता हूं, सुनिए, एक बता देता हूं फिर पूछूंगा। कह रहे हैं कि ये संख्या तीन से पूरी तरह विभाजित है। अगर यक्स में नहीं समझ में आ रहा तो आप इसे ऐसे लिख लो, ए सेवन। अब तो समझ में आया? ए का मान बताना है। सुनो, कह रहा तीन से विभाजित है ना, हम जानते हैं कि तीन से पूरी तरह अगर विभाजित है तो उनके अंकों का योगफल कोई ऐसी संख्या होगी जो तीन के टेबल में आती होगी। तो इनको जोड़ो, तीन धन ए धन सात, दस धन ए, यानी <clears throat> दस में हम ऐसी कौन सी छोटी से छोटी गिनती जोड़ दें जो तीन से कट जाए? बताओ, अब तो सभी बता लोगे ना, अब तो सभी बता लोगे ना, बोलो। दस में हम कौन सी छोटी से छोटी गिनती जोड़ दें कि जो मिले वो तीन से विभाज्य हो जाए? <clears throat> देखो, अगर हम दस में एक जोड़ देते हैं तो ग्यारह होगा, दस में दो जोड़ देते हैं तो बारह होगा, यानी ये ग्यारह तो नहीं सही, ये तो गलत है, लेकिन इसका मान क्या हो सकता है? विशाखा सिंह ने बता दिया है, बहुत अच्छे। सोनाली वर्मा, सुशील सिंह, क्यूट फिजा खान, जी के एकेडमी, प्रियंका ठाकुर और अनुपम मौर्य। दो, इसका आंसर क्या है? दो।
एक्स या ए जो भी यहाँ वेरिएबल है उसका छोटे से छोटा मान दो है, अगर ये संख्या तीन से पूर्णतः विभाजित है तो। अगले सवाल का जो जवाब दे देगा ना, मान लेंगे कि वो बहुत ही महान धुरंधर है और डीएलएड की परीक्षा में वो पच्चीस में अट्ठाईस नंबर पाएगा, पक्का है। चौंकिएगा मत, पच्चीस में अट्ठाईस बोल रहे हैं, तीन नंबर माइनस करके समझिएगा, पच्चीस मिलेगा। सुनिए, four two zero X six, four two zero B लिख लो, चलो सिक्स। अगर ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिवाइड है तो बी का कौन सा छोटे से छोटा मान होगा बताइए जल्दी से। देखिए कोशिश तो करनी चाहिए, हम्म, मंजिल मिले या ना मिले वो अलग बात है, और हम कोशिश भी ना करें ये गलत बात है। ये लाइनें मुझे सिखा के चली गई वो बहुत पहले। आइए शबनम बानो, आ, इसका सबसे पहला जवाब अगर कोई दिया है तो गौतम पटेल ने। पूजा राजपूत, आएगा तो देंगे, अच्छा आएगा नहीं तो जाएगा कहाँ। इसका आंसर होगा तीन। बहुत अच्छे, क्या होगा तीन? इनके अंकों का योगफल करेंगे पहले, ये जीरो है प्लस बी है प्लस सिक्स, चार दो छः, जीरो जोड़ोगे कोई फर्क नहीं, बारह। अब बारह में कौन सी ऐसी छोटी से छोटी संख्या हम जोड़ दें, बारह में कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दें कि जो हमें मिले वो तीन से कंप्लीटली डिवाइड हो जाए। आप जरा सिंपल सा बताओ, अगर वन जोड़ेंगे तो तेरह आएगा, तेरह तो कटेगा नहीं। दो जोड़ेंगे तो चौदह आएगा, चौदह भी तीन से नहीं कटेगा। तीन जोड़ेंगे तो पंद्रह आएगा, वही कट जाएगा। यानी हम कह सकते हैं कि इसकी जगह पर वो छोटे से छोटा मान तीन हो सकता है। हाँ, यानी इस संख्या में यहाँ अगर बीबी की जगह पे हम तीन रख दें तो छुट्टी मिल जाए, इससे कट जाएगा ये। फिर समझ में आ रहा है ना? देखिए इस तरह से अगर आप लोग प्रैक्टिस किए रहेंगे तो परीक्षा में बेहतर रहेगा। जीरो हो सकता है जी, बिल्कुल राकेश शर्मा जी आप सही बोल रहे हो, जीरो हो सकता है। हाँ, अगर परीक्षा में ऑप्शन दिया है तो इसका सही जवाब जीरो भी हो सकता है। छोटी से छोटी संख्या बिल्कुल जीरो भी हो सकता है। क्वेश्चन बनाने में थोड़ा सा वो हो सकता है कमी। हाँ, इसका आंसर जीरो हो सकता है, पहला आंसर जीरो ही हो सकता है, क्योंकि ट्वेल्व आ गया था, ट्वेल्व में जीरो जोड़ोगे तब भी आएगा वही, ठीक है। आठ सौ पैंतीस, इसको एक और बता दीजिए, इसको खत्म करें। आ, चल भैया बताओ, यहाँ पर है P, यहाँ पर वन, तो P का छोटे से छोटा मान बताइए।
अगर ये संख्या दी गई संख्या तीन से कंप्लीटली डिवाइड है तो पी का छोटे से छोटा मान बताइए। जल्दी करिए, मैं जल्दी जल्दी नहीं बोल रहा हूँ, बक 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 बक, नहीं तो मैं बहुत तेज तेज बोलता हूँ, समझ नहीं पाओगे, आधा खोपड़ी से उड़ जाएगा, आधा मुंह से निकल जाएगा, आधा नाक से निकल जाएगा, एक को बैठेगा नहीं दिमाग। बोलने में बहुत तेज हूँ मैं। शिल्पा ऑफिस इनका नाम है ये, डरिएगा नहीं। चुड़ैल नहीं आई आज। अरे कोई गाली नहीं है, कल एक आई थी लड़की चुड़ैल, लड़की थी लड़का था, भगवान जाने क्या था वो, भूतनी नाम था उसका, हाँ भूतनी। कल कौन कौन आया था आप लोगों ने देखा होगा भूतनी की नहीं? आज आई नहीं, पता नहीं कहाँ गई। इनको क्या करेंगे, पहले जोड़ेंगे, आठ तीन ग्यारह, पाँच सोलह, एक सत्रह। सत्रह में क्या जोड़ दें कि जो आए वो तीन से कंप्लीटली डिवाइड हो जाए। भाई सिंपल है, सत्रह में एक जोड़ दोगे अठारह आएगा, अठारह क्या होगा, तीन से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। हाँ तो यहाँ पे इसका मान वन हो सकता है। आप लोग मजाक मत समझिए, मैं रियल बोल रहा हूँ। कल एक भूतनी आई थी क्लास में, आज आई नहीं, बताई बड़ी याद आ रही उसकी, पता नहीं कहाँ चली गई बेचारी। तो तीन का विभाज्यता नियम हो गया। मैं इसमें उतने ही नियम करवाऊंगा जितने आपके सेकंड सेमेस्टर के पाठ्यक्रम में हमें दिख रहे हैं। जैसे फोर का विभाज्यता नियम इसमें नहीं दिया है तो मैं फोर का नहीं करवाऊंगा, सेवन का नहीं दिया तो उसको नहीं करवाऊंगा, जितना दिया उतना ही करना है बस। ये भाई रुक जा यार, ये तो चू रहा है यार, ज्यादा भर दो तब वो गड़बड़ है। पांच का विभाज्यता नियम बताओ, चलो डिविजिबिलिटी रूल बाई फाइव बोलो कितना आएगा, चलो फटाफट। पांच का विभाज्यता नियम क्या आएगा बोलिए, जल्दी करिए, जल्दी करिए फटाफट, आप लोगों को जिनको भी आ रहा बताओ। डिविजिबिलिटी रूल बाई फाइव बोलिए। हम्म देखो सिंपल है, सुनो, कोई भी संख्या जिसका लास्ट का अंक जीरो या फाइव हो, कोई भी संख्या जिसका लास्ट का अंक क्या हो, जीरो या फाइव हो, वो पांच से कंप्लीटली डिवाइड होगी।
ओम चौधरी, स्नेहा सिंह, ठीक है, कमेंट आ रहा है, एक मिनट थोड़ा सा मैं फ़ोन में घुस गया हूँ इसलिए मैं देख रहा हूँ कमेंट। हम्म चल भाई ठीक है, ओके। राहुल कुमार, दीप शिखा। अब चलिए इसका एग्जाम्पल बताइए, उदाहरण लिख लीजिए, जैसे five nine zero zero three two one zero, ये क्या है, फाइव से कम्प्लीटली डिवाइड है। One seven nine three five three zero zero, ये भी क्या है, पाँच से कम्प्लीटली डिवाइड है, ठीक है। तो ये ख़त्म, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। आप लोग सभी एक एक एग्जाम्पल बता दीजिए जो पाँच से कम्प्लीटली डिवाइड हो, जल्दी बताइए। आज मुझे डेस्कटॉप में एक भी कमेंट नहीं दिख रहा, पता नहीं कौन बीमारी है। आप सभी मुझे एक एक जवाब दीजिए जल्दी जल्दी से। अगला लिखिए, छः का विभाज्यता नियम, डिविजिबिलिटी रूल बाई सिक्स, छः का विभाज्यता नियम। ए रुक जा यार, बीच में ऐड दे दिया लाइव में, वाह कमाल है, क्या बेहतर काम किया भाई। अभी कितने लोग के फोन में ऐड आया था? आया था क्या? अगर आया था तो बोलो ए डी, और नहीं आया था तो नो। कोई ऐड आया था क्या? मेरे में तो आया था, अभी मैंने जतन किया, कुछ आपको दिखा दूं थोड़ा सा, इसका मतलब काम कर रहा फंडा मेरा। भाई बता दो ना ये जल्दी से, मतलब पहुंच गया था, आधा लोग के में आया था, आधा लोग के में नहीं। चलो ठीक है, अब नहीं देंगे। हाँ तो ठीक है, बात करते हैं मतलब कि छः का विभाज्यता नियम, छः का विभाज्यता नियम ये क्या होता है? देखिए जैसे तीन का होता वैसे छः से भी होता है। छः के जो गुणनखंड है दो और तीन है, अतः जो संख्या दो और तीन से पूर्णतः विभाजित है वो छः से भी विभाजित होगी। दूसरी अगर इसको लैंग्वेज में बोलें तो जैसे तीन वाला होता वैसे छः वाला सिंपल में होता है, ठीक है। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए आप ले लीजिए इसमें उदाहरण कुछ भी, उदाहरण ले लीजिए जैसे चार सौ चालीस उनहत्तर।
ये क्या है? ये कंप्लीटली डिवाइड है। हम्म, जैसे कंप्लीटली डिवाइड है ना, क्यों? क्योंकि ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिवाइड होगी कि नहीं? पहले देखो तीन से होगी, चार धन चार आठ धन छः चौदह, चौदह नौ, भाई रुक जाओ, चार चार आठ, आठ छः चौदह, चौदह छः बीस तीन तेईस, ये तो तीन से कंप्लीटली डिवाइड नहीं है यार, कुछ गड़बड़ है क्या? एग्जाम्पल मैंने देख के लिखा था, कटेगी कि नहीं बताओ? सुनो, ये तीन से कंप्लीटली डिवाइड नहीं है। अगर हम तीन से इसकी कंपेयर करें तो ये तीन से पूर्णतः विभाजित नहीं हो रही है क्योंकि इनका योगफल तेईस आ रहा है। तो हम कह सकते हैं कि ये संख्या छह से कंप्लीटली डिवाइड नहीं है। दो से देख लो, दो से अगर विभाजित है तब भी दो और तीन दोनों से विभाजित होनी चाहिए। दो और तीन दोनों से कंप्लीटली डिवाइड होगी तो छह से होगी, अन्यथा नहीं होगी। तो बाबू भैया राजा ये दो से भी कटेगी नहीं क्योंकि लास्ट में नौ है, तीन से भी नहीं कटेगी क्योंकि योगफल तेईस है, यानी ये छह से भी नहीं कटेगी, हटाओ इसको। अगला देखो, जैसे मैंने लिखा तीन, ईमानदारी से देखना और बताना। देखिए अगर डिटेल में समझ लोगे लाइफ में दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो खत्म करना मैं भी जानता हूँ, अभी आधा आधा मिनट में सब खत्म हो जाएगा, इसलिए पढ़ लीजिए। बताइए क्या ये संख्या छः से कंप्लीटली डिवाइड है? अगर आपको लगता है हाँ तो बोलिए वाई, नहीं लगता है तो नो। यन। विमल कुमार, आ, विशाखा सिंह, राकेश वर्मा, अंशु राठौर, माहिरा पंडित। हाँ बताइए, जवाब दीजिए फटाफट, आ, बोलते जाइए। चलिए बताइए। वर्षा यादव, निधि यादव, दीप शिखा, प्रियंका ठाकुर, फिजा खान, सिप्रा द्विवेदी, भारती बच्चा, पार्वती गिरी। ठीक है, ओके। इसका आंसर है यस। यस क्यों? क्योंकि ये दो से कंप्लीटली डिवाइड है, बिकॉज लास्ट डिजिट इसका फोर है, और फोर अगर है तो दो से कंप्लीटली डिवाइड है क्योंकि अभी हम पढ़ चुके हैं। इसके अंकों का योगफल करेंगे, इसके अंकों को जोड़ेंगे तो तीन पाँच आठ चार बारह आ रहा है।
जो कि क्या है, तीन से भी कंप्लीटली डिवाइड है। यानी हम कह सकते हैं ये नंबर जो है ये दो से भी पूरी तरह कट रहा है, तीन से भी कट रहा है, और अगर दो तीन से कट रहा है तो, तो अपने दादा छह से भी कटेगा ये, समझ रहे हो ना। सभी कैंडिडेट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है, और हाँ सेशन को लाइक करें, आपकी जिम्मेदारी है। अगला टॉपिक तुरंत, चलिए सुनिएगा, आप इधर सुनिए क्या करना है। आ, ये छह हो गया, लिखो नौ का विभाज्यता नियम। नौ का विभाज्यता नियम, divisibility rule by nine, divisibility rule by nine, लिखो जल्दी फट से, हेडिंग डाल लिए, डालो चाहे नहीं। जैसे तीन का है वैसे नौ का है, ठीक है। वो संख्या जिसके अंकों का योगफल सम ऑफ द नंबर नौ से कंप्लीटली डिवाइड होगा, वो पूरी संख्या नौ से कंप्लीटली डिवाइड होगी, ठीक है। देखो सुनो, जैसे जैसे मान लो मैंने लिखा तीन पाँच आठ जीरो जीरो, ए रुक जा यार, काय को गड़बड़ कर दे रहा है। बताओ ये तीन से कंप्लीटली डिवाइड है कि नहीं, है ना। देखो कैसे, इनके अंकों का योग करो, तीन धन पाँच धन जीरो, इनको चाहे दो बार जोड़ो चाहे एक बार जोड़ो, कोनो मतलब नहीं, plus seven plus five plus seven, तीन पाँच आठ सात पंद्रह, पाँच बीस सात सत्ताईस, सत्ताईस आ रहा है ना। सत्ताईस तीन से और नौ से दोनों से कंप्लीटली डिवाइड है, है ना। तो हम कह सकते हैं ये पूरी की पूरी संख्या तीन और नौ दोनों से पूर्णतः विभाजित होगी। नहीं विश्वास है तो भाग करके देख लीजिए।
समझ में आया? अब आप सभी नौ से विभाज्यता नियम का दो दो एग्जाम्पल बताओगे जल्दी से। चलो नाइन का डिविजिबिलिटी रूल का टू टू एग्जाम्पल बताओ सभी फटाफट। चलो ईमानदारी से देखिए, आप एक चीज समझिए, इसमें कोई छोटा दूध मुहा बच्चा नहीं है, सब समझदार है। नहीं पढ़ोगे तो क्या होगा और पढ़ोगे तो क्या होगा। इसलिए रात में जो कुछ भी करते हैं आप लोग, इस टाइम जो जो कर सकते हैं मुझे मालूम है, हम्म, वो सब छोड़ दीजिए। कुछ ही लोग होंगे जो सोते होंगे इतना जल्दी, बाकी ऐसी अवस्था में जल्दी रात में नींद आती नहीं है, है ना, वो मुझे बहुत अच्छे से पता है। तो लोग कुछ ना कुछ गड़बड़ करते हैं, तो वो गड़बड़ मत करिए, उस टाइम लाइव देख लीजिए, पढ़ लीजिए, क्योंकि ये क्लास सारी वीडियो यूट्यूब पे बाद में नहीं मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ लाइव में मिलेगी। हमारा उद्देश्य है सौ प्लस वाचिंग होना चाहिए, हंड्रेड प्लस वाचिंग होना चाहिए। फिर देखिए अभी तो आप ट्रेलर देख रहे हो कितना बेहतर पढ़ाते हैं। तो ये बताइए, कोई भी संख्या कल मैं पढ़ाया हूं पांच से विभाज्य है, इसका क्या पहचान है? जल्दी से एक बार में बताइए, क्या ये नंबर फाइव से कंप्लीटली डिवाइड है? अगर हाँ तो आप लोग बोलिए एस या वाई लिख दो, अगर नहीं तो एन। जवाब दीजिए, क्या ये संख्या पांच से कंप्लीटली डिवाइड है? कोशिश करिए एक बार। चलिए मैं इनको रखता हूं यहाँ, इसमें मैं रखूंगा मोबाइल। ओके, जवाब दीजिए भैया, फटाफट जवाब दीजिए। Priyanka Rai, sorry Priyanka Raj, Sipra, Satyam, Rani Singh, cute Fiza, yes yes yes, ये फाइव से डिवाइड है। क्यों क्यों, वाई, रीजन बताइए। अगला थ्री फाइव, क्या ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिवाइड है? ये तीन से कंप्लीटली डिवाइड है? अगर हाँ तो इसका आंसर आप लोग यच लिखेंगे, यच। अगर नहीं तो आप एन ए लिखेंगे। दोनों क्वेश्चन के आंसर में डिफरेंस मालूम चले। जवाब दीजिए, क्या ये संख्या तीन से कंप्लीटली डिवाइड है? अगर हाँ तो यच, नहीं तो एन ए। बहुत अच्छे, Sushil Singh very good, Pankaj Maurya, Aanchal Rawat, sorry ये इनका नाम है अर्चना रावत, हम्म, आरती गुप्ता। तो सेकंड नंबर में लोग नहीं आए अभी तक, कुछ लोग अभी आए हैं, ठीक है। कल मैं ये सब पढ़ा चुका हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि थोड़ा पूछ भी लेते हैं। चलिए फिलहाल आ, हम बात करते हैं, एक और बचा था जो इसमें बताना था, वो था दस का विभाज्यता नियम।
एक बार मैं फिर से याद दिला दूं, विभाज्यता नियम में one two three four five six seven eight nine ten लगातार सबका नहीं है। सेकेंड सेमेस्टर की बुक में सिलेबस में जो है मैं सिर्फ उसका उसका बता रहा हूँ। जैसे नौ का नहीं है, आठ का नहीं है, सात का नहीं है, तो मैं नौ आठ सात का छोड़ दिया हूँ, उसका कोई काम लगेगा देखा जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर वो मैं वो भी पढ़ाऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, तो जितना सिलेबस में है मैं उसी हिसाब से अभी कर रहा हूँ, ठीक है। मनु सिंह, हम्म, कमेंट आपका भी आ रहा है, राम राम। चलिए, दस का विभाज्यता नियम बहुत ही आसान है, कोई बताएगा? वो संख्या जिसका अंतिम अंक जीरो होगा वो दस से विभाज्य होगी, बस। वो संख्या जिसका अंतिम अंक जीरो होगा वो दस से विभाज्य होगी, इसके अलावा और कोई भी संख्या दस से विभाज्य नहीं होगी। क्यों, यही ना? ठीक है, अब मेन पॉइंट पे आते हैं। हम्म, सीधे सीधे पॉइंट पे आओ। चलो, काम तो बहुत कुछ आने वाला है। हाँ, जिनको पूरा डिटेल में पढ़ना है, एक भी नहीं छोड़ना है ना, वो BASIC MATH देख लें रात नौ बजे वाली, उसमें मैं सब पढ़ाया हूँ विभाज्यता नियम। रात नौ बजे वाली जो आर एस अग्रवाल की बुक पढ़ा रहे थे उसमें मैंने सारा पढ़ाया एक तरफ से, कोई नहीं छूटा है, देख लीजिएगा। चलिए, दस का विभाज्यता नियम जिसका लास्ट डिजिट जीरो हो, जैसे एग्जाम्पल तीन सौ पचास, तीस, दो सौ अस्सी, ये सभी संख्याएं क्या हैं? दस से कंप्लीटली डिवाइड हैं। पंकज पागल भाई, ऐसे का नाम लिखे हो यार? हाँ, कौन बनाया नाम ये आपका इतना गंदा? अब हेडिंग डालिए एलसीएम, इसको तो मैं बहुत बार पढ़ा चुका हूँ। लघुत्तम समापवर्त हिंदी में बोलते हैं। लघुत्तम समापवर्त तो मैं बता चुका हूँ कि नहीं, समापवर्त बताया हूँ अभी तक। कॉमन मल्टीपल, कॉमन मल्टीपल पहले भी बताया था, ठीक है। चलिए एलसीएम डालिए, इसे बोलते हैं लघुत्तम समापवर्त। समझिएगा इसको थोड़ा डिटेल में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। इसको निकालने की दो विधि है। आ, इसका फुल फॉर्म तो सभी जानते हो, लिखना पड़ेगा, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, मल्टीपल यानी वो छोटे से छोटा गुणज जो दी गई दोनों संख्याओं में कॉमन होगा वही क्या होगा, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। जैसे देखो इधर साइड में मान लीजिए मैंने एग्जांपल के लिए ले लिया एलसीएम में 10 और एक ले लिया नंबर 8। इनका अगर हम एलसीएम की बात करें तो वो छोटी से छोटी संख्या जो इन दोनों से कट जाए, तो बताओ वो कौन सी संख्या होगी जो इन दोनों से कट जाए, 8 से भी कट जाए, 10 से भी कट जाए। बोलो, किसी को लग रहा है कोनो होगी? हम्म हम्म सुनिए मैं बताता हूँ। इनका दोनों का गुणा करो कितना आएगा? 80 ना। क्यों जरूरी है क्या? 80 थोड़ी जरूरी है, उससे छोटा भी हो सकता है। हाँ, चालीस, चालीस, चालीस एक ऐसी संख्या है जो 8 से भी कट जाएगी, 10 से भी कट जाएगी, 80, 120, 160, 200। यहाँ पे एक चीज समझना है, ये सभी क्या है? सीएम है, सीएम, चीफ मिनिस्टर नहीं है। सीएम मतलब कॉमन मल्टीपल है। ये भी कॉमन मल्टीपल है, ये 8 से भी डिवाइड है और 10 से भी डिवाइड है, 200। 160 भी दोनों से डिवाइड है, 10 से भी कंप्लीटली डिवाइड है, 8 से भी डिवाइड है, 120 भी दोनों से कंप्लीटली डिवाइड है। बट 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 लेकिन लेकिन जैसे कहते नहीं कोई बात बताते रहो सब कुछ तो अच्छा हुआ बढ़िया था, लेकिन अब लेकिन के बाद ना बोलो तो उसका दिमाग तुम्हारे कपड़े में घुस जाएगा। लेकिन मतलब बताओ क्या हुआ। तो लेकिन इसमें यह है कि एलसीएम लीस्ट कॉमन मल्टीपल या लोएस्ट कॉमन मल्टीपल जो भी बोलो आप, सबसे छोटा सा छोटा गुणज निकालना होता है, तो छोटा सबसे यही है, इसलिए क्या आंसर है। समझ में आया कि नहीं? हम्म, समझ में आ गया? तो लिख लीजिए फटाफट। और सभी जितने कैंडिडेट जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, नहीं तो वो कमेंट नहीं कर पा रहे होंगे, क्योंकि बगैर सब्सक्राइब किए कोई कमेंट नहीं कर पाएगा आज। और दूसरी बात एक और, लाइक तुरंत करिएगा फटाफट, देर नहीं। चलिए ठीक है, अब बात करते हैं, लिखिए एलसीएम निकालने की विधियां। एलसीएम निकालने की विधियां लिखिए। नंबर 1 गुणनखंड विधि, नंबर 2 भाग विधि। ये बताइए आप लोगों में से सभी लोग फैक्टर जानते हो कि नहीं? पहले मैं फैक्टर बता देता हूँ, फैक्टर बताने के बाद तब एलसीएम वाला। गुणनखंड पहले जान जाओ भैया, गुणनखंड। गुणनखंड को अपवर्तक भी कहते हैं, क्यों सही बोल रहा हूं कि नहीं? इसको इंग्लिश में फैक्टर भी बोलते हैं। सब एक ही चीज है कि नहीं? हाँ, क्यों? सुनो फिर, चलो। आज एड नहीं जा रहा बीच में, क्यों? गुणनखंड, अपवर्तक या फैक्टर। सुनिए, जैसे अगर कोई नंबर मान लीजिए मैंने ले लिया यहाँ पर 24, तो इनके फैक्टर क्या क्या होंगे? आइए इधर साइड में ऐसे लिखते हैं, ऐसे हराई फंदाते हैं, ठीक है, क्लियर समझ में आ रहा है? सुनो फिर, अब क्या करेंगे हम, पहले तो ये देखते हैं संख्या की प्रकृति क्या है, सम संख्या है कि विषम संख्या है, भाज्य है कि अभाज्य है, पहले ये देखते हैं। तो आप मुझे ये बताओ किस तरह की संख्या है ये, सम है कि विषम है, भाज्य है कि अभाज्य है, कैसी है बताओ। तो ये सम संख्या है ना, अगर सम संख्या है तो ये दो से कंप्लीटली डिवाइड है, बोलो है कि नहीं? तो दो से कंप्लीटली डिवाइड है, दो से इसे कंप्लीटली अगर आप डिवाइड करोगे तो कितना आएगा भाई, करके देखो ना एक बार, दो से भाग करोगे, मैं यार सब इसी कलर का चल रहा है का ये, चलने दो, दो से भाग करोगे कितना आएगा चालीस। अब फिर क्या करोगे यार, डिटेल में बताना है, फिर से इसको दो से भाग करोगे तो ये आएगा बीस, फिर से दो से भाग करोगे दस, फिर से दो से करोगे पाँच, फिर पाँच से करोगे। हम्म ठीक है, क्लियर? हम्म समझ गए ना? ओके। तो अब देखो आप, अगर इसका हम फैक्टर की बात करें तो क्या क्या आया है, अस्सी था ना ये, चलो यहाँ अस्सी लिख लो, देखो कहाँ जा रहा है दिमाग। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह पंचे अस्सी, यानी आप कह सकते हो, इसे यहाँ लिख लो साइड में, दो गुणा दो गुणा दो, ये क्या है, अस्सी के गुणनखंड है यानी फैक्टर है। समझ में आया? शिवानी दुबे, हाँ कमेंट आपका आ रहा है। अच्छा पचहत्तर का आप लोग बता लोगे क्या? इसी तरह का सभी कैंडिडेट जल्दी से सेवेंटी फाइव का बताओ, फटाफट सेवेंटी फाइव का बताओ कितना आएगा। चलो सेवेंटी फाइव का कितना आएगा बोलो। मन्नू, हाँ कमेंट आ रहा है आपका, ठीक है। अगर नहीं बता पाएंगे तो बोलिए नो, हमें नहीं आ रहा है। बताइए एक और बताइए, सेवेंटी फाइव के बाद एक छोटा सा है, थर्टी टू का बताइए, थर्टी टू का।
नहीं, कुल भाज्य नहीं ज्ञात करना राकेश जी, कुल नहीं ज्ञात करना है, सिर्फ जितना है जो बता रहा हूं अभी अभी बस उतना ही बताना है। आकांक्षा, काजल शुक्ला, प्रियंका राज, ठीक है, ओके ओके ओके। आइए फिर देखिए, इसको भी ऐसे ही लिखेंगे पचहत्तर को भी अगर, तो आप ध्यान दीजिए ये सम संख्या तो है नहीं, दो से कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगी। एक चीज और ध्यान देना है, जैसे दो से डिवाइड नहीं होगी का मतलब ये कि अगर इसे दो से भाग करेंगे तो शेषफल जीरो नहीं आएगा, नहीं तो भाग करके देख लो सेवेंटी फाइव में, इतना तो आप जानते ही हो, नहीं आएगा ना, तो ये तीन से कटेगा पक्का है। तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, अब ये पाँच से कटेगा, पचम पच्चीस, पाँच एक कम पाँच। जिनको ये ना समझ में आएगा बता देना। तो पचहत्तर का हो जाएगा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच। ये सभी को समझ में आ गया। अगर फैक्टर नहीं समझ में आया, इसका मैं अलग वीडियो बनाया हूँ, पढ़ाया हूँ, आप उसे देख लीजिएगा डिटेल में। अब चलिए हम टॉपिक पे चलते हैं, ठीक है। टॉपिक पे चलने के पहले कुछ क्वेश्चन और भी पूछ लेते हैं। देखो जितना ज़्यादा भैया मैथ में अभ्यास करोगे उतना मज़ा आएगा, अभ्यास बहुत ही ज़रूरी है। तो एक और कर लीजिए फिर, आप लोग एक सौ बीस का बता दीजिए और तीन सौ अस्सी का, ये दो का बता दीजिए, तब फिर हम आगे बढ़ें। जल्दी करिए, बताइए। मनोज कुमार, अरविंद जाट, विकास कुमार, आरती गुप्ता, काजल शुक्ला, प्रियंका राज, सबका कमेंट आ रहा है। पता नहीं इसको क्या हो गया है, मेरा फोन काम नहीं कर रहा है। हाँ जल्दी करिए। सबसे पहला आंसर आरती का आया है और अंसारी जी का भी आ गया, ठीक है। और किसी का आएगा? हम्म, मन्नू, हाँ ठीक है, ओके। शिवानी का भी आ गया, ओके। नीलम का भी आ गया, राकेश कुमार का भी आ गया। चलिए आगे बढ़ें।
ठीक है, ओके ओके गुड। एक और बताइए, कर लोगे सभी ना? अच्छा ठीक है, कल मैंने भाज्य भाज्य बताया था, ये 91 और 89 इसमें कौन अभाज्य है या दोनों अभाज्य है, ये बोलो। इन दोनों में कौन अभाज्य है या दोनों अभाज्य है? चलो बताओ। हम्म, दोनों अभाज्य है क्या? भाई टॉपिक पे चलो, अब हटाओ इसको सबको। चलो ठीक है, अब सभी इसको सीख गए, अब इसमें नहीं बताना है कुछ, ठीक है। नहीं दोनों तो नहीं है, जो लोग दोनों बता रहे हैं वो गड़बड़ है, दोनों नहीं है। अनुपम 91 जो है वो अभाज्य नहीं है, 91 अभाज्य नहीं है, 91 भाज्य संख्या है। कीर्ति श्रीवास्तव 91 अभाज्य संख्या नहीं है, प्राइम नंबर नहीं है, वो कंपोजिट नंबर है, क्योंकि वो थ्री सेवन से डिवाइड है, सॉरी सेवन से डिवाइड है, थर्टीन से डिवाइड है, तो कैसे कैसे दोनों है। चलिए अब हम एलसीएम पे बात करते हैं। एलसीएम सबसे पहले हम करेंगे कौन सा, गुणनखंड विधि। गुणनखंड, गुणनखंड और भाग विधि, दोनों विधि साथ ही साथ करेंगे जिससे कंपेयर हो जाए। जैसे मैंने एक पहला क्वेश्चन ले लिया बारह और अठारह, इनका एलसीएम करना है। आप में से कोई इनका आंसर बताएगा फटाफट वाला जल्दी से? मैं करके बताता हूँ, चलो जाने दो। पहले इनका आप फैक्टर बताओ, गुणनखंड बताइए पहले। देखिए इसका गुणनखंड हो जाएगा दो गुणा दो गुणा तीन, दो दूना चार तीन बारह, एक भी लिख लो लास्ट में। इसका दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा एक, कहोगे कैसे आ गया? जितना ज़्यादा अभ्यास करेंगे उतना ज़्यादा आता है, ठीक है, क्लियर? चलो ओके डन। तो अब क्या करना है, हमें एलसीएम निकालना है। एलसीएम निकालने के लिए साथी मेरे पहले हम इनके पेयर बनाते हैं, जोड़े नहीं, जोड़े तो शादियों में बनते हैं, वो जोड़े नहीं, पेयर बोलते हैं इनको। आ, पेयर मतलब दूसरा जोड़ा होता है, ठीक है। तो क्या करेंगे, इनके पेयर बनाएंगे जो दोनों में कॉमन है, जैसे दो दो, इनका इसमें कोई साथी बाराती नहीं है, अकेले हैं, इनको छोड़ दीजिए। इनकी देखिए जुगाड़ लग रहा है तो बना लीजिए। एलसीएम आ गया ना, आपका आंसर आ गया। कितना आंसर आया देखो, अब यहाँ पे लिखेंगे भैया एलसीएम बराबर, एलसीएम बराबर क्या हो जाएगा, देखो समझो सुनो, एक दो इसमें से कॉमन निकल गया, एक तीन कॉमन निकल गया, बाकी और कोई कॉमन है क्या? और कोई कॉमन है क्या? नहीं ना। लेकिन एक चीज ध्यान रखना है, एलसीएम में ये विशेष ध्यान रखना होता है। पहले तो कॉमन वाला निकाल लो, ठीक है, लेकिन लास्ट में जो बच रहा है उसको भी लिख लेते हैं, छोड़ते नहीं है किसी को। जैसे होता नहीं किसी के घर में अगर बहुत बड़ा फंक्शन है, बहुत अच्छा सा, तो पहले अपने रिश्तेदार नाते बराते जो भी रिलेटिव हैं सबको आप जो कुछ चीज़ें हो सकती हैं यथासंभव कर दीजिए, लास्ट में जो बचता है फेंकिए मत, गरीबों में बांट दीजिए, समझ रहे हैं ना। तो ये क्या करते हैं, इनको भी ले लेते हैं साथ में, दो और तीन, बस दो तिहाई छः, दूना बारह, बारह तिहाई छत्तीस, यानी ये कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स आंसर। समझ में आया? आया समझ में? अगर यहाँ पर हमें एच सी एफ करना होता, एच सी एफ, तो सिर्फ और सिर्फ जितने कॉमन थे उन्हीं उन्हीं को लिखते और उन्हीं का गुणा करते, जैसे छह आंसर आ जाता बस। ठीक है, समझ गए ना? समझ गए तो आगे बढ़े, चलो ओके, ये हो गया, ये गुणनखंड विधि था। अब भाग विधि देख लीजिए। भाग विधि में दोनों में दोनों को एक में हराई फंदाते हैं, एक में हराई फंदाते हैं। देखो कैसे इकट्ठा लिखते हैं। अब कोई ऐसी संख्या चुनते हैं जिससे दोनों कंप्लीटली डिवाइड हो जाए। बताइए कौन सी संख्या है वो? पहली बात तो ये देखें दोनों सम संख्या है, दोनों भाज्य संख्या है, मतलब एक बिरादरी के हैं। तो इनको क्या करेंगे, दो से दोनों को काट सकते हैं। तो दो से भाग करेंगे बारह में तो छह आएगा, दो से अठारह में भाग करेंगे नौ आएगा। क्या अब भी दोनों एक बिरादरी से हैं? हाँ नहीं ना, अब थोड़ा अलग हो गया। फिर भी अभी जब तक दो से कटेगा दो से ही काटेंगे, क्योंकि हम बिल्कुल बेसिक नियम से कर रहे हैं। तो दो से भाग करेंगे छह में तो तीन आएगा, नौ में नहीं जाएगा तो नौ को वैसे लिख लेंगे। मतलब कटे तो पूरा पूरा कटे, जीरो शेषफल आए, उससे कम कोई समझौता नहीं। समझ रहे हो ना? जैसे पढ़ रहे हो ना तो टॉप करना है, उससे नीचे नहीं आना है। तो वैसे ये नहीं कि ये कटेगा दो से भी काट दें एक शेषफल आ जाएगा, दो चौका आठ, ऐसा नहीं करेंगे। पूरा पूरा कटना चाहिए तभी काटेंगे, नहीं नहीं काटेंगे। तो ये कितना हो गया, दो से कट गया दो तिहाई छः, नौ ऐसे उतर गया। अब ये तीन से, तीन एक कम तीन, तीन त्रिका नौ, और फिर ये तीन से। देखो मैं एकदम बेसिक से इसलिए पढ़ाता हूँ जिससे हर किसी को आ जाए, कोई ये ना कहे कि हमें नहीं आया, हमका नहीं आवा, और फिर जेका नहीं आवा ओके भगवान मालिक। समझ रहे हैं ना? अगर इसके बाद भी नहीं आया तो। अब एलसीएम बराबर जितने फैक्टर हैं two into two into three into three, दो दूना चार तीन बारह तिहाई छत्तीस। ये आपका भाग विधि और गुणनखंड विधि दोनों विधि हो गया। इसमें से कितने लोग हैं जिन्हें समझ में आ गया वो तुरंत क्लास को लाइक कर दें फटाफट, और यस लिख के कमेंट करें, यस वाई ई एस, यस मतलब हम जान गए आएंगे। चलो एक चीज और, जिनको नहीं समझ में आया, क्या उनके लिए कुछ पानी पूरी की व्यवस्था करनी पड़ेगी अलग से? कहा बताइए तो वो भी करें। हम्म? जिनको नहीं आया उनके लिए अलग से कुछ चाय पानी लाना है तो बताओ, भंडारा वंडारा करें, शुरू करें। भाई समझो ना, कोशिश तो करो। गोल्डी, सोनाली, संजय, सुशील, शालिनी, <clears throat> फिजा, विनोद, अरुण, जुबेर, अंशु, साजिद, मिली, सिप्रा, अर्चना, शिल्पी, सभी को तो आ रहा है लग रहा है। हाँ तो लाइक तो करिए ना यार, आप लोग बताओ और क्या मांग रहे हैं। लाइक करिए, आपको आपके उनकी कसम, समझ रहे हो ना। <clears throat> अब इससे बड़ी भी कसम तो नहीं होती हमारे समझ से। आपको एक <clears throat> कड़वा सच बताएं, मैंने एक बाबा जी का वीडियो देखा था, वो कह रहे थे कि सबसे ज्यादा बातें आजकल प्रेमी प्रेमिकाओं में होती है, लेकिन सबसे ज्यादा अनजान वही एक दूसरे से रहते हैं। जितना उनको उनके बारे में नहीं पता एक दूसरे के ना, उतना तो बगल वाली पड़ोसन के को उसको पता होगा हाँ ये कहाँ आते हैं, कहाँ जाते हैं, कैसे क्या है। अब पता नहीं बाबा जी कितना सही बोल रहे थे, आप लोग बताओ। सही बात है ना? ये बातें होती हैं लेकिन काम की नहीं। ऐसे वीडियो आ रहा था यूट्यूब पे, मैंने देख लिया, मुझे भी लगा थोड़ा सही जा रहा है, तो समझ में आया कि हाँ कुछ तो सही बोल रहे हैं। कोल्ड ड्रिंक चाहिए, सही बात है, सही बात है, क्योंकि बातें तो होती हैं घंटों, दो चार घंटे हूँ हाँ गुप चुप जो भी चीजें होता थोड़ा बहुत, उसमें काम की बात तो होती नहीं है, तो जानेंगे कैसे। और अगर काम की बात कर लिए तो कहीं मामला गड़बड़ हो गया तो ये भी तो रिस्क है। ये खुद ही बता रहे थे बाबा जी, कह रहे थे काम की बात नहीं करेंगे, पूछेंगे कुछ नहीं, अगर दो चार सवाल पूछ लिए कहीं मामला गड़बड़ हो गया, रूठी रूठा हो गई तो क्या करेंगे। इसलिए मत पूछो, कुछ मत पूछो, बस चलने दो। नहीं, कभी कभी वीडियो देखना चाहिए इन लोग का भी, काफी मेहनत करके ये लोग भी रिकॉर्ड करते हैं। आइए अब अगला, इसका आंसर आप लोग खुद ही बताएंगे, जब तक नहीं चल रहा ठीक है, अभी चलेगा ये। अगला है छत्तीस और अट्ठाईस, इसका एलसीएम बताइए कितना आएगा। जल्दी से फटाफट इसका आंसर दीजिए कितना आएगा। देखिए अब मजा वाली बात खत्म हो गई, अब फिर से पढ़ाई पे आ जाइए। बीच बीच में ऐसे एक आध टॉपिक मिलेगा मुझे तो हम आपसे पूछेंगे जरूर।
नहीं, बात करेंगे अभी, इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी, छोड़ना नहीं चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। कितने लोग इसमें गड़बड़ पड़ के ना बर्बाद हो जाते हैं, खत्म हो जाती जिंदगी। कुछ लोग तो शादी करने के बाद फंस जाते हैं, कुछ लोग पहले ही फंस जाते हैं। तो इसके बारे में नॉलेज रखना बहुत बड़ी बात है। पहले हम क्या करेंगे, इनके फैक्टर करेंगे। इधर साइड में गुणनखंड विधि है, इधर साइड में भाग विधि करेंगे, ठीक है। सुनिए, इनके फैक्टर करेंगे तो दो दो, देखो रंग बदल रहा है ना मार्कर, एक बार दो से भाग करोगे अठारह आएगा, फिर दो से भाग करोगे नौ आएगा, फिर तीन, फिर तीन, फिर एक। आ, मुझे एक बार कंफर्म करिए, क्या ये क्लियर दिख रहा है? काफी फटा फटा दिख रहा, फीका फीका ना। कोशिश करिए, अभी थोड़ी देर बाद ये कलर सही हो जाएगा। इसका देखिए दो दो सात, दो दूना चार सत्ते अट्ठाईस, एक भी कर लीजिए। दिख रहा है ना समझने लायक? क्यों भाई दिख रहा है ना? हाँ ठीक है। हमें क्या करना है, एलसीएम करना है। सबसे पहले जो कॉमन है उनको लिखेंगे, ये कॉमन है, ओके। एलसीएम एक टू और एक टू, ठीक है। अब जो कॉमन नहीं है उनको भी सबको उतार लेंगे, ठीक है, क्लियरली। चलो ऊपर एक थ्री बच रहा था, एक थ्री और बच रहा था, एक सेवन बच रहा था। दो दूना चार तिहाई बारह और बारह तिहाई छत्तीस और छत्तीस सत्ते पहाड़ा वाड़ा हमें भी नहीं याद है। मार्कर की स्याही खत्म हो गई है, अभी डिटेल बताएंगे बाद में। ब्लैक वाली खत्म हो गई है। सात छंग बयालीस का दो हासिल आया, चार सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस चार, भाई कुछ गड़बड़ तो नहीं जा रहा है ये? सात छंग बयालीस हासिल चार सात त्रिक इक्कीस चार पच्चीस दो सौ बावन आ रहा है, दो सौ बावन। बोलो सही हुआ ना? हाँ कुछ गड़बड़ तो नहीं जा रहा ये कि सही है? छत्तीस अट्ठाईस नहीं, वन फोर्टी फोर जो बता रहे थे उन लोग का तो गलत है, क्योंकि वन फोर्टी फोर तो एलसीएम होगा ही नहीं। वन फोर्टी फोर ट्वेंटी एट से कम्प्लीटली डिवाइड है ही नहीं। हम्म चलो भाग विधि में अभी सब क्लियर हो जाएगा अगर ये गड़बड़ गया होगा। गड़बड़ तो नहीं गया वैसे, पक्का है। दो दूना चार तिया बारह तिया छत्तीस, दो दूना चार सत्ते अट्ठाईस, ये सही है। मैंने कॉमन लिया, सॉरी जो जो हाँ कॉमन वाला था इनको लिखा, तीन को लिखा, तीन को लिखा, सात को लिखा, गुणा करने में कहीं गलती है नहीं। दो दूना चार तिहाई बारह, बारह तिहाई छत्तीस, सात छंग बयालीस, सात एक इक्कीस, ठीक है। कभी कभी ना दिमाग कहीं और चला जाता है। शरीर तो आप लोगों के पास है, दिख रही है, लेकिन आपको नहीं पता ये दिमाग कहाँ जा रहा है, तो इसलिए गड़बड़ हो जाता है। और ये जाता रहता है कहीं ना कहीं ऐसे इधर का उधर, इसका काम ही है जाना, खोजना। फिर मैं पकड़ के लाता हूँ, अबे रुक अभी लाइव चल रही है, अभी बाद में जाना। फिर कुछ देर के लिए आता है, फिर भाग जाता है। अब चलिए इनको हम करेंगे भाग विधि से। इधर साइड में 28 36, ये दो से कंप्लीटली डिवाइड हैं। ए भाई रुक जाओ, लो वो तो नहीं। अब मुझे लग रहा है कि आप लोग कर लेंगे, अब कुछ नया बताएं ना, मजा नहीं आ रही होगी, मुझे पता है आप लोगों को बोरिंग सा लग रहा होगा, फालतू का रात खराब कर रहा है। अब नया बताएंगे, रुक जाओ। दो से काटेंगे चौदह, फिर दो से अठारह, फिर दो से काटेंगे सात, फिर नौ, फिर तीन से कटेगा, तीन त्रिका नौ, फिर तीन से, फिर सात से। देखो इसमें डायरेक्ट मेन पॉइंट वाला मिलता है ये, इसमें ज़्यादा हीला हवाली नहीं होती है। एलसीएम दो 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 बार आया था, तीन तीन दो बार आया था, सात एक बार आया था। देखो वही सब इसमें आया है। तो बिना मेहनत करे लिख दो ना इसमें। हाँ अंशु राठौर, अच्छा ये बताओ रेड वाला ज़्यादा अच्छा दिख रहा है ब्लू वाला? रेड वाला अच्छा दिख रहा होगा ना, ये फ्री से आई मिली रेड वाली, वैसे दो सौ रुपये की मिलती है सौ एम एल, दो सौ रुपये की मिलती थी, लेकिन इस अच्छे दिन में अब ये दो सौ पंद्रह रुपये की मिलने लगी है। फिर भी बोलना मना है, समझ रहे हो ना? ठीक है, अच्छा है, चलो। यहाँ इस देश में इतनी गंदी राजनीति होती है ना, जो बोलना नहीं चाहिए लेकिन बोलना पड़ता है। पूरी दुनिया तो मंगल ग्रह पे घर बना रही, चंद्रमा पे, और हमारे देश वाले मस्जिद के नीचे मंदिर खोज रहे हैं, मंदिर में मस्जिद खोज रहे हैं। देश वाले ही नहीं, पूरा मीडिया, पूरा सिस्टम, पूरा सरकार, सब। युवा फांसी लगा लगा कमरे में मर रहा है, किसान अलग मर रहा है, महंगाई से लोगों की क्या बोले आगे, समझ रहे हो ना? लेकिन फिर भी रेड वाला अच्छा दिख रहा है ना? चलिए, होता है, करना चाहिए, अच्छी बात है, ये सब करना चाहिए, लेकिन लिमिट में। जैसे कहते हैं ना, दस दिन से तुमको खाना नहीं मिला है और पेट नहीं भर रहा है और कह दो चलो भगवान का भजन करो, तो कितना दिन करोगे? नहीं कर पाओगे। चलो नमाज पढ़ो, अल्लाह ईश्वर करो, नहीं कर पाओगे। पहले कुछ जरूरी चीजें होती हैं बेसिक, वो पूरा होनी चाहिए।
है ना, वो हर किसी को पता होगा। जिनकी उम्र हो गई है, घर में बूढ़े बाप माँ बैठे हैं कि हमारे बच्चों बच्चिया शादी ब्याह होगा, पोता पोती आएगी, और वो नौकरी नहीं पा रहा है, न शादी हो रही न पोता पोती आ रही, परसों को सूचना मिली कि फलनवा सुसाइड कर लिया, तो बताओ क्या करेंगे। अब उन माँ बाप से पूछो कि तुमको मंदिर चाहिए कि मस्जिद चाहिए, वो तो कहेंगे जूतो लाओ रे बताइए इनका, समझ रहे हो ना। तो ये हाल है। ये हो गया, आप लोग कर लेंगे ना इसको, आप सभी कर लेंगे। अब तीन गिनती में आ जाओ, तीन गिनती में, जैसे मान लो आठ, बारह और अठारह, इनका क्या होगा, जवाब दीजिए, इनका क्या होगा, फटाफट बताइए। चलिए बीच बीच में महत्वपूर्ण बातों पे चर्चा होती रहेगी। आइए दोनों विधि से लिखेंगे, ठीक है। इसमें एक चीज विशेष होता है, आ, वो विशेष बताने वाला हूँ। पहले इनके फैक्टर कर लीजिए, फैक्टर करना मैं सिखा चुका हूँ, ऑलरेडी सिखा चुका हूँ। <laughs> कोई कह रहा है मैं बाबा बनने की तैयारी कर रहा हूँ, अच्छा है, आजकल यही तो अच्छा है, चांस बहुत बढ़िया है। दो दूना चार तिहाई बारह, सरकार का भी सपोर्ट मिलेगा, सिक्योरिटी अलग से मिलेगी। चलिए अब क्या करेंगे, आ, इसमें एक चीज विशेष होता है कि अगर आप गुणनखंड विधि से दो से अधिक संख्याओं का कर रहे हैं तो उसमें ये नहीं जरूरी कि सभी में जो गिनती कॉमन है उसी को निकालेंगे, जो किसी भी दो में कॉमन है उसको भी लिख लेते हैं, ठीक है। जो किसी भी दो में कॉमन है, जैसे ये टू देखो कॉमन है, ये टू भी कॉमन है। अब कोई ऐसा नंबर है जो तीनों में कॉमन हो, वन को छोड़कर, वन को छोड़ दो उससे कोई मतलब नहीं, नहीं है। अब क्या कोई ऐसा नंबर है जो किसी दो में कॉमन हो, दो में? हाँ है, ये दो में कॉमन है। क्या कोई ऐसा नंबर है जो और भी दो में कॉमन हो? हाँ ये भी है, है ना। अब समझिए, इसमें थोड़ा सा अलग यही होता है बस।
अब एलसीएम क्या होगा? इन तीनों जोड़ों में से एक दो निकल गया, इन दोनों के जोड़ों से एक निकल गया, इन तीनों के से एक निकल गया। अब भैया ये दोनों मायूस अकेले बैठे हैं, तनहा सा, इनका आगे पीछे कोई नहीं है, तो इनको भी लास्ट में लिख लेते हैं, ठीक है। जैसे दो और तीन। अब इनका गुणा कर लो, दो दूना चार तीन बारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस तीन बहत्तर। क्यों भैया सही जा रहा ना ये? सभी जल्दी से बोलो एक बार यस। भाई ये मुन्ना कुमार कहाँ से आ गया? ये तो पूरा एकदम गंदगी फैला दिया। आपने तो बोला था कि आठ बजे से नौ का क्लास हो गया, पर नहीं हो रहा। अरे गधा, आठ बजे सुबेरे से बोला था, शाम से नहीं। आठ बजे सुबह PVR study three point zero channel पर, सुबह सुबह इस टाइम नहीं। और पाँच मिनट के लिए आपको छुट्टी भी कर दे रहा हूँ मुन्ना जी, पाँच मिनट आप आराम करिए, अभी बहुत मेहनत कर लिए कमेंट करके, फिर आना अभी, फिर आना फिर। चलो सही है ना ये? चलो ओके। तो इसमें आपने क्या सीखा नया? अगर दो से अधिक संख्याएं हैं तो जरूरी नहीं कि कोई गिनती जो कॉमन होगी सब में वही, सिर्फ दो में कॉमन हो बस, तो उनको भी एक ही बार लिखा जाता है, बस यही विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़े। अरे वो मुन्ना जी की आंधी आ गई थी, उसमें किसी का कमेंट दिखा ही नहीं कि कोई और भी है। आप लोग तो एकदम फीके पड़ गए। इतना जोश के साथ कमेंट कर रहा था, उतना जोश में तो तुम लोग लिख नहीं रहे होगे। अब चलो आठ बारह अठारह, वो कहानी सुने हो? वही मुन्ना जिसके हम मामा हैं। कौन कौन पढ़ा था? अरे वही मुन्ना जिसके हम मामा हैं, नहाने गए तो सारा कपड़ा लेके भाग गया, तौलिया उलिया जितना भी कपड़ा था सब लेके भाग गया। अब वो पानी में निकले तो कैसे निकले? निकले बाद में किसी का कपड़ा पड़ा मांग के लपेट के। अरे भाई मुन्ना को देखा, मुन्ना कौन मुन्ना? जिसके हम मामा हैं। प्रिया तिवारी आ गई भाई, इनको देख लो एक बार सब लोग, फिर क्लास में आ जाओ। चलो कमेंट इनका कुछ ऐसे आ रहा है, तो ये दो से सभी डिवाइड हो जाएगा, दो चौक आठ, दो छंग बारह, दो नौ अठारह। फिर इनको भी क्या करोगे, दो से डिवाइड करोगे, हम्म तो दो दूना चार, दो तिहाई छः, ये नौ तो नहीं कटेगा। अभी ये दो से कटेगा, दो एक कम दो, तीन और नौ, फिर तीन, तीन त्रिका नौ, फिर तीन, ए भाई रुक जा। देखिए अगर आपने स्टार्टिंग से इनका जो क्लास चल रहा है नहीं देखा तो फिर हो सकता है आपको ना समझ में आ रहा हो।
हाँ, शुरू से देखा होगा तो पक्का आएगा। चलिए अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक चीज देखो, जो यहाँ पे आया है वही यहाँ पे रहना चाहिए, तभी आंसर सही है, नहीं तो कहीं से गड़बड़ है। अगर वहां पे सेम टू सेम नहीं आ रहा तो गड़बड़ है, क्योंकि ये दोनों विधि में आंसर एक ही आना चाहिए, अलग अलग नहीं। एक दो तीन, एक दो तीन, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, फिर तो लिख लो, आंख बंद करके लिख लो, वही आ रहा है। आठ त्रिक चौबीस, तीन चौक बारह, तीन दूना छः एक सात, सेवेंटी टू। ये भाग विधि था, ये गुणनखंड विधि था। अब ईमानदारी से ये बताइए कि कौन सा विधि आपको ज़्यादा अच्छा लगा, ये वाला या ये वाला? अगर ये वाला अच्छा लगा तो इसे बी लिख दीजिए, ये लगा तो ए, लेकिन ए और बी लिखना, कोई बी भी मत लिखना और ए ए भी मत लिखना। कौन सा अच्छा लगा? नहीं, लाइक 105 हो चुका है मिस्टर, आपका अपडेट नहीं है, लेकिन आप लोग भी लाइक करो भाई फटाफट। चलो एक थी एड दिखा देते हैं आप लोग को, देखो क्यों नहीं आया क्या एड? नहीं आया का भाई कि आया? पता नहीं क्या हुआ, आज नहीं दे रहा ये। अरे दे दो इन लोग को, बहुत देर से पढ़ रहे हैं। तो ए बी सी कौन सा अच्छा था? बी वाला ना, बी वाले में थोड़ा व्यवस्थित हो जाता है। हाँ ठीक है, ओके। अच्छा आप लोगों को अभी क्या एड दिखा था स्क्रीन पर, कोई प्रचार आया? अगर आया था तो ए डी एड लिख के कमेंट कर दीजिए एक बार, अगर नहीं आया था तो नो। बताइए कोई एड आया था अभी? अगर हाँ तो ए डी एड लिखिए, नहीं आया था तो नो। आई सर एड? मुझे तो नहीं लग रहा कि आया। चलो ठीक है, छोड़ो हटाओ, ये तो झूठ बोल रहा है पक्का, ये तो झूठ बोल रहा है, मुझे पता है। आया था इसका मतलब नहीं, इतना तो विश्वास है, सब तो झूठ नहीं बोल रहे हैं। अरे अभी अभी आया था कि नहीं? अभी अभी, चलो अभी मैंने भेजा था ना आप लोगों को दिखाने के लिए, पता नहीं कौन सा आया था, अच्छा आया था गंदा आया था। तो ठीक है, आप लोग समझ गए, कर लोगे ना आप? क्या करें अब, कुछ और भी लिख लीजिए एक आठी, कुछ और लिख लीजिए, लिखिए अठारह बाईस सत्तर, पच्चीस पचहत्तर नब्बे एक सौ दस, पंद्रह बीस अट्ठाईस सत्तर दो सौ तीस एक सौ बीस।
अठारह, उनतीस, इकतीस, पच्चीस, पंद्रह, दस और बारह। ये सब लिख लीजिए चुपचाप, इनको हल करना है घर में जा करके। सत्ताईस, उनतीस, दस, अट्ठा, एक सौ अस्सी, अट्ठाईस और दस। इनका सबका क्या करना है? एलसीएम करना है, एलसीएम करना है, ठीक है। स्नेहा सिंह कॉपी पेन नहीं ली हो तो अभी हम भेज रहे हैं, अभी डाकिया लेके जा रहा है, ले लेना, दरवाजे पे मिल जाना, अभी कॉपी पेन भेज रहे हैं। चलो, तो सभी को समझ में आ गया। रात का टाइम है, मुझे लग रहा है कि समय हो चुका है, पैंतालीस पैंतालीस मिनट की क्लास हो चुकी है। पूजा राजपूत, मैथ के साथ जिंदगी आसान वाली क्लास अब आएगी नहीं? मैथ के साथ जिंदगी आसान तो आप लोग की हो रही है, लेकिन मेरी जिंदगी मुश्किल कर रहे हो आप लोग, इसीलिए नहीं आ रही है, क्योंकि आप लोग क्लास को शेयर नहीं करते, बहुत कम वॉचिंग आता है। आएगी उसके आगे थोड़ा वेट करना पड़ेगा, दस पंद्रह दिन का। एक टी तो मैं मिटा दिया धोखे से, अब नहीं मिटाऊंगा, जाने दो, चलो। आएगी, थोड़ा वेट करना पड़ेगा। अभी एक नई बैच आ रही है, इक्कीस तारीख से BASIC MATH की एक नई बैच आ रही है, टॉपिक टॉपिक वाइज पढ़ाया जाएगा, ठीक है। इक्कीस तारीख से नई बैच, मैथ के साथ जिंदगी आसान नहीं, जिंदगी एकदम पानी हो जाएगी, एकदम पानी पानी, समझ रहे हो? तो उसको देखना, अब उसको छोड़ दो या तो। तो ठीक है, फिर बंद करते हैं आज के लिए इतना ही। आप लोग सभी जितने भी कैंडिडेट हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा साथियों में शेयर करें, जितना ज़्यादा लोग देखेंगे। और हाँ, एक चीज़ और, एक विनम्र निवेदन है, आप लोग सुनिएगा। आप इसको मान लीजिए पढ़ लिए, अगर आपका इंटरनेट बचा है तो आप PVR study channel पे मैराथन क्लास सर्च करिए या फिर प्लेलिस्ट में जाइए, या आप गूगल पे सर्च कर दीजिए, यूट्यूब पे PVR study marathon class. जो बड़ी बड़ी क्लासें पड़ी हैं, एक एक घंटा की, पाँच पाँच घंटा की, नौ नौ घंटा की क्लास है, बारह बारह घंटा की क्लास है, उनको चला दीजिए, चला के आप सो जाइए, अपना काम करिए, लेकिन चलने दीजिए। जितना ज़्यादा वाचिंग होगा उतना ज़्यादा वीडियो का इंप्रेशन जाएगा, ज़्यादा लोग देखेंगे, फिर हम आपको फ्री पढ़ा सकेंगे। अगर आप सौ में से बीस लोग भी ये काम करते हैं तो हम फ्री पढ़ा सकते हैं, समझ रहे हैं ना? होता नहीं कभी कभी हम लोग के पास इंटरनेट बच जाता है बिना मतलब का, कुछ लोगों के घर में वाईफाई लगा होगा, ब्रॉडबैंड लगा होगा, तो हज़ार रुपये महीना वैसे देते होंगे, तो आप लोग ये कर सकते हैं, है ना? थोड़ा सा आप करेंगे हमारे लिए, हम करेंगे आपके लिए, फिर बेहतर होगा, समझ रहे हैं ना? अच्छा, कितने लोगों के यहाँ ब्रॉडबैंड लगा है, वाईफाई? आप लोग एक काम करिए, जल्दी से एक डब्ल्यू डब्ल्यू लिख के कमेंट कर दीजिए जिनके यहाँ लगा है।
और जो सिर्फ मोबाइल से पढ़ते हैं वो यम लिख के कमेंट कर दें, यम, जिनमें मोबाइल डाटा है। पढ़ाई वाली क्लास ख़त्म हो गई है, जिनको जाना है वो जा सकते हैं। पढ़ाई वाली क्लास ख़त्म हो गई है, जिनको जाना है वो जा सकते हैं, क्योंकि अब टाइम बर्बाद होगा, आपको लगेगा कि फालतू की बकैती हो रही है, तो जिनको जाना वो जा सकते हैं, क्लास हो गई ख़त्म। जो हमारे चाहते होंगे वो लोग रुके रहेंगे। इस भारत देश में जहाँ लोग हैरान परेशान बीमार हैं, वो लोग मोबाइल के अलावा वाईफाई कहाँ लगाएंगे? वाईफाई ब्रॉडबैंड हज़ार में से पाँच लोग के यहाँ लगा होगा, मुझे पता है। कुछ नहीं लगा है, फ़ोन का डाटा यूज करते हैं। मुझे जहाँ तक उम्मीद है सौ में से पाँच लोग के यहाँ ब्रॉडबैंड लगा है बस। कोई पर्सनल यूज के लिए ब्रॉडबैंड कहाँ लगाएगा? यहाँ ढाई सौ रुपये लीटर तेल तो खरीद के लाने में मुश्किलें हो रही है, हज़ार रुपये का इंटरनेट काहे रिचार्ज करवाएगा? और वो भी बाबू सोना वाला कैसे चलेगा, उसमें रिचार्ज होगा तब फिर ये भी तो गड़बड़ है, है ना? उसमें तो फिर गड़बड़ हो जाएगा सब। आप पढ़ेंगे H C F, H C F जिसे बोलते हैं महत्तम, भाई पीछे सही दिख रहा है कि नहीं? समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक, ठीक है। महत्तम समापवर्तक ये होता क्या है, क्या आप जानते हो कि नहीं? हम्म, सुनिए, बिल्कुल डिटेल में पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है। जिनको आता है वो थोड़ा सब्र बना के देखेंगे और जिनको नहीं आता है वो थोड़ा दिल थाम के तसल्ली रखेंगे। इसका फुल फॉर्म होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। स्पेलिंग थोड़ा सा सही है कि नहीं देख लेना, क्योंकि मैं इंग्लिश में बड़ा कमजोर हूँ। एक कॉमन भी बीच में रहेगा यार, हाईएस्ट कॉमन तब फैक्टर रहेगा, ठीक है। अच्छा, आप लोग एलसीएम, जो एलसीएम वाले हैं, कल मैंने दिया था, ये बताओ, अट्ठारह, एक सौ आठ और बाईस, इसका एलसीएम अगर मैं पूछूं तो क्या आप आधा मिनट में बता सकते हो? एक मिनट में कितने लोग बता लेंगे बताइए? जल्दी करिए, इंटरेस्ट बना रहना चाहिए, भागना नहीं। हाँ, भागना नहीं, कहीं एक जगह टिकना, मतलब एक क्लास में, समझ रहे हो ना? जो इधर उधर भागते रहते हैं कहीं के नहीं होते हैं। कुछ लोग होते हैं ना यूट्यूब पे खोजते रहते हैं, आज यहाँ पढ़ा, कल हुआ पढ़ा, परसों हुआ पढ़ा, वो कहीं टिकते नहीं है, उन्हें कहीं नहीं आता है। एक जगह पढ़ो, कहीं भी पढ़ो।
जो किसी एक का होके रहता है ना, वो सबका हो जाता है, और जो सबका होने की कोशिश करता है वो किसी का नहीं हो पाता है। तो ये बात अपने दिमाग में रखना, क्योंकि मैं देखा हूँ बहुत से लोगों का कमेंट आता है, बहुत से लोग कुछ चीज़ें भेजते हैं कि हाँ मैंने वहाँ ये देखा, ऐसा देखा, वैसा देखा, तो वो ज़िंदगी भर देखते ही रह जाते हैं। कहीं भी एक जगह पढ़िए, थोड़ा कम हो अच्छा होगा, थोड़ा खड़ा गड़बड़ होगा, सजेशन दीजिए, बदला जाएगा, सुधारा जाएगा, लेकिन एक जगह पढ़िए, रोज पढ़िए कहीं भी। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, अब सुनिए इनकी कहानी क्या है। जैसे मैं एकदम बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करूंगा, जैसे मैंने दो नंबर ले लिया ट्वेल्व और फिफ्टीन, तो साथियों फैक्टर क्या है ये तो आप जान ही रहे हो, हाँ फैक्टर क्या है आप जान रहे हो। अब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का मतलब वो बड़ी से बड़ी गिनती, वो बड़ी से बड़ी संख्या जिससे ये दोनों कंप्लीटली डिवाइड हो सकें और जीरो से फल आ जाए। आप पढ़ रहे हैं यूपी डीएलएड nd semester की मैथ, ये कक्षा तीन के लिए नहीं पढ़ा रहे हैं। हम्म वो लोग पढ़ लें तो कोई अपच नहीं करेगा, उन्हें भी हजम हो जाएगा। जैसे कटने का मतलब समझिए, जैसे मैंने अगर बारह में दो का भाग करा तो दो छंग बारह, जीरो आ गया ना। लेकिन अगर इसी बारह में मैंने पांच का भाग करा होता तो पांच दूना दस, जीरो नहीं आया ना। तो हम कहेंगे कि ये दो से कंप्लीटली डिवाइड है लेकिन पांच से कंप्लीटली डिवाइड नहीं है। समझ में आया ना, यही होता कटने का मतलब। ओके, तो ध्यान दीजिए, दोनों लोग का काम चलना चाहिए, एक के लोग का नहीं। समझ रहे हो ना? कहीं जा रहे हो आप दो लोग, रास्ते में अपना चटर पटर कुछ खा पी लिए, अगले वाले भूखे रखोगे तो अगले दिन जाएगा नहीं तुम्हारे साथ में, समझ रहे हो? नहीं मार के खा लेगा छीन के। तो ऐसा नंबर चुनेंगे जिससे दोनों कटे, एक है नहीं। जैसे यहाँ पर मैंने अगर दो ले लिया, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि इससे दोनों नहीं डिवाइड होगा, फिफ्टीन तो होगा ही नहीं। अगर मैंने फाइव ले लिया तो ये भी नहीं चलेगा, क्योंकि फाइव से भी दोनों डिवाइड नहीं होगा। तो ऐसी गिनती होनी चाहिए जिससे दोनों डिवाइड हो सकें, समझ रहे हो ना? हम्म तो दो तो होगा नहीं, तीन, अगर तीन से ट्राई करें तो तीन से तो ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा। आ, उसके ऊपर अगर जाए, जैसे मान लीजिए फोर या फाइव या सिक्स या सेवन या कुछ भी और उसके आगे, तो उसके आगे तो कुछ होगा नहीं, मतलब कुल मिला करके थ्री तक ही होगा, है ना? तो थ्री हो सकता है।
ये तो अभी मैं कुछ आपको नियम नहीं बताया, कोई कुछ भी नहीं बताया, सिर्फ और सिर्फ मैंने आपको क्या बताया, सिर्फ और सिर्फ मैंने आपको ये बताया कि आप जानेंगे कैसे। अभी कोई नियम नहीं बताया इसमें, लेकिन अब नियम भी बताऊंगा। सुनिए, समझिए, सुनिए। आ, पहले तो आप मुझे ट्वेल्व का फैक्टर बताइए और फिर फिफ्टीन का फैक्टर बताइए। जल्दी करिए, इसका दोनों का फैक्टर बताइए। चलिए जल्दी बताइए, इसका दोनों का फैक्टर बताइए। कर लेंगे ना सभी? तो सुनिए, हम क्या पढ़ रहे हैं, एचसीएफ। इनके फैक्टर आप लोग निकाल लोगे तो दोनों विधि से मैं बताऊंगा। पहले गुणनखंड विधि ट्वेल्व फिफ्टीन, इनके फैक्टर टू टू थ्री और वन, इनके थ्री फाइव और वन। देखिए इसमें क्या करते हैं, जो दोनों में कॉमन होता है पहले उसको लिखते हैं, इसमें भी इसमें भी। तो ये थ्री इसमें भी है भैया, इसमें भी थ्री है। आ, थ्री के अलावा कोई और है? थ्री के अलावा और कोई है इसमें? नहीं है ना। तो आप क्या करोगे, एच सी एफ बराबर कितना आएगा, थ्री। वन को नहीं लेंगे, वन से कोई मतलब नहीं, ये हर समय हर के हर किसी के साथ उपलब्ध होता है, समझ रहे हो ना। वन हर नंबर के फैक्टर में आता है गुणनखंड में प्रत्येक, इसको लिखने का कोई मतलब नहीं, इसकी कोई इज्जत नहीं है, समझ रहे हो ना। जैसे अगर आप किसी के लिए हर समय खड़े हैं, हर समय उपलब्ध हैं, तो आपकी कदर उसकी लाइफ में नहीं रह जाती है। थोड़ा महंगे बनना है ना, कदर करवानी है ना, तो लोगों के लिए हर समय उपलब्ध मत रहिए। तो वैसे ये वन है, इसको यहाँ लिखे या ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहो तो लिख लो चाहे ना लिखो। किसी भी नंबर का फैक्टर करोगे वन सब में आता है, हर समय हर किसी के साथ उपलब्ध रहता है, इसलिए इसकी इज्जत नहीं, यहाँ पे इसको नहीं लिखते हैं। ये आंसर हो गया, समझ में आया ना। सुषमा प्रजापति, रानी सिंह, रुचि, बिमलेश, अंसारी, अनामिका, ठीक है। तो ये तो था आपका गुणनखंड विधि। यहाँ पे चाहे लिख लो चुप्पे से इधर साइड में, गुणनखंड विधि। अब इधर साइड में हम लोग देखेंगे भाग विधि। कौन सा विधि? भाग विधि, डिवीजन मेथड। देखिए डिवीजन मेथड में क्या होता है, जैसे ये दो नंबर था ना, ट्वेल्व और फिफ्टीन। साथियों इसमें जो बड़ी वाली गिनती होती है उसमें छोटी वाली गिनती से भाग करते हैं। मैं एक ही चीज बता रहा हूं, दोनों विधि से बता रहा हूं, सुनिए।
आप लोगों में से अधिकांश लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं। हाँ, क्यों भाई, क्या चाहिए? मुंह भी धुल के आया हूँ आज मैं इसीलिए कि आप लोग कम से कम क्लास तो लाइक करोगे, फिर भी नहीं कर रहे हो। कर दीजिए जल्दी से। चलिए, तो ये ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, वन टाइम जाएगा, सबट्रैक्ट करोगे थ्री आएगा। मैंने आपको एक दिन एक अच्छी चीज बताया था कि जैसे आजकल के ज़माने में हम लोग क्या हैं, अपने माँ बाप के लड़के लड़कियां हैं। आने वाले ज़माने में जिन लोगों की इसमें शादी ब्याह हो जाएगा उनके लड़के बच्चे हो जाएंगे, तो उस ज़माने के क्या हो जाएंगे, वो माता पिता बन जाएंगे। और फिर जो वो लड़के होंगे, जब आप लोग बुढ़े हो जाएंगे, निपट जाएंगे दुनिया से, तो वो जो होंगे ना, वो क्या होंगे, वो भी अपने ज़माने के माता पिता बन जाएंगे। यानी पीढ़ी दर पीढ़ी क्या होता है, सिचुएशन बदलती रहती है ना। सुनिए, वैसे क्या है, यहाँ पे ट्वेल्व क्या था, ये भाजक था, ये भाजक था, इससे भाग दिया, ये शेषफल आया। अब इस वाली भाग के लिए ये शेषफल है, लेकिन अब अगले स्टेप में फिर क्या करते हैं, इसको ऐसे बनाते हैं और इस ट्वेल्व को यहाँ लिख देते हैं। तो ये जो शेषफल था ना, अब ये भाजक बन गया। समझ रहे हो ना, इनकी पीढ़ी बदल गई। अब अब ये जो बेटवा थे ये बाप बन गए। अब समझ रहे हो, सुनिए, तो ये क्या हुआ, ये भाजक बन गया। अब इससे भाग करेंगे तो तीन चौक बारह, तो ये घटाया जीरो आ गया। समझ में आया? जिससे लास्ट में डिवाइड होके जीरो आएगा, लास्ट में जिससे भाग करने पर जीरो आएगा वही आंसर होता है। एचसीएफ कितना होगा, तीन। ये जीरो मत लिखना, जिससे भाग करने पे आया था वो आंसर होता है। एक चीज और याद रखना है साथ में, वो क्या है पता है? याद रखना ये कि क्या याद रखना है, हाँ, इसको समझने के लिए जैसे बहुत सारी परीक्षाएं होती हैं उसमें कई स्टेप होता है। अब एक छोटी सी बात ऐसे समझ लो आप कि आप लोग बीटीसी कर रहे हो, डीएलएड, डीएलएड में चार सेमेस्टर होता है, जो चारों सेमेस्टर पार करेगा डिग्री उसी को मिलेगी ना, वही माना जाएगा हाँ बीटीसी करा है ना। जो पहले सेमेस्टर में सब में बैक लगा दिया, गोड़ दिया, दूसरे में भी बैक लग गया और पांचवें चौथे मतलब चौथे तक पहुंचा ही नहीं, तो क्या उसको डिग्री मिलेगी? नहीं ना। तो वैसे इसमें क्या, भाग तो इससे भी किया गया, इससे भी किया गया, ठीक है, लेकिन जिससे जीरो आया वो आंसर माना जाता बस। अभी कोई कोई ऐसा क्वेश्चन मिलेगा जिसमें चार चार पांच पांच स्टेप तक जाता है, आठ आठ स्टेप तक जाता है। जैसे इसमें देखो दो ही स्टेप गया, एक बार बारह से एक बार तीन से। ठीक है, समझ में आया? जल्दी से लिख लीजिए और यस बोलिए। मैं साइड से हट गया हूँ क्योंकि कुछ लोगों को मेरा शकल नहीं अच्छी लग रही, इसलिए मैं छुप गया हूँ। चलो।
एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, आप लोगों से मैंने एक रिक्वेस्ट किया था कि आप क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो फर्स्ट सेमेस्टर का मैंने यूट्यूब पर पूरा पढ़ाया है, सेकेंड और थर्ड फोर्थ सब पूरा पढ़ा देंगे बिल्कुल फ्री। लेकिन आप क्लास को शेयर करेंगे और आपके पास जितने मोबाइल फ़ोन है, जितने डिवाइस हैं घर में, निवेदन है सब में वीडियो चलाएंगे क्लास लाइव साथ में, ठीक है। भले पढ़ें एक में, लेकिन हो सके तो सब में चलाइए। आपके भैया भाभी लोग सो गए हो अगर, तो उनके मोबाइल ले आके उसमें भी चला दीजिए। मम्मी पापा लोग सो गए उनके फ़ोन में भी चला दीजिए। घर में एक आठे और पड़ा रहता है कंडम, तो उसमें भी चला दीजिए। समझ रहे हैं ना? पढ़िए आप एक में, लेकिन ये बहुत बड़ा एहसान होगा आपका, तो इसे यथासंभव करिए जहां तक हो सके। तो चलें, ये आप लोग समझ गए, टाइम नहीं बिताना है। अगला नेक्स्ट, तीन अंकों तक की संख्याओं का एलसीएम और एचसीएफ यहाँ पर है। तीन अंक तक, दो अंक तक तो नॉर्मल है, थोड़ा कभी कभी लेट हो जा रहा है। क्वेश्चन यहाँ पे लिखिए। अब मैं किताब उताब से कुछ दूंगा। एटीन, ट्वेंटी एट और थर्टी। चलिए इनका एचसीएफ करके बताइए। वो बड़ी से बड़ी गिनती जिससे ये तीनों कट सकें। चल भैया बताओ, कोई नंबर है ऐसा जिससे तीनों कट सके? हम्म, देखिए सुनिए, मैं बताता हूँ। इनके पहले फैक्टर करोगे एटीन, ट्वेंटी एट, थर्टी, तो इनके फैक्टर हो जाएंगे दो तिहाई छः त्रिक अट्ठारह। फैक्टर करना सिखा दिया हूँ, जिनको ये ना समझ में आएगा बताना, टेंशन मत लेना। चलो दो दूना चार सते अट्ठाईस, ये दो तिहाई छः पंचे तीस। ये फैक्टर करना सबको नहीं आ रहा अगर, तो पीछे वाली क्लास देख लीजिए, मैंने बताया है क्या है कैसे होता, सब सिखाया है, ठीक है। चलो अब क्या करेंगे, जो सब में है उसको कॉमन लेंगे। सब में देखो ये है एक दो, आ, क्या तीन भी सब में है क्या? बोलिए फटाफट, है क्या? नहीं ना, सिर्फ दो है, ओनली दो है जो सब में है, तो एच सी एफ दो होगा। वन को मैंने कहा कि नहीं लिखेंगे, इसको लिखने ना लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक बार फिर से मैं दोहरा दूं कि अगर आप किसी के लिए हर समय उपलब्ध रहते हैं तो उसकी जिंदगी में आपकी कोई इज्जत नहीं है। कहते हैं घर की मुर्गी साग बराबर, ऐसे तो कुछ होता है ना, तो इसलिए इसको वन को नहीं लिखते हैं। ये होता तो कॉमन सब में है, लेकिन यहाँ लिखेंगे भी तो क्या फर्क पड़ता है।
शिल्पी शिल्पी कॉपी नहीं लिया आपने? ये कौन नहीं नहीं बोल रहा है? जिनको ना आ रहा पिछला क्लास वो जरूर देखेंगे, पिछला नहीं देखेंगे नहीं आएगा। तो ये तो हो गया ये विधि। आ, दूसर का विधि में आ जाओ भैया, भाग विधि दोनों बताना है। सबसे पहले एक काम करते हैं, जो सबसे छोटी संख्या है उससे भाग करते हैं। किसको? जो ये दोनों संख्याएं हैं उनमें से एक संख्या से दूसरी को भाग करते हैं। तो ये एटीन वन जा एटीन, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो 10 आएगा। अभी मैंने बताया था ना कि पीढ़ी दर पीढ़ी, जो इस पीढ़ी में लड़का बचवा है अगली पीढ़ी में माता पिता बन जाता है, बताया था ना। तो वैसे इस क्या करेंगे, जो शेषफल है इसको आप भाजक बना देंगे, ये यहाँ आ जाएगा 18, फिर से भाग जाएगा, फिर से 8 आएगा। अब ये कई स्टेप जाएगा। हाँ चलो ठीक है, मुर्गी मुर्गा अच्छा है, बस चुप रहो। अब फिर ये 10 यहाँ आ जाएगा, तो आठ एक कम आठ, घटाओगे 2 आएगा। अब 2 से फिर इसमें भाग जाएगा, 2 चौका आठ, घटाने पे 0 आया। और नीचे तक दिख रहा है ना, देखो कितना लंबा गया ये। अभी मैंने बताया था ना 1 2 3 4 स्टेप गया। अभी ये आंसर नहीं है। जिससे लास्ट में फाइनल हुआ 0 आया है, जो एक संख्या आपकी तीसरी वाली बच रही थी उसको आप भाग करेंगे, क्योंकि इन दोनों से तो ये निपट लिए, इससे भी निपटे तो ये आंसर होंगे, समझ रहे हैं ना। तो 2 से भाग करेंगे इनको तो 2 एक कम 2, घटाएंगे 1 आएगा, ऊपर से 0 उतारेंगे, 2 पंचे 10, यानी 0 आ गया। तो हम कह सकते हैं फाइनली अगर ऐसा है तो एच सी एफ बराबर 2। ये आपका गुणनखंड विधि था एच सी एफ, ये भाग विधि था। आंसर दोनों में वही आएगा, आप कोई भी विधि लगाएंगे। ओके है ना, लिख लीजिए फट से। लक्ष्मी रंजन 24 क्या क्या लिखा है, 3 से डिवाइड हो गया, ठीक है, अच्छा है, लिख लीजिए जल्दी से। आगे बढ़ें, चलिए बहुत जल्दी करिए फटाफट, हम इसमें रुकना नहीं चाहते ज्यादा देर तक। अब कब तक लिखा रहने दें, आगे बढ़ें। हम्म, तो ये सिंपल वाले नंबर आप लोग निकाल लेंगे। अब चाहे जितना करवाएं या ना करवाएं, आप कोई फर्क नहीं पड़ता है। 50 ठी दें या 80 ठी दें, कुछ क्वेश्चन दे दे रहे हैं, आप लोग इन्हें कर लेना। हम्म, एक सौ छप्पन, दो सौ इक्कीस, तीन सौ चौसठ, एक सौ छप्पन, दो सौ इक्कीस, तीन सौ चौसठ, इनको आप खुद से कर लीजिएगा। अब थोड़ा क्वेश्चन बड़ा है।
एक सौ पाँच, एक सौ पचहत्तर और दो सौ पच्चीस, नहीं पचपन है। आप लोग एक बात बताओ, ये कर लोगे ना? सत्तर, दो सौ तीस, एक सौ बीस प्लस बता दो एलसीएम गुणनखंड प्लीज, एलसीएम बता दें। अच्छा सत्तर, दो सौ तीस, एक सौ बीस, ठीक है। चलिए इनको कर लीजिएगा आप लोग। चौबीस, छत्तीस और अड़तालीस, ये तीनों कर लीजिएगा। सभी लोग कर लेंगे ना? ठीक है, फटाफट लिख लीजिए। और क्लास को लाइक करते जाइए, आपकी जिम्मेदारी है, ये बात अपने दिमाग में रखिए कि बिना लाइक किए नहीं देखना है, नहीं बहुत बड़ा पाप है। हम्म, समझ रहे हो ना, इतना बड़ा पाप है कि उबर नहीं पाओगे कभी बिना लाइक किए पढ़ लिए अगर, इसलिए ये पाप नहीं करना और लाइक जरूर करना। चलो, ये व्हाट्सएप बहुत हैंग करता है यार, स्टेटस में मैं लिंक भेजा हूँ, एक घंटा हो गया, ये कभी जाता नहीं है। आ, आइए फिर इनका एक क्वेश्चन है, गुणनखंड विधि से इनका एलसीएम करना है। चलो भैया इनके गुणनखंड कर लो आप लोग फटाफट, गुणनखंड इनके आसान नहीं है इसीलिए। इसमें से कोई ऐसी महान आत्मा बैठी है जो इनका आंसर बता देगी जल्दी से? अनामिका जी ने ये क्वेश्चन पूछा है अभी अभी, तो मैंने कहा बता ही देते हैं लगे हाथ। इसका देखिए फैक्टर करोगे तो दो, फिर देखो पैंतीस आ जाएगा, पांच से कटेगा, पंचे दस सत्ते सत्तर, हाँ ठीक है ओके। इसका फैक्टर करोगे तो मैं करके दिखाई देता हूँ, नहीं तो इसी में कहीं गड़बड़ाई जाएगा तो कहेंगे गलत बताएं। दो एक कम दो, ये दो एक कम दो, दो पंचे दस। अब ये भैया किससे कटेगा? दो से तो कटेगा नहीं, तीन से काटोगे तो तीन त्रिक का नौ, तीन से भी नहीं कटेगा, ये फंस रहा है इसीलिए इन्होंने इसको दिया ही। अब ट्राई करके मुझे ये बताओ कि 115 किससे कटेगा? अगर आप पांच से काटोगे तो कट जाएगा मुझे लग रहा है। हाँ, पांच दूना दस, बचेगा एक, और पांच तिया पंद्रह, पांच तिया पंद्रह पांच, पांच दूना दस, एक ग्यारह, ठीक है तेईस। इसके फैक्टर आएंगे टू, फाइव और ट्वेंटी थ्री। भैया इनके क्या आएंगे? दो से काटोगे तो साठ आएगा, फिर दो से काटोगे, पहले दो से काटा साठ आया, फिर दो से काटा तीस आया, फिर दो से काटा पंद्रह आया, फिर पंद्रह को तीन से काटा, फिर पांच से काटा, फिर वन।
हो गया, इसमें कौन बहुत बड़ी बात तो थी नहीं। हम्म, बस मेन तो यही था ना, फैक्टर ही करना था ना। अब क्या करेंगे, इनमें सब में जो कॉमन है उनको पहले पकड़ लो। भैया सब में कॉमन दो है, पांच भी सब में है क्या? हाँ ये दिख रहा है, मुंह फैला के देखो, ये दिख रहा है, पांच भी है। और भी कोई नंबर है सब में कॉमन? जल्दी बताओ। नहीं, लिख लो एलसीएम दो और पांच, दो ही जोड़ा बना है इसमें तीनों में। क्यों भैया सही जा रहा है ना? लेकिन अब क्या करेंगे, जो किसी दो में कॉमन है उसको भी लिख लो। कोई भी ऐसा है जो दो में कॉमन हो, सात इसमें है, बाकी सात कहीं नहीं है। तेईस इसमें है, इसमें कहीं भी तेईस नहीं है। अब जितने बचे हैं सबको उतार लो। ऊपर सेवन बचा था, नीचे ट्वेंटी थ्री बचा था, उसके नीचे आपके ये टू, टू और थ्री बचे थे। भैया गुणा कर लो, थोड़ा कठिन पड़ेगा ये, मल्टीपल कर लो, कितना आएगा? दो पंचे दस, सत्ते सत्तर, ये हो जाएगा सत्तर गुणा ये दो दूना चार तिहाई बारह, सत्तर गुणा तेईस गुणा बारह कितना आएगा? हाँ, तीनों कॉमन लेने होते हैं क्या? हाँ जी बिल्कुल, अगर तीन में कॉमन है कोई नंबर तो तीनों में कॉमन लेते हैं, अगर तीन गिनती का एलसीएम है। लेकिन एक चीज ध्यान रहे, इसका एलसीएम हो रहा है, याद रखना, नहीं तो कहो ऊपर तो एचसीएफ लिखा है। अगर कोई गिनती सिर्फ दो में कॉमन है, जैसे यहाँ पे तेईस था, अगर यहाँ भी तेईस होता तो उसको भी कॉमन लेते, मतलब घेर करके सिर्फ एक ही बार यहाँ पे लिखते तेईस, ठीक है। जैसे यहाँ तेईस भी लिखा है, तीन भी लिखा है, तो सिर्फ तेईस एक ही जगह रहता, बस दो जगह नहीं रहता। इसका उद्देश्य एक होता है कि कोई भी नंबर जो दो में कॉमन है उसका दो बार ना गुणा हो जाए बस, ठीक है, इतना ही होता है। गुणा कर लो इनका, बारह सत्ते चौरासी। आ, देखो इनका करने का तरीका क्या है, अगर तेईस का इसमें गुणा कर दें तो बारह का गुणा करना आसान रहेगा, तो जीरो यहाँ पे उतार लीजिए। देखिए हल करने का ये तरीका होता है, ये इनको कर लेंगे तो आसान रहेगा। जीरो उतार लिया, सात का गुणा कर दो, सात त्रिक इक्कीस, सात त्रिक इक्कीस और सात दूना चौदह, चौदह पंद्रह सोलह, यानी सोलह सौ दस। सात त्रिक इक्कीस, सात दूना चौदह, दो सोलह, और गुणा बारह। अब बारह का तो सबको आता है, उन्नीस हजार तीन सौ बीस आ रहा सुशील सिंह का, ठीक है। सुषमा प्रजापति, सोनाली, दीपशिखा, ये तो अगर एक लोग बता दिए ना तो सब वही बताते हैं। गुणा कर लो, ट्वेल्व जीरो जीरो और ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, टू वन बचा, ट्वेल्व सिक्स जा बारह छंग बहत्तर होता है ना, ट्वेल्व सिक्स जा कितना होता है? Seventy two, one seventy three, seven बचा, बारह एक कम बारह, सात उन्नीस, nineteen thousand three hundred twenty, nineteen thousand three hundred twenty. Okay, छाप लीजिए फटाफट। ये कौन पूछा था, क्या आपको समझ में आया? अरे आया तो कम से कम एक बार थैंक यू तो बोल दीजिए। अरे मतलब हमको नहीं, इन्हीं लोग को बोल दीजिए जो लोग देख रहे हैं इतना मेहनत से। चलिए आगे बढ़े। चलिए ठीक है, ये हो गया। ये क्वेश्चन इन्होंने बीच में पूछ लिया था। तो अब एलसीएम एचसीएफ में कुछ नया नहीं है। अब दशमलव वाली संख्या का एचसीएफ और एलसीएम कैसे करते हैं वो देखेंगे। हेडिंग डालिए, दशमलव वाली संख्या का एलसीएम और एचसीएफ। दशमलव वाली संख्या का एलसीएम और एचसीएफ। सत्यजीत आपको काहे को तकलीफ हो रही है? हाँ, ये कह रहे हैं लड़कियां ही स्टडी नहीं करती, लड़के भी करते हैं। दुर्भाग्य है आप लोगों का, हम लोगों का, क्या करें। मीडिया में आप देखते हो गर्मी बढ़ती है तो मीडिया वाले लड़कियों के ही फोटो खींच के पेपर में निकालते हैं, बहुत गर्मी बढ़ गई है, लोग परेशान हैं। कभी देखे हो किसी लड़के की फोटो लगाया हो? क्यों? पैदा ही ऐसे हुए हो तो क्या करोगे। चलो, दशमलव वाली संख्याओं का एलसीएम एचसीएफ। आगे बढ़े। हम्म, दशमलव वाली संख्या का एलसीएम एचसीएफ। जैसे बहुत सारी छोटी छोटी संख्याएं हैं, बहुत सारी बड़ी बड़ी भी संख्याएं हैं। देखते हैं, सुनिए सुनिए जी, इधर भी सुनिए भैया, रुके रहो एक मिनट। मैं कुछ लिया था, इसमें कुछ वर्क था, लेकिन ये सब अभी बताने लायक नहीं है।
इसमें एक चीज होता है, सुन लीजिए मैं जो बता रहा हूँ, पहले सुन लीजिए तब करते हैं। दी हुई दशमलव संख्याओं का मासा ज्ञात करने के लिए उनके संगत पूर्ण दशमलव का मासा निकाला जाता है तथा मासा जो मिलता है उनमें दाहिनी ओर से उतने अंक के बाद दशमलव डाला जाता है जितना भी दशमलव के अधिकतम अंकों की संख्या में दशमलव के बाद दाहिनी ओर अंक हो। क्या समझा? कुछ ना समझा ना? अब इधर देखो भी समझ में आएगा। जैसे ये क्वेश्चन है 1.5, 0.24 और 0.036, इसका एचसीएफ। देखिए एक चीज समझिए, पहले हम बिल्कुल रिसु अच्छी बात बोल रहे हो तुम, सही बोल रहे हो। चलो सुनो, अब पहले बिना दशमलव की संख्याओं का हम एचसीएफ निकालेंगे सिंपल नियम से, बस ऐसे दशमलव छोड़ दो, ऊपर ही रहने दो। तो तीन गुणा पांच गुणा एक, दो गुणा दो गुणा दो, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, दो दूना चार तिया बारह तिहाई छत्तीस। का है? पहले दो से भाग करोगे अठारह आएगा, दो से भाग करोगे नौ आएगा, तो ठीक है, ओके है। चलो समझिए, सिंपल नियम से हम इसका एचसीएफ करेंगे, जो सब में कॉमन है पहले उनको खोजेंगे। लेकर बत्ती देखो तो ये तीन मिल रहा है और कौन नहीं मिल रहा है, तो एचसीएफ कितना हो गया तीन। लेकिन सावधान, ये फाइनल आंसर नहीं है। काहे को, काहे को जो हम क्वेश्चन लिखे थे वो दशमलव में था। अब इसमें देखना समझना, मेन पॉइंट ये समझने वाला है। खोपड़ी इधर करके देखो सभी, मतलब आंख से देखिए, सुनिए। इसमें वन डिजिट पे दशमलव है, इसमें टू डिजिट पे है, इसमें थ्री डिजिट पे है। डिजिट मतलब अंक, एक दो तीन, एक दो एक। तो जो सबसे बड़ी गिनती है, सबसे बड़ी वाली कौन सी है? तीन ना। तो तीन अंक पर दशमलव इसमें अधिकतम था, तो यहाँ पर तीन अंक पर दशमलव लगेगा, ये आपको याद रख लेना है बस। तो ये आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो थ्री। समझ में आया ना? अच्छा, किसको कितना तेज समझ में आ रहा है? जितना तेज लोग पैदल चलते हैं उतना तेज आ रहा है, कि जितना तेज साइकिल से चलते हैं, कि बाइक से या कार से या ट्रेन से या फिर एरोप्लेन से, कितने की स्पीड में आ रहा है? हाँ, लिख लीजिए, ये इसमें एक बहुत ही अच्छी चीज समझने वाली है कि आप दशमलव वाली संख्या का एचसीएफ सिंपल तरीके से निकालेंगे। सिंपल तरीके से निकालने के बाद सब गिनेंगे, जिसमें अधिकतम अंक पर दशमलव होगा वही अंक यहाँ पर, उतने ही अंक पर लास्ट में दशमलव लगेगा। चलिए लिख लीजिए, मिटा दें। सभी कैंडिडेट फटाफट क्लास को लाइक जरूर करें। मैंने स्टार्टिंग में जैसा कि आपको बताया था ना कि आपकी भी थोड़ी सी जिम्मेदारी है, बस चिंकी भर की, मतलब किंची भर की जिसे बोलते हैं। कोई सुना है कि नहीं ये वर्ड? सुने हो? किंची भर, थोड़ा सा, रत्ती भर, और क्या बोलते हैं? कितने लोग नहीं सुने हैं? कुछ लोग होते हैं ना, सुने भी रहते हैं फिर भी वो कहते हैं हम तो बहुत अलग तरह के आदमी हैं। चलो 2.5, 1.8 और 3.5 और नहीं सही है, यही सही है, 0.35। इनको भी थोड़ा बदल दो, मजा नहीं आ रही। एक थी और जीरो लगा दो इसमें, थोड़ा बन जाए बड़ा। चलो ये आप करो, कितना आएगा इनका एचसीएफ करेंगे तो कितना आएगा बोलिए। ये तीनों नंबर अलग अलग हैं, इनकी शक्ल इधर देख लीजिए जिनको कम दिख रहा है। 0018, ए भाई साइज लिख दो यार, कितना आएगा? एनीवन कोई बताने की हिम्मत कर रहा है तो बता दीजिए, फिर रोका किसने है। चलिए फटाफट, मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है। देख रहे हो, गावे शऊर नहीं है फिर ये लोग देर करके आ रहे हैं ना इसलिए। चलो देखो इधर, पहले 25 ऐसे लिखेंगे, फिर 18, फिर ये 35। सिंपल तरीके से फैक्टर करेंगे और उसके बाद फिर, फिर दशमलव का हिसाब कर देंगे बस। ये नाम वाम कौन पूछ रहा भाई, चुप्पे रहो, बताओ मत। पांच गुणा पांच गुणा एक, दो दूना चार ना, दो तिहाई छह त्रिक अठारह। दिख रहा है कि नहीं? अब ये आ, सीधा सीधा पांच से ही कटेगा। पांच गुणा सात गुणा एक।
आंसर कितना आया? सत्यजीत भैया आप भी आ गए, अच्छी बात है, हम आप ही को तो खोज रहे थे इतना देर से। कभी कभी ना हम किसी का कमेंट देखते रहते हैं चुप्पे चुप्पे आया कि नहीं आया, लेकिन वो आता ही नहीं तो बड़ी अंदर से तकलीफ होती है, किसी से कह भी नहीं पाते हाँ आया नहीं। जैसे देखो सत्यजीत भैया को इतना देर से देख रहे थे। इसमें कोई कॉमन है भैया? इसमें तो कोनो नहीं है, इसमें तो कोई कॉमन नहीं दिख रहा है, तो क्या होगा फिर? कोई नहीं कॉमन है तो वन होगा। हाँ वन, जिसके कहूँ नहीं सहाय होके गणपत सहाय। अब वन फाइनल आंसर नहीं होगा। यहाँ पे देखो चार अंक पर दशमलव लगा है, यहाँ पर तीन अंक पर है, यहाँ पर दो अंक पर है, तो इसका आंसर आएगा जो चार अंक पर दशमलव लगेगा तो zero point zero zero one इसका आंसर आएगा। समझ में आया ना? आ गया समझ में? लिख लीजिए। वीरेश सिंह समझ में आ रहा है? हम्म, पहली बार आए हो, उम्मीद है कि आप बार बार आओगे, अब फिर ना कहना कभी पहली बार आए हैं। जल्दी लिखिए, छापिए, फटाफट आगे बढ़े। कुछ और भी कुछ होगा कि बस यही सब होगा? हाँ, अभी कुछ दाल भात बनाना भी पड़ेगा, पता नहीं कौन जग वग रहा है कि सब गए निपट गए। ये सब इतने आलसी टाइप के हैं ना, जब हम जाएंगे इनको बोलेंगे चिल्लाएंगे तब उठेंगे, तब कुछ होगा। अभी समझ रहे हो, बारह बजे तीन चार बजे तक खाएंगे बनाएंगे, फिर सुबह बारह बजे उठेंगे। हो सकता है कौन देख रहा होगा गरिया रहा होगा, देखो चिल्ला रहा ससुरा वहां भी। चलिए इनको फटाफट करके बताइए कितना आएगा, कितना आएगा। रेनू यादव, हाँ कमेंट आपका दिख रहा है, अब रोज आइएगा आप बस रात के दस बजे से दस बजकर चालीस मिनट तक, दस बजकर चालीस मिनट तक लिखें। देखिए इसमें दशमलव हटा करके पहले सारे नंबर के आप फैक्टर करोगे और फिर फिर क्या होगा, फिर दशमलव का बाद में हिसाब कर देना, लगा लेंगे ना इसको सभी, बोलिए एक बार यस, सभी कर लेंगे ना। यार बहुत धीमे धीमे चल रहा है ये क्लास, थोड़ा अब स्पीड में चलनी चाहिए। चलो इसको आप लोग कर लीजिएगा, अब स्पीड में चलेगा, स्पीड में, स्पीड में।
भिन्नों का एलसीएम और एचसीएफ दोनों कर लीजिए। भिन्नों का एलसीएम और एचसीएफ, इसमें जितना है मैं उतना ही बता रहा हूं, ये अपने दिमाग में रखिएगा। हम्म, क्योंकि इसमें इससे ज्यादा है नहीं, और उससे ज्यादा मैं देखा हूं कभी परीक्षा में आया भी नहीं, तो पढ़ाए काहे को उससे ज्यादा। इसको कर लेना सभी। अब हेडिंग डालिए भिन्नों का एलसीएम और एचसीएफ, भिन्नों का एलसीएम और एचसीएफ। भिन्नों अगर गूगल में बोलोगे ना तो भिन्नों लिखता है। देखिए इसमें एक चीज समझना है, अगर एलसीएम निकालना है तो लिखोगे अंशों का एलसीएम, हरों का एचसीएफ। और अगर एचसीएफ निकालना है, ये सूत्र याद रखना, तो अंशों का एचसीएफ और हरों का एलसीएम, यानी जो आपको मेन फाइंड करना है वो चीज हमेशा अंशों का करोगे, अगले का हर का करोगे, बस यही है। क्लास रात 10 बजे से दस बजकर चालीस मिनट तक होती है, लेकिन ध्यान रखना कि ये क्लास लाइव के अलावा बाद में यूट्यूब पे सारा कोर्स नहीं मिलेगा। अगर आप डेली लाइव आओगे तभी मिलेगा, नहीं तो बाद में वीडियो हम हटवा देंगे। हम बहुत खराब इंसान हैं, देखने में तुमको शक्ल हमारी अच्छी लग रही, बस याद रखना। क्योंकि मैं आकर के 11 बजे अकेले चिल्लाऊं यहाँ पे, बगल वाले पड़ोसी पड़ोसन सब गरियाते हैं, ये पागल होएगा। और तुम लोग आराम से सौ खर्राटा मार के सुबेरे उठ के डाउनलोड करके देख लो चुप्पे से, कैसे चलेगा। तो बाद में नहीं मिलने वाला है। एक मैं एड दिखाऊंगा, अब पहले एक एड देख लो, चुपचाप देखना, स्किप नहीं करना, फिर पढ़ाएंगे। सूत्र जान गए ना, हो गया ना। अब चलिए एक क्वेश्चन देते हैं, अब दोबारा नहीं लिखेंगे। नहीं उतना खराब नहीं है जितना आप लोग परेशान ना होइए, हम बहुत अच्छे हैं, इतने अच्छे हैं कि किसी को भगाते हैं फिर भी हमारी जिंदगी से दूर नहीं जाता वो।
तीन बटा पाँच व नौ बटा आठ का एच सी एफ बताइए कितना आएगा। ये एक लोग हैं, इनका नाम नहीं बोलेंगे, इनको बहुत देर से टाइम पूछ रही, इनके कान में बोलना पड़ेगा पकड़ के, तब ये सुनेंगी। मैं चार बार बताया तब से टाइम, अभी इनकी आवाज नहीं गई कान में। इसमें क्या करेंगे, देखो इसको न्यूमरेटर बोलते हैं, इसको डेनोमिनेटर बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। इसको न्यूमरेटर, इसको डेनोमिनेटर बोलते हैं। तो एलसीएम ऑफ नहीं, एचसीएफ ऑफ न्यूमरेटर, यानी तीन व, ए भाई हट जा यार, चल नहीं रहा है। तीन व नौ का एचसीएफ पाँच व आठ का एलसीएम। हाँ, भिन्नों को सरल करके भी एलसीएम या एचसीएफ निकाल सकते हैं, बिल्कुल सरल करके ही निकालते हैं, मेन यही फंडा है, ठीक है मिस्टर राकेश जी, सरल करके ही निकालते हैं। वीडियो डाउनलोड करके जो देखता है ना, वो हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा कर रहा है, समझ लो। गर्लफ्रेंड से बड़ा धोखा होता है वो जो वीडियो हमारा डाउनलोड करके देखता है। ऑनलाइन देखिए, डाउनलोड मत करिए, समझ रहे हैं ना? नहीं तो इसीलिए तो हम हटाते हैं ना, बाद में नहीं रहे। तीन व नौ का एचसीएफ करोगे तो क्या आएगा भाई? तीन और नौ का एचसीएफ आपको याद रहना चाहिए, तीन आएगा। इसका एलसीएम करोगे तो कितना आएगा? पाँच अट्ठे चालीस, तो ये हो जाएगा आंसर तीन बटा चालीस। कितना आएगा? तीन बटा चालीस। लिख लीजिए जल्दी से, हो गया। एचसीएफ करना था ना, अंश का एचसीएफ तीन और नौ का एचसीएफ हो गया तीन, इनका एलसीएम हो गया चालीस। विशाखा सिंह, कुमारी प्रियंका, देखिए आप लोग टाइम पे आइया करिए भैया, टाइम पे आया करिए, टाइम हो गया ओवर, अब नहीं पढ़ाएंगे आज का, यहीं तक, यहीं पे खत्म। हाँ, लेकिन कुछ लिख लीजिए आप लोग, जिससे बाद में जा करके कम से कम कुछ तो करें। अच्छा, जैसे होता नहीं, छोटे बच्चों को समझाते हैं कि बेटा पढ़ ले पढ़ ले नहीं मारेंगे, तो कहता है हरदम कहते तो हो मारते तो हो नहीं, तो वही हाल इनकी है। ये कह रही कहते ही तो हैं, रिमूव तो करते नहीं है। आज कल सुबेरे दीपक आता है ना, तो मैं उसको यही करवाऊंगा सबसे पहले कि बच्चा जितनी क्लास है ना पहले की डीएलएड की सब हटा दो फटाफट, तब इनको समझ में आएगा।
तीन बटा पाँच, चार बटा सात, ये पहला है। Forty two upon thirty eight, ninety five upon eighteen, forty zero मतलब थर्टी एट। ये सबका एच सी एफ करना है, लिख लीजिए। H C F L C M दोनों करना, ठीक है। बस इतना ही करना, ज्यादा नहीं। वैसे भी आप लोग कुछ नहीं करोगे, मुझे पता है। आज इस पर एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाले हैं कि दो संख्याओं का जो एलसीएम होगा, एलसीएम एलसीएम कभी भी संख्याओं से छोटा नहीं होता है, याद रखना। जैसे ये संख्या आठ है, ये उनतीस है, तो इनका एलसीएम कभी भी इन दोनों संख्याओं से छोटा नहीं होगा। जो भी होगा लेकिन इनसे बड़ा ही होगा, ये फैक्ट है, ठीक है। जैसे अगर दूसरा एग्जांपल आप ले लीजिए 125 115, इनका अगर एचसीएफ की बात करें तो एचसीएफ कभी भी संख्याओं से बड़ा नहीं होता है, ठीक है। एचसीएफ यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कभी भी दी गई संख्याओं से बड़ा नहीं होता है, ये फैक्ट आप लोग याद रखिएगा। शिवानी दुबे जी आपका कमेंट आ रहा है, वंशिका जी आपका भी कमेंट आ रहा है, नीतीश जी का भी कमेंट आ रहा है, प्रजापति का आ रहा है, अनु शुक्ला का आ रहा, प्रीति का आ रहा, रुचि साख्या, सोनाली, सालू, पंकज, आंचल, प्रियांशी, जाबा परवीन, उपासना, दिव्यांशु और भी सैकड़ों कैंडिडेट जुड़े हैं, सबका कमेंट आ रहा है। तो सभी फटाफट सेशन को लाइक करके अपनी हाजिरी यानी अपनी अटेंडेंस लगाएं, ठीक है। क्लास शुरू हो चुकी है, कुछ लोगों को पता ही नहीं है। ये लोग बोल रहे हैं कितना टाइम लगेगा चलने में। भाई मुझे आधा मिनट दीजिएगा, आधा मिनट दीजिएगा, मैं कुछ करने वाला हूँ। इधर करूंगा जो करूंगा आपके सामने ही, टेंशन मत लेना, छुपेंगे नहीं। क्लास शुरू हो चुकी है, लिंक पर क्लिक करके रिफ्रेश कर लें। जिन लोगों को नहीं चल रहा है उनको रिफ्रेश कराना जरूरी है। जो पहले से आके वेट कर रहा था ना, तो उन लोगों को दिक्कत हो रही होगी। चलो आज क्या पढ़ेंगे, घातांक वाली संख्याओं का एचसीएफ।
घातांक वाली संख्याओं का एचसीएफ पढ़ेंगे आज। देखिए सुनिए, जैसे ये क्वेश्चन है टू का पावर फाइव, टू का पावर नाइन और टू का पावर थ्री, इसका एचसीएफ क्या होगा बताइए। देखिए बहुत ही सिंपल सी बात है, आप समझिए। पहले बताइए क्या होगा, फटाफट बताइए क्या होगा। शर्मा जी आप वैसे भी फेमस हैं, आपका नाम क्या बोलना है। देखिए यहाँ पर एक अच्छा फैक्ट आपको बता रहे हैं, अगर घातांक के रूप में नंबर दिए हैं और इनमें आधार इक्वल है, बेस इक्वल है, बेस अगर इक्वल है तो जो घात सबसे छोटी होगी जिस पर, वही इसका क्या होगा, एचसीएफ होगा। याद रखना, बस सिंपल सी बात है, ठीक है। यदि दी गई संख्याओं का आधार समान तथा घात असमान हो तो मासा न्यूनतम घात वाली संख्या होगी। समझ गए ना? राकेश शर्मा, श्वेता यादव जी, ठीक है, कमेंट आपका आ रहा है। आइए एक अगला बताइए। भाई ये ब्लू वाला हटा दो, ये दिखता नहीं है। जैसे फाइव का पावर फोर और फाइव का पावर टू और फाइव का पावर सेवन, इसका एचसीएफ बताओ जल्दी से कितना आएगा। सभी भाई सबका नाम अगर कोई लेने को बोलता है बहुत तेज गुस्सा लगती, जान लो। अगर तुम लोग कहो तो मैं कंठी ले आऊं एक सौ आठ माला वाली, तुम्ही लोग का नाम बैठ के जपूं यहीं पे, हाँ ना पढ़ाऊं। देखिए अगर आप आंसर देते हैं तब अच्छा लगता है, एक आध लोग का नाम बोल देते हैं हमें भी अच्छा लगता है। अब तुम कहो नहीं मेरा नाम काहे नहीं लेते हो, काहे लें तुम्हारा नाम, कुछ दिए हो नाम लेने के लिए का, कौन इतना अच्छा काम कियो। आगे क्या बोलूं, चलो आंसर तो नहीं बताएंगे, उसके लिए नानी मर जाएंगी बताने के लिए। नाम बोलवाने में मजा आता है, बस नाम ले लो इनका, कल्याण हो गया। जो भी नाम लेने को बोला उसे तुरंत ब्लॉक करिए फटाफट। जो बोले मेरा नाम ले लो उसे तुरंत ब्लॉक कर दो एकदम से, हमेशा के लिए, जल्दी फटाफट। चलिए ये काम आप लोग करेंगे जो हमारे मॉडरेटर लोग हैं। नाम लेने वाले को तुरंत ब्लॉक करिए, हटाइए फट से। अगला देखिए, इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं बताना है आपको, ये समझ के चलना है बस। इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं करना है, इसमें कुछ हल भी नहीं करना है। कॉन्सेप्ट अगर बताएं तो कॉन्सेप्ट भी सीख लो, कॉन्सेप्ट बताने का कोई मतलब नहीं है, सुन लीजिए। लेकिन देखिए एक्चुअली बात यह है कि जैसे एक छोटे से क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट मैं बताऊंगा, जैसे दो का घात एक है, दो का घात दो है, दो का घात तीन है, इनका अगर हम रियल का मान निकालेंगे तो इसका दो आएगा, इसका चार आएगा, इसका आठ आएगा। आप सबको पता है ना।
एचसीएफ का मतलब ये होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वो बड़ी से बड़ी संख्या जिससे ये कंप्लीटली डिवाइड हो सके, वो एचसीएफ होता है। तो भैया हो, वो बड़ी से बड़ी संख्या इनमें तीनों में कौन सी है जिससे ये तीनों कट जाएं, बताओ। तो जो सबसे छोटी संख्या होगी, अगर घातें अलग अलग हैं, आधार बराबर था, तो वही संख्या होगी ना सबसे बड़ी भाजक। समझ रहे हैं ना, यही कॉन्सेप्ट है बस। ये नियम तब लगेगा जब उनके आधार बराबर हों और घातें अलग अलग हों। अंसारी जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। आधार बराबर और घातें अलग अलग हों तभी ये नियम लगेगा, अन्यथा नहीं लगेगा। इसमें देखिए इसका आंसर होगा फाइव का पावर टू। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सौ आठ का पावर पाँच, एक सौ आठ का पावर दो और एक सौ आठ का पावर सात। इसका आंसर कितना आएगा अगर हम बोलें कि आप एच सी एफ बताओ, आंसर दीजिए। पंकज ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बताइए आंसर दीजिए। काम अच्छा करेंगे तो नाम होगा, बिना बोले भी नाम होगा, समझ रहे हो ना। अगर आप अभी इस भरी दोपहरिया में जाकर के चौराहे पे ठंडा पानी शरबत पिलाना शुरू कर दीजिए, एक हजार लोग को पिलाइए, मीडिया वाले आके आपके मुंह में माइक डाल के आपका इंटरव्यू लेंगे, क्योंकि आप काम अच्छा कर रहे हो, समझ रहे हो ना। और लेकिन चौराहे जाकर खड़े होके जो आए उसको एक थप्पड़ मारिए, गरियाना शुरू कर दीजिए, तो आपको लोग पटक पटक के वहीं कहीं ऐसी जगह छुपा देंगे, कोई देख नहीं पाएगा। इसलिए अगर नाम करना है ना तो काम अच्छा करिए। आंसर बताइए, नाम आपका लिया जाएगा। चलिए, इसमें सबसे पहला आंसर अगर किसी ने दिया है तो उनका नाम है अनुपम मौर्य। अनुपम जी ने सही बताया है, उसके पहले राकेश जी ने बताया था, राकेश शर्मा, ठीक है, शर्मा जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, ठीक है। तो आप ये कॉन्सेप्ट तो समझ गए। दी गई संख्याओं की घात तथा घातांक दोनों अगर असमान हो तो उनका मासा गुणनखंड विधि से करते हैं। ऐसा तो जल्दी मिलता है नहीं, इसको चलो छोड़ो, अब यहीं पढ़ा देंगे तो फिर PVR स्टडी ऐप वाले क्या करेंगे। हम्म अध्याय तीन शुरू होता है व्यंजकों में प्रयुक्त जोड़ घटाना तथा गुणा भाग सरलीकरण। एक प्रकार से बात करें तो बोर्ड मास का रूल। अध्याय तीन शुरू होता है डीएलएड का सेकंड सेमेस्टर का मैथमेटिक्स, अध्याय तीन, ठीक है। ये अध्याय दो से ही शुरू हुआ था क्योंकि अध्याय वन में इस बुक में जो है वो था, उसे आप अध्याय दो मानो इसे।
अध्याय वन में गणित का इतिहास था जिसे आप लोग को खुद से पढ़ना है। इसका नाम है व्यंजक में प्रयुक्त जोड़ घटाना गुणा भाग, कुल मिला के जान लो बोर्ड मास का नियम पे आधारित है। सुनिए, इसमें सबसे पहले हम जानेंगे कोष्ठक। आपने सुना है कोष्ठक कि नहीं? कितना लोगों ने सुना है कोष्ठक? बड़ा खतरनाक है ये, जिसे इंग्लिश में ब्रेकट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ब्रेकट। ब्रेकअप मत लिख लेना, ब्रेकट। स्पेलिंग यही रहेगी ना, स्पेलिंग देख लो सही है कि नहीं। हम्म, आप बताइए कोष्ठक कितने प्रकार के होते हैं? कोष्ठक कितने प्रकार के होते हैं? आ, ये ब्रेकट की स्पेलिंग सही है कि नहीं? ब्रेकट की स्पेलिंग मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़ लग रही है। चलो पहले ब्रेकट समझ लो, स्पेलिंग सही कर देंगे बाद में। ब्रेकट मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। एक ऐसे बनता है खोचकरदार, एक ही बड़ा खतरनाक ऐसे होता है, कभी मुझे बनाने आया नहीं आज तक, लेकिन जब से पढ़ाने लगे आने लगा। एक ऐसे बनता है और एक ऐसे बनता है। इनका नाम जानते हो आप लोग? हम्म, मिटाई दे रहे हैं, जाने दो तुम लोग भाई, बेइज्जती कर रहे हो तो। B R A C K E T S ऐसा होता है ब्रेकट्स। ओके, इतना तो मुझे आता है, गूगल में देख सकते हैं। गूगल दादा काहे के लिए है? सुनो, इसे बोलते हैं, ध्यान से यहाँ समझ लीजिए, बहुत काम का चीज है ये। इसे बोलते हैं बड़ा कोष्ठक, बड़ा कोष्ठक या बड़ा ब्रेकट। इसे बोलते हैं मझला, ये मझलका है भाई, हमारे जैसे है ये। ये कौन है? छोटा, और ये है रेखा। देखिए घर में अगर किसी की इज्जत होती है तो या तो बड़े वाले की होती है तो छोटे वाले की होती है, मझलके वाले की नहीं होती है। सही बोल रहे हैं कि नहीं? इसे रेखा कोष्ठक भी कहते हैं। बार जो बता रहे हो वो तो ठीक है, वो बार वाली बात अलग है, वो बार अलग है। जैसे देखो यहाँ पे अगर 0.5 है इसके ऊपर लगा तो ये बार कहलाता है। अगर कहीं पाँच माइनस तीन ऐसे है, यहाँ ये कोष्ठक लगा है तो ये आपका बार नहीं। बोर्ड मास के रूल के इसके साथ तामझाम और लाव लश्कर लगा होता है, तब ये रेखा कोष्ठक कहलाता है, अकेले नहीं लगता है। ठीक है, जो बार वाली बात कर रहे हो वो सिर्फ एक ही अंक नंबर में रहता है, एक से अधिक पे बार नहीं लगता है। अभी आगे जब पढ़ाएंगे तो समझ में आएगा, पूरा समझिए इसको, लिखिए, मैं मिटाऊं। रेखा मजला छोटका, हम्म ठीक है। चलिए आप लोग कोष्टक समझ गए, ब्रेकट समझ गए। अब इसमें हेडिंग डालिए BODMAS, BODMAS rule. BODMAS rule बहुत ही प्यार से एकदम छोटे बच्चों जैसे पढ़ेंगे, हाँ एकदम छोटे बच्चों जैसे। सुनिए इधर साइड में अब, और जो बच्चों वाले हैं भाई बच्चों को दूर कर दीजिए, अपना खुद से पढ़िए, नहीं तो बच्चे बेइज्जती करेंगे, कहेंगे आपका नहीं आता इतना छोटा, तो फिर अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि बहुत ही छोटा से शुरू करने वाले हैं, इसलिए आप चुपके से पढ़िए। चलिए तो सबसे पहले यहाँ पे हेडिंग डालिए इधर साइड में आकर के, साइड में बोर्ड मास रूल। इसमें इस बी का मतलब है bracket, B R E B R A C K E T S, okay. हाँ ये कहाँ जा रहा है मेरा दिमाग, ब्रेकट्स ना, ठीक है। ब्रेकट्स मतलब कोष्टक, ओ का मतलब होता है अदर, डी का मतलब डिवीजन, यम का मतलब मल्टीपल, ए का मतलब एडिशन। कोई मुझे कह रहा है बड़ा शांत स्वभाव के हैं, अभी बताते हैं रुको। यस का मतलब सब्सट्रैक्शन, ये इनका मतलब है, अभी मैं डिटेल में समझाऊंगा तो समझ में आएगा। इनको लग रहा है बड़े शांत स्वभाव के हैं, क्योंकि अभी तक हमें शांत ही तो देखे हैं, अभी हमें किसी को गरियाते हुए कहाँ देखे हैं, तब इनको लगेगा कि ये बड़ा हरामी टाइप का है, है ना, क्या बोलते हैं उसे, ये भी मुझे लग रहा है गलत वर्ड ही है, लेकिन कहीं सुना था मूवी वगैरह में, है ना। आजकल ना कितने भी गंदे वर्ड हो या सही वर्ड हो, आप उन्हें सोशल मीडिया पे देखोगे तो अक्सर मिल जाते हैं। उनमें अच्छा या बुरा भेद करना लोगों के समझ में नहीं आता, कौन सा शब्द अच्छा है कौन सा गलत है, क्योंकि इतना ज़्यादा यूज होते हैं वो, है ना। चलिए देखिए, तो ये समझ गए आप। अब क्वेश्चन पे आते हैं। उसके पहले थोड़ी सी कुछ मतलब की चीज़ समझिए। कहिए तो बता दूं या ना बताऊं। घातांक, घातांक के नियम वैसे तो पढ़े हो आप लोग, लेकिन लिख लीजिए, ये भी काम आएगा, ठीक है, लिख लीजिए। सूत्र या घातांक के नियम, पहला लिखिए, गुणा करने पे घातें जुड़ जाती हैं। ए का पावर यम इंटू ए का पावर एन इक्वल ए का पावर यम प्लस एन।
सेकेंड वाला, अगर ऐसे घात लगी है एक ठी बहरे एक ठी अंदर, तो इक्वल एक पावर यम एन हो जाता है। ठीक है, ओके। भाई ये सी एल प्रजापति कौन है? इन्होंने कभी अपना नाम नहीं बताया। क्या नाम है आपका मिस्टर? हम्म, अगला तीसरा, इन्हें लिख लीजिए, अभी मैं पूछूंगा। भाग करने पर घातें घट जाती हैं और किसी भी वेरिएबल्स की पावर अगर जीरो हो तो उसका मान वन होता है। एक चीज और बड़ा खतरनाक वाला है, इसको ध्यान देना जरा। ऐसे है ये, इसमें ए लिखा है, फिर ऐसे है इसमें ए लिखा है, फिर ऐसे है इसमें ए लिखा है, डॉट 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 अगर इनफाइनाइट है अनंत तो इसका मान ए होता है। ठीक है, समझ में आया ना? किसी को कोई समस्या तो बता दो। ये फार्मूले हैं, अभी आपको पलटना पड़ेगा, उगलना पड़ेगा, अभी निकल जाओ इन्हें, निकल जाओ जल्दी जल्दी, अभी काम लगेंगे तो एक एक को निकालना। चलो स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी मिटाऊं। चलो हो गया, डन। तो इनको ऐसे लिखा रहने दीजिए इधर साइड में, इनको मिटाता हूं ऊपर से। देखिए स्क्रीनशॉट ले लिया करिए मोबाइल में, नहीं आता है तो जाके अड़ोसन पड़ोसन से सीख के आ जाइए, लेकिन आना चाहिए। ये नाम बता दो, नहीं तो ये जो दांत निकाल रहे हो ना, हम गायब कर देंगे अभी यहाँ से। चलिए अब क्वेश्चन करते हैं, तभी समझ में आएगा। लिखिए, सबसे पहले तो बिना कोष्ठक के ही हल करते हैं, एकदम छोटा सा क्वेश्चन है, प्यारा सा। जैसे twelve divide by six into five और प्लस टू, ठीक है। सुनिए, इसमें बोर्ड मास का रूल यूज करेंगे, बोर्ड मास का रूल यूज करेंगे, समझिए। देखिए इन्फिनिटी तक नहीं होगा तब फिर ये नहीं होगा, नहीं नहीं, जो आप बता रहे हैं फिर वो अलग चीज हो जाएगा मिस्टर राकेश जी, क्योंकि वो डिपेंड करता है कि किस सिचुएशन में आ रहा है, उसको सॉल्व करके और भी कुछ लाया जा सकता है। या फिर अगर डॉट डॉट लगा है, इन्फिनिटी नहीं भी लिखा तब भी वो इन्फिनिटी माना जाता है अनंत तक, ठीक है। सुनिए, सबसे पहले अब हम इसको देखेंगे बोर्ड मास रूल कहता क्या है।
बी मतलब ब्रेकट। क्या इसमें ब्रेकट लगा है, आपको दिख रहा है किसी को? भाई चश्मा निकाल के देखो, दिख रहा है? ब्रेकट नहीं लगा, मुझे तो नहीं दिख रहा है, लेकिन सामने इतनी लाइट जल रही ना कि दोबारा चश्मा लगाने के बाद भी नहीं दिखाई पड़ेगा, इसलिए इसको लगाए रखो। तो यहाँ भाग से शुरू है, भाग है, गुणा है, हाँ, और जोड़ है, घटाना नहीं है, यानी यहाँ से शुरू है, यहाँ पे डिवीजन से, डी, डी से शुरू है ना। सबसे पहले क्या आएगा, डी मतलब डिवीजन, फिर मल्टीपल, फिर एडिशन, यानी डी एम ए, इसमें तीन चीज का यूज है। इसमें देखो बोर्ड मास रूल तो है, लेकिन इसमें सब नहीं यूज है। अभी सब वाला आगे देखोगे। शालिनी उपाध्याय, सेमेस्टर का सिलेबस आप जानिए, कोई बुक नहीं, बुक का नाम बता के यहाँ बुक का प्रचार नहीं करने वाले फ्री में, इनका प्रचार करेंगे जब कुछ देंगे पैसा रुपया तब। <clears throat> चलो, तो सबसे पहले क्या करेंगे, डी मतलब डिवीजन करेंगे, यानी ट्वेल्व में हम पहले सिक्स का भाग करेंगे, समझना। तो जब ट्वेल्व में सिक्स का भाग करेंगे भैया बाबू तो दो आएगा, यानी इतने पूरे के नीचे दो आ गया, याद रखना। क्या आ गया, दो ना। फिर ये गुणा का चिन्ह ऐसे लगा लेंगे और ये नंबर फाइव लिख देंगे, फिर प्लस टू, एक लाइन में एक एक काम करेंगे, एक से अधिक नहीं, ठीक है। दूसरे लाइन में अब गुणा बचा है और जोड़ बचा है, अब इन दोनों में पहले क्या होगा, अगर कहीं गुणा का भी चिन्ह है जोड़ का भी है तो पहले क्या होगा बताओ। कहीं गए हो बैंक वैंक में लाइन लगी है, उसमें चार ठी मेल खड़े हैं, दो ठी फीमेल खड़ी है, पहला काम किसका होगा, फीमेल फर्स्ट, है ना। यहाँ पे लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ पे समझिए, यहाँ रूल है एम ए एस, मल्टीपल फिर एडिशन आता है, यानी पहले गुणा फिर जोड़, पहले गुणा फिर जोड़, ठीक है। तो पहले क्या होगा, गुणा होगा, तो दो का पांच में गुणा करोगे, इतना की जगह पे दस आ जाएगा, और प्लस का ये टू इक्वल हो गया ट्वेल्व, ये आंसर हो गया। कितना छोटा था ना ये, ये उनके लिए था जिनको मैथ नहीं आती है। <clears throat> अभी आज एक, मैं क्या बोलूं उन्हें, फोन की थी, पता नहीं वो देख तो नहीं रही, नहीं गरियाने लगे इसी में। आंटी जी थी और क्या बोले हम, उनकी डेट ऑफ बर्थ उन्नीस सौ पचासी के लगभग थी, अठासी बता रही थी, और दिल्ली से थी, अपने राजधानी से, इंडिया के। कह रही थी कि मैथ पढ़ते हैं लेकिन समझ में नहीं आता है, बच्चों को पढ़ाना भी पड़ता है। और शायद हमारे छोटे भाई जी ने बात किया था, मेरा ही नाम बता के किया था। एक बड़ी अच्छी बात है, हमारे भाई जो हैं छोटे वाले वो बात कर लेते हैं, हमारा नाम बता के कोई जान नहीं पाता है कि हम बोल रहे हैं कि वो बोल रहे हैं। तो ये बड़े मजे की बात है, आप लोग भी कभी-कभी हो सकता किए हों। तो बोल रही थी कि पढ़ना तो है लेकिन चुप्पे से, कोई जान ना पाए, यानी अगर कोई जानेगा तो बेइज्जती होगी कि हाँ ये इतना छोटा छोटा आपको आता नहीं है, लेकिन पढ़ना जरूरी है क्योंकि बच्चों को पढ़ाना है।
मतलब आप समझिए, ट्यूशन पढ़ाते हैं, कोचिंग पढ़ाते हैं, लोग आते हैं, बच्चे आते हैं, क्लास नाइन टेन तक के बच्चे आते हैं, लेकिन मैथ में प्रॉब्लम है। तो सीखना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन इतना छुपा के क्यों? कोई गंदी चीज तो है नहीं कि आप कोई नशा कर रहे हो छुपा करके, या कोई ऐसी बातचीत चल रही है हम लोग की चुप्पे चुप्पे वाली कि कोई और न जाने। तो इतना छुपाना क्या, अच्छी चीज है, पढ़ रहे हैं आप, सीख रहे हैं, कोई जान ही गया तो कौन बुरी बात है, समझ रहे हैं ना? तो ऐसा नहीं करना चाहिए। चलिए आगे, seven plus nine divide by three minus का टू, इसका कितना आएगा बताइए जल्दी से, फट से इसका आंसर दीजिए। मैं सिखा रहा हूं इसलिए छोटे छोटे स्टेप से बढ़ाता जाऊंगा, अब इस टाइप का नहीं दूंगा, अब आगे बढ़ेगा कठिन हो जाएगा। सबसे पहले बोर्ड मास रूल में आते हैं तो ब्रैकेट हल होता है, इसमें कोई ब्रैकेट कहीं नहीं लगा दूर दूर तक, ब्रैकेट की कहीं शकल नहीं आ रही है ना। वो मतलब अदर, अदर के बारे में अभी बताएंगे, जैसे कहीं स्क्वायर लगा हो या फिर कहीं अंडर रूट लगा हो वगैरह वगैरह, इसमें कहीं नहीं है। डी मतलब डिवीजन यानी भाग, भाग का चिन्ह है ना, हाँ है। यम मल्टीपल यानी डी एम ए एस इसमें है, D M A S, D M A S, division multiple addition और सब्सट्रैक्शन, समझिए। तो सबसे पहले हम डिवीजन करते हैं बोर्ड मास रूल में, सबसे पहले डी आता है तब यम आता है, यानी पहले भाग फिर गुणा फिर जोड़ फिर घटाना। ये सीरियल है जो लिखा है इधर साइड में, अरे वो टीवी में आने वाला सीरियल सास बहू वाला नहीं, ये दूसरा सीरियल नंबर है, क्रम संख्या से लिखा है। हाँ, सबसे पहले भाग करोगे, भाग के करने के पहले इतनी जो भी जंजाल है इनको ऐसे लिख लेंगे। सेवन प्लस नाइन में थ्री का भाग करेंगे तो थ्री आएगा, अब माइनस ऐसे टू और इंटू फाइव। दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, बार बार बोल रहा हूं लिख लो कहीं। सबसे पहले चिन्ह की अगर बात करें तो जोड़ घटाना गुणा भाग इतने चार चिन्ह होता है, जोड़ घटाना गुणा भाग चार चिन्ह होता है मैथ में, इसी में पूरी जिंदगी बीत जाती है, चाहे फायदा हो नुकसान हो लड़ाई हो झगड़ा हो मार पिटाई हो प्यार मोहब्बत हो, सब चारे चिन्ह में चलता है, समझो। लोग लोग से मिलते हैं तो जुड़ जाते हैं, लड़ाई झगड़ा हो जाता है घट जाते हैं, है ना। दो लोग और मिल गए तो गुणा हो गए। सुनो इधर, भाग हो गया, अब गुणा होता है दूसरे नंबर पे। चलो ऐसे लिख देता हूँ, ये पहले नंबर पे, ये दूसरे नंबर पे, ये भैया तीसरे नंबर पे, और ये लास्ट में सबसे चौथे नंबर पे। दूसरे पे मल्टीपल होगा सेवन प्लस ये थ्री माइनस दो पंचे दस, तीसरे पे जुड़ेगा सात तीन दस माइनस दस, कितने आएगा, जीरो आएगा। पंकज पटेल बहुत अच्छे पंकज, वेरी गुड। लक्ष्मी रंजन ठीक है।
विशाखा सिंह बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर, ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए तो ये आप लोग सीख गए, अब बहुत ज़्यादा छोटा बताने का मतलब नहीं है। ये अठारह जीरो मत लिखो। चलो, जिनको जल्दी थी वो चले गए, जिनको जल्दी थी वो चले गए, तो इसलिए धीरे धीरे पढ़ो। नहीं फास्ट वाला काम नहीं करेंगे हम, फास्ट करेंगे तो कुछ लोग के ना दिमाग में जाने के बजाय बगल से निकल जाएगा। चलिए तो ये सिंपल में भैया हो गए। अब थोड़ा थोड़ा बुक में आ जाओ, कोष्ठक कोष्ठक के साथ इनको सजा संवार के लिखो। चलिए three minus two minus six divide by two, ये बंद है, ये भी बंद है, ये भी बंद है। अब बताइए, समझिए, देखिए हमारी कोशिश है हर कोई सीख जाए, ये नहीं खूब तेज तेज जल्दी जल्दी पढ़ाओ। देखो समझो, हर कोई को आना चाहिए, समझ में भी आना चाहिए, इसी उम्मीद से आप लोग आए हो। यूट्यूब पे PVR Study को चार लाख लोग इसी से जानते हैं कि भाई जिनको भी नहीं आता उनको यहाँ सिखा दिया जाता है। ब्रेकट, सबसे पहले ब्रेकट हल करेंगे। ब्रेकट में भी नियम होता है, सबसे पहले बड़ा कोष्ठक, फिर मझला, फिर छोटा और फिर रेखा कोष्ठक। तो इसमें बड़ा कोष्ठक है, मझला भी है, छोटा भी है। तो सबसे पहले बड़ा कोष्ठक हल करते हैं, नहीं मैंने उल्टा बताया, सॉरी। सबसे पहले रेखा कोष्ठक हल करते हैं, फिर छोटा, फिर मझला, फिर सबसे बड़ा। अगर जिंदगी में ढेर सारी समस्याएं आ गई तो सबसे पहले क्या करेंगे? एक एक समस्या को हल करेंगे ना, लेकिन जिंदगी में उल्टा करते हैं, बड़ी समस्या को पहले हल करते हैं, नहीं तो जिंदगी समस्या बन जाएगी खुद। इसमें सबसे पहले छोटा कोष्ठक, तो ये ऐसे लिख देंगे तब तक थ्री माइनस ये टू माइनस, इसको दो से भाग करोगे छह में तो तीन आएगा। कितना आएगा भैया बाबू, कितना आएगा? तीन आएगा, तो यहाँ पे तीन। अब ये कोष्ठक खत्म हो गया यहीं तक। अब देखो समझो, अब क्या करेंगे, मझला कोष्ठक, इसका आंसर कितना आएगा कोई बताएगा? सीमा सिंह, ठीक है, हाँ बहुत अच्छे। आ, गजाला, गजाला ये नाम है इनका, दीप शिखा, सब कर लेंगे ना? वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलो अब मझला कोष्ठक हल करोगे तो ये थ्री माइनस, इसमें से इसको क्या करेंगे, घटाएंगे भैया बाबू, तो क्या आएगा, ये माइनस में वन आएगा क्योंकि उल्टा घट रहा है। ब्रैकेट खुलने पर अंदर के चिन्ह बदल जाते हैं, तो माइनस था तो ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। अंदर के चिन्ह क्या होंगे, चेंज हो जाएंगे, तो ये प्लस में आएगा। क्यों?
अंदर के चिन्ह बदलते हैं ना, तो अगर ये प्लस होता तो क्या होता, माइनस हो जाता। तो कितना आएगा भाई, ये तो बड़ा अड़चन वाला हो रहा है ना ये, इसको अकेले में समझो माइनस वन है ये, इधर कोष्ठक है, अंदर के चिन्ह बदलेंगे, माइनस है तो प्लस हो जाएगा। अगर इसे माइनस वन लिख लोगे, देखो ऐसे समझो ये माइनस वन है, ये बाहर जाएगा प्लस हो जाएगा, तो प्लस वन हो जाएगा आपस में, तो प्लस माइनस माइनस वन ही तो रहेगा यार, हमें लग रहा है टू ही आएगा ना। क्यों कुछ कंफ्यूजन लग रहा है इसमें, इसमें कुछ कंफ्यूजन लग रहा है। कंफ्यूजन ये लग रहा है कि जैसे देखो आ, कहते हैं ना कोष्ठक खुलता है तो अंदर के चिन्ह बदल जाते हैं। अगर ये ऐसे यहीं पे कोष्ठक खोल दिया जाता तो ये प्लस हो जाता, तीन तीन कट जाता, तब भी तो दो ही आता। सही है, ये सही है। वो माइनस था, अगर माइनस माइनस बाहर निकल जाता तो प्लस हो जाता, चार आ जाता, दो आएगा। ठीक है, कितना आएगा, दो ही आएगा। बाकी कोई कंफ्यूजन होगी तो बताना बाद में। ओके, आगे बढ़े, क्योंकि कोष्ठक पहले ही हल हो चुका है। एक मिनट, अच्छा इसमें कुछ एक क्वेश्चन और करिए, तब तक फिर इसके बारे में बात करते हैं अभी, समझिए। ठीक है ठीक है, इस तरह का नहीं समझ में आया होगा, पहले एक और करिए फिर इसके बारे में बात करते हैं। एक क्वेश्चन और करिए, हाँ उसका आंसर जो है चार ही आएगा, चार ही आएगा। देखिए एक्चुअली क्या है, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हर किसी को होता है, मैं बताऊं इसका रियल हकीकत क्या है, समझिए। ये कोष्ठक में लिखा था ना, ये कोष्ठक हल हुआ तो ये गलत खुद लिखा है, ये खुद गलत लिखा है, समझिए। ये गलत इसलिए लिखा है क्योंकि हमें ये इतना हल करना था, दो माइनस तीन को यहाँ, ये माइनस वन आया था, ये कोष्ठक का काम यहाँ खत्म हो गया है, कोष्ठक यहाँ हल हो गया है, ठीक है। अब ये जो भी आया यहाँ डायरेक्ट आएगा निकल के, तो ये माइनस है और ये माइनस, तो ये प्लस हो जाएगा, फाइनल में फोर आंसर आएगा, समझ रहे हैं ना। यानी कोष्ठक का काम यहाँ पे ये हो चुका है, अब ये कोष्ठक फिर यहाँ लगाना जो ऐसे लगा दिए थे वो गलत था, वो गड़बड़ था, वो गड़बड़ था, ठीक है। तो ये कितना आएगा, फोर। आगे बढ़े नेक्स्ट, रुकिए, इसमें से कुछ क्वेश्चन लिख के रखा हुआ था बट मिल नहीं रहा है।
इसको हल करने का एक और तरीका है, जहां जहां भाग का चिन्ह लगा होता है वहां आप गुणा लगा के फ्रैक्शन को पलट भी सकते हो। ठीक है, एक और लिखिए, टू प्लस टू प्लस, अब ये क्वेश्चन प्रिंट रहे तब तो अच्छा है, five plus six plus eight divide by two, और तीनों ब्रैकेट बंद, तीनों ब्रैकेट बंद। यहाँ पे भाग का चिन्ह लगा है, थोड़ा सा समझिएगा। ये तीनों कोष्टक बंद है, कितना आएगा कोशिश करिए। चलिए देखिए यहाँ पर हम अब दूसरे तरीके से बताएंगे, अगला तरीके से समझिए। अगला तरीके से इसलिए बताएंगे कि आपको जिससे थोड़ा कुछ ना कुछ तो अलग लगे। सुनिए, सबसे पहले भाग करेंगे, लेकिन ब्रैकेट भी लगा है तो पहले ब्रैकेट का हिसाब होगा। सबसे पहले छोटा कोष्ठक, तो ये ऐसे लिख लीजिए प्लस फाइव प्लस। देखिए ब्रैकेट वाला हिसाब बाहर लाके करिए, वहां पे नहीं, नहीं तो उसी में कंफ्यूज हो जाता है। ये इसमें भाग का चिन्ह लगा है ना, तो क्या करेंगे, भाग की जगह पे हम गुणा कर सकते हैं, और गुणा कर देंगे तो ये पलट जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका छः प्लस आठ गुणा एक बटा दो, ये कट जाएगा, चार आएगा, यानी आपका कितना आएगा, आठ छह चौदह आएगा क्या इस पे, छः चार दस, कितना आएगा दस ना, ये फाइनल में कितना आएगा टेन। तो यहां पर हम क्या ला के लिख सकते हैं टेन। अब ये कोष्ठक बंद, ओके भाई दोनों जगह प्लस हो गया, अब ये दोनों जुड़ जाएगा, दस पाँच पंद्रह। अब ये पंद्रह हो जाएगा तो टू के बाद प्लस जस्ट आके पंद्रह लगेगा, कोष्ठक फिर नहीं लगाना, नहीं तो फिर उलझ जाएगा। ये सत्रह, ठीक है, समझ में आया ना सभी को। देखिए अभी तक आधे से ज्यादा कैंडिडेट ने क्लास को लाइक नहीं किया। भैया देखिए आपकी जिम्मेदारी होती है क्लास को लाइक जरूर करें, जल्दी से तुरंत फटाफट सेशन को लाइक करें, अपनी अटेंडेंस लगाएं। ये गिर जा फट जा, दिमाग खराब करके रखा है।
श्वेता, पंकज, अनुपम, अजीत, लवी वर्मा, फटाफट आप लोग सेशन को लाइक कराइए सभी। हाँ हम्म अब इस तरह के क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। अगर इन्हें हम उसमें देते, प्रिंट करवा के स्क्रीन पर दिखा देते तो बेहतर रहता, इसमें लिखने में टाइम लग रहा है। चलिए एक आध और ले लीजिए, एक आध क्वेश्चन और कर लीजिए। लिखिए सिक्स माइनस मझला कोष्ठक two into five minus two into six divide by two. चलो ये कैसे होगा भाई, कितना आएगा? हम्म देखिए समझिए सुनिए, सबसे पहले बोर्ड मास रूल में ब्रेकट हल करते हैं। ब्रेकट का रूल होता है कि सबसे पहले छोटका कोष्ठक, फिर मझला, फिर बड़ा, इस हिसाब से चलते हैं ना। तो ब्रेकट में सबसे पहले छोटा कोष्ठक की कहानी जो है उसे निपटाएंगे। पहले ऐसे लगा लो, six minus two into five minus, ये पूरा पूरा यहाँ ला के लिख लीजिए, पहले इसी को हल करना है। गुणा का चिन्ह लगा देंगे भाग की जगह पर, ये पलट जाता है भिन्न, ठीक है। जो भागे दो है वो एक बटा दो हो जाता है जब गुणा का चिन्ह लग जाता है। ये कट जाएगा, तीन आएगा, और ये दो तिहाई छह आएगा फाइनल में। तो यहाँ पे छह ला के लिखोगे बिना किसी चिन्ह उन्ना के। अब ये कोष्ठक हल होगा, तो इसमें क्या होगा, गुणा और माइनस दोनों है, दो पंचे दस में से छह जाएगा, कितना आएगा चार। फाइनल में दो आंसर आएगा। प्रियंका ठाकुर जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। अजीत, सृष्टि सिंह ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए अब ध्यान दीजिएगा, कुछ स्क्रीन पे आएगा तो उसे देखिएगा पूरा, हाँ? और लास्ट में हमें बताइएगा कैसे, यस या नो। चलिए जल्दी लिखिए, फटाफट लिखिए, लिखिए फटाफट।
आप लोग स्किप कर दिए भट से तुरंत। स्किप ना किया करो भाई, थोड़ा देर तो देखा करो, कुछ सीखा करो। और एक थी दें, इसको कर लीजिएगा, घर से लिख रहे हैं, लिखिए three plus two divide by three plus three plus five divide by two. इसको कितने लोग कर लेंगे, कितने लोग हल कर लेंगे, बोलिए जल्दी से फटाफट। पूरा देखा करिए, जब कुछ आए एड वगैरह तो हटाया मत करिए उसे, समझा करिए, सीखा करिए। लोग उसमें भी तो कुछ ना कुछ दिए होते हैं ना, और अगर आप लोग उसको देखते हैं तो वो हमारे लिए भी बेहतर होता है, इसलिए देखा करिए। जब भी PVR study के किसी वीडियो पर एड वगैरह आए तो उसे देखा करिए। कर लेंगे सभी ना, इसको कर लीजिएगा। तो बोर्ड मास रूल के हमें लगता है कि लगभग हर टाइप के क्वेश्चन हो चुके हैं। इसके बाद आगे है जोड़ घटाना गुणा भाग, इसे तो आप लोग कर ही लेंगे, इसमें तो कुछ नया है नहीं। जोड़ घटाना गुणा भाग सबको आता है ना, कुछ क्वेश्चन कर लीजिए। यदि एक दर्जन कलम का मूल्य चौंतीस सौ छप्पन रुपए है तो एक दर्जन कलम, हाँ, यदि एक द, बहत्तर दर्जन कलम का मूल्य इतना है तो एक दर्जन कलम का मूल्य कितना होगा, बताओ भाई। यदि सेवेंटी टू दर्जन कलम का मूल्य, कलम का मूल्य चौंतीस सौ छिहत्तर छप्पन रुपया है तो एक दर्जन का मूल्य कितना होगा, कैसे करेंगे?
बताइए। 72 दर्जन पेन का मूल्य चौंतीस सौ छप्पन रुपए है, तो एक दर्जन कलम का मूल्य कितना होगा? कैसे निकालेंगे, तरीका बताओ बस, कैसे करेंगे इसको? हम्म, कैसे करेंगे? कर लेंगे ना सभी? ठीक है, बहुत अच्छे। सबसे पहले उपासना प्रजापति जी ने कहा कि इसको डिवाइड करेंगे। पहले वाले का पाँच छप्पन बटे छः, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। इतना छोटा छोटा सवाल इसमें दिए हैं। अब इसको सुन लो। राम बाजार से दस आम खरीद के लाया, उसने दो आम खा लिया, तो कितना आम बचा? जैसे लग रहा है ना केजी, एलकेजी, यूकेजी वाले बच्चों का है ये, सेकंड सेमेस्टर वालों की ये हाल है। अब इसको मैं यहाँ लिखूं तब वो मजा लोगे आप लोग। बहुत आसान आसान है, ठीक है, एकदम सिंपल सिंपल सा है। ओके, तब ठीक है, ये डन। इसको आप लोग करिएगा, इसमें और क्वेश्चन कल करवा दिए जाएंगे। किसी को कुछ कहना है तो बताइए, किसी को कुछ कहना है क्लास से संबंधित तो बोलिए फटाफट। अफनेहा, अरुण, दीपशिखा, ठीक है, सबका कमेंट आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर, ठीक है, ओके। सुनिए, इसका एचसीएफ यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वो बड़ी से बड़ी संख्या जो इन तीनों को कंप्लीटली डिवाइड कर सके, बड़ी से बड़ी। वैसे लेने को तो आप नौ भी ले सकते हो, नौ से नौ कट जाएगा, सत्ताईस भी कट जाएगा, लेकिन छुटकौआ का क्या होगा, ये तो कटेगा नहीं, तो तीन ही वो आंसर होगा, ठीक है। साथियों एलसीएम एचसीएफ आप लोग पढ़ चुके हो, बताइए यस पढ़े हैं ना? तो सभी सेशन को लाइक करके अपनी अटेंडेंस दीजिए जल्दी से कि हाँ आप आ गए हैं। अगर आप लाइक करेंगे तो मालूम चलेगा कि आप आए हैं। तीन बटा पाँच व सात बटा नौ का एलसीएम पढ़ाएंगे आगे, बस जो पढ़ाए हैं थोड़ा सा देख रहे हैं उसी में। इसका जवाब दीजिए, नहीं आ रहा तो नो लिखिए, एन ओ नो। डॉक्टर तिलकधारी।
इनका नाम है आरती निषाद। ठीक है, चलिए ओके डन। तो ये आप लोग करिए। इसके बाद है साथी मेरे जोड़ घटाना गुणा भाग। ये आपके सिलेबस में है, पैटर्न में है, इसलिए मैं इसके बारे में बताऊंगा। जिसको अच्छा लगे वो पढ़ेगा, जिसको नहीं अच्छा लगे वो दिल थाम के देखेगा, हजम हो जाएगा, नुकसान नहीं करेगा। क्योंकि बहुत छोटी छोटी बातें हैं, तो भागना नहीं है इसमें कि हमें तो सब आता है, हमें तो सब आता है, नहीं, ऐसा नहीं करना है। इसमें सबसे पहले है जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग। अब आप ये समझ लो, अगर मैं बीटीसी सेमेस्टर की बात करूं सेकंड सेमेस्टर में, तो जोड़ घटाना यहाँ से शुरू है, ऐसे ऐसे। हमें तो लगता है कि इसमें हर कोई कर लेगा ना इसको। एक बार सभी यस बोलिए, आज कुछ गड़बड़ हुआ है आंख में। सभी एक बार यस बोलिए, ये सब तो आप लोग कर लोगे ना भैया लोग, हाँ? तो ठीक है, ये आप कर लीजिएगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। नहीं आता तो बताइएगा, मैं जीरो लेवल में पढ़ाया हूँ। इसी तरह से घटाना वाला भी है, गुणा वाला भी है, भाग वाला भी है, ये आप लोग कर लीजिएगा। इसमें कुछ थोड़ी सी बात बताना चाहूँगा मैं, गुणा में स्पेशली, जैसे अगर ये मल्टीपल है तो ये बताओ इसका मान कितना आएगा जल्दी से। क्वेश्चन नंबर मान लीजिए इसको फाइव, कितना आएगा जवाब दीजिए। एक सौ अस्सी upon seven into zero into x upon five into five. इसको अगर हम छः मान लें तब बताओ कितना आएगा, छः में कितना आएगा? संतोष सिंह, आईमान कुर्सीद, राकेश जी, नहीं पाँच मिनट निकलिए बस। कितना आएगा? देखिए समझिए, इधर साइड में समझिए, नाम के चक्कर में नहीं। इसमें साथियों कहीं ना कहीं जीरो है, कहीं ना कहीं क्या है, शून्य है, है ना जीरो। देखिए अगर आप बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत सभ्य इंसान हैं, बहुत अच्छी जिंदगी आपकी चल रही है, आपके फ्रेंड लोग भी अच्छे हैं, आपकी वो भी बहुत अच्छी है, सब बढ़िया है, लेकिन अगर कोई ऐसा पर्सन बीच में आ जाता है जो बहुत ही नालायक टाइप का है, समझ रहे हो ना, और आपकी जिंदगी में वो प्रवेश ही नहीं करता बल्कि घुस जाता है एकदम से आपकी लाइफ में, तो फिर क्या होगा? ये कम उम्मीद है कि आप लोग उसे अच्छा बना लेंगे, ये ज़्यादा उम्मीद है कि हम लोग आप लोग गड़बड़ हो जाएंगे, ये ज़्यादा चांस होता है ना, समझ रहे हैं ना। तो वैसे क्या है, यहाँ पे मल्टीपल हो रहा है, जो भी चीज़ें हो रही ठीक है, लेकिन इसमें बीच में एक जीरो है, जीरो बड़ा खतरनाक टाइप का है, ये बिगड़ा एकदम, समझ रहे हो। अगर ये किसी भी मल्टीपल में आ जाता गुणा में, कहीं भी कितना भी कठिन क्वेश्चन दिया हो, अगर बीच में मल्टीपल में जीरो आ गया और हर जगह गुणा का ही चिन्ह है, बाकी दूसरा चिन्ह नहीं है, तो ऐसी अवस्था में आंसर जीरो ही आता है। लेकिन यहाँ थोड़ी सावधानी बरतनी है, मैं थोड़ा रुक रुक के बोल रहा हूँ समझाने के लिए। इसमें भी जीरो ही आएगा। अच्छा एक बात और, एक बात और, अगर यही क्वेश्चन नंबर छः में हम 180 बटा छः कर दें और प्लस का जीरो कर दें, देखो भाई चाचा लोग ध्यान से देखो, अब बताओ क्या इसका आंसर अब भी जीरो आएगा? अगर आएगा तो जल्दी से बोल दो यस, नहीं आएगा तो नो। बताइए क्या अब भी जीरो आएगा? बोलो। चलो देखिए इसमें कुछ समझने वाली बातें हैं, मैं वही बता रहा हूँ, बाकी चीजें मैं नहीं बताया, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अरुण बता रहे हैं यस, नेहा वर्मा कह रही नो, शिवानी का तीन आ रहा है, रुचि साख्या का नहीं आ रहा है। हाँ मैंने जो पूछा वही बताओ, हाँ या नहीं। क्या इसका मान जीरो आएगा? नहीं, नहीं, कभी नहीं। क्यों? देखो जो मैं तरीका बताया वो तो ठीक है, ये डिवाइड होगा, अब इसका काम भी लग रहा है, यहाँ प्लस लगा है, यहाँ प्लस लगा है, ठीक है, तो इधर साइड का तो ये सब जीरो हो जाएगा क्योंकि गुड़ा गुड़ा का चिन्ह है, लेकिन ये अलग है, समझ रहे हो ना, ये अलग है। जैसे होता नहीं है, अगर आप बहुत ही अच्छे ईमानदार टाइप के हैं, आपका पड़ोसी बड़ा दुष्ट टाइप का है, बड़ा गंदा गंदा काम करता है वो हर जगह, तो पुलिस आएगी पकड़ के ले जाएगी उसको, लेकिन आपको नहीं ले जाएगी क्योंकि आप पड़ोसी हैं। और सोचिए अगर वही बंदा पड़ोसी पड़ोसन जो भी है, अगर आपके घर का होता तो तब आपके भी जाने का चांस था, समझ रहे हो? तो अगर कहीं प्लस या माइनस लग गया, इसका मतलब उसकी फैमिली अलग हो गई फिर, समझ रहे हो ना? प्लस या माइनस लग गया मतलब उसकी फैमिली अलग हो गई, तुम इधर कटो मरो या इधर इनसे उनसे कोई मतलब नहीं होता। लेकिन अगर ये प्लस ना होता, मल्टीपल होता, तब तब फिर वो एक ही माने जाते हैं और फिर वो जीरो आता है। ये चीज ध्यान रखिएगा। जैसे यहाँ पर यक्स का square upon five into five plus का जीरो, हम्म समझना, into nine into nine upon eighteen into one five fifteen. अब एक मिनट के लिए ये बताओ, क्या इसका मान जीरो आएगा? हाँ या नहीं? समझने वाली चीज है ये, बहुत इंपॉर्टेंट, जल्दी बताइए फिर टॉपिक पे बढ़ते हैं।
क्या इसका मान जीरो आएगा? पंकज जी गुड इवनिंग। सुनिए, इसमें देखिए यहाँ बीच में एक प्लस का चिन्ह है, अगर आप ध्यान दो, इनको हल करो चाहे जो करो इनका, ये नौ दूना अट्ठारह, नौ बटा दो आ गया गुणा पंद्रह है, ठीक है, लेकिन यहाँ एक शून्य है, तो अगर ये शून्य है तो इनको कुछ भी कर लो ये सब शून्य हो जाएगा, बस इतना जान लो, समझ रहे हैं ना, सब जीरो हो जाएगा। लेकिन बीच में प्लस लगा है तो क्या होगा, ये फाइव से फाइव डिवाइड हो जाएगा, सिर्फ यक्स का स्क्वायर बचेगा और ये बेचारा अकेला बचा भी रहेगा, ये कुछ नहीं होने वाला है। Diwakar Yadav ji good evening, good evening, very good evening. चलो हो गया डन, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, समझते जाइएगा, बिल्कुल ईमानदारी से समझिए। सबको समझ में आ रहा है ना? आ रहा है। तो जोड़ घटाना गुणा भाग तो आप लोग कर लेंगे। आ, बोर्ड मास का रूल वाला मैंने कल बताया ही था। आ, एक क्वेश्चन अगर आप लोग कहो तो मैं फिर बता दूं। हम्म, भाग वाग तो आप लोग कर लेंगे ना, जोड़ घटाव गुणा भाग मैं छोड़ दे रहा हूं, फिर इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है। बोर्ड मास का रूल आप लोग हल ही कर लेंगे। आ, देखिए परीक्षा में पूछा गया है 2018 में डीएलएड में, सुनिए, बोर्ड मास में बी का क्या मतलब होता है? बोर्ड मास में बी का क्या मतलब होता है? Pooja Singh PVR study app में टीईटी का कोर्स है, उसको आप ज्वाइन कर सकती हैं, उसमें आपको सुपर टेट का बैच मिल जाएगा PVR स्टडी ऐप में, ठीक है। बी का मतलब क्या होता है? ब्रेकट, ब्रांड, बोर्ड या इनमें से कोई नहीं? क्या होता बताइए, कोशिश करिए। ब्रेकट होता है। सबसे पहले भाई सुलेमानी जी ने जवाब दिया है, अंसारी ने बताया है, अनुपम मौर्य ने भी बताया है, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सबसे अच्छे। चलिए तो एक सवाल और बता दीजिए, जितना अभ्यास करेंगे उतना बेहतर है। आ, कहते हैं ना, करत करत अभ्यास से जन्मत होत सुजान, और असरी आवत जात से सिल पर परत निशान। सिक्स प्लस फाइव माइनस, ए भाई एकदम छोटका सा देंगे, एकदम आसान, कि आपको भी ना तकलीफ हो हमें भी ना हो। चल भैया कितना आएगा, इसको हल करेंगे, थोड़ा खतरनाक लग रहा मुझे ये, कितना आएगा? इलेवन नंबर मान लो, इनको टेन मान लो।
एक क्वेश्चन ये भी है, अंडर रूट सात माइनस अंडर रूट पाँच, अंडर रूट सात प्लस अंडर रूट पाँच। जो नहीं कर पाएंगे इसको बोल देंगे कि हाँ मुझे नहीं आएगा। बताइए, जवाब दीजिए। सुनिए, देखिए इसमें क्या है, भाग है, गुणा है, प्लस है, माइनस है। तो सबसे पहले तो हम करते हैं ब्रैकेट का हल। ब्रैकेट में एक ही ब्रैकेट लगा है, हाँ एक ही ब्रैकेट लगा, एक से अधिक लगा नहीं है। तो सबसे पहले क्या होगा, इसमें कौन सा चिन्ह हल होगा, पहले भाग होगा ना। तो भाग में ये है भैया, तो तीन कम में सात का भाग तो जाएगा नहीं आसानी से ऐसे। तो क्या करोगे, एक तरीका है, इसे हम तीन बटा सात लिख सकते हैं, भाग का चिन्ह है ना। ना तो एक काम कर सकते हैं, वो क्या है, तीन गुणे ये सात बटा एक है, इसे हम एक बटा सात लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं ना। तो इसे हम एक काम करेंगे, छः प्लस पाँच माइनस सात गुणा तीन और फिर गुणा ये सात बटा एक है, एक बटा सात लिख देंगे। इसको हटाना पड़ेगा ना। कितना आएगा इसका आंसर, कोई कर लिया क्या, कितना आएगा भाई, ट्राई कर लो जल्दी जल्दी फटाफट। मुझे लग रहा है कि मल्टीपल वाला अब इसी में निपट जाएगा, इसी में निपट जाएगा। देखो अगर सात से सात काट देंगे हम तब भी तीन बचेगा, अगर इसका गुणा कर लें तब भी ये कट तो जाएगा ही नहीं, क्योंकि पहले मल्टीपल होता है ना, पहले मल्टीपल होता है। तो फाइनल में ये कितना बचेगा, तीन। अब ये जुड़ जाएगा, छः पाँच ग्यारह, इसमें से घटेगा तीन तो आठ आएगा, आठ आएगा कुल मिला के, कुछ नहीं करना है। जो नहीं समझे हैं अभी और सारे क्वेश्चन देखेंगे समझ जाएंगे प्यार से, ठीक है, बिल्कुल आठ आएगा, ठीक है। देखो इसमें इसका मल्टीपल भी कर सकते हो, इसको काट भी सकते हो वैसे भी। एक मैंने जो नीचे लिखा था क्या उसको भी कर लेंगे आप लोग? देखिए एक बात मैं आपको और बता दूं, अगर आप क्लास में रेगुलर आएंगे तो आपका बहुत सारा अभ्यास करवा दिया जाएगा, बहुत सारा, और आप बेहतर से बेहतर कर ले जाएंगे। लेकिन टाइम याद रखें, रात के दस बजे से जरूर जुड़ें, क्योंकि ये सारे वीडियो क्लास के बाद यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे, मैं रोज बताता हूँ, सारे नहीं मिलेंगे, इसलिए क्लास में आओ और पढ़ो बिल्कुल फ्री।
इसका कितना आएगा? तो क्या करें, उस पर कुछ बात करें? अब उसको छोड़िए, आगे बढ़िए। आगे क्या पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में आपका प्राकृतिक संख्या। अभी अभ्यास प्रश्न करवाएंगे तो वो सब और क्लियर हो जाएंगे। प्राकृतिक संख्या को क्या बोलते हैं जानते हो? नेचुरल नंबर। क्या बोलते हैं? नेचुरल नंबर। क्या बोलेंगे? नेचुरल नंबर। सुनिए, नेचुरल नंबर क्या होता है? एक नया अध्याय शुरू हो रहा है अब आपका, एक नया अध्याय, ठीक है। ऐसी संख्याएं जिन्हें हम गिन सकते हैं, जिन्हें हम काउंट कर सकते हैं, जिन्हें हम महसूस कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, वो नेचुरल नंबर कहलाती हैं, वो प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं, ठीक है। सुनिए आगे सुनिए, नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्याओं में बहुत सारे नंबर आते हैं, यानी कुल मिला के आप ऐसा समझ लो कि वन से लेकर के स्टार्ट होती है ये वन टू थ्री और अनंत तक, ये सभी क्या होती है? नेचुरल नंबर होती है, प्राकृतिक संख्या, ठीक है। समझ गए सभी? नेचुरल नंबर में जीरो नहीं आता है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। गिनती की सभी संख्याएं जिन्हें हम गिन सकते हैं वो नेचुरल नंबर कहलाती हैं। जैसे अगर आपको कहा जाए कि हमारे पास जीरो पेन है तो आप जीरो को गिन नहीं सकते हैं, लेकिन अगर मैंने कहा कि वन पेन है तो वन को आप गिन सकते हो, काउंट कर सकते हो। ऐसा बोला जाए कि जीरो को छोड़ दिया जाए, बाकी सभी नंबर नेचुरल नंबर ही कहलाती हैं, ठीक है। आगे क्या है, नेचुरल नंबर के बाद है बी वाला नंबर पे पूर्ण संख्या। क्या है भैया? पूर्ण संख्या, जिन्हें बोलते हैं होल नंबर। ये क्या होती है? होल नंबर क्या होती है? प्राकृतिक संख्याओं के परिवार में शून्य को भी शामिल कर लिया जाए, यानी नेचुरल नंबर के परिवार में जीरो को भी इंक्लूड कर लिया जाए तो जो संख्याएं बनती है वो पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं, क्योंकि ये अधूरे अधूरे से थे, इनके मिलने से पूरे हो गए। समझ रहे हो कि नहीं? बस इतना सा है। यानी नेचुरल नंबर जो है इनकी फैमिली में शून्य को लाके शामिल कर लो, इन्हीं की कमी है बस, अनंत तक। ये क्या हो गई आपका?
पूर्ण संख्या हो गई। देखिए सुलेमानी जी, नगण्य का मतलब जिसे अनदेखा किया जा सके या बहुत कम, छोटा। आप ऐसे समझ लीजिए जैसे कहते हैं ना छोटा वैल्यू होता है उसको नगण्य मान लेते हैं। फिजिक्स में आपने सुना होगा, प्राय करते हैं जो लोग ट्वेल्थ की फिजिक्स पढ़े होंगे। नगण्य का मतलब ये होता है जैसे आपके घर में शादी पड़ी है, अब शादी ब्याह में मान लीजिए कि दस लाख रुपया खर्चा हुआ है। अगर हिसाब किताब करने लगेंगे, कोई भी उसका गुणा गणित लगाएगा, जो लगाएगा तो है ही है, ऐसा तो है नहीं सकता है कि ना लगाएगा। तो अगर दस लाख रुपया खर्चा हुआ है, उसमें तीन सौ रुपये का हिसाब नहीं मिल रहा है, तो दस लाख रुपए में तीन सौ रुपया नगण्य माना जा सकता है कि हाँ वो कहीं हो गया होगा, उसका हिसाब नहीं करेंगे। यानी बहुत बड़ी वैल्यू के आगे बहुत छोटी वैल्यू को अनदेखा कर देना। समझ रहे हो ना? बस यही इतना मतलब है। तो ये हो गया। हम्म उसके बाद है पूर्णांक। पूर्णांक यानी इंटीजर। इंटीजर नंबर क्या होता है? क्या आप जानते हो इंटीजर नंबर क्या होता है? पूर्णांक संख्याएं क्या होती हैं बोलो। इसमें से कितने लोग जानते हैं इंटीजर नंबर, पूर्णांक संख्याएं? उस्मान बोल रहे हैं शादी में है, ठीक है, अच्छी बात है, बिल्कुल शादी में रहिए, बस पढ़ते रहिए। दूल्हा दुल्हन को मत पढ़ाइएगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा आज के दिन। लिखिए फट से बताइए, मार्कर में थोड़ा सा स्याही भर दें जिससे थोड़ा अच्छा दिखे आपको, सुंदर सा दिखे। आइए <clears throat> पूर्णांक संख्याएं क्या होती हैं? इसमें एक शब्द में अगर हम ना बोल पाएंगे तो एक लाइन में बोल सकते हैं कि माइनस अनंत से लेकर के प्लस अनंत तक, ठीक है। माइनस अनंत से शुरू करिए और प्लस अनंत तक की जितनी भी संख्याएं होती हैं वो सभी पूर्णांक संख्याएं कहलाती हैं। यानी <clears throat> इसे ऐसे भी बोल सकते हैं कि पूर्ण संख्या में ऋणात्मक नंबर यानी निगेटिव जो नंबर है उन सबको शामिल कर लेने पर ये सभी क्या बन जाते हैं, पूर्णांक बन जाते हैं। ठीक है, समझ गए आप लोग? तो माइनस अनंत से लेकर के प्लस अनंत तक की सभी संख्याएं क्या कहलाती हैं, ये पूर्णांक कहलाती हैं। पूर्णांक दो प्रकार के होते हैं, धन पूर्णांक और ऋण पूर्णांक।
जिन्हें पॉजिटिव इंटीजर और निगेटिव इंटीजर कहा जाता है। जैसे देखिए, अगर मैंने कहा कि माइनस का उन्नीस, तो ये भी क्या है, एक पूर्णांक है, ये निगेटिव इंटीजर है। अगर मैंने कहा कि प्लस का पच्चीस, तो ये पॉजिटिव इंटीजर है, यानी धन पूर्णांक है। अगर मैंने कहा पचास, तो ये भी क्या है, धन पूर्णांक है। अगर मैंने कहा एक सौ सात, ये भी क्या है, धन पूर्णांक है। ठीक है। अगर मैंने कहा माइनस का दुई, देखो क्या लिखा मैंने, दो हजार पचपन ना, ये क्या है, ऋण पूर्णांक है। समझ रहे हो ना सभी? कोई किसी को डाउट, एनी डाउट तो बता दो जल्दी से। नहीं ना? तो आप पूर्णांक समझ गए, यानी संख्याओं का ऐसा संग्रह जिसमें ऋण पूर्णांक, शून्य पूर्णांक और धन पूर्णांक हो, वो पूर्णांकों का संग्रह कहलाता है। समझ गए ना? संख्याओं का ऐसा संग्रह जिनमें ऋणात्मक संख्याएं, धनात्मक संख्याएं और शून्य संख्याएं सब शामिल हों, वो आपका पूर्णांक कहलाता है। ठीक है, आगे बढ़ें। इसके बाद आता है आपका जो मुख्य अलग टॉपिक, वो परिमेय अपरिमेय। इसको ध्यान दीजिएगा, इसमें लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं। परिमेय और अपरिमेय में लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं। पहले तो हम जान लेते हैं कि ये परिमेय संख्या क्या है। हेडिंग डालिए रेशनल और इरेशनल नंबर। रेशनल और इरेशनल नंबर। ए चालू हो जा भाई। देखिए सुनिए, इनको दो तरफ लिखिए, रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर, जिन्हें बोलते हैं परिमेय संख्या, और इधर साइड में क्या है, अपरिमेय संख्या। देखिए साथियों, इसकी एक छोटी सी नॉर्मल सी जो पहचान होती है वो ये होती है कि ऐसी संख्या, ऐसे नंबर जिनको P अपान Q के फॉर्म में लिखा जा सके, ये P अपान Q के फॉर्म में लिखा जा सके, वो आपकी क्या कहलाती है बाबू भैया, वो परिमेय संख्या कहलाती है। लेकिन इसमें कंडीशन है where Q does not equal zero, P equal zero, यानी Q जो है वो जीरो के बराबर नहीं हो सकता है और P zero हो सकता है। इसका मतलब समझ लो, छोटा सा है। जितनी भी संख्याएं आप जिंदगी में देखते हो उनमें अधिकांश सभी परिमेय संख्याएं ही होती हैं, कुछ ही संख्याएं हैं जो अपरिमेय हैं, नाम मात्र की हैं जो अपरिमेय हैं। ठीक है, मतलब बहुत ज्यादा संख्या इनकी नहीं है जो अभी आपको समझना पड़े, क्योंकि आपका डीएलएड बीटीसी सेमेस्टर जो है उसमें जितना लेवल तक है इसमें ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना है।
परिमेय अपरिमेय की तो बहुत बड़ी कहानी है अगर आप पढ़ोगे, लेकिन अब आपको पीएचडी नहीं करना इसमें, केवल बीटीसी सेकेंड सेमेस्टर के लिए ही पढ़ना है। तो सुनिए, जैसे मैंने कोई नंबर लिखा सेवन, तो सेवन क्या परिमेय संख्या है? हाँ है, क्योंकि सेवन को हम सेवन अपान वन लिख सकते हैं और इसको हम पी अपान क्यू के बराबर कर सकते हैं। बोलिए हाँ या नहीं? सही है ना? चलिए इसी बात पर फटाफट जितने हमारे नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके और सेशन को लाइक जरूर कर दें बाबू, ठीक है? फटाफट आपकी जिम्मेदारी है, इसे समझिए, जिससे कि मैं यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री पढ़ा सकूं। रोज बिल्कुल फ्री चलती रात 10 से 11 के बीच में, 10 से 10:40 तक क्लास होती है। चलो, अगर जैसे मैंने एक नंबर लिखा दूसरा, मान लो 9, तो ये भी तो परिमेय संख्या है, है ना? क्योंकि इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, नाइन अपान वन, यानी वी कैन से, ऐसे तो होते हैं ना पी अपान क्यू। तो फिर आप लोग सोचोगे आखिर मुसीबत किस में है। देखो बता रहा हूँ, जैसे अगर मैंने ये बी मान लिया, इसको इसको ए मान लिया, चलो इसको सी मान लूं, मैंने लिखा फाइव अपान नाइन, तो ये भी क्या है, ये भी रेशनल नंबर है, क्योंकि इसको भी हम पी अपान क्यू लिख सकते हैं। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ तुम, नहीं उसके आगे नहीं बोलेंगे, बस एक बात यहीं तक है। सुनिए, जैसे देखिए, अगर मैंने लिखा है यहाँ पर एक सौ एक बटा जीरो, तो क्या ये परिमेय संख्या है? यस या नो? कशिश गुप्ता, हारेन सिंह, फरहाना अंसारी, शिवम दुबे, रमेश, अमित, दीपशिखा, अंबकेश, कशिश। नहीं, does not equal P upon Q, क्योंकि ये पी अपान क्यू के बराबर नहीं है। और हाँ एक चीज और, इसमें तो एक चीज और कहा जाता है कि Q does not equal zero, इसके रूल में कहा गया है कि क्यू जीरो के बराबर नहीं हो सकता है, यानी जो नीचे का हर है वो कभी भी शून्य नहीं हो सकता है। ठीक है भैया, तो अगर ये शून्य है तो इसका मान क्या आएगा, अनंत आएगा, फिर ये परिमेय संख्या नहीं कहलाएगी, ये रेशनल नंबर नहीं कहलाएगी। ओके चलो डन। अब आप कहोगे फिर ये का लफड़ा इतना बड़ा, इसको काहे को लिखे हो कौन दिन के लिए? बता रहा हूं, बता रहा हूं, थोड़ा सब्र करिए, बता रहा हूं। देखिए साथियों, इसमें मुख्यतः वो संख्याएं होती हैं जो वर्गमूल या घनमूल के चिन्ह के अंदर हो और वो बिल्कुल बिगड़ैल हो, समझ रहे हैं ना, बिल्कुल बिगड़ैल। बिगड़ैल का मतलब जानते हो? जैसे आपने एक छोटा सा पौधा लगाया नन्हा सा, या कहीं जमा है, उगा है, उसको आप उखाड़ सकते हो। एक कोई पौधा है जो एक महीना पहले उगा है, उसको भी आप थोड़ा ताकत से उखाड़ सकते हो। लेकिन मान लो कोई आम का पौधा है, पेड़ है, जो 10 साल पहले उगा था, तो क्या आप उसे हाथ से उखाड़ सकते हो जल्दी से, आसानी से? हाँ या नहीं?
नहीं, दस साल में तो फल आने लगता है। कहते हैं ना पांचवें आम पच्चीसे महुआ, आजी जी कहा करती थी कि पाँच साल में आम फरने लगता है, उसमें फल आने लगता है, जो नॉर्मल वाला आम है। बाकी आजकल के आम तो बनावटी वाले होते हैं, उनमें तो फल अगले दिन ही आ जाता है। अब भाई थोड़ा सा ये वीडियो रुक रहा होगा हल्का सा ना, सुनिए। तो इसमें अगर अपरिमेय में बात करें तो सबसे पहले आप ये जान लो कि जो पाई है ये अपरिमेय है। अगर हम इसमें इस ये कैपिटल जी वगैरह की बात करें जो आपने अगर साइंस में पढ़ा होगा, संकेत वाले ये सभी इरेशनल होते हैं, इनके जो संकेत हैं। हाँ, अगर इनके मान दिए हैं तो कहीं-कहीं किसी-किसी स्थिति में वो रेशनल हो सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात, जैसे अगर हमने कोई नंबर अंडर रूट में लिखा, जैसे मैंने अंडर रूट में लिखा, अभी मैंने एक वर्ड बिगड़ैल वाली बात किया था, उसके बारे में अभी चर्चा करेंगे। जैसे मैंने यहाँ सोलह लिखा, यहाँ घनमूल का चिन्ह है, यहाँ मैंने पच्चीस लिखा, यहाँ घनमूल का चिन्ह है। हाँ, तो वो जो पेड़ वाली बात क्यों बता रहे थे, सुनिए। पेड़ वाली बात इसलिए बता रहे थे कि जैसे अगर कोई छोटा सा पौधा आप उसे उखाड़ सकते हो, कोई एक महीना पहले का है उसको भी आप कुछ कोशिश करके जल्दी उखाड़ सकते हो। लेकिन अगर कोई पौधा ऐसा है जो दस साल पहले तो नहीं उखाड़ सकते हो, क्यों? क्योंकि वो बहुत नीचे तक उसकी जड़ें जा चुकी हैं। उसी तरह से इंसान की कुछ आदतें होती हैं, आदतें जो हमारी आदतें नहीं होती उन्हें हम जल्दी से बदल सकते हैं। जो हमारी आदतें अभी कुछ ही हाल ही में पड़ी होती हैं उन्हें हम थोड़ा मुश्किल करके कोशिश करके बदल सकते हैं। लेकिन जो हमारी आदतें मान लीजिए वर्षों से चली आ रही हैं, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, डेढ़ साल हो गया, वो आसानी से नहीं बदलती। वैसे ही नंबर में हम आपको कुछ दो चीज़ बताने वाले थे, एक तो लाइफ से रिलेटेड आदतें जैसे आपने समझा, दूसरा ये मैंने बिगड़ैल का मतलब यहाँ तक ये था, मैं थोड़ा लंबा खींच दिया, नहीं खींचना चाहिए था, कि जो नंबर पे वर्गमूल या घनमूल का चिन्ह तो लगा हो लेकिन वो पूरी तरह से वर्गमूल या घनमूल ना हो सके। एक शब्द में अगर बोलें, क्योंकि हम कई तरह से बातों को बताते हैं, तो ऐसी संख्याएं जो ना पूर्ण वर्ग हो ना पूर्ण घन हो, वो सभी अपरिमेय होती हैं अगर उन पे वर्गमूल या घनमूल का चिन्ह लगा है, ठीक है। जैसे देखिए इस पे वर्गमूल का चिन्ह लगा है, क्या सात का वर्गमूल कोई ऐसी संख्या होगी जो पूर्ण संख्या हो? बताइए। जैसे देखिए अगर मैंने कहा कि भैया हो बाबू हो इधरे बताओ कि आ, नौ, तो नौ का अगर वर्गमूल करेंगे तो प्लस माइनस तीन आता है ना, बोलिए आता है ना। अगर मैंने कहा कि फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन का वर्गमूल प्लस माइनस सेवन आएगा।
आएगा ना? सुनो, मैं बताने वाला क्या हूँ वो सुनो। ये सभी क्या है? पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं। साथ ही मेरे इसमें एक चीज और समझ लो, अगर मैंने कहा कि अंडर रूट 125, सॉरी अंडर रूट नहीं है, घनमूल का चिन्ह है, यहाँ पे तीन लगा, याद रखना। तो ये क्या है? घनमूल का चिन्ह लगा है ना, यानी इसका जो घन है या घनमूल है वो निकल जाएगा, पांच आएगा। यहाँ पर आप क्या देख रहे हो? क्या देखा आपने? अरे जो देखा वही बोलिए। ये नंबर क्या है? ये पूर्ण घन संख्या है, ये पूर्ण वर्ग संख्या है, ये भी पूर्ण वर्ग संख्या है, है ना। लेकिन अगर हम इसी में अंडर रूट सैतालीस लिख दें तो क्या इसका वर्गमूल इसी तरह कुछ आएगा? प्रियंका ठाकुर बहुत जल्दी आ रही हैं आप क्लास में। पप्पू कुमार तुम भी बेटा जल्दी आ रहे हो बाबू। हम्म, इसका नहीं हो सकता ऐसा, कोई पूर्ण संख्या नहीं आएगी अगर इसका आप वर्गमूल करोगे तो। तो आप ऐसा समझ लो कि वो संख्याएं जिनका वर्गमूल या घनमूल करने पर एक पूर्ण संख्या मिल जाए, होल नंबर मिल जाए, वो परिमेय होती हैं। और अगर वही संख्या वर्गमूल या घनमूल के चिन्ह में लगी है सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसका वर्गमूल या फिर घनमूल जो भी रहे वो पूरी तरह से सकुशल ना निकल सके तो वो अपरिमेय कहलाती है। जैसे अंडर रूट पच्चीस परिमेय संख्या है, ये रेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि इसका वर्गमूल प्लस माइनस पांच हो जाता है। अंडर रूट एक सौ इक्कीस भी रेशनल नंबर है क्योंकि इसका वर्गमूल प्लस माइनस ग्यारह हो सकता है। ठीक है, यहां देखो 512, अगर इस पे घनमूल लगा है तो इसका आंसर आठ आएगा, ये भी एक परिमेय संख्या हो सकती है। ठीक है, सुनिए, लेकिन भैया हो ये अगर इसका कोई कहे कि पूर्ण संख्या है, इसका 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 पूर्ण घन है, नहीं है ना। अगर इस पर वर्गमूल लगा होता तब तो ये था परिमेय, लेकिन इस पे घनमूल लगा इसलिए ये परिमेय नहीं है। समझ में आया कि नहीं आया समझ में? ये वो मोटी मोटी बातें थी जो मैं आपको यहाँ पे बताया। अभी इसमें बहुत कुछ बताना है अगर बताएंगे तो। यानी ये समझ लो कि वो संख्या जो p अपान क्यू के रूप में लिखी जा सके, ठीक है, q zero ना हो। और दूसरी कंडीशन ये है कि वो संख्याएं इधर साइड में जो जैसे किसी सिंबल को मतलब प्रदर्शित करती हैं, हाँ इनके मान परिमेय हो सकते हैं, याद रखना, इनके मान अगर दिए तो परिमेय हो सकते हैं, लेकिन ये संकेत अपरिमेय होते हैं। ये भी एक प्रकार संख्या ही कही जाती है, पाई वगैरह। ठीक है, जैसे ये हो गया ग्यारह का पूर्ण वर, कोई पूर्ण संख्या नहीं मिलेगी अगर इसका वर्गमूल करोगे, दशमलव में आएगा जो भी आएगा। जैसे अगर मैं बताऊं कि तीन नौ का वर्गमूल तीन होता है, नौ के बाद अगर चार देखें तो सोलह का होता है, यानी तीन और चार के बीच में इसका आएगा थ्री पॉइंट एट या नाइन ऐसे समथिंग आएगा ना, ना चार आएगा ना तीन आएगा, समझ रहे हो? अईमान खुर्शीद जी ये पांच आ गया पच्चीस का वर्गमूल करके। अब आपको वर्गमूल करना तो आना चाहिए ना, वर्गमूल करना तो आना चाहिए ना, समझ गए कि नहीं? अच्छा एक बात बताओ आप लोग ईमानदारी से, चलो अगर मैंने अंडर रूट पचास लिखा है तो ये परमीय है कि अपरमीय है? अगर ये परमीय संख्या है तो आप सभी पी लिखोगे, अपरमीय है तो आई। विशाखा सिंह, एस के सिंघम, हरेंद्र सिंह, राकेश अंसारी जी बताइए, जवाब दीजिए फटाफट। चलिए क्या होगा, ये परमीय है कि अपरमीय है? देखो एक चीज और समझते चलो, आप लोगों को क्लास का टाइम रात दस बजे से याद रखना है, दस बजकर चालीस मिनट तक। और हाँ, ये क्लास आप बाद में यूट्यूब पर पूरा क्लास नहीं देख पाएंगे, सारी क्लास यूट्यूब पे नहीं रहेगी, याद रखिएगा। बीच में एक ऐड आ जाना चाहिए, स्किप नहीं करना। बहुत अच्छे, very good very good very good, ठीक है। तो क्या है ये, क्या समझा आपने? अपरमीय संख्या थी ये, ये क्या था? अपरमीय संख्या था, क्योंकि 50 का वर्गमूल करोगे आप, देखो अंडर रूट उनचास का वर्गमूल भैया सात आता बाबू, ठीक है। अंडर रूट चौसठ का वर्गमूल आठ आता है, तो जो पचास है वो उनचास और चौसठ के बीच है ना, बोलिए, है ना? यानी इसका जो वर्गमूल आएगा वो पचास है ना, सेवन पॉइंट समथिंग आएगा, जीरो वन या कुछ भी जो भी दशमलव में आएगा ना। तो वो नंबर जो ना तो परफेक्ट स्क्वायर है ना परफेक्ट क्यूब है, अगर उस पर वर्गमूल या घनमूल का चिन्ह लगा है तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग वो अपरिमेय संख्या होगी, ठीक है। यानी कोई एक ही संख्या अलग अलग अवस्था में परिमेय अपरिमेय हो सकती है। कैसे देखिए, अगर मान लीजिए हमने लिए लिया एग्जाम्पल छत्तीस का, अगर इस पे वर्गमूल लगा है तो ये परिमेय है, लेकिन अगर इसी छत्तीस पर घनमूल का चिन्ह लगा है, यानी यहाँ घात पे तीन है चुरका पे, तो ये अपरिमेय है।
ये चीज भी आप समझ लीजिए, ठीक है। वही एक ही नंबर अलग अलग जगह अपरिमेय और परिमेय है, क्योंकि इसमें इसका पूर्ण घन मूल नहीं निकलेगा, इसमें इसका पूर्ण वर्ग मूल निकल जाएगा, इसलिए ये परिमेय है। समझ गए ना। इसमें आगे रेशनल और इरेशनल संख्या, परिमेय और अपरिमेय, ये आप कल पढ़ रहे थे। इनमें थोड़ी सी हम और बात करेंगे। हम्म, जैसे अगर मैं यहाँ पर लिख रहा हूं संख्या है ट्वेंटी फाइव, तो ये परिमेय है कि अपरिमेय बताओ। अगर परिमेय संख्या है तो आप बोलिए जल्दी से पी, अगर अपरिमेय है तो बोलिए आई, मतलब इरेशनल नंबर। तो चलो एक काम करते हैं, वो क्या है, हम बीच में संख्या लिखेंगे, इधर साइड में परिमेय है, इधर अपरिमेय है, इनको बाद में डिसाइड करेंगे। जैसे मैंने लिखा ट्वेंटी फाइव अपान हंड्रेड, ये अंडर रूट में है। सुनिए, तो ये नंबर, ये रेशनल नंबर है कि इरेशनल है, ईमानदारी से बताना। मैं कोड दे रहा हूं इसके लिए। अगर ये रेशनल नंबर है तो आप लोग बी लिखेंगे, सिर्फ बी, ठीक है, बी मतलब परिमेय, ये कोड है। और अगर इरेशनल है तो आप इसे आर लिखेंगे, आर तो रेशनल के लिए हो जाएगा, जाने दो, क्यू लिखना, क्यू, ठीक है, क्यू मतलब अपरिमेय। इस क्वेश्चन के लिए कोड है, बताइए। अगर ये रेशनल नंबर है तो आप बी लिखेंगे, बी, बी लिखेंगे बस। अगर इरेशनल है, अपरिमेय है तो क्यू। आंचल पटेल, ऋषि, मीना जी, अनिल, मिली, प्रीति मौर्य, कोशिश ही तो करना है, उसमें क्या जाता है। हम्म, एक चीज और बता दें प्यारे साथियों कि आप सभी PVR Study को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको क्लास के लिंक शेयर किए जा सकें, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप में हम मैसेज नहीं भेज पाते हैं, व्हाट्सएप हमारा वर्क नहीं करता, बहुत हैंग करता है, पचासों ग्रुप हैं, वो चलता नहीं है। तो देखो भैया, ये इरेशनल नंबर नहीं है बाबू, ये रेशनल नंबर है। इसका आंसर होगा बी। जो बी लिख रहा सही है, कुछ अपने दिमाग लगा रहे हैं तो फिर उनकी बातें अलग है।
ये रेशनल नंबर है, परमीय संख्या है। देखो कैसे, सुनो, एक्चुअली ये मैंने ए पे लिखा था, इसे बी पे, अंडर रूट पच्चीस बटा सौ। देखो भैया पाँच वर्गमूल आ जाएगा पच्चीस का, आपको पता है, सौ का वर्गमूल दस आ जाएगा, पाँच बटा दस, और फाइव अपान टेन को हम लिख सकते हैं क्या, पी अपान क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं ना। So we can write five upon ten equal P upon Q, ठीक है। हाँ मोनू, क्लास इसी टाइम होती रोज। चलो अब इधर देखिए, जैसे मैंने इसमें अगर ए नंबर लिखा, इसमें मैंने लिखा अंडर रूट पच्चीस बटा यहाँ पे सात, तो इसमें देखिए पाँच, इसका वर्गमूल तो हो जाएगा, फाइनल में इसे आप पाँच बटा रूट सात लिखोगे, बट ये अब मामला अटक जाएगा, इसे हम पी अपान क्यू के बराबर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या है, मुखौटा लगा है, समझ रहे हैं ना। आज क्लास पहले से शेड्यूल नहीं थी, सैटरडे भी था, इसलिए आज लोगों के मन में थोड़ा डाउट था कि आज ये चलेगी कि नहीं चलेगी। पहले क्लास शेड्यूल थी नहीं, क्या करूं, ये लोग गलती कर जाते हैं। सुनिए, तो ये क्या है, इरेशनल नंबर है। अब यहाँ पर एक चीज आपको सीखने को मिलेगा कि अगर फ्रैक्शन फॉर्म में नंबर लिखा है, दोनों पूर्ण वर्ग या पूर्ण घन संख्याएं हैं, तब तो वो परिमेय होंगी। अगर एक संख्या पूर्ण वर्ग है, परफेक्ट स्क्वायर है, दूसरी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तब भी वो इरेशनल नंबर ही कहलाएगी, रेशनल नहीं कहलाएगी। इधर देखिए, जैसे अंडर रूट एक हजार बटा यहाँ पे सौ, ये क्या होगा भैया, रेशनल होगा कि इरेशनल बताइए। मुखौटा का मतलब बताएंगे बाद में। सुनिए, ये भी एक इरेशनल नंबर होगी, इरेशनल नहीं होगी। क्यों? एक्चुअली क्या है कि ये एक हजार पूर्ण घन संख्या है, वर्ग नहीं, और ये पूर्ण वर्ग संख्या है। अगर हम इसे चाहें भी तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, अंडर रूट एक हजार बटे दस, तो ये एक हजार का तो वर्गमूल निकलेगा नहीं। हाँ? वन थाउजेंड का आप वर्गमूल नहीं निकाल सकते हो एक पूर्ण संख्या के रूप में, जो भी आएगा डेसिमल में आएगा, तो इसलिए ये क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा। सोनाली वर्मा, हाँ जी कमेंट आपका आ रहा है, ठीक है।
प्रत्येक धनात्मक अपरिमेय संख्या के संगत एक तथा ऋणात्मक अपरिमेय संख्या होती है। जैसे ए एक अपरिमेय संख्या है तो माइनस ए भी एक अपरिमेय संख्या होगी। यह आवश्यक नहीं है कि दो अपरिमेय संख्याओं का योगफल सदैव अपरिमेय होगा। अब थोड़ा प्रॉपर्टी के बारे में जान लेते हैं। कोई दो अपरिमेय संख्याएं हैं तो उनका योगफल भी अपरिमेय होगा, ये जरूरी नहीं है। ठीक है, जैसे अगर कोई दो पागल दंपत्ति हैं या एक पागल है, या ऐसे समझ लो किसी प्रकार के अपाहिज हैं, तो उनके बच्चे अपाहिज होंगे, ये कोई सौ परसेंट कहा नहीं जा सकता है। ठीक है, अब इनकी प्रॉपर्टी के बारे में सुनिए, चाहे तो लिख लीजिए। परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के गुण, property of rational and irrational number. पहला है, किसी धनात्मक सॉरी प्रत्येक धनात्मक, प्रत्येक यानी सभी धनात्मक अपरिमेय संख्या के संगत अपरिमेय संख्या के करस्पॉन्डिंग में क्या होता है, एक ऋणात्मक अपरिमेय संख्या होती है। जैसे अगर अंडर रूट में फाइव एक अपरिमेय संख्या है, ये पॉजिटिव है, तो माइनस में अंडर रूट फाइव भी एक इसके संगत अपरिमेय संख्या होगी। ठीक है, सुनिए और दूसरा <coughs> ये पहला हो गया, मान लो दूसरा, किन्हीं भी दो अपरिमेय संख्याओं का योगफल भी अपरिमेय होगा, ये सही नहीं है। जैसे अगर अंडर रूट तीन और इसमें अगर हम जोड़ें माइनस का अंडर रूट तीन तो बराबर जीरो आता है। अब बताओ जीरो रेशनल नंबर है कि इरेशनल है? जीरो इरेशनल है कि रेशनल है? हम्म, जीरो क्या है, शून्य क्या है, एक रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है। यानी हम कह सकते हैं कि दो अपरिमेय संख्याओं को जोड़ें तो वो परिमेय हो सकती हैं। ठीक है, एक चीज और, ये भी आवश्यक नहीं है कि दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल भी अपरिमेय होगा। ये भी आवश्यक नहीं है कि दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल भी अपरिमेय होगा।
समझ रहे हैं ना? फालतू कमेंट वालों को ब्लॉक कर दीजिए बिना कुछ बोले फटाफट। चलिए अगला मैंने क्या कहा कि ये आवश्यक नहीं है कि दो परमीय सॉरी अपरमीय इरेशनल नंबर का मल्टीपल भी इरेशनल होगा। जैसे एग्जांपल के लिए देखो, अगर मैंने लिखा है under root forty one into under root forty one, ये दोनों हैं तो इरेशनल नंबर, लेकिन इनका अगर मल्टीपल करोगे तो ये फोर्टी वन आ जाएगा जो कि रेशनल नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रेशनल नंबर हो जाएगा, यानी परिमेय संख्या हो जाएगी। समझ में आया कि नहीं? मैंने क्या कहा एक बार फिर से सुन लीजिए। किन्हीं भी दो अपरिमेय संख्याओं का योगफल परिमेय संख्या हो सकता है, यानी दो अपरिमेय संख्याओं को जोड़ा जाए तो वो परिमेय हो सकती हैं। कोई भी दो अपरिमेय संख्याओं का गुणा किया जाए तो वो भी अपरिमेय से परिमेय हो सकती हैं। किसी भी पॉजिटिव यानी धनात्मक अपरिमेय संख्या के संगत एक ऋणात्मक अपरिमेय संख्या भी होती है। ये इनके गुण पर गुण है अपरिमेय संख्या में। एक अपरिमेय संख्या तथा एक अशून्य परिमेय संख्या का गुणनफल सदैव अपरिमेय संख्या होता है। सुनिए, एक परिमेय संख्या हो और एक अपरिमेय संख्या हो तो उनका गुणनफल सदैव अपरिमेय संख्या होता है, याद रखना। एक रेशनल नंबर हो और एक इरेशनल नंबर हो तो उनका गुणनफल सदैव इरेशनल होता है। जैसे एक शराबी हो, खूब मस्त पी के एकदम बिंदास शाम को नाली में पड़ा रहता हो, और एक उसका दोस्त हो जो बड़ा सीधा साधा हो, पहले ना पीता हो, बिल्कुल देखता तक ना हो, तो तुम जिंदा काहे नहीं देख रहे हो? तो भाई देखो ना, हाँ? तो क्या होगा, कुछ दिन बाद वो भी उसी के साथ पड़ा रहेगा पक्का, ये ज्यादा उम्मीद है। लेकिन वो छोड़ दे पहले वाला, ऐसा नहीं हो सकता है, ये कम चांस है। समझ रहे हो ना? तो वैसे तो अपरिमेय संख्याओं का मल्टीपल एक, सॉरी रुक जाओ, एक परिमेय और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल भी एक अपरिमेय संख्या होता है। क्या होता है? अपरिमेय होता है। समझ में आया ना? कोई डाउट, एनी प्रॉब्लम? नहीं? चलो तो और भी बताएं इसके बारे में कि नहीं? रहने दीजिए, अब और कुछ नहीं बताएंगे।
यहाँ पे कोई प्रकार का क्वेश्चन मत पूछिए, आगे पढ़ाने दीजिए, आगे पढ़ाने दीजिए, ठीक है। ये बताइए, मैंने आपको पूर्ण संख्याएं पढ़ाया है ना, पूर्ण संख्याएं पढ़ाया है ना, तो पूर्ण संख्याओं में है शून्य के गुण, चाहे तो फिर से लिख लीजिए होल नंबर यानी पूर्ण संख्या, ठीक है। कोई कह रहा है ये परिमेय संख्या नहीं, अरे गधा हूं, ये परिमेय संख्या है सेवन। ये सेवन क्या है? सेवन परिमेय है, ये अपरिमेय है, अपरिमेय है। तो ये परिमेय और अपरिमेय गुणा करके ये अपरिमेय बन रहा है। समझ में आया ना? समझ में आया ना? तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हंड्रेड परसेंट जो दो अपरिमेय है उनका मल्टीपल अपरिमेय ही हो, सॉरी परिमेय हो जाएगा। मैंने कहा कि ये हमेशा नहीं पॉसिबल है कि उनका गुणा अपरिमेय ही होगा। मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं। मैंने ये कहीं नहीं कहा कि अगर दो अपरिमेय संख्या है उनका गुणा करोगे तो हमेशा परिमेय हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है। जैसे अभी देखिए गौतम पटेल जी बता रहे हैं, सही बात है, दोनों पॉसिबल है। आगे आपका अगला एक नया अध्याय है, फाइव नंबर अध्याय, पूर्ण संख्याओं पर आधारित संक्रियाएं। पूर्ण संख्याओं पर आधारित संक्रियाएं, तो लिखिए पूर्ण संख्याएं, होल नंबर। ईमानदारी से बताइए, क्या आपने कॉपी पेन लिया है? कॉपी पेन लिए हैं आपकी नहीं? लिखिए पूर्ण संख्याएं, होल नंबर। सुनिएगा इधर साइड में, सुनिए, पूर्ण संख्याएं, होल नंबर। देखिए वो संख्याएं आ, कम सही पड़ रहा है, प्राकृतिक संख्याओं के परिवार में जीरो को भी शामिल कर लेते हैं तो जो संख्याएं बनती हैं वो सभी क्या कहलाती हैं? पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं, और ये शून्य से अनंत तक होती हैं, है ना? यही तो होता है। इसमें लिखिए पूर्ण संख्याओं के गुण, प्रॉपर्टीज ऑफ होल नंबर, पूर्ण संख्याओं के गुण।
प्रॉपर्टीज ऑफ होल नंबर्स। पहला है शून्य के गुण। अब पूर्ण संख्याओं में नंबर एक शून्य के गुण, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, वेरी वेरी, क्योंकि लाइफ में हर जगह आएगा ये। लिखिए इसमें शून्य का योग संबंधित नियम, यानी law of addition of zero, law of addition of zero, इसमें लिख लीजिए शून्य का योग संबंधी नियम लिखिए। देखिए पहले सुन लीजिए, शून्य को किसी भी संख्या में जोड़ा जाता है तो उसका मान वही संख्या आती है जिसमें वो जोड़ा जाता है, समझ रहे हो ना। शून्य को किसी भी संख्या में जोड़ा जाए तो उसका आंसर वही आता है। उदाहरण जैसे मान लो कि मैंने शून्य को पांच में जोड़ा तो इसका आंसर पांच ही आएगा। अगर मैंने शून्य को बारह में जोड़ा तो इसका आंसर बारह ही आएगा। एक चीज और, अगर किसी नंबर में शून्य को जोड़ा जाए, जैसे 105 है, इसमें जीरो को जोड़ा जाए शून्य को तो 105 आएगा। अगर 11 में शून्य को जोड़ा जाए तो 11 आएगा। 21 में शून्य को जोड़ा जाए तो 21 आएगा। बताओ सही बोल रहे हो ना? हम्म? Sneha Singh, Vipin, Kabir study club, Sonali Verma, Kshama Gupta, समझ में आ रहा तो सभी साथी सेशन को लाइक करते जाइए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, आपकी जिम्मेदारी है। हम्म ठीक है, बीच में थोड़ा सा ब्रेक करिएगा आधा मिनट के लिए, जाइएगा मत और स्किप मत करिएगा, देख लीजिएगा एड वगैरह। हो गया, आपने पहला लिख लिया ना? जीरो इंटू जीरो भी जीरो होगा। ठीक है, अब चलिए आगे बात करते हैं। सुनिए, समझ गए ना, जीरो को किसी भी संख्या में अगर हम जोड़ें या फिर किसी भी संख्या में जीरो जोड़ें तो आंसर वही संख्या आती है। शून्य का गुणन संबंधी नियम, अगला लिखिए, शून्य का गुणन संबंधी नियम। नेक्स्ट लिखिए शून्य का गुणन संबंधी नियम।
गुणन संबंधी नियम। चलिए फटाफट लिखिए, गुणन संबंधी नियम। इसमें क्या होता भैया, अगर शून्य में किसी भी संख्या का गुणा करें या किसी भी संख्या से शून्य में गुणा करें तो हमेशा और हमेशा क्या आता है, शून्य ही आता है। क्या आता है, शून्य आता है। किसी भी संख्या में, लिख लीजिए इसको, गुणन संबंधी नियम, नीचे लिखिए, शून्य का किसी भी संख्या में गुणा किया जाए या किसी संख्या से शून्य में गुणा किया जाए तो आंसर हमेशा शून्य ही आता है। उदाहरण, जैसे जीरो का गुणा नौ में किया तो जीरो आएगा, अगर जीरो का गुणा एक हजार एक सौ पाँच में किया तो जीरो आएगा, जीरो का गुणा आप, अ, फिफ्टी नाइन में करोगे तब वो जीरो आएगा, या मान लो एक सौ पंद्रह में जीरो का गुणा करो तो जीरो आएगा, तीन सौ उन्नीस में जीरो का गुणा करोगे तो जीरो आएगा। मतलब कुछ भी आप कर लो, अगर जीरो का उसमें मल्टीपल हुआ तो हमेशा सब जीरो हो जाता है। समझ में आया ना? हम्म। डेली क्लास की नोटिफिकेशन के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से सभी साथी PVR study का Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लें, जिससे आपको नोट्स, क्लास की इंफॉर्मेशन, पीडीएफ और जो भी अन्य क्लास से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो मिलती रहे। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। बात पक्की मिटाऊं? चलो देखिए, मैं मिटा इसलिए रहा हूं क्योंकि मुझे इतने दूर में सब हटाना है। अगला लिखिए, शून्य का भाग संबंधी नियम। शून्य का भाग संबंधी नियम लिखिए, शून्य का भाग संबंधी नियम, ये समझने लायक है। अगर किसी भी संख्या में शून्य का भाग किया जाए, मैं लिंक दे दे रहा हूं कमेंट में, रुक जाओ। अगर किसी भी संख्या में शून्य का भाग किया जाए तो हमेशा क्या आता है, अनलिमिटेड आता है। अनलिमिटेड नहीं, इनफाइनाइट आता है, अनंत, है ना। किसी भी संख्या में अगर शून्य का भाग दिया जाता है तो अनंत आता है।
लेकिन किसी भी संख्या से अगर शून्य में भाग किया जाता है तब फिर बात अलग हो जाती है। रुक जाओ, थोड़ा सा लिंक दे देता हूँ कमेंट में। कमेंट बॉक्स में मैंने लिंक पिन कर दिया है, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, पीछे की सारी क्लासें उसमें इकट्ठा भेजी जाती हैं, मिल जाएंगी सब। चल भैया, बड़े कदम ना रुके कभी, झंडा ये ना झुके कभी। चलो हाँ, तो हम क्या बता रहे थे कि शून्य का भाग संबंधी नियम, अगर किसी भी संख्या में जीरो का भाग करते हैं तो अनंत आता है। कोई भी संख्या हो चाहे कुछ भी हो, जीरो का भाग करने पर अनंत आता है। कितने लोग जानना चाहते हैं कि यह अनंत कैसे आता है? अगर आप इसको जानते हैं तो आप हाँ लिख के कमेंट करें, मैं नहीं बताऊंगा। अगर नहीं जानते हैं, जानना चाहते हैं तो आप एन ए ना लिखिए और फिर मैं बताऊंगा। चलो भैया, हम्म, क्लास का टाइम रात दस बजे से दस चालीस तक है। मिक्कू यादव, लगभग लोग जानते हैं ना? क्यों भाई, जानते हो ना आप लोग? कुछ लोग कह रहे हैं बता दीजिए, कुछ लोग कह रहे हैं जानते हैं। ठीक है, मैं एक बता ही देता हूँ, हमारा काम है बताना। देखो भैया, अगर मैंने कहा कि जीरो से हम सात में भाग कर दें तो जीरो जीरो हम्मा जीरो जाएगा, चाहे जितनी बार ले जाओ। यहाँ पे सात आया। अगर हम नौ बार भी ले गए तब वो यहाँ जीरो आएगा, फिर घटाओगे वही आएगा। आठ बार ले गए अगर तब वो यहाँ जीरो आएगा। यानी कितनी बार भी ले जाओ, भाग करना शुरू कर दोगे ना तो आपके लड़के बच्चे नाती पोता सब भाग करेंगे, कभी खत्म नहीं होगा ये। आने वाली सभी पीढ़ियां ऐसे करती रहेंगी, ये खत्म नहीं होगा। क्योंकि ऊपर कितनी भी ज्यादा बार ले जाओ आप, उसका मल्टीपल जीरो में होगा, सब माटी हो जाएगा। समझ रहे हैं ना? ये बात आप समझें। तो इस कारण से क्या आता है, हमेशा अनंत आता है, इनफाइनाइट आता है, अगर किसी भी संख्या में जीरो का भाग करना हुआ तो। ठीक है। पी के वर्मा, भाई पी के वर्मा हुए हो या फिर वर्मा होने के बाद पिए हो? बुरा नहीं मानना मेरी बात को, देखो इन लोग पूछना चाहते हैं इसलिए पूछ रहा हूँ।
काहे को हंस रहे हो भाई आप लोग? हाँ, तो ये समझ गए ना आप, भाग संबंधी नियम इसका हो गया। और आगे क्या है, एक मिनट रुके रहिए। हाँ, घटाने संबंधी नियम, शून्य का घटाने संबंधित नियम लिख लीजिए। पढ़ाना तो सब पड़ेगा ना, टाइटल आप डालिए, मैं लिखूंगा, मार्कर की स्याही बड़ी महंगी है। शून्य का घटाने संबंधित नियम, अगर किसी भी संख्या से, किसी भी पूर्ण संख्या से जीरो को घटाया जाए तो हमेशा आंसर वही संख्या आती है। किसी भी संख्या से अगर जीरो को घटाया जाए तो आंसर हमेशा वही संख्या आती है। अगर किसी भी संख्या को जीरो से घटाया जाए तो ये पॉसिबल नहीं है, असंभव है, इसमें कहीं उधार उधार नहीं जाएगा, माइनस में नहीं लिखेंगे, याद रखना। ये रियली यही है कि ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वो शून्य है, उसमें से कभी घट ही नहीं सकता है। जो कहते हैं कि माइनस में लिख देंगे माइनस पच्चीस, वो अलग चीज़ है, वो जीरो से घटा के आप माइनस पच्चीस नहीं लिखते हो। अगर आप पंद्रह में से पच्चीस घटा रहे हो तो माइनस दस लिख दो, ठीक है, लेकिन आप जीरो में से घटा रहे हो, इसकी कोई औकात ही नहीं, इसमें जान नहीं जहान नहीं, तो कैसे घटेगा? समझ में आया? परिभाषा ये है कि किसी भी पूर्ण संख्या से अगर शून्य को घटाया जाए तो हमेशा वही पूर्ण संख्या दोबारा प्राप्त होती है। समझ में आया ना? ठीक है। अब इसमें अगला लिखिए, संख्या एक के गुण। भैया ऐसा ऐसा गुण ये सब पूछा भी जाएगा कहीं कि नहीं, बताऊं कि ना बताऊं? एक मिनट में सुन लीजिए, मैं इसको नहीं बताऊंगा एक वाला, ऐसे लंबा लंबा सुन लीजिए, जो लिखना चाहे वो लिख लेंगे जल्दी से। संख्या वन यानी एक के गुण, इनके क्या क्या गुण है सुन लो। पहला पहला है एक का गुणा संबंधित नियम। यदि किसी भी संख्या को, किसी भी प्राकृतिक संख्या को एक से गुणा किया जाए तो आंसर हमेशा वही संख्या प्राप्त होती है। कौन संख्या? जिसमें गुणा किया जा रहा है। किसी भी प्राकृतिक संख्या को अगर वन से मल्टीपल किया जाए तो आंसर हमेशा वही संख्या प्राप्त होती है जिसमें गुणा किया जाता है। ये पहला इसका नियम हो गया।
दूसरा भाग संबंधित नियम, यदि किसी भी संख्या में वन से भाग किया जाए तो आंसर हमेशा वही संख्या प्राप्त होती है। ठीक है, यदि किसी भी संख्या में वन का भाग किया जाए तो आंसर हमेशा वही संख्या प्राप्त होती है। इसे आप चाहें तो लिख सकते हैं, नहीं तो समझ लीजिए बस। अरे भाई किसी भी संख्या में अगर वन का भाग किया जाए, जैसे देख लो, मान लो मैंने अठारह लिखा था, इसमें एक का भाग किया तो क्या करोगे तुम भाग करके इसको, अठारह ही तो आएगा। तो बस यही है। वन का योग संबंधित नियम, किसी पूर्ण संख्या में वन जोड़ा जाए तो वही संख्या में एक जोड़कर प्राप्त संख्या होती है। यानी ऐसे ही समझ लो, किसी भी पूर्ण संख्या में अगर एक को जोड़ा जाता है तो उत्तर हमेशा उस पूर्ण संख्या की अनुवर्ती संख्या होती है, यानी आने वाली संख्या होती है। यानी अगर वन में इक्कीस में हमने वन जोड़ा तो बाईस हो जाएगा। क्रमागत पूर्ण संख्याएं ऐसी पूर्ण संख्याएं जो क्रम से होती हैं, क्रमागत पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। दो क्रमागत संख्याओं का अंतर सदैव एक होता है। इसके बारे में आपको डिटेल में बहुत विस्तारित पढ़ाना पड़ेगा तो आपको समझ में आएगा। और आज ज़्यादा टाइम तो है नहीं, तो आप लोग कहिए तो मैं थोड़ा सा रिवीजन करवा दूं इधर उधर का, फिर टॉपिक पे पढ़ाएंगे अगली क्लास में। ठीक है, आज थोड़ा सा रिवीजन करवा दे रहे हैं इस टॉपिक से हटके, फिर टॉपिक पे अगली क्लास में पढ़ाएंगे, क्योंकि ये मटेरियल यहीं पे हो गया आपका एंड। अब जो है वो पीडीएफ होती तो मैं आपको दिखा देता, अच्छा रहता। तो सुन लीजिए, थोड़ा हटके सुन लीजिए अलग से। सुनिए, जैसे अगर यहाँ पर साथी मेरे तीन बटा पाँच लिखा है और यहाँ पर आपका तेरह बटा पाँच लिखा है, तो इन दोनों में कौन बड़ा है, कौन ज़्यादा है? अगर ये ज़्यादा है तो आप P लिखेंगे, अगर ये ज़्यादा है तो आप Q लिखेंगे। बताइए कौन ज़्यादा है? दूसरा, ए क्यू नहीं डालो यहाँ पे, ना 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 रे बाबा ना, ऐसा नहीं, इसका बी नंबर मान लो। अगर ये एक बटा सात है और सी है आपका ग्यारह बटा सात, ये बताओ भैया इन दोनों में कौन बड़ा है? देवेश अंसारी, देवेश शर्मा, सोनाली, प्रभा दीपक, हाँ कोशिश करिए सभी, कौन बड़ा है? इसका बी नाम मान है इसका सी। अगर ये बड़ा है तो बी लिख दो, ये बड़ा है तो सी लिख दो, कोई बी भी मत लिखना, रात का टाइम है, समझ रहे हो, डरावना चीज मत लिखना यहाँ पे। चलो अब देखो गाली वाली मत देना, मेरा मतलब ये कि जो बी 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 चार पांच बार लिख देते हैं तो उसमें कुछ गड़बड़ हो जाता है फिर, ठीक है।
हो गया। आगे क्या करें, अब कुछ और बात करें, सुनिए। हाँ ये हो गया डन, ठीक है। देखिए इसमें सिंपल सा है, जिस भिन्न का अगर हर हर बराबर है तो उसमें अंश जितना बड़ा होगा वो भिन्न उतनी ही बड़ी होगी, ठीक है। अगर इनके डेनोमिनेटर इक्वल हैं तो जिस फ्रैक्शन का न्यूमरेटर ज़्यादा होगा वो बड़ा होगा। हम कह सकते हैं eleven upon seven is greater than one upon seven. जैसे अगर एक आम है उसमें सात बच्चों को बांटा जा रहा है, एक आम में सात बच्चों को, इसमें ग्यारह आम है सात बच्चों को बांटा जा रहा है, तो ग्यारह आम है सात बच्चों को बांटेंगे तो एक से ज्यादा मिलेगा एक एक को ना भाई। सात आम तो ऐसे बढ़ जाएगा, चार तब भी बचेगा, एक एक मिलेगा। इनको तो आधा का आधा भी नहीं मिलेगा। जैसे कहते नहीं वो आ, क्या बोलते हैं फैमिली परिवार नियोजन वाले में एड वगैरह आता है, हम दो हमारे दो, है ना। और गांव वाले या पहले के लोग क्या कहते थे, हम दो हमारे निश्चित है नहीं कितने, ये तो प्रभु का प्रसाद है, मिल जाता है, इसमें हम लोग थोड़े कुछ कर रहे हैं। तो वो कितने हो जाते थे, दस बारह पंद्रह अठारह। हाँ चौंकिएगा मत, बीस बच्चे वाले हमारे ग्राम सभा में एक लोग हैं, बीस बीस ट्वेंटी, और एक सात वाले हैं, एक बारह वाले भी हैं। और वो उल्टा मत सोचिएगा जो आप लोग सोच रहे हैं, वो हम ही लोग के बिरादरी के हैं। <laughs> समझ रहे हो ना। तो ये एक अलग चीज था जो आपको जानना चाहिए इसके बारे में भी, समझ गए। लेकिन हाँ एक चीज और, जिस फ्रैक्शन का हर इक्वल ना हो, यानी न्यूमरेटर अलग अलग हो, डिनोमिनेटर अलग अलग हो। जैसे देखिए अगर ये पाँच बटा तीन है और ये आपका सात बटा चार है, अब इन दोनों में कौन बड़ा है बताओ, इन दोनों में कौन बड़ा है? तो इसमें थोड़ा समझना पड़ता है, इसमें थोड़ा सा समझना पड़ता है। कैसे, सुनिए। इसमें साथियों एलसीएम लिया जाता है, एलसीएम लेकर के इनके हर को बराबर किया जाता है।
एलसीएम लेकर के हर को बराबर करते हैं तब समझते हैं। जैसे देखो <clears throat> तीन और चार का एलसीएम लोगे तो बारह हो जाएगा, बारह। बारह में जब तीन का भाग करेंगे तो चार आएगा, चार का पाँच में गुणा करोगे चार पंचे बीस। वही प्रक्रिया दूसरे के लिए भी एलसीएम बारह ही होगा। बारह में चार का भाग करोगे तीन आएगा, तीन का सात में गुणा करोगे तीन सते इक्कीस। यानी ये इक्कीस आम में बारह बच्चों को बांटा जाएगा, इसमें बीस में बारह को बांटा जाएगा। यानी कहने का मतलब ये बड़ा है चाचा। गोपाल मौर्य, सोनी वर्मा, मोहम्मद जुबेर, श्वेता यादव, ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे। आप लोग सभी साथी सेशन को लाइक जरूर करिए, आपकी जिम्मेदारी है। कमेंट को हाइड करिए चैट को, और लाइक बटन फटाफट दबाइए। कुछ तो समझिए, थोड़ा तो दया करिए कि हम आपके लिए इतना कुछ कर रहे हैं तो आप भी कुछ करिए थोड़ा बहुत, समझ रहे हैं ना? ये यहाँ प्यार वाली बातें नहीं हो रही हैं कि लेना देना तो व्यापार है, जो देकर भी कुछ ना मांगे वही तो प्यार है। तो यहाँ पर भाई कुछ मिल रहा है तो कुछ दिया जा रहा है, बस वही ज़िंदगी है ना। तो कम से कम लाइक तो करते रहो ना। चलो और क्या करना है अभी? आंधी आ रही लग रहा फिर से कहा। शाम को बड़ा तगड़ा सा आंधी आई थी, फ्री के पाउडर कुल मार एकदम ओवर हो गए थे यहाँ पे, लाइट वाइट भी गायब हो गई थी, इन्वर्टर भी डाउन हो गया था। देखो इस टाइम क्या होता है। क्यों कितने लोग का नहीं चल रहा भाई ये वीडियो वीडियो नहीं चल रहा है का? तो आगे कुछ और चीज़ आप कर लीजिए, क्वेश्चन बताते जाइए, मैं सब आगे पढ़ाऊंगा। ट्वेंटी परसेंट का मान बताओ, ये सब मैं पढ़ाऊंगा क्लास में। एक बटा दो को परसेंटेज में बदलिए। ये अब अभ्यास प्रश्न हो रहा है, याद रखना, सैटरडे है ना। पाँच बटा पच्चीस या गई गई लाइट, प्रतिशत में बदलिए। सुनिए, खुशबू आने लगी फिर से। देखिए साथियों इधर सुनिए, मैं सब बताऊंगा, ये सब मैं पढ़ाऊंगा। <clears throat> अगर परसेंटेज लगा है, इसका मान फाइंड करना है तो आप क्या करोगे पता है भाई? एक मिनट रुक जाओ, फिर से आंधी वांधी आ गई, बंद करने दो एक मिनट। यहाँ पे बड़ी आंधी आ रही है, हाथ वाथ भी इसी में काट डाल रहा है। रुक जाओ भाई, थोड़ा सा रुक जाओ यार, बड़ी धूल आती बाहर से, खिड़की दरवाजे खुले रहते हैं तो।
हाँ तो ट्वेंटी परसेंट का मान निकालना है, अगर परसेंटेज दिया है हटाना है तो आप सौ से भाग करोगे, काटोगे एक बटा पाँच आएगा इसका आंसर। वन अपान टू को परसेंटेज में बदलना है, परसेंटेज में बदलने के लिए हमेशा सौ से गुणा करते थे, ये पचास आएगा बराबर पचास परसेंट इसका आंसर आएगा। इसका नियम मैं आपको मंडे वाली क्लास में सब विस्तार से बताऊंगा डिटेल से, जब आप परसेंटेज में पहुंचेंगे तब, क्योंकि आज रिवीजन हो रहा है अभी प्रेजेंट टाइम में। याद रखना ये रेगुलर नहीं है, रिवीजन है, ये रिवीजन है, रेगुलर रेगुलर नहीं है। इसको परसेंटेज में बदलना है, इसको भी क्या करेंगे बाबू, सौ से गुणा ट्वेंटी परसेंट, समझ रहे हो ना। ये एक बटा पाँच या ये भी एक बटा पाँच ही था, ये भी एक बटा पाँच ही था। सबको समझ में आ रहा है ना? हाँ आ रहा समझ में? तो इसको कर लीजिए। देखिए रेगुलर आप लोग पढ़ेंगे, आपका पांच अध्याय खत्म हो गया है। फर्स्ट सेमेस्टर में सात क्लास में पांच अध्याय खत्म हो गया है। डीएलएड में ज़्यादा कुछ नहीं है, अगर रेगुलर चलेगा तो ये दस बारह दिन में सब खत्म हो जाएगा। थर्ड सेमेस्टर में कोई है पढ़ने वाला किसी के घर परिवार में? तो मैं सोच रहा हूँ कि तीन दिन थर्ड सेमेस्टर कर दिया जाए, सही रहेगा ना? तीन दिन सेकेंड सेमेस्टर कर दिया जाए। मैथ में ज़्यादा कुछ है नहीं, सब खत्म हो जाएगा, एक दिन में एक चैप्टर खत्म होगा। तो भैया समझो सुनो, इसके बाद आगे है जो शून्य का बात खत्म होती है, वन का भी मैंने बताया था। क्रमागत पूर्ण संख्याएं, ये क्या है? कंसेक्यूटिव होल नंबर्स, ऐसी पूर्ण संख्याएं जो एक क्रम से होती हैं क्रमागत पूर्ण संख्याएं कहलाती हैं। दो क्रमागत संख्याओं का अंतर सदैव एक होता है। कोई भी ले लो क्रमागत पूर्ण संख्याएं, जैसे मान लो पाँच आठ पाँच सात छः हो गया, आठ नौ हो गया, वगैरह वगैरह, ठीक है। अब देखेंगे योग तत्समक यानी एडिटिव आइडेंटिटी, क्या बोलते हैं? एडिटिव आइडेंटिटी। ये क्या होता है? देखिए कुछ समझने वाली चीज है आज, इसमें ज्यादा कुछ आपको बहुत कुछ नहीं लगेगा कि मिल रहा है, लेकिन बहुत कुछ सिखाया जाएगा। ये समझने वाला चीज है, सुनिए। अगर नहीं सुनना है तो मैं इसको ना बताऊं, छोड़ दूं, क्योंकि ये मज़ेदार नहीं है।
इसे बोलते हैं योग तत्समक। सुन लीजिए क्या है, किसी भी पूर्ण संख्या में यदि शून्य को जोड़ा जाता है, किसी भी पूर्ण संख्या यानी होल नंबर में यदि शून्य को जोड़ा जाता है तो योगफल भी वही संख्या आती है, मतलब जो संख्या रहती है जिसमें जोड़ा जाता है। अतः शून्य को पूर्ण संख्याओं में योग का तत्समक अवयव कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। पूर्ण संख्याओं में जो है वो तत्समक अवयव क्या होता है, या फिर कहीं कहीं ऐसे पूछ लिया जाता है, योग का तत्समक अवयव बताओ। योग का तत्समक अवयव एक नंबर में परीक्षा में पूछ लिया जाता है। योग का तत्समक अवयव बताइए, तो ये याद रहना चाहिए आपको, जीरो होता है। क्या होता है? जीरो होता है। योग का तत्समक अवयव क्या होता है? शून्य होता है। ठीक है, शून्य को पूर्ण संख्याओं के लिए योज्य तत्समक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? योज्य तत्समक भी कहते हैं। इंग्लिश में इसको बोलते हैं एडिटिव आइडेंटिटी। ओके, अब बात करते हैं पूर्ण संख्याओं के गुण। पहले समवृत्तता का गुण, वही जो अभी पढ़े हो आप लोग साहचर्य वाला। दो संख्याओं का योग एक पूर्ण संख्या होती है। दो पूर्ण संख्याओं का योग भी एक पूर्ण संख्या होती है। देखो सुनो, समवृत्तता का गुण ये कहता है कि किन्हीं भी दो पूर्ण संख्या को अगर आप जोड़ोगे तो जो संख्या आएगी, जैसे मान लो मैंने फोर में नाइन को ऐड किया तो आया थर्टीन, ये भी एक पूर्ण संख्या है, होल नंबर, ये भी एक होल नंबर है। जो योग आया वो भी क्या एक होल नंबर है। कहने का मतलब पूर्ण संख्या को अगर जोड़ते हैं दो पूर्ण संख्या को तो उसका जो मान आता है वो भी एक होल नंबर यानी पूर्ण संख्या ही होती है। ये क्या कहलाता है? आपका तत्समवृत्तता का गुण है। क्रम विनिमय नियम क्या कहलाता है? अगला लिखिए इसमें क्रम विनिमय नियम। देखिए ये परीक्षा में इसमें से एक एक नंबर का आता है, ठीक है, एक एक नंबर का आता है, कुछ भी छोटा सा पूछा जा सकता है, इसलिए आपको जानना जरूरी है, बहुत जरूरी है जानना। सुनिए, मजाक में मत लीजिए, हल्के में। क्रम विनिमय नियम, अविनिमय नियम पूर्ण संख्या में, ठीक है, क्रम विनिमय नियम। साथियों ये क्रम विनिमय नियम जो है पूर्ण संख्याओं में लागू होता है एडिशन पर, ठीक है। अ, जैसे देखो ये योग का गुण है, याद रखना, पूर्ण संख्याओं के योग का गुण लिख दूं, पूर्ण संख्याओं के योग का गुण है तो क्रम विनिमय नियम लागू होता है। कैसे? देखिए, जैसे अगर हम 18 में 5 जोड़ते हैं तो कितना आएगा बताओ भाई? 23 आएगा ना। लेकिन अगर हम क्रम बदल दिए, 5 को पहले 18 को बाद में, तो आपका 35 आएगा। कितना आएगा भाई? सिंपल है, ये भी उतना ही आएगा। यानी हमारा कहने का ये मतलब था कि यदि हम p धन q या q धन p करें तब भी ये बराबर होगा पूर्ण संख्या के योग में। ये हमें मिल रहा निष्कर्ष। यानी कह सकते हैं कि पूर्ण संख्या का जो योग का गुण है वो क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, साहचर्य नियम का भी पालन करता है का ये? हाँ, ये साहचर्य नियम का भी पालन करता है। आगे लिखो, आ, योग पर, पूर्ण संख्याओं के योग पर साहचर्य नियम ना ये। प्रियंका कुमारी कमेंट आ रहा आपका, हम्म लिखो साहचारी गुण या साहचर्य नियम। जैसे अगर P धन Q, ठीक है, और प्लस का R है, समझना यहाँ पे समझना, अगर इसमें P अलग कर दें और भैया ये दूसरे के साथ इनकी सेटिंग हो जाए इधर साइड में आकर के, तब भी क्या होगा, इन पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, नहीं। यानी PQ को इकट्ठा जोड़ रहे हैं, R को बहरे से, तब भी उतना ही आएगा, और इधर P को अलग जोड़ देंगे, Q R को इकट्ठा जोड़ेंगे तब भी उतना ही आएगा। हम कह सकते हैं कि पूर्ण संख्याओं के योग पर साहचर्य नियम अप्लाई होता है। जैसे एग्जाम्पल मान लो, इसको तीन मान लिया, Q को चार मान लिया, इसको R को पांच मान लिया, तो ये आपका भैया तीन और ये चार धन पाँच, इनको जोड़ोगे तो ये चार तीन सात पाँच बारह आएगा, ये भी पाँच चार नौ तीन बारह आएगा, मतलब बराबर आ रहा है ना, बराबर आ रहा है ना। देवराज सिंह बाबू, ओम चौधरी, उपासना, फटाफट लिखते चलिए, देर मत करिए, जल्दी करिए। ओके चलो, चल भैया चल चल चल। ये हो गया पूर्ण संख्या के योग का गुण में साहचर्य नियम हो गया, क्रम विनिमय नियम हो गया, आपका वितरण उतरण नियम सब हो गया जो भी था। अब क्या है, पूर्ण संख्याओं के जोड़ के प्रगुण, योग के गुण या जोड़ के प्रगुण भैया ये हैं तो एक है।
एक तरफ से सब डिटेल में पढ़ाएं तो थोड़ा टाइम लगेगा, याद रखिए। आप लोग क्या कह रहे हो कि डिटेल में पढ़ाएं या फिर जो मज़ेदार है वही पढ़ाएं? कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो बोरिंग सी लगेंगी, आप लोग भाग के मत जाइएगा। अगर कहो तो मैं इसको पढ़ाऊं, नहीं तो मैं चलूं फिर वैसे पटापट वाला जो मज़ेदार है वही पढ़ाऊं, क्योंकि ये नियम सीएम लिखवाएंगे थोड़ा दिमाग डिस्टर्ब होगा, मुझे भी नहीं अच्छा लग रहा है। लेकिन एक आध दो नंबर में आता बीच बीच से तो आना चाहिए, क्योंकि आप आने वाले युग में मास्टर बनेंगे, टीचर बनेंगे, है ना। देखो मास्टर बोलने में गड़बड़ लगता है, टीचर बोलने में अच्छा लगता है। पूर्ण संख्याओं के योग के प्रगुण, ये था योग के गुण, ये पता नहीं क्या मुसीबत थी, कुछ अलग था। आ, देखिए है इसमें भी वही, सब कुछ वही है, एक के बतिया बार बार करना पड़ेगा, एक के चीज बार बार करना पड़ेगा उससे संबंधित बस। प्लेलिस्ट बनी है दिवेश जी, पहले से बनी है। दिवांश, दीक्षा जी वगैरह पढ़ाई एग्जाम में कहीं से भी आ सकता है। अच्छा ये सेकंड सेमेस्टर ही तो चल रहा है ना, मैंने क्वेश्चन गलत पोस्ट किया था कम्युनिटी में, क्या पूरा पढ़ाएं? चलो फिर ठीक है, लिखो पूरा लिखो। पूर्ण संख्याओं के जोड़ के प्रगुण, पूर्ण संख्याओं के जोड़ के प्रगुण, ये योग का गुण था, ये कुछ अलग मुसीबत थी भाई, रुक जाए एक मिनट, गिरना मत। एक मोबाइल फूट गई है, तीन में से दो बची है। आप लोग का फोन कॉल जो आता है इसलिए और दिक्कत होती है। लिखो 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 लिखो। फिर पूर्ण संख्याओं के जोड़ के प्रगुण, जोड़ के प्रगुण, इसमें डालिए हेडिंग योग का संवरक नियम प्रगुण, योग का संवरक प्रगुण। पहला है योग का संवरक प्रगुण। लिखते जाइए ये सब तभी समझ में आएगा, ये वैसे हवा हवाई नहीं होगा, ठीक है। सुनिए साथियों, इसमें कुछ ज्यादा है नहीं, बस वही है जो अभी तक मैं बताया था। किन्हीं भी दो पूर्ण संख्या को अगर जोड़ते हैं तो उसका आंसर भी पूर्ण संख्या आती है। लिख लीजिए चाहे तो इसमें डिटेल में कि किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं को जोड़ने पर प्राप्त योगफल भी पूर्ण संख्या ही होती है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल, उदाहरण में लिखिए, यदि ए तथा बी दो पूर्ण संख्याएं हैं, ए तथा बी दो पूर्ण संख्याएं हैं, तो इनको जोड़ने के बाद जो सी आएगा वो भी एक पूर्ण संख्या आएगी, ठीक है। ये भी पूर्ण संख्या है, ये भी पूर्ण संख्या है। ये पहला था।
ठीक है, ओके। अगला हेडिंग डालिए, योग का क्रम विनिमय नियम प्रगुण। ये किसके लिए है? पूर्ण संख्याओं के जोड़ का प्रगुण है ये। अभी इसमें गुणा का भी ऐसे सब लिखेंगे। नियम मैं इसमें शॉर्टकट में लिख देता हूँ, ज्यादा अच्छा रहेगा। तो भैया हो बाबू हो, ये लिख लो, बराबर फी, ये हो गया आपका। अगला लिखो, पूर्ण संख्याओं का क्रम विनिमय नियम, क्रम विनिमय नियम। क्रम बदलने से पूर्ण संख्याओं के मान पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जैसे एग्जाम्पल, ए भाई तू हट जा यार, लिखो जैसे ए प्लस बी, अगर इन्हें जोड़ें या बी प्लस ए को जोड़ें तो इन पे कोई फर्क नहीं पड़ता, इनका मान वही आता है। ठीक है, समझ रहे हो ना? जैसे एग्जाम्पल के लिए कुछ भी आप ले सकते हो इसमें, तीन में चार जोड़ोगे या चार में तीन को जोड़ोगे, मान बराबर आएगा कि नहीं? बोलो भैया, आएगा ना? तो ये आपका हो गया है नियम। अगला हेडिंग डालिए। देखो ये डिटेल में पढ़ाना महंगा पड़ रहा है क्योंकि लोग भाग गए, मुझे पता है। डिटेल में आप पढ़ाएंगे जब आप लोग ऐप में पढ़ोगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए मजा नहीं आती। पैंतालीस लोग थे, पैंतीस लोग बचे हैं, दस लोग भाग गए। योग का तत्समक अवयव प्रगुण, योग का तत्समक अवयव प्रगुण जो है बड़ा अजीब टाइप का है। यदि ए कोई पूर्ण संख्या है तो a plus zero equal zero plus a, हाँ बराबर ए, या शून्य का योग प्रगुण। शून्य को पूर्ण संख्याओं का योग तत्समक अवयव कहते हैं। यदि अर्थात किसी पूर्ण संख्या में अगर शून्य को जोड़ते हैं तो उसका आंसर वही पूर्ण संख्या आती। लिख लो हेडिंग, योग का तत्समक अवयव प्रगुण, अवयव प्रगुण, ओयो मत लिखना, अवयव बोल रहे हैं। हम्म, लिख लीजिए, हो गया। चलिए देखिए इसमें क्या है, कुछ ज्यादा नहीं है। यदि a प्लस जीरो करें या जीरो प्लस ए करें, मान एक आएगा। इसका उदाहरण यहाँ लिखा रहा हूं ऊपर, a प्लस जीरो या zero plus a equal a आएगा, बस इसका यही मतलब है।
समझ गए ना? <clears throat> चलिए अगला लिखिए, योग का साहचर्य गुण। योग का साहचर्य गुण चौथा नंबर मैं सब लिखवा दे रहा हूं। योग का साहचर्य गुण, प्रगुण लिख लो या गुण लिख लो। देखो इसमें वही है जो मैंने अभी आपको बताया था। यदि a plus B plus C तीन संख्याएं हैं, a और ये b और c अलग जुड़ता है, इधर साइड में b को अलग करके मान लो a प्लस सी अलग जोड़ते हैं तब भी ये बराबर आता है। ये आपका साहचर्य प्रगुण हो गया। ठीक है, लिखिए जल्दी फटाफट लिखते जाइए। इसमें इंक भर दें जिससे थोड़ा अच्छा चले, चटकीला। हम्म इंग्लिश में बताया करिए भैया, यहाँ पे इंग्लिश का कोई काम ही नहीं है और कोई ऐसा वर्ड भी तो नहीं है। मैं आज फिलहाल इंग्लिश में नहीं समझाऊं, इंग्लिश मुझे कम आती, इंग्लिश मुझे समझना पड़ता है। हाँ, इनको इंग्लिश में मैं पढ़ाया हूँ शायद पिछले वाली बैच में, इंग्लिश हिंदी दोनों में बताया है। अ, अ, जैसे अभी स्टार्टिंग में शुरू किया था तो इनकी इंग्लिश थोड़ी सी अलग है। हाँ, सब नियम वही है लेकिन लिखना पड़ेगा, अभी थोड़ा थोड़ा अलग हो जाएगा बीच बीच में। ये हो गया। इसी तरह घटाने वाला है, जैसे योग का था ऐसे घटाने वाला भी है, बिल्कुल ऐसे ही। घटाने की अभिक्रिया प्रक्रिया जो भी है ये भी वैसे ही वैसे है। इसमें भी अगर किसी भी पूर्ण संख्या से कोई पूर्ण संख्या घटाएंगे तो पूर्ण संख्या ही आएगी। कहने का मतलब चूहे से चूहा ही पैदा होगा, कभी चूहे से शेर नहीं पैदा होगा। क्यों, कहीं सुने हो क्या चूहे से शेर पैदा हुआ हो? हाँ, गाय के कहीं बिल्ली पैदा हुई, ऐसा नहीं होता ना। तो बस वैसे इसमें होता है, पूर्ण संख्या से पूर्ण संख्या ही मिलती है। आ, इसमें गुणा वाला लिखना पड़ेगा, लेकिन मुझे मन नहीं कर रहा लिखवाने का वैसे भी। अब मैं बोल दे रहा हूँ, लिखना चाहो आप लोग लिख लो या ना लिखो, मैं जल्दी जल्दी बोल दे रहा हूँ। ठीक है, मैं बोल दे रहा हूँ रुक रुक के, जो लिखना चाहे लिख लें। पूर्ण संख्याओं में गुणा के प्रगुण, पूर्ण संख्याओं में गुणा के प्रगुण।
गुणा के प्रगुण। नंबर एक लिखिए, लिखिए लिखिए फटाफट लिखिए। गुणन का संवरक प्रगुण, जिसे क्लोजर प्रॉपर्टी बोलते हैं। संवरक को क्या बोलते हैं इंग्लिश में भाई, बोल दे रहे हैं, चलो क्लोजर प्रॉपर्टी, क्लोजर प्रॉपर्टी बोलते हैं संवरक प्रगुण को। लिख लिया, गुणन का संवरक प्रगुण। इसमें यह कह रहा है कि यदि दो पूर्ण संख्याओं को आपस में मल्टीपल करें, जैसे ए का गुणा बी में किया तो सी जो एक संख्या आएगी वो भी एक पूर्ण संख्या ही होगी। बस यही कह रहा है, लिख लीजिए। यदि ए तथा बी दो पूर्ण संख्याएं हों और उनका गुणनफल ए गुणे बी बराबर सी हो तो सी भी एक पूर्ण संख्या होगी, तो सी भी एक पूर्ण संख्या होगी। अर्थात पूर्ण संख्याओं का गुणनफल सदैव पूर्ण संख्या होती है। पूर्ण संख्याओं का गुणनफल सदैव पूर्ण संख्या होती है। नहीं लिख पा रहे हैं जो लोग, जल्दी अगर अभी है, बाद में क्लास खत्म हो जाएगी, आकर के वीडियो रोक रोक करके लिख लेना। एक बार वीडियो चलाना, सुन लेना, फिर लिख लेना, फिर चलाना, फिर सुन लेना, ठीक है। वीडियो रोक रोक के लिख लेना। अगला हेडिंग डालिए, गुणन का क्रम विनिमय नियम, जिसे कम्यूटेटिव लॉ बोलते हैं। कम्यूटेटिव लॉ, गुणन का क्रम विनिमय नियम, गुणन का क्रम विनिमय नियम। पूर्ण संख्याओं के गुणन गुणन में जो क्रम विनिमय नियम है वो भी लागू होता है, ठीक है। इसके लिए भी ये फायदेमंद है। जैसे देखो, अगर ए का बी में गुणा करें या बी का ए में गुणा करें तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये होता है कम्यूटेटिव लॉ। जैसे अगर भैया हो बारह का पाँच में गुणा करोगे बाबू, या पाँच का बारह में गुणा करोगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बारह पंचे साठ, बारह पंचे साठ वही आएगा, ठीक है। ये क्या है आपका, वही जो भी आप सुने, क्रम विनिमय नियम, कम्यूटेटिव लॉ। ये हो गया। लिखो अगला, शून्य का गुणन प्रगुण, existence of zero identity. Existence क्या बोला मैंने, existence of zero identity.
हो गया। हिंदी में लिखिए, शून्य का गुणन गुण, शून्य का गुणन गुण। देखिए इसमें कुछ है नहीं ज्यादा, मैं पढ़ देता हूं, सुन लीजिए। यदि ए कोई पूर्ण संख्या हो और उसे जीरो से गुणा किया जाए, ठीक है, या फिर जीरो में किसी पूर्ण संख्या से गुणा किया जाए तो गुणनफल हदैव सॉरी सदैव शून्य आता है, ठीक है। अगले वाले में यानी a into zero equal zero into a, ये बराबर होता है। कैसे? जैसे देखो, सुनो और समझो। जैसे अगर पांच का गुणा जीरो में करें भैया, हाँ, या जीरो में पांच का गुणा करें तो दोनों स्थिति में तो जीरो ही आता है ना। बोलो हाँ या नहीं? उपासना प्रजापति, कुछ बुद्धि उद्धि में घुस रहा है कि नहीं भाई? दिमाग उमाग में जा रहा है कुछ, बस रहा है कि नहीं? ये हो गया। अब क्या करोगे? ये तो लिख लिया आपने। अगला लिखिए, गुणन का तत्समक अवयव। गुणन का तत्समक अवयव, देखिए तत्समक अवयव वो नंबर है जिसका मतलब रिएक्शन ना हो नंबर पे। जैसे जीरो योग का तत्समक अवयव है, क्योंकि जीरो को किसी भी नंबर में जोड़ने पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, समझ रहे हो ना? जीरो को किसी भी नंबर में जोड़ने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता उस नंबर पर, उतना ही आता है। वैसे जो वन है वो भी क्या है? वन क्या है? वन गुणन का तत्समक अवयव है। लिखो, गुणन का तत्समक अवयव, गुणन का तत्समक अवयव। इसमें क्या है भैया? इसमें यह है कि यदि ए को वन से मल्टीपल करें या वन में ए से मल्टीपल करें, आंसर हमेशा ए ही आएगा। समझ रहे हो ना? यानी हम कह सकते हैं कि वन जो है वो गुणन का तत्समक अवयव है। इसको किसी भी नंबर में गुणा कर दो, 105 है, एक से गुणा करो 105 ही आएगा। एक में 105 का गुणा करोगे तब वो 105 ही आएगा। यानी किसी भी नंबर का इसमें इस तरह से गुणा करो, इस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वही नंबर आता है। ठीक है भाई साहब, मजा आ रही थोड़ा बहुत। ये होता है आपका तत्समक अवयव। अगला है गुणन संक्रिया का साहचर्य नियम, जिसे एसोसिएटिव लॉ बोलते हैं। गुणन संक्रिया का साहचर्य नियम, इसमें लिखना ढेर सारा है, लिख लीजिए।
हेडिंग डालिए, गुणन संक्रिया का साहचर्य नियम, associative law, A S S O C I A T I V E. इसमें क्या है भैया, गुणन की संक्रिया पूर्ण संख्याओं में साहचर्य है। देखो ये कैसे, सुनो कैसे। अंकिता राय नहीं समझ में आ रहा है। देखो जैसे अगर तीन संख्याएं हैं, इनका कुछ ऐसे प्रक्रिया हो रही है, तो भैया हो अगर इनको हम ऐसे भी करके गुणा करें तब भी ये बराबर ही आएंगी। यानी हम कह सकते हैं कि गुणन की जो संक्रिया है उनमें पूर्ण संख्याएं साहचर्य होती। चंदा कुमारी बिल्कुल नहीं आएगा, इसके लिए बुद्धि लेके आना पड़ता दिमाग। पढ़ने तो कुछ लोग आए हैं, बुद्धि अलमारी पर रख के आए हैं घर में, तो कहाँ से आएगा। दूसरी बात, अगर सिर्फ पढ़ रहे हैं तभी समझ में आएगा, पढ़ाई के साथ साथ कुछ और हो रहा तो नहीं समझ में आएगा, ये भी बात है। कुछ लोग पढ़ भी रहे हैं, ऊपर से बाबू सोना का मैसेज भी आ रहा है, तो टिक टिक नोटिफिकेशन भी आता रहता है, पढ़ते भी रहते हैं, रिप्लाई भी करते रहते हैं। दिमाग यहाँ नहीं है, शरीर यहाँ है, दिल उनके पास है, आत्मा उनके पास है, तो कहाँ से आएगा। सब कुछ इकट्ठा रखो तब आएगा, सब कुछ इकट्ठा रखो तब आएगा। दिल दिमाग जिसको दियो उससे मांग लाओ, पहले अपने पास में रखो। सुनिए, हाँ पहुंचे कहाँ थे यार, सब डिस्टर्ब कर दिए इसमें, पता नहीं कौन फोन कर रहा है। ये सब रात के दो बजे भी फोन करते हैं, पता नहीं क्या देखने वाले हैं, वीडियो कॉल भी कर रहा है। चलिए सुनिए आगे। हम्म, मजा आ रही थोड़ा थोड़ा मजा आएगी। ये वैसे है तो बोरिंग टाइप का, क्योंकि लिखना पड़ेगा इसमें सब में। एसोसिएटिव वाला हो गया। अब लिखिए गुणन संक्रिया का योग पर वितरण नियम, यानी डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। इनको भाई ब्लॉक करो, चंदा को, इनको ब्लॉक करो। इनका ना मैं क्या बताऊं, जैसे होता नहीं कहीं आप लोग कभी निमंत्रण गए हो कि नहीं, वो पहले के ज़माने में हम लोग जाते थे, आजकल तो दूसरा हिसाब होने लगा। उसमें जब पहले पूरी सब्जी मिलता है ना, उसके बाद लास्ट में चावल आता है, देखे हो कि नहीं? तो कुछ लोग ऐसे भी होते थे इनके जैसे, वो पूछते थे भैया चवलो आएगा नहीं, अरे बता दे भाई, समझ रहे हो कि नहीं? तो कहने का मतलब ये है कि पहले जो मिला है पहले उसे देखो, पहले उसे समझो, फिर आगे का उपाय करो। इनका खोपड़ी हम देख रहे हैं, जब से आई है लड़की तब से स्टैटिक्स पढ़ाएंगे नहीं, स्टैटिक्स पढ़ा दीजिए ना। और फिर बीच में क्या कह रही, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मंद बुद्धि, जब तुम समझ रही ही नहीं हो, तुम्हारे खोपड़ी में तो स्टैटिक्स भरी है तो कहाँ से आएगी, समझो ना। चलो इसको ब्लॉक करके हटाओ भाई, अब मैं क्या करूं और आगे। चलो ये हो गया, टाइम ना वेस्ट करिए। गुणन संक्रिया का योग पर वितरण नियम, गुणन संक्रिया का योग पर वितरण नियम, गुणन संक्रिया का योग पर वितरण नियम, distributive law of multiplication over addition. इसमें समझिए क्या है, इसमें भैया ऐसे है, ऐसे का सुनो, अगर ए का मल्टीपल करना हो बी प्लस सी में, इसमें बी प्लस सी में, तो ये क्या होता सुनो, ए इंटू बी प्लस ये आपका ए इंटू सी, ये होता है। ये क्या है, मैंने हेडिंग बोला था गुणन संक्रिया का योग पर वितरण पर गुण, गुणन संक्रिया का योग पर वितरण पर गुण। ओके, इसको समझ लीजिए। जैसे अगर ए को हमने दो मान लिया, बी को मैंने तीन मान लिया और सी को मैंने चार मान लिया, तो इधर भी ऐसे हो जाएगा दो गुणा तीन धन दो गुणा चार, तो भैया ये चार तीन सात दूना चौदह हो जाएगा, ये दो तिहाई छः और ये चार दूना आठ। बोलिए बराबर आ रहा कि नहीं, बराबर आ रहा कि नहीं आ रहा है ना? यानी हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि गुणन संक्रिया पे जो वितरण नियम है वो क्या होता है, लागू होता है। पूर्ण संख्याओं के गुणन संक्रिया पर वितरण नियम लागू होता है, लिख लीजिए। चलिए, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो आप, यदि ए और बी और सी कोई तीन पूर्ण संख्याएं हो तो ए गुणे B plus C equal A गुणे बी प्लस ए गुणे सी, इसे गुणन संक्रिया पर वितरण का प्रगुण कहते हैं। कुल मिला के ऐसे समझ लो, अगर परीक्षा में आ गया ये लिखने का गुणन संक्रिया पर वितरण नियम, तो आपको इतना ही लिख देना है बस, बाकी कुछ मत लिखना। केवल ये लाइन लिख दोगे, कोई कहानी नहीं लिखोगे, फिर भी नंबर मिल जाएगा, क्योंकि इसी में सारा सारांश है, सारा मजेदार चीज इसी में है।
गुणन संक्रिया का घटाने पर वितरण नियम, इसमें भी ऐसे ही होगा, घटाने वाला भी ऐसे ही होगा, ठीक है। आ, तो मुझे लग रहा है कि आज का क्लास बंद करा जाए क्या? ये लिखवाने वाला थोड़ा बहुत ज़्यादा महंगा पड़ रहा है, इसको तो दिखा देना चाहिए यार, जान रहे हो, इसको पीडीएफ बनवा करके स्क्रीन पे दिखा दें, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेके रख लो, समझाने वाला चीज़ यहाँ करवाएं, है ना, समझाने वाला चीज़ यहाँ पे करवाएं तो बेहतर रहेगा। और इसमें ज़्यादा कुछ है भी नहीं। भाग की संक्रिया में भी ऐसे ही है, भाग की संक्रिया में भी ऐसे ही है, पूर्ण संख्याओं में जो है भाग की संक्रिया जो है उसमें भी ऐसे ही सब कुछ लिखना है। इसको हम एक काम करेंगे, PVR study Telegram channel में आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा, अब इसको लिखवाएंगे नहीं, बहुत हो गया, बात ही हो गया, पूरा क्लास खराब हो जाएगी लिखाते लिखाते। तो आप सभी PVR Study को टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि उसमें इसका जो लिखने वाली चीज है अगर भेज दिया जाएगा तो आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है। नहीं ज्वाइन किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, ज्वाइन कर लीजिए। और कुछ और भी इसमें पढ़ाने तो है बहुत सारी चीजें, ग्यारह बजे तक पढ़ाएं। अच्छा ठीक बा भाई, चलो। क्लास तो आप लोग शेयर किए नहीं हो, संख्या तो जुड़ी है नहीं उतनी, काहे को ग्यारह बजे तक पढ़ाएं। और ये जो लोग बाद में देखते हैं ना, आप क्लास गायब करेंगे बीच से, तब ये बाद में नहीं देख पाएंगे। चलिए, वितरण प्रगुण का प्रयोग करके निम्नलिखित में से प्रत्येक का गुणनफल ज्ञात कीजिए। वितरण प्रगुण का प्रयोग करके निम्नलिखित में से प्रत्येक का गुणनफल ज्ञात कीजिए। पहला है चार आठ सात गुणा एक हजार आठ। देखिए अगर इनका नॉर्मली मल्टीपल करोगे, हम्म नॉर्मली काहे को मुंह बना रहे हो, हाँ किसी का टेढ़ा हो रहा है, किसी की नाक निकल रही, किसी का दांत निकल रहा है, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं ना, कैसे करेंगे बताइए, समझिए और बताइए। देखो भैया समझो, यहाँ पे वितरण नियम का प्रयोग करके इसको करना है, ठीक है।
तो कैसे करेंगे? वितरण नियम में कहता है बांटना, मिल बांट के खाना। जैसे देखते नहीं आजकल ग्राम प्रधान भ्रष्टाचार करते हैं तो बीडीओ से लेकर के डीएम तक सब खाते हैं, मिल बांट के खाते हैं। तो अगर कोई ग्राम का व्यक्ति प्रधान की शिकायत करेगा डीएम के पास या ग्राम विकास अधिकारी के पास तो उल्टा उसको डांट पड़ेगी, होगा कुछ नहीं। होता ना ऐसा अपने यहाँ यूपी में भाई? हम्म। एक हजार प्लस आठ। अब इसको क्या करेंगे, अलग अलग मल्टीपल कर देंगे बस। वितरण नियम यही तो कहता था। अरे ये देखे नहीं हो, A into B plus C equal A into B धन ए इंटू सी, यही तो होता है ना, यही तो होता है ना। हम्म, देखो समझो, देखो कुछ जो लोग कैलकुलेटर से कर रहे हैं मोबाइल से, वो ना करें, मोबाइल से ना करो भैया। चलो देखो सिंपल है ये आपका, ये चार आठ सात गुणा इसका गुणा एक हज़ार में हो जाएगा और प्लस चार आठ सात इसका गुणा आठ में हो जाएगा। तो ये आपका चार आठ सात तीन जीरो लग जाएगा। इसका गुणा करोगे आठ सते छप्पन हासिल पाँच, आठ अठाई चौंसठ पाँच उनहत्तर हासिल छः, आठ चौक बत्तीस छः अड़तीस, अड़तीस छियानवे ना, जोड़ लो चार सौ नब्बे आठ सौ छियानवे आ जाएगा। हाँ लिखो चार सौ नब्बे आठ सौ छियानवे आएगा। बताइए कुछ समझ में आया ना? अगर आपको ऐसे सीधा सीधा गुणा करने को कह दिया जाए तो देखिए ना तो आपको चार सौ सतासी का पहाड़ा आता ना एक हज़ार आठ का आता है, फिर ये बड़ा मुश्किल होगा। लेकिन अगर आप इसे बुद्धिमानी से ऐसे तोड़ेंगे तो आपको ज़्यादा गुणा उड़ा नहीं करना पड़ा। देखो आराम से जुड़ गया और आ गया ना, समझ में आया ना? चलिए ओके, मिटाएं, ठीक है, हो गया।
अब सुनिए, अब क्या करना है, कुछ और भी लिख लीजिए। नौ नौ आठ गुणे चार सौ छत्तीस लिखिए, नौ नौ आठ गुणा चार तीन छः। इसका आप लोग करके बताओ कितना आएगा, कैसे करेंगे इसको, कैसे करेंगे? क्या आप लोग में से कोई कर पाएगा इसे? हम्म, एक एडवर्टाइजमेंट दे रहे हैं, पूरा देखना, भागना मत। हो गया, ओके डन। चलो आगे सुनो, अब क्या करना है, देखो सुनो, इनको हम ऐसे कर सकते हैं, एक हजार माइनस दो इंटू चार सौ छत्तीस, ओके। सुनो अब, अब इनका हम वितरण नियम से कर लेंगे, वितरण नियम से कर लेंगे। हाँ, तो ये एक हजार गुणा चार सौ छत्तीस और माइनस का दो, ये वाला इसमें भी इससे गुणा हो जाएगा, बस। अब ये हो जाएगा आपका चार सौ छत्तीस, तीन ठी जीरो माइनस दो का गुणा कर लो, दो छंग बारह हासिल एक, दो तिहाई छः एक सात, दो चौक आठ, आठ सौ बहत्तर। क्यों भाई, सही हुआ कि नहीं हुआ है ना? इनको घटाओ, इतना आएगा। आया सभी को समझ में? लिख लीजिए जल्दी से, हो गया खत्म। इसमें कुछ कहना है किसी को तो बोलो, नहीं कहना ना, आगे बढ़े। चलो फटाफट आगे बढ़ते चलिए। देखिए करना क्या है, समझते चलिए। इस तरह के जो भी क्वेश्चन है उन्हें आपको वितरण नियम में तोड़ तोड़ के करना है एक प्रकार से बस। अगर आप करेंगे तो आपके लिए कैलकुलेशन आसान हो जाएगा, बाकी डायरेक्टली करेंगे तो फिर थोड़ा लंबा चौड़ा हो जाएगा। ठीक है, लिखो सड़सठ चौवन गुणे चौरानवे, सड़सठ चौवन गुणा चौरानवे। एक और लिखो छब्बीस चार सौ अठहत्तर एक सौ छः।
इनको दोनों को आप लोगों को करना है और खुद से बताना है। हम्म ओके, कर लेंगे ना? अब कुछ क्वेश्चन आप लोग बताइए। चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है? कुछ अभ्यास करते रहिए जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो चीज़ों को। जवाब दीजिए, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है? रूल रूल सब खत्म हो गया इसमें, ये रूल नहीं था, अभ्यास प्रश्न था। वैसे तो लगभग मैं सब कुछ पढ़ा रहा हूँ, कुछ छोड़ नहीं रहा हूँ, लेकिन फिर भी और भी ज़्यादा डिटेल में पढ़ने के लिए आप PVR study ऐप में ज्वाइन कर सकते हैं second semester में, ठीक है। PVR study ऐप में आपको इससे और भी बेहतरीन से बेहतरीन मिल जाएगा, चाहे तो कर सकते हैं। सबसे पहला आंसर ऋषि कुमार का आया है, ठीक है ऋषि कुमार, बहुत अच्छे ऋषि जी, वेरी गुड। चलो, कॉपी नहीं ली है आज, अच्छा एक और बताओ, दो सौ पैंसठ अंश का कोण किस प्रकार का कोण है? जल्दी करो। दो सौ पैंसठ अंश का कोण ये अधिक कोण है, बृहत कोण है, न्यून कोण है या समकोण है? क्या है भाई ये बताइए, जवाब दीजिए। कर लेंगे ना आप लोग? एंगल के बारे में मैंने पढ़ाया था। अगर एक कोई त्रिभुज है सिंपल सा, ये तो हर किसी को आना चाहिए, बहुत छोटा सा सवाल है ये। इसके तीन कोण हैं, ये सत्तर है, ये आपका चालीस है, तो ये तीसरा वाला कितना अंश होगा भाई बोलो? ये सत्तर है, ये चालीस है, ये कितना होगा? प्रीति क्रिएशन, करुणा बंसल, कितना आएगा? बृहत कोण ना, ठीक है, बृहत कोण, हाँ बृहत कोण होता है, ठीक है। आप लोगों में से अधिकांश कैंडिडेट ने क्लास को लाइक नहीं किया है, काहे को भैया, का चाहिए? दिल चाहते हो कि जान चाहते हो कि दोनों चाहते हो, बताओ। दोनों में से क्या चाहते हो बता दो, लाइक करो क्लास फटाफट।
इसका करेक्ट आंसर जो है वो सत्तर अंश है। गौतम गौतम ने बताया है, ठीक है गौतम, वेरी गुड, सत्तर अंश है। क्यों? क्योंकि सत्तर चालीस एक सौ तीस होगा। क्यों भाई सत्तर कहाँ से होगा? ये गलत जोड़ रहे हो ना, सत्तर चालीस एक सौ दस होगा। और त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 होता है, इसमें से 110 घटाओगे सत्तर आएगा। तो जो सत्तर बता रहा है उसका सही है, जो और कुछ बताया उसका गलत है। ये जान लीजिए, जितने लोगों का ये सवाल गलत हुआ ये, उन्हें बहुत मेहनत करने की जरूरत है, क्योंकि ये कक्षा पाँच का सवाल है, समझ लो, बहुत मेहनत करने की जरूरत है, ठीक है, समझ में आया ना? अगर ये क्वेश्चन आपका गलत हो गया जो सत्तर अंश वाला, तो समझ लो कि आपको मैथ में बहुत ही अति मेहनत करनी पड़ेगी अभी, और आप कर दीजिए तो अच्छा रहेगा। थर्ड सेमेस्टर में भी आपको पच्चीस में पच्चीस नंबर मिल जाएगा, सेकेंड में भी तो मिलेगा ही। परिमेय संख्याओं की विशेषताएं, इंग्लिश में इन्हें बड़ा अजीब टाइप का बोलते हैं, characteristics of rational number. Okay, आगे बढ़े भाई, ये मिटा दो इसको, काहे को लिखे हो। साथियों, हर किसी की एक ना एक विशेषता होती है, मालूम है आप लोगों को? कुछ विशेषताएं आपको पता होती हैं और कुछ नहीं पता होती हैं। जैसे हमारे बारे में देखें तो हमारी कुछ विशेषता आपको मालूम है कि हम आपको डीएलएड का मैथ पढ़ाते हैं, BASIC MATHS भी पढ़ाते हैं, और PVR study channel पे हमारी शक्ल देखने को आप पा जाते हैं। ये तो विशेषता हो गई जो आपको पता है, लेकिन कुछ ऐसे काम भी हम करते हैं जो आपको नहीं पता होंगे, है ना? सही बोल रहे हैं ना? तो वैसे क्या है, रेशनल नंबर की बहुत सारी विशेषताएं हैं, उनके बारे में अब हम लिखाने चल रहे हैं। रूही चौधरी क्लास रोज चलती है, रोज। सुनिए, पहला विशेषता है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच असंख्य परिमेय संख्याएं हो सकती हैं, इनका कोई अंत नहीं होता है। जैसे सुनिए, सुन रहे हो ना? अजी सुनिए नहीं बोल रहा हूं मैं, इधर देखिए। दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं हो सकती हैं, इनकी कोई लिमिट नहीं होती है। जैसे अगर मैंने कहा कि फोर और सिक्स के बीच में कितनी संख्याएं हैं, समझ रहे हो आप लोग? तो सिंपल में आप लोग कहोगे कि भैया फोर और सिक्स के बीच में तो एक ही संख्या है पांच।
यही कहोगे ना? लेकिन एक चीज और देखो, अभी अगर मैं बोलूं कि थ्री और सेवन के बीच में कितनी संख्याएं हैं, थ्री और सेवन के बीच में कितने नंबर हैं, तो सिंपल में आप कहोगे कि इसके बीच में फोर, फाइव और सिक्स, यही तीन है ना। हाँ, ये तो सिंपल सिंपल में जो रेशनल इरेशनल नहीं जानता वो यही कहेगा। अगर मैं बोलूं कि तीन और चार के बीच में कितनी संख्याएं हैं, तो आप सिंपल में कह सकते हो कुछ नहीं है। लेकिन अगर परिमेय संख्या की बात हो रही तो, अगर परिमेय संख्या की बात हो रही तो, तो थ्री एंड फोर के बीच में असंख्य परिमेय संख्याएं हैं, अनंत परिमेय संख्याएं, इनका कोई लिमिट नहीं है। समझ रहे हो ना? कैसे? क्या मैं बताऊं इसको, बताऊं कि ना बताऊं? चलो बता ही देता हूं जिससे आपको प्रूफ हो जाए, ठीक है। पहला प्रॉपर्टी है इसकी कि दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, इनका कोई लिमिट नहीं है। इनको निकालने का दो तरीका है। पहला तरीका देखो, फर्स्ट मेथड देखिए। फर्स्ट मेथड ये होता है कि हमें थ्री और फोर के बीच में रेशनल नंबर निकालना है ना। चलो मैंने इनको दूर दूर लिख दिया, थोड़ी दूरी बढ़ गई, अब इनमें प्यार बढ़ेगा। देखो कैसे, इधर देखो, समझो। इसका फार्मूला होता है A plus B upon two. A मतलब पहली संख्या, बी मतलब दूसरी संख्या, इसको दो से भाग करेंगे तो सात बटा दो, सात बटा दो यानी इसे हम साढ़े तीन भी कह सकते हैं। बोलो हाँ या नहीं? कह सकते हैं ना। वैसे भी तुम जानते हो कि तीन और चार के बीच में साढ़े तीन आता है, साढ़े तीन आता है ना, तीन और चार के बीच में आता है ना। तो हम क्या कह सकते हैं भैया, हम कह सकते हैं क्या, सुनो बताता हूं। देखो ये सेवन अपान टू एक संख्या आ गई इसके बीच में। अब बताओ क्या इसके बीच में और भी संख्याएं हो सकती हैं? क्या इसके बीच में और भी संख्याएं हो सकती हैं? हाँ या नहीं बोलो, फटाफट बोलो। हाँ हो सकती हैं, चलो देखो बता देता हूं, सुनो। अब क्या करोगे, अब इनके दोनों के बीच में ऐसे ही निकालोगे, इन दोनों के बीच में, ठीक है, और फटाफट आप कर ले जाओगे। देखो इधर समझो, इनको दोनों को पकड़ो, A plus B upon two, A की जगह पर तीन, बी की जगह पर seven upon two upon two, इनको हल करो भैया, कितना आएगा एक बार करके देखो, थोड़ा सा मेहनत लगेगी, भागना नहीं, सीखना है। ऊपर क्रॉस मल्टीपल करना है हमें, three plus seven upon two into इसको हल करना है, समझो। तिरछा गुणा करोगे तीन दूना छः, सात एक कम सात, दो एक कम दो, सात छः तेरह बटा दो, क्या आएगा? थर्टीन अपान टू आएगा। यानी इसके बीच में दोनों के एक परिमेय संख्या है थर्टीन अपान टू। बोलो कुछ समझ में आया कि नहीं? हम्म, आया समझ में? इस तरह से आप इनके इनके बीच में भी अब निकाल सकते हो। नहीं गलत हो गया, सॉरी, एक मिनट रुको रुको रुको, ये थर्टीन अपान टू नहीं, रुको, ये थर्टीन अपान टू तो सही है ये, लेकिन इसका मान था इतने का भाई, ये थर्टीन अपान टू तो इतने का मान था ना, नीचे दो इसमें और था, पूरा कहाँ किया अभी हम लोगों ने। सुनो, ये अकेला है, इसके नीचे वन छिपा देंगे। हाँ, ये बेचारा जोड़ीदार था, ठीक है, जोड़ी में था मतलब भिन्न के रूप में था, ये अकेला था, केवल अंश था इसका, हर नहीं था, तो इसमें हर बना देते हैं वन छिपा के। अब इनको बाहर बाहर का गुणा अंदर अंदर का गुणा करेंगे तो ये थर्टीन अपान फोर बनेगा। हाँ, तो भैया वो ये थर्टीन अपान फोर इसके बीच में आएगा, समझ रहे हो ना? यानी जो आए जो आए वो साढ़े तीन से कम होना चाहिए। अगर तेरह बटा दो करोगे तब तो साढ़े छह हो जाएगा, तो साढ़े तीन के बीच में साढ़े छह कैसे आएगा? समझ में आ रहा है? अच्छा मैं थोड़ा तेज बोल रहा हूँ ज्यादा क्या। अब इनके बीच में भी हम रेशनल नंबर निकाल सकते हैं, इनके दोनों के बीच में भी निकाल सकते हैं, इन दोनों के बीच में, फिर इन दोनों के बीच में, ऐसे ऐसे बीच बीच में पता नहीं क्या क्या होता रहेगा, कभी खत्म नहीं होगा। हम कह सकते हैं कि किन्हीं भी दो रेशनल नंबर के बीच में अनंत इनफाइनाइट रेशनल नंबर हो सकती हैं, इनमें कोई लिमिट नहीं होती है। समझ गए ना? ये पहला नियम था इसका। अभी राजपूत आ रहा समझ में? तो इसको मिटाता हूं। ये पहला था। दूसरा नियम लिखिए, नियम नहीं सॉरी, आप लिख रहे हैं परिमेय संख्या की प्रॉपर्टी, परिमेय संख्या की विशेषता आप लिख रहे हैं। पहली विशेषता थी कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं हो सकती हैं, इनकी कोई लिमिट नहीं होती है।
दूसरा, दो परिमेय संख्याओं को जोड़ने पर हमेशा सदैव ऑलवेज परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है, अपरिमेय संख्या नहीं होती है। ठीक है, ये दूसरी प्रॉपर्टी है कि दो परिमेय संख्याओं को जोड़ने पर हमेशा एक परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। जैसे आपने देखा होगा बंदर से बंदर के ही बच्चे पैदा होते हैं, कभी भालू नहीं पैदा होता। अब कलयुग में कहीं अपवाद हो जाए वो अलग बात है। भाई बोल रहे हैं ना, चूहा से चूहा ही पैदा होता, बिल्ली नहीं पैदा होती। तो वैसे इसमें क्या है, दो परिमेय संख्याओं को जोड़ने पे हमेशा जो आता है वो परिमेय संख्या ही होता है। जैसे तीन बटा दो, एक बटा तीन, इसमें जोड़ो, ये दोनों रेशनल नंबर है ना, इनको जोड़ोगे जो आएगा वो भी एक रेशनल नंबर होगा। क्या होगा? परिमेय संख्या ही होगा। तो इसको लिख लीजिए, दूसरा नियम यहीं पे खत्म होता है। तीसरे नियम पे चलिए, थर्ड नियम पे चलिए। भाई यादव जी थोड़ा तसल्ली रखिए, तसल्ली रखिए, थोड़ा पढ़ने दीजिए। जाति धर्म के चक्कर में तो बहुत कुछ बर्बाद हो रहा है, आप काहे को लगे हैं। आइए इधर काम की बात करिए। परिमेय संख्याओं को किसी भी क्रम में रखकर जोड़ा जा सकता है, इसका योग क्रम विनिमय नियम कहते हैं। परिमेय संख्याओं को किसी भी क्रम में रखकर जोड़ा जा सकता है, इसे योग का क्रम विनिमय नियम कहते हैं। जैसे कहते हैं ना, चना खाओ चाहे जिस रूप में खाओ फायदा करता है। बूढ़े बुजुर्ग लोग कहा करते थे, चाहे कच्चे खा लो, चाहे भिगो के खाओ, चाहे उसका क्या बनता है यार वो, आप लोग बताओ क्या क्या बनता है चने का। तो वैसे जो रेशनल नंबर है ना, उनको जोड़ा जाता है, तो चाहे अलट पलट के उठा पटक के कैसे भी जोड़ो, वो हमेशा क्या होगा, जो आएगा वो एक रेशनल नंबर ही आएगा। परिमेय संख्याओं को किसी भी क्रम में रखकर जोड़ा जा सकता है, इसे योग का क्रम विनिमय नियम कहते हैं। क्या कहते हैं? योग का क्रम विनिमय नियम कहते हैं। जैसे अगर तीन धन चार धन एक, इनको जोड़े हम तब आठ आएगा। अगर इनका क्रम बदल दें तब भी तो आठ ही आएगा। बोलो शिल्पी, अच्छा सत्तू बनता है, कोई कह रहा कोमरी बनता है। हाँ भाई, अलग अलग जगह पर अलग अलग चीज बनता होगा।
अब बायोलॉजी वाले अपना दिमाग अलग लगाएँगे, हम्म, कहेंगे चने का मटर के साथ संकरण करा के खाओ तो कुछ अलग स्वाद आएगा, तो इनका तो बात ही अलग है। मैथ वालों से हम बात कर रहे थे, बायोलॉजी वालों से नहीं। चलो ये ठीक है, तीसरा नियम हो गया। इनका क्रम बदलने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। चौथी प्रॉपर्टी देखिए, चौथी प्रॉपर्टी देखिए इनकी, परिमेय संख्याओं को एक समूह बनाकर भी जोड़ा जा सकता है, इससे मान पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, इसको मत लिखिए, जाने दीजिए। हाँ, परिमेय संख्याओं के लिए शून्य एक तत्समक अवयव है, अर्थात शून्य को किसी भी परिमेय संख्या में जोड़ा जाए तो योगफल वही संख्या प्राप्त होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। परिमेय संख्याओं के लिए शून्य एक तत्समक अवयव है, इसे देख लो, देख लो इसे प्यार से, तत्समक अवयव, ये हिंदी में ही पूछा जाएगा, इंग्लिश में नहीं। परिमेय संख्याओं के लिए शून्य एक तत्समक अवयव है, किसका? योग का तत्समक अवयव शून्य है। गुणन का तत्समक अवयव एक है। तत्समक अवयव का मतलब जिसके होने या ना होने से कोई फर्क ना पड़े। जैसे आजकल हम लोग, जनता लोग ना इस देश में तत्समक अवयव बन चुके हैं, इनके होने या होना होने से सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। महँगाई, अपराध बेतहाशा बढ़ रहे हैं और सरकार मस्जिद के नीचे मंदिर खोज रही है और मीडिया वाले सड़क पे ईंटा रख के भी बवाल कर रहे हैं, कह रहे हैं यहाँ तो पहले फलाना चीज था, अब इसको हटाओ सब। कहते हैं ना गड़े मुर्दे उखाड़ना। ठीक है, अच्छी बात है, मानते हैं करना चाहिए, लेकिन कुछ लोगों को करना चाहिए भाई इसको, सब लोगों को नहीं। जैसे एक घर होता है, अगर उसका मुखिया ही गड़बड़ निकल जाए और सुबह संध्या तक पत्ती बाहर निकल जाए तो घर का काम कौन करेगा? तो वैसे ये सब काम कुछ लोगों को करना चाहिए देश में, लेकिन अगर पूरा सिस्टम है वही करने लगे तो फिर क्या होगा आगे? सही बोल रहे हैं ना? चलिए वो सब करेंगे आगे, तो अभी यहाँ पे आतंकवादी घोषित कर दिए जाएँगे रात भर में, तो <laughs> फिलहाल बाद में बात करते हैं। हाँ, तत्समक अवयव, तत्समक अवयव की बात हम क्या कर रहे थे, सुनिए। शून्य, शून्य को योग का तत्समक अवयव कहते हैं, यानी इसको जोड़ने से किसी भी नंबर में कोई फर्क नहीं पड़ता है। नियम में क्या लिखोगे आप? नियम में लिखोगे परिमेय संख्याओं के लिए शून्य तत्समक अवयव है या तत्समक अवयव का कार्य करता है। समझ में आया? लिख लीजिए।
दीप शिखा राजपूत कह रहे हैं इस पे कोई कमेंट ना करो। देखो भैया अभी ना चंदन नहीं घिसा होगा, अभी बड़े हनुमान जी मंदिर आप लोग जानते हो ना, प्रयागराज में है, संगम में, आप लोगों ने सुना होगा बड़े हनुमान जी। अभी हम भी वहां से आ रहे हैं, तो हम भी हिंदू हैं, पूजा पाठ करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन जरूरत जितना उतना ही, उससे ज्यादा नहीं, समझ रहे हो? तो करना चाहिए, सब कुछ करना चाहिए, लेकिन एक लिमिट होती है ना, उसमें करना चाहिए। बाकी इस बात को किनारे करिए, फिलहाल अभी हम लोग इंपॉर्टेंट चर्चा कर रहे हैं, उस पर संडे को चर्चा करेंगे पूरा डिटेल में। रविवार को रात नौ बजे से लाइव आएंगे, फिर उसमें बातचीत होगी, ठीक है। चलिए अभी सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा किसी को, तो वो भी रखे हैं, मिलेगा। चलो <laughs> आगे अगला, यदि दो विरोधी परिमेय संख्याओं को जोड़ा जाए, यदि दो विरोधी परिमेय संख्याओं को जोड़ा जाए तो योगफल शून्य प्राप्त होता है। दो विरोधी, विरोधी का मतलब यहां पर हो गया कि दो विपरीत चिन्ह वाली परिमेय संख्याओं को जोड़ा जाए तो उनका योगफल शून्य होता है। ये आपका कौन सा छठी विशेषता है, छठवीं विशेषता है। सातवीं विशेषता लिखिए, ये पांच हो गया था, छह हो गया था, सातवां, सातवां विशेषता लिखिए। बहुत सारी विशेषताएं हैं इनकी। परिमेय संख्याओं का गुणनफल संवृत या संचरक होता है, अर्थात दो राशियों का गुणा करने पर सदैव एक निश्चित परिमेय संख्या हो जाता है। समझ रहे हो? दो राशियों का गुणा करने पर सदैव एक निश्चित परिमेय संख्या हो जाती है। कहने का मतलब इसका मुख्य जो तात्पर्य निकल रहा है वो ये है कि परिमेय संख्याओं का गुणनफल संवृत या संचरक होता है, अर्थात राशियों का गुणा करने पर गुणनफल सदैव एक निश्चित परिमेय संख्या हो जाता है। कुल मिला के आप इसे हल्के में ऐसे समझ लो कि कोई भी दो परिमेय संख्या का अगर हम गुणा करते हैं तो उसका आंसर एक फिक्स आंसर होता है, ये बदलता नहीं है। जैसे तीन का पांच में गुणा किए, चाहे दस बार करोगे पंद्रह ही आएगा, अगर सही लिखोगे तब। ऐसा नहीं है कि एक बार करोगे तो अठारह हो जाएगा, ठीक है, अठारह नहीं होगा, वही आएगा। इनको चाहे अलट पलट के कैसे भी करके करो वही आएगा, समझ रहे हो ना।
तो ये आपका हो गया अगला नियम। अगला एक और लिखिए विशेषता, लिख रहे हैं ना आप लोग परिमेय संख्या की। हाँ मैंने बोला, फिर से बोल दे रहा हूँ सातवां, परिमेय संख्याओं का गुणनफल संवृत्त या संचरक होता है। संवृत्त ऐसे या संचरक होता है। देखो अगर ईमानदारी से लिखोगे तभी अच्छा है, नहीं तो मजा नहीं आएगी। अर्थात दो राशियों का गुणा करने पर सदैव एक निश्चित परिमेय संख्या प्राप्त होती है। हो गया। दो परिमेय संख्याओं का योगफल का किसी तीसरी परिमेय संख्या से गुणा करें तो गुणनफल वही होगा जो कि उन दोनों संख्याओं में तीसरी का अलग-अलग गुणा करने से प्राप्त होगा। अगला नियम, दो परिमेय संख्याओं का, यदि दो परिमेय संख्याओं के योग का किसी तीसरी परिमेय संख्या से गुणा करें तो गुणनफल वही होगा जो उन तीनों परिमेय संख्याओं का अलग-अलग गुणा करने पर प्राप्त होगा। मतलब समझिए इसका, फिर आप लिख लीजिएगा, अभी ऐसे नहीं समझ पा रहे होंगे। इनका तात्पर्य यह है कि अगर कोई तीन संख्या है, मान लो कि तीन गुणा पांच गुणा सात, तो इनका गुणा करने पर जितना आएगा, तीन पचे पंद्रह सत्ते एक सौ पांच ना, उतना ही आएगा यदि हम इनमें से दो संख्या को जोड़ दें। हाँ यही तो बोल रहा था, और फिर उसका तीसरी संख्या से गुणा करें तब भी उतना ही आएगा, यही बोल रहा है ये। तो देखो कैसे करते हैं, ऐसे नहीं करना कि पांच तीन आठ सत्ते छप्पन अलग हो जाएगा, ये ऐसे होता है। तीन का गुणा करो इसमें सात में, प्लस पांच का गुणा करो सात में, आएगा उतना ही। क्या कितनी संख्या होनी चाहिए थी भाई? तीन सते इक्कीस, पांच सते पैंतीस, मुझे नहीं लग रहा उतना होगा। अ, एक मिनट एक मिनट रुक जाओ, पहले इसमें क्या क्या था। यदि दो परिमेय संख्याओं का योगफल का किसी तीसरी परिमेय संख्या से गुणा करें तो गुणनफल वही होगा जो कि उन दोनों में तीसरी का अलग-अलग गुणा करने से होगा। ये इनका मतलब ये नहीं है, इनका मतलब ये नहीं है। रुको बताता हूँ, एक मिनट सुनो सुनो, ऐसा नहीं है, ऐसा ऐसा ये है नहीं, इसका मतलब कुछ और था।
इसका मतलब कुछ और था, बता रहा हूँ, एक मिनट रुको। इसका मतलब कुछ और था, जैसे देखो एक एग्जाम्पल समझो, ये एग्जाम्पल थोड़ा सा अलग हो गया है, गलत हो गया, एग्जाम्पल ऐसा नहीं रहेगा, मैं कुछ और बताना चाहता था। देखो जैसे दो बटा तीन, इसका अगर हम गुणा करें एक बटा दो और एक बटा तीन ऐसे करके, इनको करके देखो कितना आएगा। नहीं इम्पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल है, मैं वही चीज बता रहा हूँ। देखो कितना आएगा ये, चाहे हम इसको ऐसे करें या फिर वन अपान थ्री को टू अपान थ्री से मल्टीपल करें, यानी ये two upon three into one upon three, और उसके बाद फिर प्लस कर दें वन अपान टू को टू अपान थ्री में, प्लस कर दें किसमें, वन अपान टू को और टू अपान थ्री से मल्टीपल कर दें। अब ये देखो इक्वल आएगा कि नहीं, बोलो ये इक्वल आएगा कि नहीं, करके देखो, करके देखो भाई। ये दो एक कम दो, तीन त्रिक का नौ, यानी दो बटा नौ प्लस ये आपका दो बटा छः। इसको कर लीजिए, एलसीएम करिए, कितना आएगा, एलसीएम कर लेंगे तो मुझे जहां तक लग रहा है वो कितना आएगा, नौ आएगा क्या। ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या जो इन दोनों से कट जाए, करके देखिए। आइए इधर साइड में देखिए, छः और नौ, दो से काटोगे तीन आएगा, नौ ऐसे लिख देंगे, तीन से काटोगे तीन त्रिक का नौ, तीन, दो तीन छत्री का अठारह, कितना आएगा, एटीन आएगा ना, एटीन आएगा साथियों। तो यहाँ पर आप एटीन लिखोगे, नौ से भाग करोगे दो आएगा, दो का इसमें गुणा करोगे चार, छः से भाग करोगे तीन आएगा, तीन दूना छः, यानी दस बटा अठारह आएगा। तो एक बात बताओ, इसको करने पर जो ये वाला था नीचे वाला, समझो एक मिनट मैं क्या बोल रहा हूं, ये और ये दोनों स्थिति में बराबर मान आएगा कि नहीं, दोनों स्थिति में बराबर मान आएगा या नहीं आएगा, बोलो आएगा ना। चाहे हम इसको हल किए तब इतना आया, इसको भी करोगे ऐसे तो इतना ही आएगा, चाहे तो करके देख लो, ठीक है। इनको चाहे आपस में जोड़ लो और फिर दो बटा तीन से गुणा कर लो, तो ये दो एक कम दो और ये तीन एक कम तीन और तीन दूना छः। देखो यहाँ पे आगे इनको कर लो, दो बटा तीन, ये दो एक कम दो, धन तीन एक कम तीन, तीन दूना छः। फाइनल में इधर दिख रहा है ना, दिख रहा है ना, ये दो बटा तीन गुणा ये पाँच बटा छः, ये दस बटा अठारह, देखो आया कि नहीं, बोलो आया ना। चाहे हम इन दोनों को जोड़ करके अलग से गुणा करें तब भी वही आया, या फिर इनको ओपन करके हमने एक्सप्लेन कर दिया तब भी वही आया।
बताओ आया कि नहीं आया? आया ना? तो यही कह रहा था परिमेय संख्या का अगला नियम कि यदि दो परिमेय संख्याओं का योगफल का, यदि दो परिमेय संख्याओं के योगफल का किसी तीसरी परिमेय संख्या से गुणा करें तो गुणनफल वही होगा जो कि उन दोनों संख्याओं का तीसरी संख्या से अलग-अलग गुणा करने पर प्राप्त होगा। बस यही तरीका था इसमें, समझ में आया ना? यानी कहने का मतलब इनका ये था, चाहे तो आप इनका अलग-अलग इसमें कर लो, फिर इसका इसमें कर लो, फिर ऐसे करके करो, चाहे इन दोनों को जोड़ लो तब इसको करो, मतलब एक होगा। वर्षा यादव समझ में आया? सभी को समझ में आ रहा है ना? याद रखना ये क्लास लाइव में ही देख सकते हो, बाद में यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। तो रात में 10 बजे से 11 बजे के बीच आप देख लीजिए, नहीं तो दिन में खोजते रहोगे, कल के जैसे मिलेगी नहीं क्लास, दिन में यूट्यूब पे मिलेगी नहीं। आइए आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला नियम, अगला नियम लिखिए। यदि परिमेय संख्या को दूसरी परिमेय संख्या से भाग दिया जाए तो भागफल वही होगा जो कि भाज्य संख्या के प्रतिलोम का गुणा करने पर प्राप्त होता है। हाँ सिंपल है। अनुपम मौर्य जी मैं फिर से बोल दे रहा हूं, पिछली डेफिनेशन सुन लीजिए। ये कह रहा है, पिछला वाला लिख लीजिए फिर से जो लोग नहीं लिखे थे। यदि दो परिमेय संख्याओं के योगफल का, दो परिमेय संख्याओं के योगफल का किसी तीसरी परिमेय संख्या से गुणा किया जाए, किसी तीसरी परिमेय संख्या से गुणा किया जाए तो गुणनफल वही परिमेय संख्या प्राप्त होगी जो कि, गुणनफल वही परिमेय संख्या प्राप्त होगी जो कि उन दोनों संख्याओं में तीसरी संख्या का अलग-अलग गुणा करके जोड़ने से प्राप्त होगा। उन दोनों संख्याओं में तीसरी संख्या का अलग-अलग गुणा करके जोड़ने से प्राप्त होगा। उसका उदाहरण अभी मैंने करवा दिया। देवांश जी नीचे नंबर चल रहा है, उन पे संपर्क करिए बाबू, नंबर पे संपर्क करिए। अगला नियम लिखिए, कह रहा है यदि परिमेय संख्या को, किसी परिमेय संख्या को दूसरी परिमेय संख्या से भाग दिया जाए तो भागफल वही होगा जो कि भाज्य संख्या के विलोम का गुणा करने पर प्राप्त होता है। पहले सुन लीजिए, फिर मैं लिखवा दूंगा दोबारा से, अब नंबर नहीं डालूंगा। देखो इनका तात्पर्य यह है कि यदि तीन बटा पांच को हम भाग करेंगे छह बटा ऐसे देख लो, मान लो दस बटा छह से, ठीक है, समझना। तो इसका आंसर वही होगा, इसका आंसर वही होगा जो कि इस संख्या यानी भाज्य संख्या को हम पलट दें, विलोम कर दें, यानी छह बटा दस का गुणा करने पर प्राप्त होगा, वही आएगा। बस यही बोल रहा है ये, बस और कुछ नहीं। ठीक है, बात पक्की ना, कोई दिक्कत नहीं किसी को, एनी प्रॉब्लम नहीं ना? चलो ओके, चलो सुनो इधर, समझ में आया कि नहीं? देखो एक बार फिर से सुन लो। ये कह रहा है कि यदि दो परिमेय संख्याओं को, रुक जाओ एक मिनट, मैं बताता हूं कैसे कैसे लिखना है, समझ तो जाओ बस, पहले समझ लो। इसका कहने का ये मतलब है कि यदि दो परिमेय संख्याएं हैं अलग अलग, इनको एक दूसरे में क्या करना, भाग करना है, तो इसका जो आंसर आएगा भाग करने पर वो वही होगा जो कि इस संख्या को इस संख्या के विलोम से गुणा करने पर मिलेगा। समझ में आया? यानी जो आंसर इसको ऐसे भाग करने पर मिलेगा वही आंसर इसी संख्या को इस संख्या के उल्टा से गुणा करने पर मिलेगा। मतलब संख्या उलट के गुणा करोगे तभी वही मिलेगा। समझ में आया? यही इसका मतलब था बस, और कुछ नहीं। ओके, अगला है, दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल एक हो तो उनमें से प्रत्येक एक दूसरे की व्युत्क्रम होगी। यदि दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल एक हो तो उनमें से प्रत्येक एक दूसरे की व्युत्क्रम होगी। कोई दो संख्या बताओ जिसका गुणनफल एक हो, बताइए, जवाब दीजिए। कोई दो परिमेय संख्या बताओ जिनका मल्टीपल करने पर वन आए। ये परिमेय संख्या की प्रॉपर्टी है, हमने दस ग्यारह प्रॉपर्टी लिखवाया, सात तक नंबर डाला था। भाई बोलो, अगर नहीं आ रहा है तो नो लिख के कमेंट करो या ओ नो कि मुझे नहीं आ रहा है, लेकिन बोलिए जरूर।
दो संख्या बतानी है, एक थोड़ी बतानी है। इनका तात्पर्य ये है समझो कि जैसे छः बटा मान लो पाँच है, हम्म, और एक दूसरी संख्या है पाँच बट्टा छः, इनका अगर गुणा करेंगे चच्चा लोग तो वन आएगा। क्या आएगा? वन आएगा। बोलो आएगा ना? तो इनका कहने का ये मतलब था कि यदि किसी भी दो परिमेय संख्या को गुणा करने पर एक आता है तो वह एक दूसरे की व्युत्क्रम होती हैं, यानी अपोजिट होती हैं। कहने का तात्पर्य इनका ये है कि अगर मैं बोलूं कि छह बटा पांच का व्युत्क्रम बताओ, छह बटा पांच का व्युत्क्रम बताइए तो क्या होगा? सिक्स अपान फाइव का आप अपोजिट नंबर बताओ तो क्या होगा? भाई सिंपल है, यही फाइव अपान सिक्स होगा, कुछ नया नहीं है, है वही बात, बस आपको समझना पड़ता है इसमें। ओके, चलिए आगे बढ़े, डन। इसमें है तो बहुत यार, लिखवाएं तो चाहे दिन भर लिखवाते रहें। क्या कह रहे हो कि और लिखवाएं? आप लोग कह रहे हो और लिखवाएं कि नहीं? यदि एक ऋणात्मक परिमेय संख्या को दूसरी धनात्मक संख्या से अथवा धनात्मक को ऋणात्मक से भाग दिया जाए तो भागफल सदैव ऋणात्मक परिमेय संख्या प्राप्त होता है। वैसे मैं ये तो बता दिया हूँ चिन्ह वाला, अभी स्टार्टिंग में बताया था ना चिन्ह वाला, जब रात नौ बजे वाली क्लास में, रात नौ बजे वाली क्लास में बताया था ना चिन्ह वाला लफड़ा सारा बताया था ना। तो इसको और डिटेल में हम आपको PVR Study के Telegram channel पे भेज देंगे, ठीक है। देखिए उसकी लिंक जो है ऊपर पिन की गई है, उसकी लिंक ऊपर पिन की गई है, आप वहां से जाके Telegram channel ज्वाइन कर लेना, इसको डिटेल में और भेज दिया जाएगा। साहचर्य नियम, तत्समक नियम, अब ये सब अब नहीं लिखवाएंगे, बहुत हो गया, अब ओवर हो रहा है। अब ये बताओ कि हाँ, गुणात्मक प्रतिलोम सुन लीजिए, गुणात्मक प्रतिलोम और योगात्मक प्रतिलोम बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनो। योगात्मक प्रतिलोम वन अपान थ्री का योगात्मक प्रतिलोम बताओ, योगात्मक प्रतिलोम।
वन अपान थ्री का योगात्मक प्रतिलोम बताइए। नहीं पता है? देखो भाई सिंपल है, ये बिल्कुल सिंपल है। योगात्मक और गुणात्मक प्रतिलोम में अंतर है, याद रखना। योगात्मक और गुणात्मक प्रतिलोम में अंतर है। सोनी मौर्य इलाहाबाद, आप जवाब दीजिए, बस सिर्फ आंसर बताइए। सुजीत मिश्रा चिन्ह बदल के बता रहे हैं, ठीक है सुजीत जी, बहुत अच्छे, वेरी गुड, ठीक है। देखिए जो योगात्मक प्रतिलोम होता है साथियों, उसमें क्या होता है कि चिन्ह वगैरह बदल जाता है और फ्रैक्शन क्या होता है, पलट जाता है कि नहीं। हम्म हम आज आपको सिर्फ गुणात्मक प्रतिलोम के बारे में भी बात करेंगे। लिखिए, गुणात्मक प्रतिलोम में जबकि क्या होता है, इसमें इसमें चिन्ह नहीं बदलता है, इसमें चिन्ह नहीं बदलता। जैसे माइनस छह बटा सात का अगर पूछेंगे तो माइनस सात बटा छह होगा, केवल भिन्न पलट जाएगी बस गुणात्मक प्रतिलोम में, ठीक है, गुणात्मक प्रतिलोम में। तो माइनस छह बटा सात का गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा, इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या होगा? देखो इसमें चिन्ह नहीं बदलेगा, याद रखना, ये माइनस का माइनस ही रहेगा, छह बटा सात बटा छह। अगर इनका हम गुणा कर दें तो क्या होगा जानते हो दोनों का, ये छह बटा सात माइनस में ये सब कट जाएंगे, कुल मिला के वन आ जाएगा। तो वैसे इसमें भी होता है, इसका जस्ट उल्टा। स्नेहा तिवारी तीन दिन पढ़ाते थे, ये कौन कहा? डीएलएड में तो रोज चलता है, इसमें तीन दिन कहा था। तो अभी हम आज सिर्फ गुणात्मक प्रतिलोम की बात किए हैं, योगात्मक के बारे में मैंने कुछ नहीं बताया। योगात्मक प्रतिलोम में सिर्फ चिन्ह बदलता है बस, ठीक है, सिर्फ चिन्ह बदलता है, बाकी कुछ नहीं होता। चलो उसमें बता देते हैं। अगर किसी भी नंबर का योगात्मक प्रतिलोम बोलेंगे तो केवल चिन्ह बदलेगा। जैसे देखो, अगर मैं बोलूं आठ का योगात्मक प्रतिलोम, योगात्मक प्रतिलोम बताओ क्या आएगा?
आठ का योगात्मक प्रतिलोम क्या होगा? भाई सिंपल है, इसमें सिर्फ़ चिन्ह बदलता है योगात्मक प्रतिलोम में तो आठ का योगात्मक प्रतिलोम माइनस आठ होगा बस। लेकिन अगर गुणात्मक प्रतिलोम तो गुणात्मक प्रतिलोम अगर इसका बोलते तो तो भैया हो चिन्ह नहीं बदलता। ये चिन्ह जो है प्लस का प्लस ही रह जाता है, ये पलट जाता फ्रैक्शन, वन अपान एट हो जाता। ये गुणात्मक में वन अपान एट आएगा, योगात्मक में माइनस एट आएगा। समझ में आया ना? यही अंतर है दोनों में। किसी को कुछ कहना है तो बताइए। कुछ कहना है किसी को क्लास के बारे में? नहीं ना? अब परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्या निकालना, अभी लास्ट में हम क्लास की लिंक आपको पेस्ट कर देंगे, जाके देख लेना। इसमें ये एक टॉपिक है कि दो परिमेय संख्या के बीच में परिमेय संख्या निकालना, इसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है? समझ में आ रहा है ना? देख लेना इसको। ओके, तो और क्या किया जाए? ये चैप्टर खत्म होता है आपका, अब अगला चैप्टर शुरू होगा। बता रहा हूं, बता रहा हूं, सब्र करिए, दिल थाम के बैठिए। ये समीकरण है, ये क्या है? सर्वसमिका। सर्वसमिका। देखो भैया, इनको इंग्लिश में इक्वेशन बोलते हैं, इनको आइडेंटिटी बोलते हैं। अगर आप लोग कहो तो मैं लिख दूं, आइडेंटिटी बोलते हैं इंग्लिश में, उनको इक्वेशन बोलते हैं, ठीक है। आइडेंटिटी लिख देता हूं, चलो इक्वेशन लिख दूं कि रहने दूं? ओके, आइडेंटिटी। देखिए इनमें अंतर क्या होता है, सिंपल सा अंतर है। अ, अक्सर इसमें पढ़ने वाले लोग सब जानते हैं, कोई अनजान नहीं है। आपने सुना होगा एक नाम, ये ये सुना होगा बहुत, अब बोल नहीं रहा हूं मैं, आप समझ गए है ना। इसमें क्या होता है, कुछ लोग भाई किसी एक ही के साथ रिलेशन में खुश रहते हैं, संतुष्ट रहते हैं, आगे अपनी जिंदगी में कुछ ना कुछ करते रहते हैं। और कुछ लोग क्या करते हैं, जहां मौका देखा वहीं जुगाड़ लगाया, वहीं बदल गए, समझ रहे हो। तो इसमें एक ही बंदे के साथ, एक ही पर्सन के साथ खुश रहने वाले कौन से हैं?
ये है और ये क्या है, ये पल पल में बदलने वाले हैं। अभी देखो समझो कैसे, सुनो और समझो, मैं बता रहा हूं। यानी सर्वसमिका किसी एक निश्चित मान के लिए ही संतुष्ट होती है। सर्वसमिका किसी एक निश्चित मान के लिए ही संतुष्ट होती है, जबकि समीकरण अलग अलग मान के लिए भी इसकी अलग अलग कंडीशन होती है। ये देखिए, मजा आया ना थोड़ा सा? आप देखिए समझिए, मैं बताता हूं कैसे, सुनिए। इसमें ना सिचुएशन के अकॉर्डिंग चेंजिंग होती रहती है, बट इसमें नहीं होता है। दोनों में यही अंतर है, बाकी कोई अंतर नहीं है। उदाहरण के तौर पे देखिए, जैसे ये सर्वसमिका आपने पढ़ा होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर पढ़ा है ना आपने? ये तो सिंपल वाली है, मैं इसी के अकॉर्डिंग आपको समझा रहा हूं, बाकी अभी और मिलेगा। ये होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, होता है ना? हम्म, होता है। अब देखो इधर साइड में अगर हम इक्वेशन में बात करें, समीकरण में, यहां पर देखो, सुनो और समझो भैया, समझो समझो। जैसे अगर मैंने यहां पर लिखा यक्स का स्क्वायर, समझते जाओ, प्लस पांच यक्स प्लस वन इक्वल पच्चीस, तो क्या आप लोग यहाँ डिसाइड कर सकते हो कौन समीकरण है कौन सर्वसमिका है? डिसाइड कर सकते हो क्या? हम्म, क्यों? इसमें अभी थोड़ा आपको कम समझ में आएगा। पहले हम आपको बेसिक और थोड़ा पीछे ले चल के बताएं क्या, मुझे लग रहा है इसमें अभी आपको थोड़ा कम समझ में आएगा। आ, इसको भी हम आपको बताएंगे। वैसे आप इतना समझ लो जो मैंने बताया एक चीज कि किसी एक निश्चित मान के लिए जो है इसके मान जो है वो अलग अलग होते हैं। अगर कुछ और रखोगे तो दूसरे का मान कुछ और मिलेगा, उसमें कुछ और रखोगे तो कुछ और मिलेगा, लेकिन इसमें दोनों के एक निश्चित मान रखने पर ही दोनों बराबर होते हैं। लेकिन इसके और पीछे भी थोड़ा बेसिक आपको बताना चाहिए, नहीं तो यहाँ से आप लोग को मुझे नहीं लगता कि थोड़ा गड़बड़ हो जाएगा, ये बहुत आगे हो जाएगा। ये मैं कल पूरा करवाऊंगा इसके आगे, लेकिन अभी थोड़ा और पीछे चलिए, अभी थोड़ा और पीछे चलिए, क्योंकि मैं बहुत बेसिक से पढ़ाना चाहता हूं कि आप सभी को समझ में आए। सुनिए, ये बहुत आगे हो जाएगा।
देखिए समीकरण होता क्या है, सुनिए। समीकरण के पहले साथियों आपको ये आना चाहिए, ये चर अचर, जिन्हें वेरिएबल बोलते हैं और जिन्हें कांस्टेंट बोलते हैं, ठीक है। वेरिएबल और कांस्टेंट, पहले दो चार कदम और पीछे चलिए क्योंकि वहां तक पहुंच जाएंगे तो कुछ लोग के पल्ले नहीं पड़ेगा। क्या आप जानते हैं ये वेरिएबल क्या है, कांस्टेंट क्या है? जानते हैं क्या है? अगर जानते हैं तो बोल दो हाँ क्या है, जानते हैं, बताओ। नहीं जानते हो सुनो। देखिए साथियों वेरिएबल वो होते हैं, आप एक लाइन में सुन लो कि ए से लेकर के जेड तक जितना भी लेटर आप यूज करते हो, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T Z तक, वो सभी वेरिएबल कहलाते हैं, जिन्हें चर पद बोलते हैं। हम्म इनके मान समय समय पर बदलते रहते हैं, कभी भी स्थिर नहीं होते हैं सिचुएशन के अकॉर्डिंग। जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में आपको स्टोरी बताया था यहाँ लिख के, देखा ना था आप लोगों ने, तो ये उनकी तरह होते हैं भाई, निहायत बेईमान होते हैं, धोखेबाज बेवफा मक्कार तरह होते हैं। और ये एकदम पतिव्रता पत्नीव्रता जैसे होते हैं, कभी नहीं बदलते हैं, मर के भी साथ निभाते हैं। कैसे देखो ये क्या है, ये वन से लेकर के अनंत तक जितनी भी गिनतियां होती हैं वो सभी अचर पद या कांस्टेंट कहलाते हैं। इनके मान एकदम चट्टान की तरह निश्चित होते हैं, कभी चेंज नहीं होते हैं कहीं, कभी चेंज नहीं होते हैं कहीं, चाहे इक्वेशन हो चाहे भाग सवाल जोड़ घटाना गुणा भाग कुछ भी हो, कहीं बदलते नहीं, ये वो निश्चित रहते हैं। समझ गए ना? यानी जितने भी लेटर आप यूज करते हो मैथमेटिक्स में वो सभी वेरिएबल यानी चर कहलाते हैं, जितने भी नंबर यूज करते हैं वो सभी अचर या कांस्टेंट कहलाते हैं। इसलिए मैं आपको थोड़ा और पीछे ले आया जिससे कि आप समझ सकें। रूबी कुमारी को मैंने परमानेंट ब्लॉक कर दिया है, बहुत डिस्टर्ब करती भाई, जो भी लिखने लगती एक है चीज, हमेशा हमेशा एक है चीज। चलो समझ गए ना। अब साथियों आता है एक नया पॉइंट, इसमें एक नया पॉइंट आता है, वो क्या है? अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, बीजगणितीय व्यंजक। अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन यानी बीजगणितीय व्यंजक। सुनिए, बीजगणितीय, ये अलजेब्रा मैं बिल्कुल जीरो से पढ़ा रहा हूं, इसमें याद रहे अलजेब्रा है बिल्कुल जीरो से, क्योंकि आपका जो चैप्टर है ना समीकरण पर आधारित है, तो मुझे उसकी नींव मजबूत करनी पड़ेगी तभी आपको समझ में आएगा। ठीक है, सुनो, बीजगणितीय व्यंजक, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन।
एक्सप्रेशन। सुनिए इसके बारे में, ये जो चर और अचर होते हैं ना, इनको जोड़ घटाना गुणा भाग कुछ भी क्रिया प्रक्रिया करके जो बनता है उसी को अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कहते हैं। जैसे मान लो इसमें से मैंने यक्स ले लिया, तीन यक्स प्लस वन, तो ये क्या हो गया, एक प्रकार से आपका बीजगणितीय व्यंजक हो गया। समझ में आया? हम्म, आया समझ में? हाँ बिल्कुल, कांस्टेंट जो आप बोल रहे हैं बिल्कुल सही है भाई लिम्बो जी। निगेटिव भी हो सकता है, लेकिन अभी हमें इन लोगों को डीएलएड में पढ़ाना है तो ज़्यादा बहुत गहराई में नहीं उतरना है। जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर कोर्स और पढ़ने वालों को ध्यान में रख करके, अगर बहुत ज़्यादा दे दिया जाएगा तो ये हजम नहीं कर पाएंगे, तो भाई लिमिट में। इसमें चर अचर में आपको अभी और भी डिटेल में बहुत कुछ बताई जा सकती है, लेकिन आप डीएलएड यानी बीटीसी कर रहे हैं, कक्षा पाँच के लेवल आठ के लेवल का आपके क्वेश्चन आता है, तो मैं बहुत डिटेल में इसमें नहीं जाने वाला हूँ, नहीं टाइम भी लगेगा, आपको पल्ले भी नहीं पड़ेगा। हम्म, चलो, तो ये हो गया अलजेब्रिक एक्सप्रेशन। क्या आप लोग इस तरह का कोई और एग्जाम्पल बताएंगे? इस तरह का कोई और एग्जाम्पल बताएंगे? देखो कुछ भी लिख लो एक और, मान लो आप नाइन बी प्लस ए, ये भी आपका अलजेब्रिक एक्सप्रेशन हो गया। कुल मिलाकर के चर और अचर का मिला करके बने बस कुछ भी, ठीक है। जैसे मान लो मैंने seven into A into C कर दिया, मतलब सेवन ए सी, ये भी हो गया। ये समझ गए ना आप? सब कुछ बता रहे हैं बिल्कुल मनीष जी, बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़े, आप लोग सेशन को लाइक जरूर करो भाई, ये आपकी जिम्मेदारी है, इसे दिमाग में अपने रख के चलिए, रख के चलिए। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए इधर साइड समझिए, ये हो गया। इसमें एक लिखिए गुणांक यानी कोफिशिएंट, एक और चीज लिखिए नीचे गुणांक। मैं बहुत मजेदार टॉपिक शुरू किया था आज, लेकिन वो थोड़ा आगे बढ़ गए थे ज्यादा। गुणांक, कोफिशिएंट, ये कौन से जानवर का नाम है? देखो सुनो और समझो। जैसे अगर मैंने लिखा यहाँ पर सेवन यक्स का स्क्वायर वाई, तो साथियों अगर मैं इसमें पूछूं, इसको तो बाद में पूछूंगा, पंद्रह बी, अगर मैं इसमें बी का गुणांक पूछूं तो क्या आएगा जानते हो?
हाँ? नहीं जानते हो? सुनो, इसको मैं 15 इंटू बी कर सकता हूँ, तो बी का गुणांक जो इसके साथ में चर पद लगा है, कांस्टेंट लगा, वही आंसर होगा। बी का गुणांक 15 है। समझ में आया? वैसे अगर मैं इसमें y का गुणांक पूछूं तो क्या आएगा? एनीवन कोई बताएगा? देखो भैया y को अलग कर दो इससे बस, यानी हम सेवन यक्स का स्क्वायर इंटू वाई कर सकते हैं, और अगर y का गुणांक पूछेंगे बाबू तो सेवन एक्स का स्क्वायर होगा, सेवन एक्स का स्क्वायर। ये चीज आपको ध्यान रखना है कि पूछा क्या जा रहा है, ठीक है, क्या पूछा जा रहा है ये आपको अपने दिमाग में जेहन में रखना है। समझ में आया सभी को? तो चलो फिर ठीक है, लगे हाथ एक चीज और बताओ, ये बताइए कि एक बटा पांच one upon five x square, इसमें यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है? माइनस थ्री सी का स्क्वायर, इसमें सी स्क्वायर का गुणांक क्या है? अभी राजपूत, तबस्सुम, रुचि, गौतम, ओके चलो। इसमें भैया एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यानी गुणांक क्या है? वन अपान फाइव है। क्या है? वन अपान फाइव। समझ में आया? थोड़ा बहुत आया समझ में? इसमें सी, ये थोड़ा इसमें सट गया इसलिए थोड़ा आपको कम सी समझ में आ रहा होगा। ये सी स्क्वायर का गुणांक माइनस का थ्री है, याद रखना, चिन्ह के साथ लिखते हैं। अफनेहा तिवारी गलत है, प्रभात तिवारी, ओम चौधरी गलत है। क्या है? माइनस थ्री। ये बहुत छोटी छोटी चीजें आपको आनी चाहिए थी, आ, क्योंकि हम समीकरण शुरू कर रहे हैं और अगर समीकरण के पहले ये नहीं आई तो समीकरण नहीं पल्ले पड़ेगा। ठीक है, समझ रहे हैं ना? समझ रहे हैं ना? कल मैं डिटेल में बताऊंगा समीकरण के बारे में जो अभी मैं दे रहा था, लेकिन आज अभी ये बताना अच्छा नहीं है। आज अभी इनकी और भी थोड़ा सा बेसिक चीजें सीखना आपको जरूरी है। तो ये समझ गए? अब मुझे ये बताओ कि माइनस तीन बटा सात यक्स स्क्वायर वाई, इसमें यक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होगा? यक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कोई बताएगा एनीवन? कोशिश कर लो, जाता क्या है बताओ ना। चलो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन पे मैं आगे बढ़ रहा हूं, ध्यान देना।
ये आप सभी समझ गए ना? हम्म, समझ गए कि नहीं समझ गए? चलो ठीक है, एक और छोटा सा कर लो। जैसे मैंने लिख दिया nine x thirty five A C. मुझे इसमें से आप लोग वेरिएबल बताइए, कौन कौन वेरिएबल है। एक्सरसाइज करवा रहा हूं बहुत छोटा छोटा, इसमें आप लोग वेरिएबल बताओ। वेरिएबल श्वेता यादव, शिल्पी सॉरी शिल्पा, अखिलेश, उपासना, विशाल, शालिनी, वीर बहादुर, वेरी गुड, बहुत अच्छे, सिंपल है भैया हो। इसमें यक्स स्क्वायर का पूछा था ना बाबू, तो यक्स का स्क्वायर को छोड़ के बाकी जो है वो सब गुणांक ही है। तो माइनस का तीन बटा सात है और साथ में y था तो y को भी ले लेंगे, इसको छोड़ना नहीं, ठीक है। इसमें मैंने z तो नहीं लिखा उपासना जी कहीं पर। हम्म, x है, a है, c है, ये क्या है? वेरिएबल है। सबको समझ में आया? नौ बटा तीन तो मैं कहीं लिखा ही नहीं, कौन सी दुनिया में जी रही हो? मंगल ग्रह से आने वाले थोड़ा सा धरती पर भी रहम बरपाइए। हम्म, आइए सुनिए, अब इधर साइड में आइए, इधर साइड में आइए, सुनिए सुनिए सुनिए। तो ये आप लोग कर लेंगे, सभी कर लेंगे। अच्छा ठीक है, अगर इसको कर लेंगे तो हम थोड़ा सा और स्टेप बढ़ाते हैं। कल तो हम आपको मेन टॉपिक पढ़ाएंगे, समीकरण सर्वसमिका, जो अभी मैंने बताया था शुरू में। सुनिए, अगर मैंने कहा कि यक्स का square plus one equal five, हम्म, इसमें से मैं आपसे यक्स का मान पूछूं तो क्या आएगा? कितने लोग हैं जो बता लेंगे? बताइए, कितने लोग हैं जो बता लेंगे इसमें? यक्स का मान बताओ। नाइन वाई का स्क्वायर माइनस का थ्री इक्वल, अगर मैं जीरो कर दूं तो क्या इसमें से y का मान आप बता लोगे? नहीं बता पाओगे तो कोई बात नहीं, मैं कल सब बताऊंगा। अभी मैं बहुत सारी चीजें यहाँ पे बताने वाला हूँ, कोशिश कर लो बस एक बार। हाँ, क्यों तरसता है रे तू बंदे, जल्दी ही मंजरेगा बंदर। मैं क्या बोल गया, कोई सुन पाया? जल्दी ही बदलेगा मंजर। चलो, तो ये यक्स का स्क्वायर इक्वल फाइव ऐसे रहेगा, इज्जत के साथ लिखा रहेगा। ये वन इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा भैया, समझ रहे हो? और फिर ये घट जाएगा तो फोर आ जाएगा, यानी यक्स का स्क्वायर इक्वल फोर आ जाएगा। जगह नहीं है, सकते हम समाधान नहीं करेंगे, इधर साइड लिख लेंगे, ये इतना हो जाएगा।
मतलब दो आएगा। कितना आएगा? दो। श्वेता यादव, अंकिता सिंह, रेनू यादव, वीर बहादुर, शिल्पा, दीपशिखा, अखिलेश। ठीक है, गुड, वेरी गुड। आइए इसमें देखो y का हमें मान निकालना है। भैया हो इनको ऐसे लिख लो चुपचाप, ये तीन उधर जाएगा तो प्लस का तीन हो जाएगा, और यहाँ पर अब y का स्क्वायर लिखोगे, ये तीन, ये गुणा में है, इधर जाएगा भाग में हो जाएगा, हाँ सही ना, ये कट जाएगा वन अपान थ्री, यानी हम कह सकते हैं कि y equal under root one upon three. अब इनका वर्गमूल निकलेगा नहीं तो ये उतना ही आएगा। रंजीत गाजीपुर, बहुत अच्छे भाई रंजीत, वेरी गुड, बहुत अच्छे, वेरी गुड। समझ रहे हो कि नहीं? ईमानदारी से बताना। अगर समझ में आ रहा है तो आपको आपके उनकी कसम भैया लाइक तो कर दो फट से, चलो हम्म क्लास को लाइक कर दो फट से जल्दी से। अब इतनी बड़ी कसम को अगर अनदेखा करोगे तो फिर सुबेरे से ले लात मुका शुरू हो जाएगा। चलिए हो गया, आगे बढ़े। आइए सिक्सटी एट लाइक था, मैं देख रहा हूँ दो तीन लोगों को डर लग रहा है, उन लोगों ने किया है, बाकी लोग नहीं डर रहे हो का? अच्छा ठीक है, देखते हैं कल, रोना नहीं आके क्लास में सबसे पहले। अब सुनिए इधर अगला, आ, तीन यक्स का स्क्वायर प्लस सेवन, ठीक है, इक्वल नाइन, लेकिन कुछ बन नहीं रहा अच्छा सा, ऐसे नहीं मजा आएगी, इसको जाने दो, ऐसे रहने दो। यक्स का स्क्वायर लिखो प्लस सेवन बत्तीस, यहां से यक्स का मान क्या आएगा? अरे वाह, सब लाइक कर दिए, मतलब इतना बड़ा डर, मुझे पता था कौन सी नस कमजोर है भाई। चलो इसमें यक्स की वैल्यू बताओ। <laughs> ये कोई कह रहा है कि उनकी कसम मत खिलाया करिए नहीं तो हार्ट अटैक आ जाएगा। चलिए ठीक है, ओके। इसमें से जल्दी करो भाई, यक्स का मान बताओ, और इसमें y का स्क्वायर माइनस वन इक्वल फिफ्टीन, इसमें y का मान क्या आएगा? देखिए आज ना मैं आपको वो जियो वाला ऑफर देखे थे आप लोग कि नहीं?
शुरू शुरू में जियो आया था तो पहले फ्री दिया तीन महीना, फिर छह महीना, फिर साल भर, फिर ये दिया, फिर वो दिया, फिर दय पटकना शुरू किया ना। वैसे आज मैं आपको इसमें ऑफर दिखा रहा हूँ अभी। अभी आपकी थोड़ी थोड़ी लत लग जाए किसी चीज़ की, समझ रहे हो? उसके बाद कल ना हम आपको इसमें बड़ा बड़ा क्वेश्चन करवाएंगे, फिर आप भाग नहीं पाएंगे, फिर मजबूरी में आप लोग हल करेंगे, समझ रहे हैं ना? इसलिए आज हम छोटे छोटे क्वेश्चन करवा रहे हैं कि आप लोग थोड़ा मोटिवेट हो जाएं, समझ रहे हो ना? आदत बहुत बुरी चीज होती है, आदत बहुत बुरी चीज होती है। अगर आप किसी बगीचे में जा करके किसी पेड़ के पास रोज बैठना शुरू कर दीजिए आधा घंटे रोज, डेली रेगुलर, और दो तीन महीना आप बैठिए और एक दिन जाइए वहां पर वो पेड़ ना रहे, बताइए कैसा लगेगा? बड़ा अजीब टाइप का लगेगा ना। अरे यहाँ तो खाली खाली लग रहा है, वहां तक छाया रहती थी उसकी, वहां तक पत्तियां गिरती थी, अरे वहां तो हम लोग ऐसा ऐसा पता नहीं क्या क्या याद आएगा ना। तो वैसे क्या है, अभी इसमें आप लोगों की मैथ पढ़ने की आदत पड़ रही है, आदत पड़ जाएगी फिर आप बेहतर से बेहतर कर पाओगे। ऐसे ही कुछ लोगों को आदत पड़ जाती है किसी कुछ लोग की, तो वो लोग क्या कहते हैं, उसने तो मेरा तोड़ दिया। भाई तोड़ता कोई नहीं है, तुम खुद तोड़वाने के लिए रेडी हो तो क्या करें। चलिए देखिए, इन बातों में अनुभव और भावना, फीलिंग, पता नहीं क्या क्या शामिल है। यक्स स्क्वायर इक्वल ये थर्टी टू ऐसे लिखेंगे, ये सेवन इधर से इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, फाइनल में यक्स का स्क्वायर इसमें से घटेगा भैया सात पच्चीस आएगा। कितना आएगा? पच्चीस आएगा ना। अब इसका यक्स का स्क्वायर इधर से जब वर्गमूल करोगे तो पांच आएगा, फाइनल में चुप्पे से लिख लो पांच आएगा। कितना आएगा? फाइव आएगा ना। हाँ मुझे लग रहा है आज हंड्रेड पार हो जाएंगे। चलो इसमें कितना आएगा, इनको घेर दो अलग से। इसमें देखो बाबू y का स्क्वायर ऐसे लिख लोगे सिंपल में, बराबर ये पंद्रह ऐसे उतार लोगे, ये वन इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, समझ गए ना। तो y का स्क्वायर इक्वल सिक्सटीन यानी y इक्वल चार आएगा। समझ में आया? कोई कह रहा है कि आप बहुत धोखा खाए हैं, ये जिंदगी एक धोखा है, समझ रहे हो? ये मत सोचिए कि कोई बहुत धोखा खाया या कोई बहुत प्यार में जी रहा है या क्या है कैसे है। वो लाइनें नहीं सुना क्या आप लोगों ने? तूने जो कमाया बंदे दूसरा ही खाएगा, खाली हाथ आया तू खाली हाथ जाएगा। जो खाली हाथ जाएगा खाली हाथ आया तो फिर इसमें प्यार और धोखा कहाँ है? साथ नहीं जाने वाला कोई, समझ रहे हो? हम्म जो लोग कहते हैं ना, देखो सिंपल सी बात है, आप पहले जान जाओ कोई अगर आपसे बात छुपाई गई है तो आपके लिए अच्छी बात है, नहीं लास्ट में आप मरने लगे और कह रहे हो भैया मुझे पानी दे दो, अब मैं जाने ही वाला हूँ, वो बोले नहीं देंगे, क्या कर लोगे? तो लास्ट टाइम में पता चलेगा तो क्या कर पाओगे, इसलिए पहले ही जान गए कैसे है कौन, तो ये बेहतर होता है।
है ना? ये बेहतर होता है, इसलिए आप पहले ही कुछ चीज अगर जान जाओ तो वो अच्छी बात है। अनुभव हर जगह से मिलता है, चाहे कहीं दूसरे के साथ हो या अपने साथ हो, सीखना चाहिए। समझ रहे हो ना? हम्म, सीखना चाहिए। चलिए आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन यहाँ पर फाइव यक्स का स्क्वायर प्लस नाइन इक्वल, हाँ इक्वल का लिखोगे भाई? पांच से भाग दे दो जिसे तो कुछ बन जाए। चलो कुछ भी लिख दो, अब की बार जो भी आ जाएगा भगवान भरोसे। कितना आएगा इसमें? इसमें यक्स का स्क्वायर क्या आएगा? जवाब दीजिए, बिल्कुल कोशिश करिए, एक बार नहीं आएगा तो बताना, मैं आसान आसान दे रहा हूँ, बड़े बड़े नहीं। देखिए कल मैं आपको इक्वेशन पढ़ाऊंगा, आज मैं आपको सिर्फ अभी लाइन पे ला रहा हूं, पटरी पर बस। सुनिए इधर साइड में और आगे, यक्स का स्क्वायर प्लस नाइन इक्वल काहे को वही कर रहे हैं हम, उनचास, फिफ्टी एट। अच्छा इसमें यक्स का मान नहीं, आप इसमें ए का मान बताओ क्या आएगा? ए का मान कौन बता लेगा भाई? ट्राई तो कर लो ना एक बार। <laughs> गौतम जी बोल रहे हैं कि चौतरफा ज्ञान मिल रहा है। जी बिल्कुल मिल रहा है, बस लेते रहो। ये ज्ञान भी जरूरी है क्योंकि क्लास में लोग भाग जाते हैं, तो लोगों को जोड़ कर रखने की भी एक डोर होनी चाहिए जिसे लोग जुड़े रहें। कुछ लोग पढ़ने के लिए जुड़े हैं, कुछ लोगों का आपस में गड़बड़ चल रहा है तो उसका थोड़ा समाधान चाहते हैं, उसके लिए भी जुड़े हैं। ठीक है, जुड़े रहो कैसे भी। ये मैंने ए लिखा है, तो देखो भैया इसका पहले बता देता हूँ। ये ए का स्क्वायर इक्वल फिफ्टी एट, ये प्लस का नाइन है, इधर जाएगा माइनस का हो जाएगा, और ए का स्क्वायर इक्वल इसमें से नौ घटेगा तो फोर्टी नाइन आएगा, तो ए बराबर आएगा चच्चा फोर्टी नाइन, इसका वर्गमूल करोगे तो ए का मान आपका प्लस माइनस सात आएगा। अब ये मत पूछना ये प्लस माइनस काहे को आता है, नहीं तो ये डीएलएड की क्लास है, फिर ये क्लास लेवल कुछ और हो जाएगा। छाप लीजिए फटाफट, बीच बीच में मैं याद दिलाता रहूं, क्लास को लाइक करते जाइए। मैं एक एडवर्टाइजमेंट दिखाऊंगा, पूरा देखना, भागना नहीं, ठीक है? पूरा देखना, भागना नहीं, देखना फिर आना।
तूने जो कमाया बंदे दूसरा ही खाएगा, और खाली हाथ आया था तू खाली हाथ जाएगा। देखो अभी थोड़ा थोड़ा ना मुझे गाने का वो हो रहा है, क्या बोलते हैं, शौक चढ़ रही जिसे बोलते हैं, जरूरी है। आ, तो एक ही छोटा सा और कर लो भाई, मेरे में भी एड दे दिया कब है। लिखो तीन एक्स प्लस पाँच। ए भाई साहब बताओ ना, इसमें यक्स का मान क्या आएगा? यक्स का मान क्या आएगा बोलो, फटाफट बताओ क्या आएगा यक्स का मान। एनीवन कोई बताएगा? हम्म तो इसको आप लोग कर लीजिए, इसके बाद हम थोड़ी चीजें आपको बता देते हैं। मुझे लगता है टाइम काफी हो गया है, तो और भी चीजें इसमें आपको समझानी है, अभी बहुत चीजें समझानी है, बहुत चीजें समझानी है। एक और तरह का बता दे रहा हूं, फिर मैं अभी समीकरण और सर्वसमिका पढ़ाया नहीं हूं, अभी मैं आपको सिर्फ ट्रेलर दिखा रहा हूं, असली मूवी कल देखोगे आप इसकी। चलो इसमें यक्स का मान क्या आएगा भाई, ये इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, चिन्ह बदल जाता है। ये तीन इसके साथ जो चिपका हुआ है ना, इधर जाएगा तो नीचे आ जाएगा, तो ये माइनस का फाइव अपान थ्री, ये आंसर आ जाएगा। अब इसमें देखो पांच यक्स प्लस वाई बराबर सात में यदि यक्स बराबर दो तो वाई का मान क्या होगा? ये अभी आप लोग ट्रेलर देख रहे हो, वाई का मान क्या होगा बोलो? यहाँ पे सेवन है, सेवन मतलब सात। अंकिता सिंह, वर्षा यादव, फरहाना अंसारी, गौतम, चंचल प्रजापति, विकास कुमार, हैप्पी लाइफ, दीप शिखा, शुभम, नीलम, सबका कमेंट दिख रहा मुझे, आ रहा है। चलिए रेडी। इस क्लास के माध्यम से मैं आपको ये भी बता दूं कि जो भी कैंडिडेट इसमें काफी परेशान है आर्थिक स्थिति को लेकर के, पैसा रुपया नहीं रहता है, मतलब समझ रहे हो ना, हर कोई गुजरता है इन परिस्थितियों से, बड़ी लंबी कहानी है, इस दिल में बहुत कुछ भरा है, मैं आपको संडे संडे को सुनाता हूँ। तो आप यूट्यूब पे कुछ ना कुछ करके घर बैठे आराम से चार छः आठ हजार कमा सकते हैं, मतलब अर्न कर सकते हैं। लेकिन अब इसका मतलब ये नहीं कि कल से ही आने लगेगा खाता खोलो हालो।
एक आध दो महीना बहुत दिल से मेहनत करनी पड़ेगी। हम आपको चीज़ें गाइड करेंगे, आप कर सकते हैं। आप पढ़े लिखे हैं, उतना समझदार हैं आप, है ना? कुछ भी करते हो आप लाइफ में, आप उसी को दिखाओ, लोग देखेंगे। कुछ भी करते हो, मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना, कुछ भी करते हो आप, क्योंकि आपको पता है कि अधिकांश जनसंख्या जो है, चाहे वो बुढ़ा है, चाहे बुढ़ी है, चाहे किसी प्रकार का है, मोबाइल में लगा है। कोनो ऐसे ऐसे कर रहा है, कोनो ऐसे ऐसे कर रहा है, ट्रेन में चले जाओ, बस में चले जाओ, सड़क पे चले जाओ, तो कुछ ऐसा करो कि लोग आप ही को देखें ना, समझ रहे हो ना? हम्म। अब इसमें, हाँ, इसमें मान में पूछा था, यक्स का मान दो रखना है, तो भैया आ जाओ, पांच इंटू यक्स की जगह पे दो प्लस वाई इक्वल सात, ठीक है। आ, क्या बताना था, वाई का बताना था, ठीक है। तो ये दस हो जाएगा प्लस वाई इक्वल सात, तो वाई बराबर सेवन माइनस टेन, वाई का वैल्यू आएगा रे बाबा कितना, माइनस का तीन, माइनस का तीन आएगा। सबको समझ में आया कि नहीं आया? सबको आया ना पक्का एकदम? ठीक है, चलो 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 आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। कुछ चीज मैं आपको और भी बताने वाला था लेकिन मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा है। नाइन डी का स्क्वायर प्लस तीन ए इक्वल माइनस पाँच में यदि ए बराबर एक तो डी बराबर क्या होगा, बताइए, कोशिश करिए, जवाब दीजिए, बताइए फटाफट। हाँ, क्वेश्चन का जवाब देते रहिए, बाकी जो मैंने टॉपिक उठाया था उस पर भी आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। आप गांव में रहते हैं, खेत में रहते हैं, कुछ लोग उत्तराखंड से हैं, नैनीताल से हैं, हाँ, वादियों पहाड़ियों से हैं, कुछ जम्मू कश्मीर से हैं, उनके यहाँ तो खुद ही प्राकृतिक चीजें इतनी भरी भरी हैं, वहां से आप उसके वीडियोज बना के दिखा सकते हो। यहाँ हम लोग तरस रहे हैं रात दिन, समझ रहे हो?
अगर आप गांव से हैं, खेत खलिहान, भैंस गाय कुकुर बिलार दिखाओ, सुबेरे सुबेरे उठ के लोग उसको ही देखेंगे। समझ रहे हो कि नहीं? मैं सही बात बोल रहा हूँ। सुबह सुबह उठो, अगर आपके दरवाजे पे चार छह कुत्ते आते हैं उनका वीडियो बनाओ, देखो ये कलुआ है, ये टॉमी है, ये फलनवा है, ये कल हमारा जूता लेके भाग गया था, ऐसा करता वैसा करता, देखो लाखों लोग देखेंगे इसको। समझ रहे हो? लेकिन टॉपिक और कैटेगरी बहुत सारी है, आपको वो करना है जिससे देश और समाज के लिए कुछ अच्छी सीख मिल सके। बाकी तो बहुत सारे ऐसे गंदे काम भी मैं जानता हूँ जिनको वीडियो बना के आप अच्छा कमा सकते हो, लेकिन उसको नहीं करना है, क्योंकि शुरू शुरू मैंने वहीं से शुरू किया था, लेकिन बाद में मुझे पता चला कि इससे देश और समाज में अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा। समझ रहे हैं ना? हाँ, कुकिंग का वीडियो आप बहुत बेहतर बना सकते हैं, कुकिंग का वीडियो बेहतरीन बना सकते हैं आप। देखो भाई बहुत अच्छा, मैं इसमें देखो पढ़ा तो मैं रहा हूँ वो बात सही है, लेकिन ये स्टूडेंट की बहुत बड़ी मनी प्रॉब्लम होती है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मुझे पता है। घर वाले 20 साल तक पैसा देते हैं, 25 साल तक क्या जिंदगी भर देंगे? घर वाले ऊब जाते हैं। तो इसलिए आप कुछ ना कुछ करिए, अपना खर्चा चलाइए, घर वालों को भी थोड़ा सपोर्ट करिए। नौकरी फाटा लागे या ना लागे वो अलग की बात है, बात की बात है। समझ रहे हैं ना? हम्म, जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में वीडियो दिखाया था, मैं क्वेश्चन तो बताऊंगा, स्टार्टिंग मैंने आपको दिखाया था ना कि मैं पढ़ाता तो हूँ जरूर, लेकिन आपको अभी मैंने एक इमेज दिखाया था। देखो मैं एक दिन गया बोर्ड लाने, क्योंकि लैपटॉप चार्ज करने का जगह नहीं थी, यहाँ बहुत सारे डिवाइस हो गए थे, तो मैंने सोचा कि मैं बोर्ड क्यों खरीदूं, इसे देख लो, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है ये, भागना नहीं, फालतू चीज़ नहीं है। मैंने सोचा अगर मैं बोर्ड बना बनाया ले आया तो ला के लगा दूंगा, बात खत्म, क्यों ना इसमें थोड़ा दिमाग लगाएं। मैंने इसका एक एक पार्ट अलग अलग खरीदा, डिब्बा अलग खरीदा, स्विच अलग खरीदा, पेंच अलग से लिया, सॉकेट अलग से लिया, और इतना बड़ा तार लिया 2 मीटर। हमने कहा चलो इसको बनाएंगे और बनाएंगे और वीडियो बना के दिखाएंगे। देखो यूट्यूब पर कितने लोग देखते हैं। मैंने देखा 200 का मैंने सामान लिया था, इसमें 3 सॉकेट स्विच का था, एकदम ब्रांडेड लिया था, हैवेल्स और एंकर का, तब इतना महंगा मिला था। अब आज इस वीडियो से 200 रुपये महीना आ रहा है, लगभग एक साल हो गया इस वीडियो को डाले, आप समझ रहे हो? यानी मैंने 200 का सामान लिया, बोर्ड हमारा चल रहा है, प्लस इस, इस बोर्ड से 200 रुपये हर महीना आ रहा है। कितनी अच्छी बात है कि नहीं बताओ, बताओ सही बात है कि नहीं? अगर घर में आपके रोज नए नए पकवान बने और घर वाले भी खाएं, खुश भी रहें, और जितने का आपने सामान लाया था उसका 4 गुना पैसा आपके बैंक में आ जाए तो कितनी अच्छी बात है, बताइए, है ना अच्छा? तो ऐसा आप कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं आप, समझ रहे हो कि नहीं? बहुत सारे गैजेट वगैरह आते हैं, सामान आते हैं, मेरे पास टाइम नहीं रहता उनका रिव्यू वगैरह करने का, नहीं तो मैं उनका भी वीडियो बनाऊं तो उसमें बहुत कुछ मिलेगा, लेकिन लोग यहाँ तक जलते बहुत ज़्यादा हैं, है ना? कहते हैं ना अपनी दुखी आत्मा से ज़्यादा अगले के खुश होने से जलते हैं, इसलिए मैं नहीं दिखाता हूँ कि क्या लाया क्या कैसे, वो सब मैं सीक्रेट ही रखता हूँ।
समझ रहे हो ना? तो इस वीडियो को आप देख सकते हो PVR study blog channel पे जाकर के, PVR study blog channel पे जाकर के आप देख सकते हो। देखो मैंने तीन चार वीडियो डाले हैं। उस बार अभी मैं गया था पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर जब बन रहा था, देखो वीडियो बनाया था, इकतीस बत्तीस हजार लोगों ने देखा है। बताओ हजार दो हजार इससे भी मिल गया। मैं वहां गया, पेट्रोल लगा होगा दो सौ का, मान लो दो सौ का पेट्रोल लगा, अगर दो हजार मिल गया तो कौन सी बुरी बात है, बोलो, है ना? इसलिए जहां भी जाओ, किसी भी उद्देश्य से जाओ, वहां से कुछ ना कुछ मिलना चाहिए आपको, कुछ ना कुछ मिलना चाहिए। <laughs> नीलम जी पूछ रही कि एक लाइव क्लास से कितना इनकम होता है। यहाँ से कुछ नहीं होता है, मैं कुछ नहीं बताने वाला हूँ। अरे कुछ तो सीक्रेट रहने दो, सब जान जाओगे तो फिर मेरी इज्जत कहाँ रह जाएगी। चलो इधर आ जाओ, फिर अब धीरे धीरे बताएंगे, एक दिन में सब नहीं। यदि ए बराबर एक है तो डी का मान क्या आएगा? चलिए क्वेश्चन देखते हैं। नाइन, ये डी का स्क्वायर ऐसे रहेगा, प्लस थ्री इंटू ए का मान वन इक्वल माइनस का फाइव, ठीक है। ये नाइन डी का square plus three equal minus का फाइव, ये कितना हो जाएगा? नाइन डी का स्क्वायर, देखो भाई ये प्लस का तीन है, इधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो ये माइनस का तीन माइनस का पांच पहले से ही था। हम्म, आया समझ में? अब ये हो जाएगा आपका डी का स्क्वायर इक्वल ये माइनस का आठ, ये इधर जाएगा भाग में हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर गुणा में था, तो ये आपका डी का स्क्वायर इक्वल माइनस का आठ बटे नौ, यानी अंडर रूट में आ जाएगा भाई, किसी का वर्गमूल नहीं आएगा ना, नहीं आएगा ना। आप कह सकते हो D equal under root minus आठ बटे नौ। क्यों, आप लोगों का कुछ और आ रहा था क्या? अंडर रूट में आएगा। आया समझ में? लिख लीजिए फटाफट। कुछ चीजें होते हैं जिन्हें सीक्रेट रखा जाता है, जैसे अपनी कमाई, अपनी उम्र, अपनी प्रेमिका और प्रेमी की स्टोरी, इसे किसी से नहीं बताना चाहिए, नहीं लोग पहले ही इसे खत्म करते हैं। तो इन चीजों को आप छुपा के रखा करिए, मत बताया करिए किसी से।
आज की क्लास में मुझे लगता है बहुत बात हो गई, क्योंकि मैंने देखा बहुत सारे ईमेल आए थे, बहुत सारे मैसेज आए थे स्टूडेंट के, बहुत परेशान हैं वो लोग, काफ़ी हैरान हैं कि क्या करें, कैसे क्या करें, बहुत सारे सुझाव रहते हैं। तो मैंने सोचा क्लास में ही सारी बातें बता देते हैं, आप लोग सुन भी लेंगे, है ना। तो ठीक है, आज का टाइम ओवर हो गया यहीं तक। आ, कल आपको समीकरण सर्वसमिका पढ़ाया जाएगा, समीकरण सर्वसमिका कल पढ़ाया जाएगा। समीकरण के प्रकार में बता दे रहा हूं, सरल समीकरण जिन्हें लीनियर इक्वेशन कहते हैं, जिनमें कोई घात वात नहीं होती है। जैसे अभी तक जो आप पढ़े हो, जैसे ये तीन एक्स प्लस पाँच इक्वल जीरो, ये क्या है, सरल समीकरण है। इसके बाद आप लोग द्विघात समीकरण भी इसमें पढ़ेंगे, जिनमें दो घातें लगी होती हैं, जैसे सेवन ए का square plus nine A plus one equal zero, ये द्विघात समीकरण में आता है। इसके अलावा आप तीन घात समीकरण भी पढ़ोगे। त्रिघात समीकरण जैसे मान लो पंद्रह वाई का क्यूब प्लस नाइन यक्स, एक ही चर राशि में है ना शायद, तो एक ही चर में करो, प्लस का वन इक्वल जीरो, ये तीन घात हो गया। इस तरह से आप और आगे पढ़ेंगे यन घात वाला, ठीक है, जिन्हें लीनियर इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन और वगैरह वगैरह बोलते हैं। कल बहुत ही डिटेल में सब पढ़ाया जाएगा। तो आप सभी साथियों से निवेदन होगा कि इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, जितने ज़्यादा लोग देखेंगे हम आपको उतनी बेहतरीन क्लास दे पाएंगे। तो एक निवेदन है, वो क्या है सुन लीजिए, कि आप लोग जब भी क्लास में देखा करें, जुड़ा करें, आपके घर में अगर ऐसा संभव है, वाईफाई लगा है, ब्रॉडबैंड लगा है, अक्सर कुछ लोगों के घर में लगा ही होता है, तो आप आपके घर में जितने खाली डिवाइस हैं उसमें भी लाइव को जरूर चलाया करिए, भले ना कोई देखे, ठीक है। जब आप सोने लगते हैं, अगर आपका डाटा बचा है तो आप PVR Study का कोई एक बड़ा सा वीडियो, ठीक है, यूट्यूब पे मैंने आठ आठ दस दस घंटे का वीडियो डाला है, सत्रह घंटे का डीएलएड का वीडियो है, सत्रह घंटे का। आप ऐसे वीडियोज को चला दीजिए, चला के आप सो जाइए, कहीं चले जाइए, चलने दीजिए, डेटा तो आपका वैसे भी खराब हो जाएगा, है ना। तो ये करिए जिससे कि वॉच टाइम बढ़ेगा, तो क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखेंगे और हम आपके लिए बेहतरीन कर सकेंगे। अगर आपके घर में खाली फ़ोन रहता है, भैया भाभी मम्मी पापा दीदी अंकल आंटी किसी का भी, तो उसमें भी आप लाइव सेशन को चलाया जरूर करिए, ठीक है, समझ रहे हैं ना। ये अगर आप करेंगे तो बिल्कुल फर्स्ट सेमेस्टर का पूरा कोर्स यूट्यूब पे है, सेकंड का भी आ जाएगा, थर्ड फोर्थ सब आ जाएगा। आपके बाद आपके आने वाले भाई बहन भी देखेंगे, हर कोई पढ़ पाएगा, ठीक है। और बिल्कुल बेहतरीन तरीके से हम आपको कोशिश करते हैं बताने की।
कि जिससे किसी को जो भी ना आता हो सब कुछ आने लगे। इसलिए हम बिल्कुल चीज़ों को तोड़ तोड़ निचोड़ निचोड़ के बताते हैं बहुत डिटेल में। कुछ लोगों को बुरा भी लगता है लेकिन फिर भी बताते हैं, है ना। हाँ, तो कोई प्रकार की इंक्वायरी है, नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करिएगा। बाकी अगर आपको कुछ बातें हम ही से करना है, ऐसी चुप्पे वाली बात है भाई, तो ये मैं नंबर दे दे रहा हूँ, आप इस पे मैसेज कर सकते हैं। आ, क्योंकि मैं देखा हूँ अक्सर स्टूडेंट फ़ोन करते हैं कि नहीं मुझे उन्हीं से बात करनी है, तो लोग सोचते हैं कि हम कोई बहुत बड़े हो गए हैं, तो ऐसी बात नहीं है, हम आप ही लोग जैसे हैं, आप इस पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे ये नंबर आप लोगों को कहीं नहीं देना किसी भी स्टूडेंट को, क्योंकि आप लोग समझदार हैं इसलिए नंबर आप लोगों को दिया जाता नहीं तो छोटे बच्चे बहुत परेशान करते हैं। समझ में आया ना? तो ये आप लोग इस पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। किसी को कुछ कहना है क्लास के बारे में, कोई इंक्वायरी करना है, इसका रिप्लाई हम ही करते हैं, कोई दूसरा नहीं करता, इसलिए मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। बाकी इस पे रिप्लाई देर में मिलेगा, हाँ देर में मिलेगा। अगर आपको जल्दी रिप्लाई चाहिए तो जो नीचे नंबर चल रहे हैं उन पे आप संपर्क करिए, आपको जल्दी रिप्लाई मिलेगा फास्ट। स्क्रीन पर नंबर चल रहा है ना नीचे, उन पे आप लोग संपर्क कर सकते हैं। कुछ कहना है क्लास के बारे में कि बंद किया जाए? किसी को कुछ कहना है कि नहीं कहना है? हाँ, बाकी जो मैंने पार्ट टाइम वर्क वाला बताया उसको भी आप लोग घर बैठे कर सकते हैं। PVR Study में भी आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे साथ। समय समय पर हम आप लोगों के लिए कुछ वैकेंसीज लाते रहते हैं, दो चार ठीक, क्योंकि अभी हमारी बहुत छोटी टीम है, चार छः लोगों की, तो जब उसमें कुछ लोगों की ज़रूरत बढ़ती है तो हम स्टेटस में लगाते हैं। ठीक है, घर बैठे आप वर्क कर सकते हैं, हमारे साथ भी बहुत सारा काम रहता है। अगर जुड़े रहेंगे तो फिर कुछ ना कुछ बताते रहेंगे। ठीक है, घर में कोई मोबाइल नहीं देता है तो क्या आप इतने कमज़ोर हैं, छीन नहीं सकते हैं क्या? मार पिटाई कर लिया करिए, छीन लिया करिए फ़ोन, नहीं मुझे चलानी है, क्लास चलानी है। चलते हैं फिर, बहुत बहुत thank you. English medium, Hindi medium भाई सब लोग पढ़ लो, इसी में कोई दिक्कत नहीं, सब लोग पढ़ो। गुड नाइट सभी को, good night Diksha Sharma ji, good night Sneha Tiwari ji, good night Ramdhun ji, good night Vikas, Farhana Ansari, Shalini Mukesh, सभी को गुड नाइट। मिलते हैं फिर सुबह, बेस्ट ऑफ लक। हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना और उम्मीद नहीं छोड़ना कभी, सब कुछ मिलेगा जो चाहते हो। अच्छा तो हम चलते हैं।